तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का CAREER DEFINER यूट्यूब चैनल पे और आज के इस धमाकेदार सेशन में हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं problems बेस्ड on ages का पूरा का पूरा टॉपिक। जी बिल्कुल, जैसे कि मैंने आप सभी से प्रॉमिस किया था कि कंप्लीट अरिथमेटिक प्लेलिस्ट में जो आपके टॉपिक छोटे-छोटे वीडियोस में कंप्लीट किए गए, हालांकि उसमें भी मैंने पूरे बेसिक टू एडवांस कोशिश किया है कि सारे कॉन्सेप्ट्स आप तक डिलीवर करूं, बट उसको पूरे ही पूरे डिटेल्ड वे में आज इस पूरे के पूरे सेशन में मैं कंप्लीट करने वाला हूं। तो जितने लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं, एक बार आप सभी से बस रिक्वेस्ट रहेगा सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये सेशन पहुंच पाए और ये एफर्ट्स, ये मेहनत जो हम इन सेशंस के पीछे दे रहे हैं उसका कुछ ना कुछ थोड़ा इज्जत रखें। तो बस एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा ताकि लगेगा हाँ यार कि हाँ सामने वाला अप्रिशिएट कर रहा है इस हार्डवर्क को, तो उसके लिए और वीडियोस और सेशंस इस तरीके के लेके हम आ सकें। तो सबसे पहले आज के सेशन में मैं आपको क्या प्रोवाइड करने वाला हूं, सबसे पहले ऑब्वियस बात है जो हमारा One Video One Chapter या फिर कंप्लीट अरिथमेटिक प्लेलिस्ट में जो हर एक टॉपिक है उसका एजेंडा, उसका मोटो बट सिंपल है कि अगर कोई बिगिनर भी जो कभी भी problems बेस्ड on ages नहीं जानता होगा उसको स्टार्टिंग से लेके जीरो से लेके हीरो लेवल तक जितने भी सारे कॉन्सेप्ट है उस तक प्रोवाइड किया जा सके। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो प्रॉब्लम्स बेस्ड on ages के मैं आपको एप्लीकेशन ऑफ रेशियो बताऊंगा कि क्या आपके रेशियो के सवाल डायरेक्टली पेपर में आते हैं, तो बिल्कुल हाँ। कुछ ऐसे कैटेगरीज होते हैं जिनसे आपको बैंक एग्जामिनेशन में रिपीटेडली सवाल देखने के लिए मिलते हैं और अगर आप उन क्वेश्चंस को इक्वेशन वगैरह पे लेके जाओगे ना तो बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट हो जाएगा, बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाएगा। उस एक सवाल के पीछे जो टाइम आपने डिवोट किया है उसमें दो से तीन सवाल बन सकते हैं। तो जो सवाल हम रेशियो से बना सकते हैं उनको हम रेशियो से बनाएंगे, कैसे बनाएंगे, क्या होता है, क्या कंडीशंस रहता है, वो सब कुछ मैं आपको बारीकी से सिखाऊंगा। फिर मैं यूज ऑफ एवरेज, आपने बहुत बार देखा होगा कि जो एवरेज का कॉन्सेप्ट होता है कि सात लोग हो गए, तीन लोग चले गए, उनके बाद एजेस इतना होगा, फिर एक बेबी पैदा हो गया, फिर कोई शादी कर लिया, ऐसे करके जो एवरेज और एजेस का लिंकेज पार्ट होता है वो मैं इस टॉपिक में कंप्लीट करूंगा, इस पोर्शन में। फिर मैं आपको Equation Making कि जहां पे और कोई रास्ता हमारे पास नहीं बचा है, जहां पे हमें इक्वेशन लेना ही लेना पड़ेगा, उस इक्वेशन को कैसे फ्रेम किया जाता है, लैंग्वेज को यानी कि एक वर्बल लैंग्वेज को हम मैथमेटिकल इक्वेशन फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे वो मैं बारीकी से बताऊंगा। और साथ ही साथ ऑब्वियस बात है किसी टॉपिक को कंप्लीट करना मतलब उसके हाई लेवल प्रॉब्लम्स तो बनाने ही बनाने हैं। तो लास्ट में Mains लेवल के सवाल जो आपको हाई लेवल कॉन्सेप्ट्स प्रोवाइड करने के लिए काफी होंगे वो भी इस सेशन में आपको मैं करवाऊंगा। तो सब कुछ इसी एक कॉम्पैक्ट सेशन में आपको मिलने वाला है। तो दिल थाम के बैठ जाइए, सिट बैक, रिलैक्स और एंजॉय कीजिए सेशन को। पेन और पेपर निकाल दीजिए ताकि जो चीजें हम बता सकें उसको आप नोट डाउन कर सको। तो और लेट नहीं करते, सीधा बढ़ते हैं आज के सेशन को। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं। मेरा नाम Kaushik मोहंती है और मैं आपको इसी चैनल यानी कि CAREER DEFINER के अलावा unacademy पे भी पढ़ा रहा हूं, one of the top educators for quant आपका मैं वहां पे हूं। तो अगर आप मुझे वहां पे भी फॉलो करना चाहते हैं तो this is how my unacademy profile looks like. तो यहां मुझे unacademy पे फॉलो कर लीजिएगा और यहां पे आपके फ्री क्लासेस जो है वो शाम के चार बजे चलते हैं, टेस्ट, पोल टेस्ट जिसको हम कहते हैं। तो इन टेस्ट से आप अपने स्पीड को एनहांस कर सकते हो, तो इन टेस्ट पे पार्टिसिपेट कर लीजिएगा। ये मेरे सारे रनिंग कोर्सेस है। अभी जो हमारे कोर्सेस चल रहे हैं, एक आपका कंप्लीट अरिथमेटिक का कोर्स चल रहा है जो कि टाइमिंग दोपहर बारह बजे है।
और साथ ही साथ इवनिंग 7 पीएम पे आपके मेंस का एक कोर्स चल रहा है जो कि है high level logical, mains level logical and latest pattern data interpretation. ये इवनिंग 7 पीएम पे चल रहा है। तो इन दोनों कोर्सेज को एनरोल कर लीजिएगा ताकि इनसे भी आप बेटर चीजें एक्सट्रैक्ट कर सकें। अगर आप प्लस का सब्सक्रिप्शन लेके मुझसे वहां पढ़ना चाहते हो या फिर किसी भी एजुकेटर से पढ़ना चाहते हो तो एक ही सब्सक्रिप्शन फी पे करके आप पढ़ सकते हो। जब आप सब्सक्रिप्शन फी पे करें तो पूरा पैसा आपको ना देना पड़े, कुछ डिस्काउंट अवेल करने के लिए आपको जो कोड लगाना है वो कोड है सी डी लाइव। इस कोड से आपको आपका मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा। तो ये याद रखिएगा कि इसके अलावा आपको ये क्रेडिट पॉइंट जो है इनको भी रिडीम करने हैं ताकि जितने मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट के आप हकदार हो आपको मिल सके। All set, let's crack it. उम्मीद करता हूं सभी ने सेशन को लाइक और शेयर कर दिया पक्का। चलो तो दोस्तों, सवालों पे जाने से पहले कुछ बैकग्राउंड कॉन्सेप्ट इस टॉपिक के आपको मालूम होने चाहिए जिनको यूज करके ही आपको सवालों को सॉल्व करना है। तो ऐसे बैकग्राउंड कॉन्सेप्ट में मैं कुछ कॉन्सेप्ट्स ऐड कर देना चाहता हूं। पहला कॉन्सेप्ट कि वो बहुत बार आपको ऐसा देगा कि एज एज आफ्टर 6 इयर्स। इसका मतलब बड़ा सिंपल है कि जब वो बोल रहा है कि ए का एज आफ्टर 6 इयर्स, या फिर उसको ये कह सकता है कि एज एज 6 इयर्स हेंस, बात एक ही है, हेंस वर्ड भी वही मतलब निकालेगा। तो इसका जो कंक्लूजन हम ड्रॉ करेंगे उसका कंक्लूजन क्या होगा? इसका कंक्लूजन होगा कि ए का एज प्रेजेंट से, प्रेजेंट से 6 साल के बाद, 6 साल बाद। अगर मैं दूसरा कॉन्सेप्ट कहूं क्या कि सपोज मैं कहता हूं कि बीस एज आफ्टर तो कॉन्सेप्ट खत्म हो गया, बिफोर 7 इयर्स या फिर 7 इयर्स अगो, तो इसका मीनिंग क्या निकल के आता है? इसका मीनिंग निकल के आता है कि बी का एज प्रेजेंट से 7 साल पहले। तो मतलब जो भी वो कंडीशन देगा ना कि एज एज आफ्टर 6 इयर्स, तो वो बात कर रहा है कि आज से 6 साल बाद, B's age before 7 years आज से 7 साल पहले। तो जो भी कंडीशन होगा वो प्रेजेंट से ही होगा। यही मेरा पहला कंडीशन आपको जो बताना था। अब इससे एक कंक्लूजन पॉइंट मैं आपको बताना चाहता हूं। वो कंक्लूजन पॉइंट क्या है? वो कंक्लूजन पॉइंट बड़ा सिंपल है। अगर मैं आज से 7 साल पहले जाना चाहता हूं और मैं आज से 6 साल बाद जाना चाहता हूं, तो मैं हूं, आप हो, मैं, आप, कोई भी हो, क्या आप सभी को पता है कि आपके एज के बीच का जो अंतर होगा वो कितने साल का होगा? एक अगर यहां पे 0 से 7 पहले था और ये अगर 0 से 6 बाद में है, तो ये टोटल गैप जो है एज में वो 13 साल का आएगा। सर ऐसा कैसे? तो मैं उसको समझाने के लिए पहले नंबर लाइन को ऐसे हॉरिजॉन्टली ड्रॉ कर देता हूं। हॉरिजॉन्टली ये आपका प्रेजेंट है मेरे दोस्त, This is your seven years ago and this is years, this is your six years hence, या फिर छह साल बाद। तो यहां से यहां तक का गैप कितने का है सर? ये सात, और यहां से यहां तक का गैप कितने का है? छह। तो यहां से लेके यहां तक का गैप कितना होगा? छह प्लस सात तेरह। सर ऐड कर दूं? वैसे प्लीज मत रटना यार, बहुत बेकार चीज होता है रटना। आपको ये कॉमन आइडिया विद प्रैक्टिस के साथ पता चल जाएगा। सात साल पहले आज से और आज से छह साल बाद, तो गैप तो तेरह साल का ही होगा। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल देके सुनाता हूं। जैसे कि कोई बंदा मान लो आज अट्ठारह साल का है, तो वो सात साल पहले कितने का होगा? ग्यारह, और छह साल बाद कितने का होगा? चौबीस। ग्यारह से चौबीस तक का गैप कितने का है? तेरह का है। सिमिलरली एक और एग्जांपल ले रहा हूं कि कोई बंदा आज अगर पच्चीस साल का है, तो अगर मैं आपसे पूछूं सात साल पहले कितना था? अट्ठारह, छह साल बाद कितने का होगा? इकतीस। अट्ठारह और इकतीस के बीच का गैप कितने का है? तेरह। यही नहीं, ये तो मैंने न्यूमेरिक वैल्यूज कंसीडर किए हैं। अगर आप किसी बंदे का आज का एज एक्स अज्यूम कर रहे हो, तो सात साल पहले उसका एज कितना होगा? एक्स माइनस सात, सात साल कम। और आगे आने वाले छह साल के बाद उसका एज कितना होगा? एक्स प्लस सिक्स। तो इन दोनों के बीच का गैप कैसे निकालूंगा? ऑब्वियस बात है जो छह साल बाद वाला एज होगा वो ज्यादा होगा एज कंपेयर टू सात साल पहले वाला एज। तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस कैसे निकालते हो? बड़े माइनस छोटे, चौबीस माइनस ग्यारह तेरह, बड़े इकतीस माइनस छोटा यानी कि तेरह। तो एक्स प्लस सिक्स माइनस छोटा एक्स माइनस सेवन। तो ये जब आप करोगे तो एक्स प्लस सिक्स अपने जगह, जब ये ब्रैकेट्स खुलेगा तो ये माइनस एक्स और ये minus seven minus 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 ये प्लस सेवन होके आपका एक्स और एक्स कट जाएगा और सात छह तेरह होगा। तो ये मैं कोई मैजिक नहीं कह रहा हूं, ये एक सिंपल सा फैक्ट है। इसी फैक्ट से अगर आप कुछ और कंक्लूजन, एक्स्ट्रा कंक्लूजन ड्रॉ करना चाहते हो तो वो एक्स्ट्रा कंक्लूजन भी मैं आपको बताने के लिए रेडी हूं, बट इसको प्लीज रटना मत, ये मेरा काम है इसीलिए दिखा रहा हूं, लेकिन मुझे काफी शर्मिंदा महसूस होता है ये चीज बताते वक्त। जैसे मैंने आज से सात साल पहले और छह साल बाद के बीच का गैप कहा कि ये तेरह साल का होगा। सिमिलरली आज से नौ साल पहले और आज से आठ साल बाद के बीच का जो गैप होगा वो कितने का होगा? सेवनटीन इयर्स। आज से पांच साल पहले और आज से नौ साल बाद जो गैप होगा वो कितने का होगा? सर नौ पांच चौदह साल का। आज से तीन साल पहले और आज से छह साल बाद जो गैप होगा वो कितने साल का होगा? नौ साल का। यहां तक बात साफ है। खाली हमेशा ऐसा ही सवाल होगा क्या कि एक कंडीशन पहले का और एक कंडीशन बाद का दिया गया होगा? नहीं, हो सकता है कि आज से नौ साल पहले की बात की जाए और आज से चार साल पहले की बात की जाए, यहां पे गैप कितने का होगा? सर यहां पे गैप आपका सिर्फ और सिर्फ डायरेक्ट माइनस करके, क्योंकि अगर सेम साइड में है, आज प्रेजेंट से सेम साइड में है, दोनों पास्ट में है, तो मैं डिफरेंस डायरेक्ट निकालूंगा। उसका एक एग्जांपल देने दोगे? हाँ सर। सपोज मैं मान के चलता हूं कि आज एक बंदा 20 साल का है, तो आज से 9 साल पहले उस बंदे को कितना हुआ होगा? सर 9 साल पहले वो 11 साल का होगा। और आज से 4 साल पहले वो कितने का होगा? सर आज से 4 साल पहले वो 16 साल का होगा, और 11 और 16 के बीच का अंतर कितना आ जाएगा? 5। सेम चीज आप ये भी कर सकते हो कि आज से 3 साल पहले और आज से 11 साल पहले, दोनों बिफोर है ना, तो इनके बीच का गैप कितने का होगा? डायरेक्ट आप कह सकते हो 8 साल का होगा। मतलब अगर आप सेम साइड में हो तो आप माइनस करके डायरेक्ट जल्दी आंसर निकाल सकते हो। सेम चीज अगर आप आफ्टर में भी देखोगे कि आज से 7 साल बाद और आज से 11 साल बाद, ये मत कर देना 18 हो जाएगा, गैप कितने का होगा? 4 साल, क्योंकि प्रेजेंट से दोनों ही दोनों सेम साइड में है, आफ्टर में है। ये एक एग्जांपल देने दोगे मुझे? हाँ सर। आज अगर किसी को 27 साल है तो आज से 7 साल बाद उसको कितना साल होगा? 34। और आज से 11 साल बाद उसको कितना होगा? 38। तो 34 और 38 के बीच का गैप कितने का होगा? सर 4 साल का। सेम चीज है। सिमिलरली अगर मैं आपसे अभी जो जो पढ़ाया उसका एक एक एग्जाम्पल लास्ट दे दूं तो सारी चीजें मेरे ख्याल से क्लियर हो जाएंगे। पहला सवाल आप सभी को, हाँ सर बताइए, आज से 3 साल पहले और आज से 6 साल बाद, सर अपोजिट है तो टोटल 9 साल का गैप आएगा। मैंने कहा शाबाश। आज से 3 साल पहले और आज से 6 साल पहले, सर सेम साइड में है तो माइनस हो जाएगा, यानी कि 3 साल का गैप रहेगा। सर आज से 3 साल के बाद और आज से 6 साल के बाद, सर सेम साइन है, यानी कि डिफरेंस यहां पे हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ 3 साल। तो उम्मीद करता हूं यहां तक आपका कंक्लूजन जो है वो पूरा का पूरा क्रिस्टल क्लियर है। सर एक बात बताऊं, मैंने कहा 100% क्लियर नहीं हो पाया। मैंने कहा वो तो सवालों में ही होगा। सवाल नंबर 1 आप सभी के पास है। मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि एक बार सेशन को लाइक करने के साथ जो भी सवाल आप सभी के सामने डिस्प्ले हो उनको एक बार खुद ट्राई कीजिएगा, फिर उनका जब सॉल्यूशन देखोगे तो आपको ज्यादा अच्छे से चीजें समझ में आएंगे और धीरे-धीरे डेवलपमेंट होता रहेगा। आप अगर खाली सुनते रहोगे स्टोरी की तरह ऐसे लेट के तो सीख तो सब जाओगे, मजा तो बहुत आएगा, लेकिन जब करने की बात होगी तो फंस सकते हो। तो प्लीज एक बार क्वेश्चन को खुद पढ़िएगा। सबसे पहले इस सवाल को हम ट्रेडिशनली सॉल्व करेंगे और उसके बाद ही हम इसका रेशियो वाला एप्लीकेशन सीखेंगे, तब जाके आपको ज्यादा मजा आएगा। अगर मैं ट्रेडिशनल की बात करूं तो ट्रेडिशनल में मुझे क्या कहा है, उसने कहा कि 12 साल पहले जो एज ए का और बी का था वो सेवन इज टू फोर के रेशियो में था। तो मैंने क्या किया कि आज से 12 साल पहले अगर ए और बी का एज का रेशियो सेवन इज टू फोर था तो ए के एज को मैंने सेवन एक्स और बी के एज को मैंने फोर एक्स कंसीडर कर दिया, क्योंकि रेशियो 7 4 का है तो ये 7 का जितना मल्टीपल होगा ये 4 का उतना मल्टीपल होगा। 15 साल बाद, अभी मैंने पढ़ा है, क्या ये जो 15 साल है वो उसी टाइम से है? नो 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 नो, ये प्रेजेंट से 15 साल बाद है। जो रेशियो ए और बी का होगा वो कितने का हो जाएगा? सर वो 16-13 का हो जाएगा। मैंने कहा सुनो, अगर तुम 12 साल पहले इतने थे तो तुम प्रेजेंट में कितने हो गए? सर मैं, मैंने कहा हाँ तुम। सर ए कहेगा कि मैं हूं सेवन एक्स, मैं 12 साल पहले जितना था आज 12 बढ़ के इतना हो गया हूं। और बी कहेगा मैं 12 साल पहले अगर फोर एक्स का था तो आज 12 साल बढ़ के मैं इतने का हो गया हूं। क्या मुझे प्रेजेंट से मतलब है? नो। मुझे किससे मतलब है? मुझे प्रेजेंट से 15 साल आगे जाना है। तो आफ्टर 15 इयर्स का सीन क्या होगा? सर जो ए, ए का एज है ना, मैंने कहा जो प्रेजेंट में है वो 15 साल बाद और 15 बढ़ जाएगा। इसमें जब मैं 15 जोड़ूंगा तो ये कितना बन जाएगा, seven x plus twelve plus fifteen हो जाएगा 27। और बी का एज कितना हो जाएगा, जो फोर एक्स प्लस ट्वेल्व है उसमें 15 साल बढ़ जाएगा, बी का भी एज 15 साल में, तो ये हो जाएगा आपके पास 27। और यही वो 15 साल के बाद जो ए और बी के एज का रेशियो कह रहा है, यही वो कितना कह रहा है सर, यही वो सोलह अनुपात तेरह का कह रहा है, यही वो सिक्सटीन इज टू थर्टीन का कह रहा है। और अगर मैं इसी कैलकुलेशन को सॉल्व करूं, काफी लेंदी कैलकुलेशन ये आप फील कर पा रहे होंगे कि जैसा कि मैंने यहां पे कहा तेरह सत्ते इक्यानवे एक्स, थोड़ा ऊपर लिख लेते हैं ninety one x, thirteen into twenty seven कितना होगा सर, ट्वेंटी सेवन इंटू थर्टीन करो, मैंने कहा करो two seventy eighty one three hundred and fifty one शायद, ये एक ही ट्रेडिशनल में दिखाऊंगा। सिक्सटीन इंटू फोर कितना होगा sir, sixty four x plus sixteen into twenty seven कितना होगा सर, ट्वेंटी सेवन इंटू सिक्सटीन करते हैं, मैंने कहा करो सर, ट्वेंटी सेवन इंटू टेन हो जाएगा टू सेवेंटी। पहले तो थर्टीन टाइम्स हमने किया हुआ है ना, थर्टीन टाइम्स अगर थ्री फिफ्टी वन है तो और थ्री टाइम्स जब मैं एटी वन जोड़ दूंगा तो ये टू, ये हो जाएगा थ्री, फोर हंड्रेड एंड थर्टी टू। आप अपना करके देख लेना कैलकुलेशन। अगर मैं इसको सॉल्व करने जाऊं तो ये कितना होगा सर, नाइनटी वन एक्स से जब मैं सिक्सटी फोर एक्स हटाऊंगा तो छह और एक सात, इकहत्तर, यानी कि सत्ताईस एक्स बच जाएगा। और फोर थर्टी टू से जब मैं फोर फिफ्टी वन माइनस करूं तो फोर्टी नाइन और थर्टी टू, फोर्टी नाइन थर्टी टू कितना होता है, फोर्टी नाइन प्लस टू फिफ्टी वन, और ये आपके पास एटी वन बच जाएगा और एक्स का वैल्यू आपके पास तीन आ जाएगा। एंड अगर आपके पास एक्स तीन आ गया तो उसने मुझे पूछा find the present age of B, तो बी का प्रेजेंट एज कितना है सर, बी का प्रेजेंट एज यही हमने लिया है ना, यही बीच में देखोगे प्रेजेंट जो है फोर एक्स प्लस ट्वेल्व, तो फोर एक्स प्लस ट्वेल्व कितना होगा सर, एक्स का वैल्यू तीन, चार इंटू तीन बारह, बारह प्लस बारह चौबीस सर। और इसी के साथ मैं कह सकता हूं ऑप्शन नंबर सी सही है। लेकिन इतना बड़ा रास्ता, इतने कैलकुलेशन में तो इतना फास्ट कर दिया, फिर भी फास्ट नहीं हुआ। आप लोगों का सोच रहे हो क्या हल होगा, तो सर हमें क्या करना है मैं दिखाता हूं। बारह साल पहले रेशियो सात चार का था, हाँ सर बारह साल, आज से बारह साल पहले ये रेशियो सात चार का था ए और बी के बीच। क्या आज से पंद्रह साल बाद यही रेशियो सोलह तेरह का बन जाएगा सर? यही रेशियो सोलह तेरह का तो बन ही जाएगा सर। तो अब मैं आपसे बस एक सवाल पूछना चाहता हूं, हाँ सर पूछो, अच्छे से पूछो। आज से बारह साल पहले और आज से पंद्रह साल के बाद जो ए और बी के एज में गैप आया होगा वो कितने साल का आया होगा सर? मेरे हिसाब से तो सत्ताईस साल का आना चाहिए। ये कैसे? अपोजिट तो ऐड, मैंने पूरा नियम बताया हुआ है, पूरा पढ़ाया हुआ है, डिटेल में बताया हुआ है। ऐसा नहीं कि ये आप अगर स्किप करके डायरेक्ट क्वेश्चन देखने आए हो तो भाई साहब कॉन्सेप्ट आपने छोड़ा हुआ है। और यही सत्ताईस के आपको ट्रेडिशनल में भी मिल रहा है। हाँ सर, कैसे? कि जो यहां पे बारह साल पहले हुआ करता था, प्रेजेंट आने के लिए बारह जोड़ो, फिर आज से पंद्रह जाने के लिए टोटल ये चीज सत्ताईस हो जाएगा। यही है मेरे दोस्त। हाँ सर, अगर मैं आपसे कहूं कि रेशियो का एक खूबसूरत सा चीज है कि अगर ए भी 27 साल बढ़ेगा और बी भी 27 साल बढ़ेगा तो नियम अनुसार रेशियो भी बराबर बढ़ने चाहिए कि 7 से 16 हुआ, यानी कि 7 पार्ट अगर 16 पार्ट हो गया तो कितने पार्ट बढ़ गया सर? 9 पार्ट से बढ़ गया। 4 पार्ट का एज जो बी का हुआ करता था वो अगर 13 पार्ट का बन गया तो ये भी 9 पार्ट का बन गया, बढ़ गया। और यही जो ये वाला 9 पार्ट बढ़ा, ये वाला 9 पार्ट बढ़ा, ये जो दोनों 9 9 पार्ट बढ़ रहे हैं वो 9 पार्ट बढ़ने के लिए कितना साल ले रहे हैं? वो बढ़ने के लिए 27 साल ले रहे हैं। मतलब ये 9 पार्ट जो बढ़ रहा है वो 27 साल में बढ़ रहा है। 9 पार्ट अगर आपके पास 27 है, ये एक पार्ट आपके पास कितना हो जाएगा? 3। 9 पार्ट 27 तो एक पार्ट 3। अगर एक पार्ट 3 है तो मुझे तो बी का एज चाहिए, तो बी का एज में पहले 4 पार्ट निकालूंगा। एक पार्ट 3 तो 4 पार्ट कितना हो जाएगा सर? 4 इंटू तीन बारह। लेकिन सर ये जो बी का 12 साल का एज है ये तो 12 साल पहले है, क्योंकि मैंने ऊपर रेशियो से निकाला। मैंने कहा बात तो सही है, अगर 12 साल पहले 12 साल हुआ करता था तो आज कितना है सर? 12 बढ़ के आज 24 साल हो गया होगा। सर यही आंसर मिला था, मिरेकल मिरेकल, रुक जाओ। अगर मैं 13 पार्ट के हिसाब से जाता तो सर एक पार्ट 3, तो 13 पार्ट 13 इंटू तीन थर्टी नाइन ईयर्स होता सर। मैंने कहा बात तो सही है, लेकिन ये 39 ईयर्स सेकंड रेशियो कब का है सर? ये आज से 15 साल बाद का है। आज से 15 साल बाद अगर तुम्हें 39 इयर्स होने वाला है तो आज हुआ तो नहीं है, आज 15 साल कम तुम्हें कितना साल है सर? ये भी देखा, मिरेकल मिरेकल 24 साल। तो जिधर से भी जाओ तुम खूबसूरत तरीके से इस सवाल को आंसर दे सकते हो। तो मतलब नियम बड़ा साफ है कि अगर ये आपका 27 साल का स्पैन आ रहा है ए और बी के एज के बीच में, तो इनके बीच का रेशियो का गैप भी डिफरेंस जो है वो समान होना चाहिए। इसका मैंने आधा रीजन बताया कि होना चाहिए, पूरा डिटेल में धागा खोल के नहीं बताया क्यों, बस 3-4 सवाल आप मेरे साथ हो तो पूरा सेशन 3-4 साल, मतलब 3-4 सवाल के बाद, भाई साल के बाद हो गया, 3-4 सवाल के बाद जब ये बराबर नहीं बढ़ रहे होंगे, जब मुझे बराबर करना होगा तभी मैं रीजन दूंगा, तब आपके दिमाग में अच्छे से छपेगा। अभी के लिए जितने लोगों का 100% चीज क्लियर नहीं हो पाए वो एक बार दूसरे बार देखेंगे, इस बार तो क्लियर करके ही रहेंगे। Father is aged 3 times more, गलती मत कीजिएगा, 3 times more than his son, 3 गुना ज्यादा। अगर सन आपका एक पार्ट का है तो पापा 3 गुना नहीं है, 3 गुना ज्यादा है, तो एक का 3 गुना 3, 3 ज्यादा मतलब पापा कितने होंगे? 4। अगर वो बोलता father is aged 3 times than his son, more नहीं लगाता तो 1 3, लेकिन 3 गुना ज्यादा है मतलब एक का 3 गुना 3 ज्यादा, ये 4 होगा। ये कब है सर? इसने कुछ भी नहीं कहा कि कौन सा टाइम है। जब कुछ भी नहीं कहता तो वो कंडीशन कब का होता है? वो कंडीशन प्रेजेंट का होता है। मैंने ये पहली बार प्रेजेंट को इंडिकेट किया इसीलिए इसमें लिखा, फ्यूचर में मैं प्रेजेंट को 0 में लिखूंगा, ठीक है, प्रेजेंट को 0, जैसे कि 12 साल पहले माइनस बारह, 15 साल बाद प्लस पंद्रह, 0 प्रेजेंट।
आफ्टर 8 इयर्स, मतलब ये आज से ही प्रेजेंट की बात कर रहा है, प्रीवियस कंडीशन तो वहां है। He would be two and a half times of Ronit's age. तो मतलब एस जो है वो रोनित है, रोनित और रोनित के पापा। तो आज से 8 साल बाद, हाँ सर आज से 8 साल बाद रोनित के पापा उससे 2.5 गुना होंगे। सर ये कहां लिखा गया था? टू एंड ए हाफ मतलब 2.5 टाइम्स। क्या मैं आपसे पूछ सकता हूं 2.5 टाइम्स का मतलब क्या है? सर 2.5 टाइम्स का मतलब अगर मैं देखूं तो सर ये फाइव बाई टू टाइम्स है। फाइव बाई टू टाइम्स किसी का होना मतलब क्या है सर? अगर मैं कहूं कि पापा जो है वो फाइव बाई टू टाइम्स है किसका? रोनित का। तो सर अगर रोनित को मैं यहां ले आऊं तो पापा अपॉन रोनित, ये जो रेशियो है वो फाइव बाई टू है। हर बार ऐसे उनको लिखना बिल्कुल भी मुनासिब नहीं होगा, तो ये चीज याद रखिएगा लाइफ टाइम कि अगर मैं कहूं कि पापा father is seven by three times of son, तो पहला वाला ऊपर वाला पापा सन के साथ कंपैरिजन वो 3, मतलब फादर और सन के बीच का रेशियो सेवन अपॉन थ्री। इससे क्या बेनिफिट मिलता? अभी हमारे पास क्वेश्चन आता फादर इज 2.5 टाइम्स, 2.5 मैं अपने दिमाग में देख रहा हूं कि ये तो फाइव बाई टू है, तो फादर 5 सन 2, वही मुझे मिल जाता फादर 5 सन 2 जो यहां मिला है। तो आज से 8 साल बाद पापा और रोहित आपस में 5 और 2 का रेशियो रखने वाले। मैं आपसे कुछ सवाल पूछना चाहता हूं सर। हाँ सर, प्रेजेंट से 8 साल के बीच में जो गैप आया होगा वो 8 साल का ही आया होगा। हाँ सर। मैंने कहा पापा के लिए भी, हाँ सर, रोहित के लिए भी, हाँ सर। तो पापा और रोनित अगर बराबर 8 साल ही बढ़ रहे हैं तो रेशियो में भी बराबर बढ़ने चाहिए। 4 से 5 पापा 1 बढ़े, रोनित 1 से 2 1 बढ़े, ये जो एक एक पार्ट वो बढ़ रहे हैं वो 8 साल में बढ़ रहे हैं। बात तो सर सही है। तो एक पार्ट 8 साल, तो उसने मुझे क्या पूछा? आफ्टर फर्दर 8 इयर्स, मतलब ये कंडीशन जो है ऑलरेडी 8 साल, वो फर्दर बोल रहे हैं ना, इसके 8 साल के बाद how many times would be, would he be Ronit's age? पापा जो है वो रोनित का कितना टाइम्स हो जाएंगे? तो सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं। मैंने कहा को सर एक पार्ट अगर 8 है तो यहां पे 5 पार्ट आपका 40 होगा। मैंने कहा हाँ ठीक है, और ये 2 पार्ट 16 होगा। मैंने कहा ठीक तो है, लेकिन ये है क्या सर? ये सेकंड रेशियो यानी कि आज से 8 साल बाद का एज है पापा और रोहित का। मैंने कहा लेकिन मुझे उससे फर्दर और 8 साल जाने हैं। मैंने कहा उससे फर्दर 8 साल जाओगे मतलब पापा का कितना हो जाएगा सर? पापा का 48 और रोनित का 8 साल बढ़ के कितना हो जाएगा? 24। और उसी फर्दर 8 इयर्स में पापा जो है वो रोनित का कितना टाइम्स है सर? मैं तो देख रहा हूं 2 टाइम्स है। तो आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर 8 2 टाइम्स। काफी खूबसूरत, वही कॉन्सेप्ट है लेकिन दूसरे लैंग्वेज के साथ। अब उसी कॉन्सेप्ट को मैं और एक बार बताऊंगा लेकिन एक नए लैंग्वेज के सवाल में और एक बार। प्लीज पढ़िए एक बार क्वेश्चन को, मजा आ जाएगा क्वेश्चन में।
The ratio of the present age, question बना रहे हो तो एक बार खुद से। The ratio of the present age of Komal and the present age of Priya is two is to three. Komal है, प्रिया है, प्रेजेंट है, टू इज टू थ्री है, हाँ सर, बादशाह बादशाह। And the ratio of the present age of Priya and the present age of Rahul is two is to three. मेरे दोस्त, प्रेजेंट एज प्रिया और राहुल का टू इज टू थ्री, मतलब उसी प्रेजेंट में प्रिया अगर दो पार्ट की तो राहुल तीन पार्ट। तो यहाँ पे आप आगे मत जाओ, यहाँ पे ये रेशियो का एप्लीकेशन मांग रहा है डायरेक्ट। सर कैसे? कभी वो कह रहे हैं कि प्रिया तीन पार्ट का है तो कभी वो कह रहा है प्रिया दो पार्ट का है। तो क्यों ना हम एक काम करें, प्रिया को तीन और दो का मल्टीपल छह ले ले। सर इससे क्या होगा, अगर मैंने ऊपर वाले तीन जिसके साथ आपका कोमल रिलेटेड है उस तीन को अगर मैंने छह बना दिया है मतलब डबल, तो कोमल भी डबल होके इसके साथ रिलेशन चार का रखेगी। हाँ सर बात तो सही है। अगर मैंने नीचे वाले में प्रिया को दो से छह कर दिया यानी कि तीन गुना, तो नीचे जो है वो तीन गुना होने के साथ जो आपका आर, आर यानी कि कौन है भाई, नाम कौन है उसका, राहुल, वो कितने का हो जाएगा सर, वो हो जाएगा आपके पास नाइन। ये एक तरीका है, या फिर अगर आपने मुझसे रेशियो पढ़ा है तो एक दूसरा तरीका आपके पास क्या है सर, एक दूसरा तरीका, ये जो जगह खाली है उसके ये वाले साइड में जो है उसको डाल दो, ये वाला जगह अगर खाली है तो उसके लेफ्ट राइट में जो है ये वाला तीन यहाँ पे डाल दो, और अब आप डायरेक्ट अगर मल्टीप्लाई करोगे तो भी आपको रेशियो मिल जाएगा दो दूनी चार, तीन दूनी छह, तीन तिया नौ। तो सारे टॉपिक्स इंटरलिंक्ड है, तो सारे वीडियोस देखिएगा, ये रिक्वेस्ट है आप सभी से। सर फोर सिक्स नाइन तो इनके प्रेजेंट का रेशियो आ ही गया, मैंने कहा बात तो सही है, बात तो सही है। आगे सर पंद्रह साल के बाद राहुल जो है वो मर जाता है, and at the time the age of Komal become seven by nine of the age of Priya. क्या मैंने अभी इसी पार्ट, मैंने सारे जो चीजें बताता हूं ना वो एक एक सवाल में दूसरे सवाल में आ जाता है। जैसे कि कोमल जो है वो सेवन बाई नाइन हो जाएगा किसका, प्रिया का, तो कोमल को दे दो सात, प्रिया को दे दो नौ, मतलब आपका पंद्रह साल के बाद, आज से पंद्रह साल के बाद जब आपका राहुल चल बसा तो कोमल सात पार्ट का हो गया और प्रिया नौ पार्ट का हो गया। कोमल सात पार्ट का और प्रिया नौ पार्ट का। तो मुझे बताओ, find the age of Rahul at the time of his death. Death जो हुआ वो आज से पंद्रह साल बाद है। आज से पंद्रह साल बाद बस आपको यह बताना है कि राहुल का एज कितना हुआ है। इतने से आप सभी लोग खुश हो जाओगे? हाँ सर, मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं। हाँ सर कहो कि सर ये प्रेजेंट से पंद्रह साल में पंद्रह साल बढ़ा होगा दोनों का, अगर दोनों बराबर बढ़ रहे हैं तो चार से सात, छह से नौ, यानी कि ये भी तीन पार्ट बढ़ रहा है, ये भी तीन पार्ट बढ़ रहा है। तीन पार्ट बढ़ने के लिए अगर पंद्रह साल लग रहे हैं तो एक एक पार्ट आपका कितने हो जाएंगे, पांच। एक एक पार्ट अगर पांच, तो अगर आप राहुल में इंटरेस्टेड हो और आप राहुल का ये नौ पार्ट निकाल रहे हो, नौ पंजे पैंतालीस, और पैंतालीस बोल के ऑप्शन ढूंढ रहे हो, फिर क्वेश्चन के पास दोबारा पढ़ रहे हो कि मैंने कहां गलत किया, तो आपने कहां गलत किया मैं बता देता हूं। ये जो आपने नौ पांच नौ पंजे पैंतालीस लिखा ना मेरे भाई, वो प्रेजेंट का है, लेकिन उसने पूछा कि जब आपका डेथ हुआ राहुल का तब उसका एज कितना है। मैंने क्वेश्चन मार्क यहां दिया है, मतलब आज से पंद्रह साल बाद। जो पैंतालीस साल का आज था वो पंद्रह साल बाद जब मरेगा तो उसका उम्र कितना होगा? सर उसका उम्र साठ साल होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। अगर आप में से किसी ने पेशेंटली आंसर किया होगा, हैट्स ऑफ, कीप इट अप, गजब, जबरदस्त चल रही है आपकी तैयारी। क्या मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हूं? जितने लोग पहले क्वेश्चन को पहली बार नहीं समझ पाए थे, दूसरे क्वेश्चन को दूसरे बार नहीं समझ पाए थे, तीसरे क्वेश्चन को तीसरी बार तो समझ गए होंगे, पूरे प्रीवियस दोनों तीनों क्वेश्चन क्लियर। तो आप बस भरोसा रखो और आगे बढ़ते रहो। सवाल आपके पास क्या है देख लेते हैं। Ratio of the ages of A B and C is sixteen is to eight is to one. तो मैंने एक ए लिखा, मैंने एक बी लिखा और मैंने एक सी लिखा और उनके बीच का रेशियो मैंने सोलह आठ एक का लिखा। हाँ सर लिखा। ये आपके कुछ भी नहीं कहा गया तो डायरेक्ट कहा गया ratio of the ages of A B C. जब वो कुछ भी नहीं कहता डायरेक्ट कहता है तो वो कौन सा कंडीशन होता है सर? प्रेजेंट। और प्रेजेंट को हम किससे लिखते हैं? Zero. And after eight years the ratio of the ages of A and C is six is to one. उसने कहा आज से आठ साल के बाद जो ए और सी का एज है वो किस रेशियो में रहेंगे? सर वो तो छह अनुपात एक के रेशियो में रहेंगे। मैंने कहा बात तो सही है। If the product of the ages of B and D is six forty years, अगर बी और डी का प्रोडक्ट आपके पास सिक्स फोर्टी है, आप अगर आगे जाओगे ना तो आप तबाह हो जाओगे क्योंकि आप फंस जाओगे, उलझ जाओगे लैंग्वेजेस के अंदर। लेकिन यहां मैं इधर आपको स्टॉप करने के लिए क्यों कह रहा हूं, क्या आपने एक चीज फील किया? क्या आपका वो सवाल आ चुका है? सर कौन सा सवाल? अब थोड़े देर के लिए आप बी को इग्नोर मार सकते हो। मैं तो इस क्वेश्चन को थोड़ा हॉल्ट करने के लिए कहूंगा, आप मुझ पे भरोसा रखते हो ना, इस क्वेश्चन को हॉल्ट करो थोड़ा। Let us solve this question first, उसके बाद में दो क्वेश्चंस जो मैंने अभी स्किप किया है उनके पास आ जाऊंगा, कुछ यहां से सीख के हम जाएंगे। सोलह साल पहले जो रेशियो एजेस ए और बी का हुआ करता था वो नौ पांच का हुआ करता था। आज से सोलह साल पहले ए और बी का जो एज का रेशियो हुआ करता था वो नौ और पांच का हुआ करता था, उसने कहा है। दस साल बाद क्या वो आज से, सॉरी क्या वो उसी टाइम से? नो, वो आज से ही। तो आज से दस साल बाद जो आपका रेशियो है एज ए बी का वो दस सात का हो जाएगा। सर इस क्वेश्चन को यहां, ये तो क्वेश्चन नंबर वन टाइप का है, मैंने कहा हाँ, लेकिन यहां पे तगड़ा कॉन्सेप्ट है। तो find the present age of A. Sir एक गलती हो गया सर हमसे शायद। मैंने कहा क्या सर? एक चीज तो मैंने आपसे पढ़ के सीख ही लिया कि अगर सोलह साल पहले और दस साल बाद की बात की जा रही है तो जो गैप है, मैंने कहा हाँ हाँ, वो सर छब्बीस साल का आ रहा है। मैंने कहा बात तो बढ़िया कर रहे हो सर, अगर ये भी छब्बीस साल बढ़ रहा है और ये भी छब्बीस साल बढ़ रहे हैं, मैंने कहा हाँ हाँ, तो ये भी बराबर बराबर पार्ट्स में बढ़ने चाहिए, लेकिन सर ये दो पार्ट बढ़ रहा है, सॉरी ये एक पार्ट बढ़ रहा है और ये दो पार्ट बढ़ रहे हैं, ये तो बराबर नहीं बढ़ रहे, तो मतलब कुछ गड़बड़ है। मैंने कहा जस्ट बैलेंस नहीं है रेशियो, ये जो रेशियो है ना वो बैलेंस नहीं है, तो सर इसको बैलेंस कर देंगे। मैंने कहा हाँ सर कैसे?
मेरा पहला सवाल आपसे बस इतना है कि ये बराबर ही क्यों बढ़ने चाहिए। अब उस चीज को प्रमाण करने के लिए मैं आपको एक चीज कहना चाहता हूं कि अगर ये ए मैं हूं और अगर ये बी आप हो <coughs> तो आप में और मुझ में एज का कोई एक अंतर होगा, पांच साल, तीन साल, दो साल, सात साल, आठ साल, जो भी। वो आज का अंतर आने वाले साल बदलेगा क्या? दस साल पहले अलग होगा क्या? आज से अट्ठारह साल बाद अलग होगा क्या? अरे सर कहना क्या चाहते हो, अगर ए एक बंदा है सपोज मैं, जिसको आज अट्ठाईस साल है, और तुम अगर तुम्हें बाईस साल है, तो हमारे बीच का गैप अगर छह साल है, तो मेरे भाई हम दोनों का गैप मरते दम तक चेंज नहीं होगा। कैसे? आज से चार साल बाद मैं बत्तीस का हो जाऊंगा और आज से चार साल बाद तुम छब्बीस का हो जाओगे, और बत्तीस और छब्बीस में गैप अगेन कितना हो जाएगा? छह। सर ये तो लेटेस्ट न्यूज है। मैंने कहा हाँ। आज से आठ साल पहले मैं बीस साल का हुआ करता था और आज से आठ साल पहले तुम कितने के हुआ करते थे? सर मैं चौदह साल, क्योंकि बाईस माइनस आठ, तो बीस और चौदह के बीच का भी अंतर कितना? छह। मतलब ये तो बड़ा साफ कॉन्सेप्ट है कि भाई साहब दो पर्सन के बीच में कभी भी आपका गैप चेंज नहीं होगा। हाँ सर बात तो सही है। अब सर अगर कभी भी चेंज नहीं होगा तो इसका कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल यहां कैसे करोगे आप मेरे दोस्त? ए और बी, हाँ सर, इनके बीच का यहां पे गैप कितने का है? सर अगर मैं वहां पे देखूं तो इनके बीच का जो गैप है वो चार पार्ट का है। मैंने कहा यहां सर, यहां दस और सात तीन पार्ट का है। मैंने कहा क्या कर सकते हो सर, गैप अलग नहीं होना चाहिए। मैंने कहा अब पॉइंट पकड़ रहे हो तुम तो सर ये गैप चार है तीन है, इसको बराबर कैसे करें? मैंने कहा चार और तीन का एलसीएम कितना होता है? सर चार और तीन का एलसीएम होता है बारह। चार को बारह करने के लिए तीन का गुणा करो, ओके सर, और तीन को बारह करने के लिए चार का गुणा करो। अब दोनों गैप को मैं बारह बनाने की कोशिश कर रहा हूं। गैप को बारह करने के लिए ऊपर वाले रेशियो में ही तीन का मल्टीप्लीकेशन करना होगा। देख लो तीन का मल्टीप्लीकेशन करते ही आपको कितना मिल गया, सत्ताईस और पंद्रह। क्या इनके बीच का गैप बारह पार्ट का हो चुका है? सर हो चुका है, डन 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 डन। मैंने कहा नीचे तीन के गैप को बारह बनाने के लिए जब चार का मल्टीप्लीकेशन इस रेशियो में होगा तो चार का मल्टीप्लीकेशन होता है चालीस और चार का मल्टीप्लीकेशन होता है अट्ठाईस। सर अब भी गैप आपके पास बारह हो गया। तो क्या अब मैं कह सकता हूं मेरे दोस्त कि ए और बी बैलेंस्ड रेशियो बन चुके हैं, मतलब इन दोनों के बीच का गैप यहां पे जितना था यहां पे भी उतना है, जो कि होना भी चाहिए था, अभी प्रूव किया। और ये होते ही क्या होगा पता है सर? क्या मेरे दोस्त सत्ताईस से चालीस ये भी तेरह पार्ट बढ़ा होगा, ओके। फिफ्टीन से ट्वेंटी एट ये भी तेरह पार्ट बढ़ा होगा, ओके सर। इसी दौरान ये जो तेरह तेरह पार्ट बढ़ रहे हैं ये दौरान कितने का है? मैंने कहा ये दौरान छब्बीस साल का है, ओके सर। अगर तेरह पार्ट छब्बीस साल है, क्या एक पार्ट आपका दो साल मिल गया? हाँ सर वो तो मिल गया। अगर एक पार्ट दो है तो मेरे दोस्त पुराना रेशियो जो बैलेंस नहीं था उसको तबाह कर दो, उसका और कोई इस्तेमाल नहीं होगा, जो इस्तेमाल होगा यहां पे होगा। सर कैसे? सर मुझे ए का एज चाहिए, मैंने कहा देता हूं तुम्हें। सर कैसे?
ए का एज आपको निकालने के लिए या तो इस 27 का इस्तेमाल करना होगा या तो 40। अगर मैं 27 का यूटिलाइज करूं, एक पार्ट अगर दो है तो 27 पार्ट 27 इंटू दो के साथ 54 होना चाहिए। बट ये मुझे याद आया कि सर ये तो आज से 16 साल पहले का एज है, मुझे तो प्रेजेंट एज पूछा है, मैं आज से 16 साल पहले जितना था आज 16 साल बढ़ के मैं 70 का हो गया हूं। मैंने कहा बात तो सही है। सिमिलरली अगर मैं 40 का इस्तेमाल करूंगा मेरे भाई, तो सर एक पार्ट अगर दो है तो 40 पार्ट 40 इंटू दो कितने का होगा सर? 80। सर ये 80 जो है निकाल तो दिया, लेकिन फिर बाद में रिकॉल किया कि सर ये 10 साल बाद वाला एज है, आज से 10 साल बाद तुम 80 के हो गए तो आज कितने को सर? आज मैं 70। सर मिरेकल ऊपर भी जितना उतने भी इतना, अरे उतना ही आएगा। ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का सही उत्तर। तो आप इतने इक्वेशन घटिया मटिया लिख के करो या बेसिक वाले नॉर्मल रेशियो से करो, मुझे मतलब नहीं, आप आराम से आंसर निकाल सकते हो। सर इस कॉन्सेप्ट को क्लियर तो हुआ, लेकिन जैसे कि आपको पता है मैं तो थोड़ा कमजोर वाला हूं, एक ही बार समझाने से समझ नहीं पाता। एक तो आप रिपीट देख सकते हो वीडियो को, दूसरा नहीं तो मैं यहां पे डाल के दिखा रहा हूं। मेरे दोस्त मुझे एक बात बताओगे सर, क्या आज से 8 साल के बीच 8 साल का ही गैप आना चाहिए, हाँ या ना? हाँ सर 8 साल का ही गैप आना चाहिए। अब अगर ए भी 8 साल बढ़ रहा है और सी भी 8 साल बढ़ रहा है इसी दौरान, तो ये गैप भी बराबर बढ़ा रहे होंगे। 16 से 6 ये क्या 10 कम हो चुका है और ये बढ़ भी नहीं रहा, मतलब ये रेशियो बैलेंस नहीं है। अब बैलेंस कैसे बनाएंगे सर? 16 और 6 के बीच का गैप, मैंने कहा कितना है सर? 15। मैंने कहा ओके। सर 6 और 1 का गैप, मैंने कहा कितना है सर? 5 का। सर इन गैप को बराबर बना दे, मैंने कहा कर दो। सर 5 और 15 का एलसीएम तो 15 है, 15 को 15 रहने दो, 5 को 3 का गुणा करके 15 बना सकते हैं। मैंने कहा हाँ बात तो सही है। नीचे वाले रेशियो में जब मैंने 3 का गुणा किया, आप में से कितने लोगों को दिखा कि 18 है और ये 3 है? हाँ सर हम सबको दिखा। अब क्या मैं आपसे पूछ सकता हूं सर क्या कि 16 से 18 होना मतलब 2 पार्ट बढ़ना है? हाँ सर बात तो सही है। 1 से 3 होना यानी कि 2 पार्ट बढ़ना, सर बात तो सही है। और दोनों जो दो दो पार्ट बढ़ रहे हैं वो कितने साल में बढ़ रहे हैं सर? 8 साल। तो सर क्या एक पार्ट आपका 4 आ गया? मैंने कहा मेरे दोस्त जो रेशियो कट किए हो ना उसके पास प्लीज मत जाना, तबाह हो जाओगे। बैलेंस रेशियो का ही इस्तेमाल करना, ये बार बार मैं आपसे अनुरोध कर रहा हूं। अगर एक पार्ट हमारे पास 4 हो गया है तो क्या मैं सारे पर्सन के एजेस निकाल सकता हूं? हाँ सर। जैसे कि अगर कोई मुझे बोले कि ए का एज कितना है सर, 4 के साथ मैंने निकाला 64, बी का एज 32, सी का एज 4, मैंने सबके एजेस निकाल लिए सर, सबके एजेस निकाल लिए। अब क्या करेंगे सर? अब मैं आपको दिखाता हूं क्या करना है। सर उसने कहा बी और डी का जो एजेस का प्रोडक्ट है वो 640 है। सर बी आपने निकाला है 32, मैंने कहा बात तो सही है। उसमें अगर मैं डी का प्रोडक्ट करूंगा और अगर ये प्रोडक्ट 640 आना चाहिए तो 32 से कट करूंगा तो डी को 20 होना होगा। मैंने कहा बात तो सही है। ए इज 16 इयर्स, अगर ई 16 है देन वो पूछ रहा है then E is older than D, क्या बोल रहा है? What is the average of E and C? Okay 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 okay.
डिफरेंस बिटवीन, ओहो ई 16 इयर्स कभी था ही नहीं, वही मैं सोच रहा हूं बोल क्या रहा है। अगर जो डिफरेंस है डी और ई में वो अगर 16 साल है और ई बड़ा है, मतलब ई डी से 16 साल बड़ा, डी तुम अगर 20 हो तो ई तुमसे अगर 16 साल बड़ा है तो ई कितने का है सर, ई 36 का है। और अगर ई तुम 36 के हो तो मुझे बताओ एवरेज ई और सी का, सर ई का तो 36 है, सी का एज तो 4 है, और 36 और 4 वाले का एज का एवरेज अगर मैं ऐड करके बाई टू करूं तो 40 बटा दो 20 का एवरेज है। मैंने कहा एवरेज अगर 20 है तो कौन सा सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर बी। क्या समझे कि अगर एक टाइम से एक टाइम आना है तो इतने साल के स्पैन में दोनों बराबर बढ़ने चाहिए, और बराबर अगर नहीं बढ़ रहे तो उसका रीजन बस इतना हो सकता है कि उनके बीच का डिफरेंस में छेड़खानी हुआ है, उस डिफरेंस को बराबर बनाते ही आपका रेशियो बैलेंस्ड हो जाएगा और चीजें बराबर बढ़ने लगेंगे। चलो एक और एग्जांपल लेके आपको क्लियर करवा देता हूं, चिंता क्यों कर रहे हो, मैं हूं। The multiplication of the present ages of A, B and C is 512। A, B और C का मल्टीप्लिकेशन जो है वो 512 है। जो सम है प्रेजेंट एजेस ए और बी का वो 12 साल का है, ठीक है। Find the present age of C if the ratio of the present age of B to that of A is same as the ratio of the present age of C to that of B. उसने कहा कि B और A के बीच का रेशियो जितना है, अगर C और B का रेशियो उतना है तो मुझे C का एज बता दो, मैं खुश हूं। बता देंगे, बट उसके लिए थोड़ा मेहनत लगेगा। आप अगर इसी को ऐसे ही रख के टुकुर टुकुर देखते रहोगे तो जिंदगी में आगे नहीं बढ़ पाओगे। इसका जो कंक्लूजन है उस कंक्लूजन तक पहुंचो। ये रेशियो किसी दूसरे चीज को इंडिकेट करता है। सर क्या ये बी बाई ए है? अरे हाँ सर, बात तो ये सही है। ये सी बाई बी है? हाँ सर। सर मैंने कुछ देखा, मैंने कहा क्या सर ये B square is equal to A C देखा, मैंने कहा बात तो बहुत सही है। सर मैं आपको एक और चीज दिखाना चाहता हूं, मैंने कहा हाँ दिखाओ। सर यहाँ ए है इंटू बी है इंटू सी है, अगर मैं ए इंटू सी कर दूं, मैंने कहा हाँ, तो ये जो ए इंटू सी है वही तो बी स्क्वायर है। मैंने कहा बहुत शानदार, सही है। और अगर बी में एसी का ये बी स्क्वायर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो B into B square B cube बन जाएगा, और बी क्यूब अगर 512 है तो किसका क्यूब 512 होता है? 8, तो बी 8 हो गया। अगर बी मेरे भाई तुम 8 हो तो मैंने सुना है तुम में बी को जो बी तुम में ए ऐड होगा तो 12 होगा, तो ए का एज कितना आ गया मेरे पास? 4। और अगर ए तुम 4 हो चुके हो तो सी का एज कितना होगा? सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं, मैंने कहा कहो। Sir B square is equal to A C, मैंने कहा सर बी स्क्वायर में अगर बी सच में हमारे पास 8 है तो 8 का स्क्वायर 64, मैंने कहा वो अगर ए और सी का प्रोडक्ट है, ए आपके पास है 4 और वो सी के प्रोडक्ट के साथ 64 बनाएगा, तो 4 से मैंने इसको काटा तो 16, तो सी वैल्यू आ गया 16, और इसी के साथ ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का सही उत्तर हो गया। तो यहाँ पे रेशियो का ये इंप्लीमेंटेशन जो है और इसी से इस इक्वेशन को फ्रेमिंग करके यहाँ पे डालना ही इस सवाल का बिल्कुल सही अप्रोच था।
सर आपने मुझे घुमा दिया। मैंने कहा क्या? आपने ये कॉन्सेप्ट बताया, फिर एक बार उसको डेमो दिखाया, फिर बीच में एक अलग सवाल के पास चले गए, मेरा ये कॉन्सेप्ट अभी भी पूरा क्लियर नहीं हुआ, कौन करेगा? मैं करूंगा। सर कैसे? इस सवाल में। क्या आपने ये क्वेश्चन देखा? काफी खूबसूरत सवाल है, काफी ब्यूटीफुल सवाल, बहुत मजेदार सवाल। एक बार पढ़ो, फंसो, फिर मैं आपको हेल्प करूंगा। आपके लिए पानी का बॉटल नीचे रखना पड़ रहा है, यहां पे अगर मैं रखूं तो शैडो आ रहा है। भाई भाई कितना मेहनत करूं और, और आप होगे सेशन को लाइक और शेयर भी नहीं कर रहे हो। करोगे? हम्म, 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 हम्म। Vishnu. The ratio of the present ages of a couple is seven is to five. Present में एक कपल जिसका एज का रेशियो 6 और 5 का है, मैंने कहा बात तो सही है, सॉरी 7-5 का है। After 10 years this ratio will be thirteen is to ten. उसने कहा आज से आफ्टर 10 इयर्स ये रेशियो 13-10 का है। मैंने कहा बहुत सही। और sir if at the time of marriage, शादी के वक्त यही रेशियो 11:7 का था, तो शादी के वक्त था ना, तो था पहले, यही रेशियो 11:7 का था। क्या यहां तक बात साफ है? Then how many years ago were they got married? Then कितने साल पहले वो एक दूसरे से शादी किए होंगे? ऐसा सवाल देख के यूजुअली तो बच्चे कैनोट डिटरमाइंड के साथ चले जाते हैं, बट अगर आप मुझसे पढ़ रहे हो तो आपका विचार तो थोड़ा शानदार होना ही चाहिए। सर मैंने कहा मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं। एक हस्बैंड होगा, एक वाइफ होगा। मैंने कहा यही कहना चाहते थे? नहीं नहीं सर वो नहीं है, उससे थोड़ा आगे। मैंने कहा कहो। सर हस्बैंड और वाइफ के बीच का एज का गैप हमेशा सेम होना चाहिए। मैंने कहा बात तो सही है सर। यहां शादी के वक्त उनके बीच का गैप 4 का था, आज प्रेजेंट में उनका गैप 2 का है, और आज से 10 साल के बाद उनका गैप 3 का हो जाएगा। मैंने कहा तो सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं। मैंने कहा कहो। सर ये गैप जो है वो तो बराबर होना चाहिए। मैंने कहा सर 4 2 और 3 का जो एलसीएम है सर वो 12 है। मैंने कहा 12 है। अगर मैं 12 कर दूं इसको भी तो इसको मुझे 3 से मल्टीप्लाई करना होगा, इसको 12 करने के लिए इसको मुझे 6 से मल्टीप्लाई करना होगा, और इसको 12 करने के लिए मुझे इसको 4 से मल्टीप्लाई करना होगा। क्या यहां तक बात साफ है? हाँ सर यहां तक बात साफ है। मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं, कहूं? मैंने कहा कहो। सर अगर मैं इन सबके गैप को 12 बनाने के लिए इतना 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 मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो ये रेशियो कितने बन जाएंगे सर दिखाओ। मैंने कहा सर 3 के मल्टीप्लीकेशन के बाद ये रेशियो आपका 33:21 का बन जाएगा। सर 6 के मल्टीप्लीकेशन के बाद ये रेशियो 35-30 का बन जाएगा। मैंने कहा और सर 4 के मल्टीप्लीकेशन के बाद ये रेशियो 52 और 40 का बन जाएगा। मैंने कहा सर मैं आपसे एक और चीज कहना चाहता हूं। मैंने कहा सर ये बैलेंस्ड हो चुका है। मैंने कहा ये बैलेंस्ड हो चुका है। सर आपको एक पॉइंट पता है? सर क्या?
शादी कब हुआ था वो तो पूछ रहा है, लेकिन उसने एक पॉइंट मुझे दिया है। मैंने कहा क्या? इस पॉइंट के बाद से सर पढ़ो। मैंने कहा क्या सर, यहां प्रेजेंट है और यहां दस साल बाद है, मतलब यहां से यहां दस साल का एज गैप होना चाहिए। मैंने कहा सर ये हस्बैंड का भी होना चाहिए और वाइफ का भी होना चाहिए। मैंने कहा तो सर अगर ये हस्बैंड का भी होना चाहिए और ये अगर आपका वाइफ का भी होना चाहिए तो यहां पे आपके पास जो गैप है वो कितने का आ रहा है? ये गैप तो बराबर नहीं हो रहा। ओ सात छह के बयालीस होगा, कोई बता भी रहा होगा लेकिन मैं देखूं तब ना, मैं अलग ही मूड में हूं। ग्रीन करेंगे। हैस भाई तो ऐसा मत हो भाई, भाई भाई भाई, इज्जत मत डुबा। सेवन इंटू सिक्स ना, forty two, five into six thirty. Sir मैंने कहा हाँ सर, आज से दस साल के बाद आपका दस साल का गैप आएगा। मैंने कहा हाँ। और सर यहां से यहां भी दस पार्ट का गैप आ रहा है और यहां से यहां भी दस पार्ट का गैप आ रहा है। सर एक बात आपसे कहूं? मैंने कहा क्या? आज पहली बार हुआ लेकिन हुआ तो सही। मैंने कहा क्या सर, ये जो दस दस पार्ट बढ़ रहे हैं, दस साल में बढ़ रहे हैं, तो एक पार्ट एक साल बन चुका है। मैंने कहा इससे कुछ एडवांटेज? सर एडवांटेज, खाली एडवांटेज ही एडवांटेज। मैंने कहा क्या? कि सर एक पार्ट एक के साथ आज से दस साल बाद इसका एज 52, इसका एज 40, आज प्रेजेंट में इसका एज 42, इसका एज 30। और सर एक और बात बोलूं? मैंने कहा हाँ। अगर ये सारे बैलेंस्ड है तो एक पार्ट यहां पे भी तो लागू होगा। मैंने कहा हाँ बात तो सही है, क्योंकि मैंने बैलेंस तो कर दिया सबको। तो सर अगर ये हर जगह लागू होगा तो एक बात बताओगे? मैंने कहा आज जिसको बयालीस साल है वो अगर 33 के एज में शादी किया होगा तो बयालीस से 33 जितना पहले, मैंने कहा कितना, नौ साल पहले उसने शादी किया होगा। सर इसको ही क्यों पकड़े, अब वाइफ को क्यों नहीं पकड़ रहे हो? मैंने कहा उसका वाइफ मैं क्यों पकड़ू? तो 30 से 21 जाने के लिए आपका यहां पे भी आप इसको भी पकड़ सकते हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, क्वेश्चन काल्पनिक है, टेंशन मत लीजिएगा। तो 30 से 21 आने के लिए भी आपको 9 साल पहले, मतलब ये जो शादी है वो आज से 9 साल पहले हुआ होगा। और 9 ऑप्शन आपको कहां दिख रहा है? ऑप्शन नंबर सी, ये इस सवाल का सटीक उत्तर है। कितना ब्यूटीफुल सवाल था और फंडा बड़ा सिंपल कि भाई साहब हस्बैंड और वाइफ के बीच का गैप सेम होना चाहिए। तो इसी तरीके से आप रेशियो का इस्तेमाल कर सकते हो ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। उम्मीद करता हूं गैप डिफरेंस वाला चीज आपको क्लियर है। आगे और भी सवाल आएंगे, टेंशन मत लीजिएगा। शायद ये भी कुछ क्वेश्चन है, एक बार पॉज करके खुद कीजिए। क्वेश्चन काफी खूबसूरत वे में मैंने सॉर्ट करके रखा है। Respective ratio of the ages of Ravi and Bimal before six years was thirteen is to eleven. Sir Ravi है और एक नाम क्या होगा, या दोनों ही है, रवि विमल विकास, तो कोई नहीं आर से लिख सकते हैं। विमल है, हाँ सर विमल बी है, ये, ये वाला विमल है, मुझे लगा दूसरा विमल है। छह साल पहले उनके एज का रेशियो तेरह ग्यारह का था।
बादशाह बादशाह। Respective ratio of the age of Vimal before 4 years and the age of Vimal after 4 years will be three is to four. Respective ratio of the present ages of Vimal and Vikas is seven is to six. Find the difference. हम्म, घुमाने वाला सवाल है ये। घूमने से पहले एक और घूम के आओ। हम्म, एक सवाल हमने स्किप किया है शायद। Ratio of the present ages of couple 16 years ago, एक क्वेश्चन हमने स्किप किया है शायद। क्वेश्चन ढूंढो मेरे दोस्तों, वो समझाने के बाद ये समझाता तो मजा आता। Anita's present age is 4 times her daughter's present age. क्या है, क्या है, क्या है? Respective ratio of the ages of Ravi and Vimal before 6 years was thirteen is to eleven. Respective ratio of Vimal before 4 years and the age of आहो, मैंने कहा था ना आपके लिए क्वेश्चन जो है वो सीक्वेंस में रखा गया आपको सब कुछ सिखाने के लिए। सर क्या है, यहां तक क्लियर है मेरे दोस्त? 13 11 तक मैंने था, पढ़ना थोड़ा गलती कर दिया, ये सही है, सीक्वेंस पूरा सही है। जो रिस्पेक्टिव रेशियो है एज विमल का 4 साल पहले और एज विमल का 4 साल बाद, एक ही बंदा है, विमल का 4 साल पहले और विमल के 4 साल बाद के एज का रेशियो थ्री इज टू फोर है। इसके लिए पॉइंट नहीं लिखना आपको। तो सर करना क्या है, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, ये विमल है, आज से 4 साल पहले और आज से 4 साल बाद विमल के जो दोनों एजेस होंगे उसके बीच का गैप कितने का होगा? 8 पार्ट का होगा, 8 साल का होगा। और अगर 4 साल पहले वो 3 पार्ट का था और 4 साल बाद वो 4 पार्ट का है, तो इन्हीं दोनों के बीच में जो गैप है वो कितने साल का है, मतलब कितने पार्ट्स का है? एक पार्ट, मतलब एक पार्ट 8 साल। और अगर एक पार्ट 8 साल तो 4 साल पहले उसका एज 24, 4 साल बाद उसका एज 32, 24 और 32 का एवरेज अभी उसका जो एज है वो 28 है। सर नहीं आया, नहीं नहीं सर नहीं आया, अरे करता हूं ना तुम्हारे लिए, देखता है ना। विमल 4 साल पहले मेरे दोस्त, विमल 4 साल बाद मेरे दोस्त, एज रेशियो 3 4, यही ना, four B minus sixteen, three B plus twelve, B sixteen भाई हाँ सिक्सटीन प्लस ट्वेल्व ट्वेंटी एट, तो बी आपके पास कितना हो गया 28। और वही मैं क्या कह रहा था, बी प्रेजेंट एज 28 ही है। तो या तो आप ऐसा एक इक्वेशन लिख के कर सकते हो, या तो आप दिमाग को थोड़ा शांत रख के बोलो कि सर आज मेरा प्रेजेंट है, आज से 4 साल बाद और आज से चार साल सॉरी चार साल पहले और 4 साल बाद जो गैप है वो 8 साल का आएगा। यहां पे मैं 3 पार्ट का हुआ करता था, यहां पे मैं 4 पार्ट का हुआ करता हूं, तो गैप 1 पार्ट का आएगा। अगर एक पार्ट 8 साल है तो ये जो 3 पार्ट है वो 24 और ये जो 4 पार्ट है वो 32।
अगर मैं आज से चार साल पहले चौबीस का था तो मैं आज अट्ठाईस का हूं, यहां से आ सकते हो। आज से चार साल बाद बत्तीस का होने वाला हूं तो आज बत्तीस माइनस चार अट्ठाईस का हूं। तुम वर्बली जाओ या ना जाओ मुझे फर्क नहीं पड़ता, मैंने तो दोनों बता दिए हैं। अगर मेरे भाई विमल का एज आज अट्ठाईस है तो मेरे भाई विमल का एज छह साल पहले कितना होगा? सर अट्ठाईस माइनस छह उसका एज बाईस का होगा। मैंने कहा सुनो, छह साल पहले विमल जो बाईस है वो तो ग्यारह पार्ट का है, तो एक पार्ट दो का चल रहा है, तो उस हिसाब से रवि तेरह इंटू दो छब्बीस का होगा। कब? छह साल पहले, गलती मत कीजिएगा। कब? छह साल पहले। जो रेस्पेक्टिव रेशियो है प्रेजेंट एजेस विमल का और विकास का वो सात छह का है। सर विमल का और विकास का प्रेजेंट एज आपका सात छह का है। तो मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, इसका प्रेजेंट तो मैंने निकाला अभी विमल का अट्ठाईस, तो ये कितना हो जाएगा प्रेजेंट में? चौबीस। तो मुझे डिफरेंस बताओ प्रेजेंट एजेस रवि और विकास। सर विकास का तो प्रेजेंट एज सॉर्टेड है चौबीस, बस रवि का प्रेजेंट एज लाना है। मैंने कहा कैसे? सर ये छब्बीस साल का जो उम्र है वो छह साल पहले का है। मैंने कहा हाँ हाँ, तो आज छह साल बढ़ के सर वो बत्तीस साल का हो गया होगा। मैंने कहा हाँ हाँ, इसका एज बत्तीस है, इसका एज चौबीस है, तो इन दोनों के बीच का जो गैप है वो आठ साल का है, और आठ साल यहाँ पे मुझे कौन सा ऑप्शन में दिख रहा है? ऑप्शन नंबर बी इस सवाल का सही उत्तर। तो ये काफी एक खूबसूरत सा पॉइंट था जिस पॉइंट को आपको समझना था। इसको आपको अगर वर्बली करते तो ज्यादा मजा आता। मैंने बस क्वेश्चन को पढ़ने में थोड़ा गलती कर दिया क्योंकि मुझे लगा सॉर्टिंग गलत हो गया क्या। Anita's present age is four times her daughter's present age and two third of her mother's present age. Sir एक अनीता है। मैंने कहा एक अनीता है? हाँ सर एक अनीता है। उस अनीता का जो प्रेजेंट एज है वो चार गुना है अपने डॉटर के प्रेजेंट एज का, अपने डॉटर के प्रेजेंट एज का। हम्म, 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 हम्म। भाई ये वाला जो है ना, ये जो लग जा रहा है वो लिख दे रहा है, अगर ये नहीं चलेगा तो वो सही होगा। तो अनीता जो है वो चार गुना है अपने डॉटर का, तो फोर इज टू वन है। And two third of her mother's present age, मतलब जब प्रेजेंट की बात कर रहा हूं तो वही अनीता टू थर्ड है अपने मम्मी का, मतलब वही दो पार्ट है तो मम्मी तीन पार्ट। ये तो मैंने समझाया था, टू थर्ड, टू पहले अनीता, तीन बाद में मदर, तो अनीता की एक मम्मी है। भाई साहब मेरे दोस्तों, इन दोनों का आपस में कोई रिलेशन नहीं है। This is grand daughter of her. अगर आप थोड़ा ब्लड रिलेशन जानते हो, डॉटर अनीता की है और मम्मी भी अनीता की ही है। और अगर अनीता टू थर्ड है अपने मम्मी का, तो ये चीज मुझे मिल गया। सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं। मैंने कहा कहो। सर अनीता यहाँ पे चार है, यहाँ पे दो है, दोनों जगह अगर मैं बराबर कर दूं तो अनीता तो एक ही एज होना चाहिए। मैंने कहा हाँ, बात तो साफ है, इच्छाधारी थोड़ी ना है। तो सर इसको अगर मैं दो को चार कर दूं, दो का गुणा करके, तो इस तीन को भी दो का गुणा करके छह कर दिया। सर मुझे एक चीज पता चल गया। मैंने कहा क्या? जब अनीता चार की है तो एक तो डॉटर एक की होगी और मदर छह की होगी। मैंने कहा बात सही है, बहुत सही।
The total of the present ages of all of them is 308। इन सबका टोटल कितना हो रहा है सर? 4 1 5 5 6 11, और यही जो टोटल 11 पार्ट है वो 308 हो रहा है। एक पार्ट कितने का सर? 11 दूनी 22, 88, यानी कि एक पार्ट 28 का। What is the difference between Anita's present age and Anita's mother's present age? Anita के प्रेजेंट एज और उसके मम्मी के प्रेजेंट एज के बीच का अंतर, 4 और 6 के बीच का अंतर 2 पार्ट, एक पार्ट 28 तो 2 पार्ट 56, और 56 के साथ यहाँ पे मुझे ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का सटीक उत्तर लग गया। काफी खूबसूरत तरीके से रेशियो के एप्लीकेशन वाले सवाल देख रहे हैं। The ratio of the ages of Angel and her mother is one is to four. एक एंजल है, हाँ सर एक एंजल है, उसकी मदर है, मैंने कहा हाँ, और इनके बीच का रेशियो 1:4 का है, मैंने कहा बात तो सही है। सर जो रेशियो है एजेस एंजल के मम्मी और एंजल के भाई का वो नौ इस टू एक है। एंजल के मम्मी और एंजल के भाई का वो आपस में 9-1 का रेशियो रख रहे हैं। अब मैं आगे नहीं जाऊंगा, ये तो सारे कंडीशन आपके प्रेजेंट में ही चल रहे हैं क्योंकि उसने कुछ कंडीशन नहीं कहा। एक तो मैंने आपको टेक्निक सिखाया कि 9 चौके 36 कर दोगे, 4 में अगर 9 का मल्टीप्लाई किया तो 1 में भी 9 का मल्टीप्लाई करोगे, 9 में अगर 4 का गुणा किया तो 1 में 4 का गुणा। आम जिंदगी, मेंटोस जिंदगी, 9 डाल दो, 4 डाल दो, 1 इंटू नौ नौ, चार इंटू नौ छत्तीस, चार इंटू एक चार। सर रिपीट नहीं करूंगा, क्यों? आज ही आपको एक बार पढ़ाया है, रेशियो एंड प्रोपोर्शन में डिटेल में पढ़ाया है। If Angel's brother is 5 years younger than Angel, अगर एंजल का भाई जो है वो एंजल से 5 साल छोटा है, मेरे हिसाब से तो भाई वो 5 पार्ट छोटा होना चाहिए, 9 पार्ट 4 पार्ट ना, और सवाल के हिसाब से वो 5 साल छोटा है, तो एक पार्ट कितने का है सर? एक पार्ट 1 साल का है। तो आपको बताना है एज एंजल मम्मी का 10 साल के बाद कितना होगा। सर एंजल की मम्मी आज 36 पार्ट की यानी कि 36 साल की है, तो 10 साल के बाद एंजल की मम्मी को 46 हो जाएगा, और 46 मुझे दिख रहा है ऑप्शन नंबर ए पे, यही हमारा इस सवाल का सटीक उत्तर हो जाएगा। मैंने कहा इसी तरह से हम अगले सवाल पे बढ़ जाते हैं। The ratio between the present ages of A and B is nine is to seven. The ratio between, हाँ मैं इस सवाल का इंतजार कर रहा था उस टाइम पे। यह सवाल हमारा क्रॉस प्रोडक्ट मेथड का इंप्लीमेंटेशन सिखाएगा हमें, प्रॉब्लम्स बेस्ड ऑन एजेस में क्रॉस प्रोडक्ट मेथड कैसा लगता है। क्या आपको क्रॉस प्रोडक्ट मेथड मालूम है? अगर नहीं तो आप एक छोटा सा वीडियो 10-12 मिनट का देख सकते हैं, cross product method by Kaushik Mohanty या फिर बाय CAREER DEFINER सर्च कर लोगे तो आपको मिल जाएगा। एक बहुत ही बड़ा मैजिकल कॉन्सेप्ट है, ठीक है। हालांकि अगर आप अभी बीच में जाके देखना नहीं चाहते हो तो मैं इसको थोड़ा बेसिक से बता ही देता हूं, चिंता ना करो। The ratio between the present ages of A and B is nine is to seven. Present ages A और बी का कितना है सर? प्रेजेंट एजेस जो है वो आपस में नौ सात का रेशियो रख रहे हैं। The ratio between A's age 10 years ago and B's age 15 years hence is 7:10. A का एज 10 साल पहले और B का एज 15 साल बाद जो है वो आपस में क्या रेशियो रखेंगे? वो आपस में सात दस का रेशियो रखेंगे। अब देखो भाई साहब ये अलग-अलग टाइम पे चल रहा है। अब दोनों अगर 10 साल पहले जाते या दोनों अगर 15 साल बाद जाते तो मैं वही रेशियो का एप्लीकेशन लगा देता, बराबर बढ़ते। बट एक का 10 साल पहले की बात कर रहा है, दूसरे का 15 साल बाद की बात कर रहा है। हालांकि इस क्वेश्चन में ज्यादा दिमाग लगाने से बेहतर है आप इसको एक अगर ट्रेडिशनल में कर दोगे तो बहुत बेनिफिट होगा। जैसे कि दोनों के एजेस का रेशियो नाइन एक्स और सेवन एक्स ले सकते हो। इसका एज आज से 10 साल पहले इतना होगा मेरे भाई, और इसका एज आज से 15 साल बाद इतना होगा मेरे भाई, और जो इसका एज 10 साल पहले और इसका एज 15 साल बाद होने वाला है, इन दोनों के बीच का जो रेशियो है वो मेरे भाई आपको कितना दिख रहा है, सात अनुपात दस का दिख रहा है। तो अगर आपके पास ये रेशियो सात अनुपात दस का है तो इस क्वेश्चन को भी सॉल्व कर सकते हो। जैसे कि हाँ सर समझ में आ गया, क्यों कर रहे हो पूरा, अरे तुम समझ नहीं रहे हो, <coughs> तुम्हें समझाने के लिए नहीं कर रहा सर, तो फिर मैजिक को एक्सप्लेन करने के लिए, मैजिक के, मैजिक के पीछे के लॉजिक को। क्या ऐसे सॉल्व करते तो x का वैल्यू 5 आ जाता मेरे दोस्त? हाँ सर, अगर x का वैल्यू 5 आ जाता तो अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं कि उसने मुझे क्या पूछा है, मुझे रेशियो पूछा गया है a का एज 5 साल बाद, सर a का एज नौ एक्स पैंतालीस था, 5 साल बाद 50 हो जाएगा। B's age 5 years ago, B का एज एक्स पांच के साथ 35 है, 5 साल पहले 30 का हो जाएगा। इन दोनों के बीच का रेशियो फाइव इज टू थ्री है। डन, यही है। अब इसी चीज को, यही बातें अब हम क्रॉस प्रोडक्ट मेथड में करेंगे। आपको इनिशियल रेशियो दिया है 9 7 का, हाँ सर। आपको इसका 10 साल पहले और इसका 15 साल बाद आपको रेशियो 7 10 का दिया है। बस एक चीज कीजिएगा, इस रेशियो से इस रेशियो तक का सफर तय करने के लिए आपको चेंज क्या करना पड़ा, पहले में 10 माइनस, दूसरे में प्लस 15, क्रॉस प्रोडक्ट करना। 9 और 10 का मल्टीप्लीकेशन सर 90, 7 और 7 का मल्टीप्लीकेशन 49। अब 90 माइनस 49 मुझे बताना सर, ये होता है 41, इसमें एक पार्ट्स लगा देना। सेम क्रॉस प्रोडक्ट का डिफरेंस नीचे आना, लेकिन डिफरेंस नहीं। ये कितना हो रहा है पहले बताओ सर, ये हो रहा है मेरे पास 105, मैंने कहा हाँ 15 सत्ते। ये कितना हो रहा है, ये हो रहा है 100। याद रखिएगा अगर यहां पे एक जगह माइनस एक जगह प्लस है, अपोजिट सिंबल है, अपोजिट, अगर यहां पे अपोजिट सिंबल है तो ये जो आपका है ना, ये आपका ऐड हो जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा 205।
और यही आपका जो 41 पार्ट ऊपर के क्रॉस डिफरेंस आए, क्रॉस प्रोडक्ट का डिफरेंस, वही 205 नीचे के क्रॉस डिफरेंस का सम अपोजिट है, इसलिए आ जाएगा। यानी कि 41 पार्ट्स अगर आपका 205 तो एक पार्ट आपका 5। सर ये कहीं सुनेला सुनेला लग रहा है, देखेला देखेला लग रहा है। 9 और 10 का प्रोडक्ट 90x, 7 और 7 का प्रोडक्ट 49x और 90 और 49 का डिफरेंस 41x। सर बात तो सही है। 10 और 10 का प्रोडक्ट 100, 15, 15 और 7 का प्रोडक्ट 105, ये माइनस 100 जब उधर जाएगा तो 100 और 105 क्या कहा था, अपोजिट सिंबल होंगे तो ऐड हो जाएगा। इकतालीस एक्स अगर ये है तो x is equal to 5, मतलब वही जो आप ट्रेडिशनल में करते उसी को इतना एक्स वाई जेड ना लिख के आप डायरेक्टली लिख सकते हो, क्योंकि अगर आप थोड़ा प्रैक्टिस करोगे 90 49 41 105 100 205 41 205 1 5, तो जो चाहिए आपको 9 चाहिए 45, 7 चाहिए 35। एक ब्लंडर मत करना, ये एक पार्ट 5 नीचे कभी नहीं लगेगा, ये सिर्फ इनिशियल ऊपर ही लगेगा। अब आपका सवाल क्यों? क्योंकि आपका जो x है वो 9x में लगेगा, इस 10 में लगने का उसका औकात नहीं है। यहां x है क्या? 7x में लगेगा, इस 15 में लगने का औकात नहीं है, 7 में लगने का औकात नहीं, 10 में लगने का औकात नहीं, कहीं नहीं है। उसका औकात सिर्फ और सिर्फ जहां 9 और 7 है वहीं पे एसोसिएट होगा। तो वही चीज है कि एक पार्ट वैल्यू जहां 9 और 7 मतलब इनिशियल में ही लगा हुआ है। अगर इसका एज 45 है तो आज से 5 साल बाद इसका एज हो जाएगा 50, इसका एज अगर 35 से 5 साल पहले हो जाएगा 30, और 50 और 30 के बीच का जब हमें रेशियो चाहिए तो 5 3, मुझे ऑप्शन नंबर सी में मिला, यही इस सवाल का सही उत्तर है। लेकिन मैं इतना नहीं हूं पापी कि आपको कोई चीज आधा पढ़ा के छोड़ के चला जाऊं, मैं आपको पूरा बताने चाहता तो हूं, लेकिन ये ratio of the ages of Mahesh कहां से आ गया? Not now, this is something. If 5 years ago, कुछ खूबसूरत, the age of the father and son is in the ratio seven is to two. 8 years after the age of the father and 5 years after the age of the son is in the ratio twelve is to five. The average present age of father mother, मुझे वो सब चाहिए, मुझे वो पहला लाइन बताओ। आज से 5 साल पहले फादर और सन का एज का रेशियो कितना था? सर मैं कहूं, मैंने कहा कहो कोई प्रॉब्लम नहीं, 7-2 का था। 8 इयर्स आफ्टर, ये जो 8 इयर्स आफ्टर होगा वो कब से होगा? सर वो प्रेजेंट से होगा। और age of father and 5 years after the age of son, तो मैं आपसे एक सवाल पूछूं? हाँ सर, तुम अगर आज से 5 साल पहले हो तो जब तुम प्रेजेंट से पांच साल बाद जाने कहां रे आठ, भाई साहब पांच को न्यूमेरिक में दे रहा, आठ को इंग्लिश में दे रहा, आठ को आठ देना। आठ साल बाद अगर आप पापा को लेके चलना चाहते हो तो भाई साहब पहले पांच साल पास्ट में थे, पहले अगर मैं एक पांच जोड़ूंगा तो प्रेजेंट में आऊंगा और उसके बाद आठ साल जाने के लिए मुझे टोटल पापा को तेरह साल ट्रैवल करवाना पड़ेगा। मतलब पापा का एज जो है वो तेरह साल बढ़ गया होगा इसी दौरान। सर एक बार और अगर समझा देते तो मजा आ जाता। मेरा सन अभी कहां बैठा है? आज से पांच साल पहले। सन को कहां लेना है? प्रेजेंट से पांच साल बाद। तो सन जो पांच साल पहले बैठा है उसको पांच जोड़ के प्रेजेंट लाओ और प्रेजेंट में पांच जोड़ के पांच साल बाद, तो पांच पांच दस साल। मैं यही कहना चाहता हूं, तुम पांच साल पहले हो तो ये पांच जोड़ के तुम्हें प्रेजेंट आना होगा, फिर पांच जोड़ के तुम्हें दस, आज से दस साल ट्रैवल करना होगा सन को। यही मैं आपको वर्बली माइंड में सिखा रहा हूं। और जब ये चीजें हो जाएंगे तो जो फादर और सन के बीच का रेशियो हो जाएगा ना, तो वो कितने का हो जाएगा? Five years after the age of son is in the ratio twelve is to five. यही रेशियो बारह पांच का बन जाएगा। क्या मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हूं? पूछो सर, आप खुशी से पूछो। इस रेशियो से इस रेशियो तक ट्रैवल करने के लिए आपने यहां पे तेरह जोड़ा और यहां पे आपने दस जोड़ा। हाँ सर। सर यही है क्या थर्टी फाइव? मैंने कहा सर यही है क्या ट्वेंटी फोर? अरे ग्रीन नहीं, येलो चाहिए। यही है क्या? मैंने कहा थर्टी फाइव माइनस ट्वेंटी फोर कितना होता है सर? इलेवन पार्ट्स होता है। सर ये मैं बताता हूं। मैंने कहा बताओ सर वन ट्वेंटी, मैंने कहा हाँ हाँ। सर तेरह पंजे पैंसठ, मैंने कहा हाँ हाँ। सर ये क्या होगा? मैंने कहा क्या होगा मतलब माइनस होगा। सर माइनस क्यों होगा? सर अगर मैं बात करूं तो ये आपके पास 120 और ये जो 65 होंगे ना, यहां पे ये कंडीशन कैसा चल रहा है सर? ये वाला कंडीशन दोनों प्लस में चल रहे हैं। जब तक आपको दोनों चीजें अपोजिट डायरेक्शन में ना मिले तब तक ऐड मत कीजिएगा। जब अपोजिट एक माइनस में एक प्लस मिलता है तब ऐड कीजिएगा, नहीं तो जब दोनों सेम सिंबल मिलते हैं तो नॉर्मल प्रोटोकॉल आपको क्या करना है, डिफरेंस ही निकालना है। तो जब मैंने डिफरेंस निकाला मतलब 120 और 65 के बीच में 5 70, तो ये 55 का हो गया। 11 पार्ट 55, तो एक पार्ट कितना मेरे दोस्त? सर एक पार्ट पांच। अगर एक पार्ट पांच का हो चुका है तो ये मैं कहां जा सकता हूं? सर मैं यहां पे डाल सकता हूं। भाई व्हाइट किया ना अभी तेरे को, तो सर ये वाला आपका कितना हो जाएगा? सर एक पार्ट पांच के साथ ये 35 और ये वाला कितना हो जाएगा? ये 10। लेकिन मेरे दोस्त ये पांच साल पहले का ही आएगा। फिर जो चाहिए वो हम निकालेंगे कैसे? जो average present age father mother son और डॉटर का है वो 25 है। Father mother son daughter, average अगर 25 है वो भी चार लोगों का, तो सम कितना होगा? 25 इंटू चार यानी कि 100। और अब मैं अगर आपसे पूछूं कि आज प्रेजेंट में फादर और सन कितने कितने हैं तो तुम क्या कहोगे? सर 35 में 5 बढ़ के 40 और 10 में 5 बढ़ के 15, तो 40 और 15 यही दोनों आपके 55 बना रहे हैं। अगर मेरे भाई 100 में से यही दोनों 55 बना रहे हैं तो मां और बेटी मिलके 45 बना रहे हैं। हाँ sir, the difference between the age of mother and her daughter is 25 years. अब ये मत बोलना कि सर डिफरेंस दिया है, माँ बड़ी है या बेटी बड़ी है, प्लीज मत पूछना, ठीक है। तो अगर मदर और डॉटर के एज के बीच का यहाँ पे डिफरेंस आपको 25 साल का दिया गया है, तो मतलब मम्मी डॉटर से 25 साल बड़ी है, तो find the present age of daughter. तो मम्मी प्लस डॉटर हमने अभी निकाला था 45, और मम्मी और डॉटर के बीच का गैप हमने अभी देखा 25। तो जब मैं इन दोनों को डायरेक्टली ऐड कर दूंगा तो मम्मी मम्मी टू मम्मी आपके पास कितना हो जाएंगे सर 60 70, तो मम्मी आपके हो जाएंगे 35, और मम्मी 35 होने के साथ आपका डॉटर पूछा, आप माइनस करके निकाल सकते हैं, सॉरी। चलो अगर मम्मी 35 हो गई तो 35 में कितना जोड़ने से 45? सर 35 में 10 जोड़ने से 45। मैंने कहा तो डॉटर 10 की होगी, और डॉटर 10 की होगी यानी कि कौन सा ऑप्शन? Option number A. अगर मुझे पता होता तो मैं डायरेक्ट माइनस कर लेता। क्यों? क्योंकि अगर आप माइनस कर देते तो डॉटर डॉटर ऐड हो जाता टू डी, और ये ट्वेंटी, टू डी ट्वेंटी तो डी टेन। थोड़ा नजर हटी दुर्घटना घटी टाइप का क्वेश्चन ये हमने देख लिया। हाँ सर क्रॉस प्रोडक्ट मेथड हमने देख लिया। अब ये क्या है, ये क्वेश्चन भी हम लपेट लेते हैं अभी, ये बीच में नहीं है, उससे थोड़ा पहले आ जाना चाहिए था। चलो जो जहां पे है और क्या ही कर सकते हैं, जिंदगी में सारी चीजें हमारे हाथ में थोड़ी ना रहते हैं, कुछ कुछ चीजें ऊपर वाला जो करके देता है हम उसको आगे बढ़ा सकते हैं। कितना हुआ समय, काफी खूबसूरत तरीके से हम बहुत ज्यादा तो नहीं पढ़ दे रहे हो, सही है, ये चीजें जानने जरूरी है। Ratio of the ages of Mahesh and Nilesh is five is to x. आपके पास एक महेश है, हाँ सर एक महेश है। आपके पास एक नीलेश है, हाँ सर एक नीलेश है। इन दोनों के एज का रेशियो आपके पास कितना है, five is to x. This is the most frequently asked question in your examination, in your text books, in your mock test, everywhere. Mahesh is 18 years younger to Ramesh. Mahesh जो है 18 इयर्स यंगर यानी कि 18 साल छोटा है, किससे? रमेश से, ठीक है। After 9 years Ramesh will be 47 years. अरे भाई साहब आज से 9 साल बाद तुम 47 को, तो आज तुम कितने को सर? आज मैं 38 का हूं। अगर मैं आज 38 का हूं तो मैं आपसे कुछ पूछूं? हाँ सर। महेश जो इससे 18 साल छोटा है वो कितने का है सर? वो 20 का है। 38 minus 18। If the difference between the ages of Mahesh and Nilesh is same as the age of Ramesh, what is the value of x? उसने कहा अगर जो डिफरेंस है, जो एज महेश का और नीलेश का, वो किसके बराबर है? रमेश के एज के बराबर है। मतलब इन दोनों के बीच का डिफरेंस, महेश और नीलेश के बीच का जो डिफरेंस है वो डिफरेंस रमेश के एज के बराबर है, मतलब इन दोनों के बीच का डिफरेंस 38 है। तो मुझे बताओ x का वैल्यू कितना होगा। अब देखो मैं आपसे एक चीज कहना चाहता हूं, महेश तुम 20 हो, तुम्हारा नीलेश के साथ 38 का गैप कैसे आ सकता है? या तो नीलेश तुमसे 38 ज्यादा होगा या तो नीलेश तुमसे 38 कम होगा, तभी जाके तुम दोनों के बीच का गैप 38 आएगा। अब नीलेश जो है वो 20 से 38 तो कम नहीं हो सकता, 18 साल नेगेटिव में क्या मतलब आने का प्रेडिक्शन कर रहे हो, नहीं ना। तो आपका एक ही कंडीशन बचा कि इन दोनों के बीच में 38 का गैप बनाने के लिए नीलेश को 38 ज्यादा होना होगा, यानी कि 58 कंफर्म है, क्योंकि अगर मैं 38 कम कर दूंगा तो नेगेटिव 18 आ जाएगा, 18 साल नेगेटिव में नहीं चल सकता मेरे भाई, एज पॉजिटिव होना चाहिए। अगर नीलेश 58 है तो क्वेश्चन ने मुझे पूछा है कि आपको x का वैल्यू बताना है। अब x के वैल्यू तरह तरीके से कर सकते हो, जैसे कि 5 पार्ट 20, 1 पार्ट 4, x पार्ट 4 तो 4x, अगर 58 तो x आपका 58 बाई 4 यानी कि 29 का आधा 14.5, ऑप्शन नंबर बी। या तो अगर आप थोड़े इतने स्मार्ट नहीं हो तो आपके लिए रास्ता एक खूबसूरत है क्या कि ये जो 20 और ये जो 28 साल के उम्र, 58 साल के उम्र ये दोनों रख रहे हैं, इन्हीं दोनों के बीच का जो रेशियो है वो 5 और x का है मेरे भाई। हाँ या ना? हाँ सर बात तो सही है। 5 में काटोगे ये 4 होगा, 2 में काटोगे और ये 29 होगा, x इधर आ जाएगा, 29 इधर आ जाएगा, 2 नीचे आ जाएगा और ये बन जाएगा 14.5, ऑप्शन नंबर बी। जिधर से भी जाओ कर सकते हो। ये सारे क्वेश्चन हम सीख लिए, हम सारे क्वेश्चन सीख जा रहे हैं। The ratio of the present ages of son and daughter of a lady is seven is to eight and the age of lady is some. Okay, question. उसने कहा तो रेशियो है प्रेजेंट एज सन और डॉटर का, एक लेडी का वो 7-8 का है, तो सन है डॉटर है, आपस में रेशियो 7-8 के हैं, हाँ सर। और जो एज लेडी का है वो सम टोटल है एजेस डॉटर और सन का, मतलब जो लेडी है वो 7 प्लस 8 15 का है, सम है। If the ratio of the ages of son and daughter after 3 years and the age of daughter, oh, ratio of the ages of son after 3 years and the age of daughter 6 years. Okay, cross product method again. Sir ये क्या है? अगर जो रेशियो एज आपके सन का 3 साल बाद, ओके देखो किस्मत जबर है तुम्हारा, क्रॉस प्रोडक्ट हाथ ही नहीं छोड़ रहा तुम्हारा। और जो आपका एज ऑफ डॉटर है 6 साल पहले, वो आपस में 4-3 का रेशियो रख रहे थे। सर मैं कुछ कहूं? मैंने कहा हाँ सर कहो। सर मुझे लग रहा है कि इस पॉइंट में तो क्लियर ही हो जाएगा। सर ये प्लस थ्री है, मैंने कहा हाँ। सर माइनस सिक्स, सर सब तो सुपारी को एक चांस तो प्लीज मैं करूंगा। मैंने कहा कहो। 21, मैंने कहा वो वेरी गुड। 32, मैंने कहा वेरी गुड। डिफरेंस 11, 21 एंड 32 के बीच में, मैंने कहा वेरी गुड। 24, मैंने कहा वेरी गुड। 9, मैंने कहा वेरी गुड। अपोजिट, मैंने कहा हाँ हाँ। प्लस, मैंने कहा वेल डन। 24 प्लस 9 33, 1 part 3, 1 part 3, 7 part 21, 8 part 24, लेडी भी निकल जाएगी इंटू थ्री के साथ 45। अब क्या पूछ रही है, what will be the ratio of the present age of lady 45 and the age of her son after 4 years. Son जो है वो 21 साल का है तो 4 साल बाद सन कितना हो जाएगा 25। 5 में काटो 9, 5 में काटो 5। क्या आप सभी को 9 5 का रेशियो ऑप्शन नंबर डी में दिखा? खूबसूरत। क्या अब आपका क्रॉस प्रोडक्ट मेथड क्लियर हुआ? एक बार थम्स अप प्लीज, आपके लिए इतना एफर्ट्स रख रहा हूं मैं। Opposite symbol at same symbol minus, खत्म। Very okay, very okay. इस क्वेश्चन को करवा के मैं आपको कुछ और खूबसूरत से चीजें सिखाना चाहता हूं। अब तक हमने बहुत से चीजें सीख लिया। अब हमने सीख लिया कि रेशियो का कैसे इंप्लीमेंटेशन होता है, रेशियो का बैलेंसिंग कॉन्सेप्ट क्या कहलाता है, रिश्ता क्या कहलाता है, क्रॉस प्रोडक्ट मेथड क्या कहलाता है, क्रॉस प्रोडक्ट मेथड को कैसे इंप्लीमेंट करेंगे, रेशियो में क्या करेंगे, सब कुछ हमने सीख लिया। ये सवाल आपको और कुछ सिखाएगा, बहुत कुछ। ये सवाल देखते ही सबके दिमाग में एक ही चीज आ गया, सर इक्वेशन ही बना लो क्योंकि तीन तीन पर्सन है, गंदे गंदे चीजें दे रहे हैं। मैंने कहा क्या दिया रहा है सर, 5 साल के बाद जो रेशियो ए और बी का है वो 8 11 का है, तो सर कैसे करेंगे? मैंने कहा सुनो कि सर 5 साल बाद ए और बी का एज का रेशियो 5 11 का है। मैंने कहा बहुत सही सर। 8 साल पहले एज बी और सी का 4 5 का था, 8 साल पहले ए और बी का 4 5 का था, ए और बी नहीं, हम्म, हम्म, भाई तो मिटेगा, बी और सी अलग है इसलिए यहां। और सर जो एवरेज एज ए और सी का है वो 26 साल का है, दो लोगों का एवरेज 26 तो सम कितना 52। तो सर गंदा हो गया। मैंने कहा क्या गंदा हो गया सर, एक तो इन दोनों का 5 साल पहले, इन दोनों का 8 4 साल बाद, ऐसे करके चीजें दिया है। तो सर इसके लिए और कोई रास्ता नहीं बचा। अब शायद मुझे पता चल चुका है आप इक्वेशन सिखाना चाहते हो, सीखो तो। ए के एज को ए ले लो, 5 साल बाद उसका एज ए प्लस फाइव हो जाएगा। बी के एज को बी ले लो, 5 साल बाद उसका एज बी हो जाएगा। सर इक्वेशन ही तो बना रहे हो। मैंने कहा तुम थोड़ा शांति से 2 मिनट बैठोगे, ओके सर। बी का एज 8 साल पहले बी माइनस एट, सी का एज 8 साल पहले सी माइनस एट, रेशियो जो है चार अनुपात पांच, चार अनुपात पांच, A plus C is equal to fifty two. मैंने कहा A plus C is equal to fifty two. यहां तक बात साफ है, बात साफ है। अब जरा शांति से बताओ कि पूछा क्या गया है। What is the present age of B? B का प्रेजेंट एज कितना होता है? अगर मैं बी का प्रेजेंट एज की बात करूं तो क्या मुझे एक जगह यहां पे बी दिख रहा है और यहां पे बी दिख रहा है? जानते हो पांच अनुपात ग्यारह में ये 11 क्या रिप्रेजेंट करता है सर? क्या आपके बी के एज को 5 साल बाद किसी 11 के मल्टीपल्स में आना ही आना होगा। सर मतलब आप ये कह रहे हो कि अगर प्रेजेंट एज बी का 17 साल है, सर इसके पास क्यों जा रहे हो? क्योंकि मैं आपको ऑप्शन का इस्तेमाल करना सिखाता हूं। This is my last thing जो मुझे टास्क में सिखाना है इस पार्ट में, फिर मैं आगे चलूंगा, क्योंकि इक्वेशन तो बनाना होगा, बिकॉज ये हर जगह आपको टाइम सेविंग नहीं होता है। जहां पे टाइम सेविंग है मैं एक बार दिखा देता हूं, इसको बहुत दिल पे नहीं लेना है, बस अप्रोच सिखा देता हूं आपको।
अगर प्रेजेंट एज बी का 17 साल हुआ तो नियम अनुसार 5 साल के बाद वो 11 का मल्टीपल होना चाहिए। तो 17 प्लस 5 कितना होता है? 22। क्या वो 11 का मल्टीपल है? यस। लेकिन उसी हाथ लगे हाथ उसको 8 साल पहले एक 4 का मल्टीपल भी होना है। तो अगर तुम 17 हो तो 8 साल पहले तुम 9 साल के हो, क्या तुम 4 के मल्टीपल हो? ये वाला तो ट्रू था, लेकिन ये वाला नहीं हुआ, तो ऑप्शन ए एलिमिनेटेड। सुनो बी, मैंने कहा हाँ सुनाओ। तुम अगर आज 28 साल के हो, मैंने कहा हाँ, तो आज से 5 साल बाद तुम 33 इयर्स के होगे, हाँ सर, और आज से 5 साल के बाद तुम्हें 11 का मल्टीपल होना था तो तुम हो रहे हो। लेकिन तुम ही 28 साल 8 साल पहले जो 20 साल के हुए करते थे वो 4 का मल्टीपल होना चाहिए, और यहां पे भी है, तो दोनों कंडीशन यहां सेटिस्फाई करें तो यही आपका आंसर है। आगे आप जाओगे तो नहीं मिलेगा यार, जैसे कि 39 सर नन ऑफ दिस भी हो सकता है। कैसे? तुम्हारा 28 एक ऐसा नंबर है जो खूबसूरत दोनों चीजों को सेटिस्फाई कर रहा है, नन ऑफ दिस कैसे हो जाएगा यार? 39, 39 प्लस 5 44, 4 का मल्टीपल है सर। सर देखो अभी आपका कैसे मैं हालत खराब कर रहा हूं। अगर 39 में से 8 माइनस कर दोगे तो कितना होगा? 31। क्या ये 4 का मल्टीपल है? नो, it should be a 4 का मल्टीपल। भाई 44 में 5 जोड़ोगे 49, क्या ये 11 का भी मल्टीपल बनने योग्य है? नो। तो ये सारे सारे कटने के बाद 28 आपका बिल्कुल सटीक उत्तर है। अगर आप में से कोई नन ऑफ दिस से डर रहा है तो मैं आपको एक स्टेप और भी सिखा सकता हूं अगर चाहूं तो। क्या अगर आपका ये 28 साल इन दोनों कंडीशन को सेटिस्फाई कर चुका है और अभी भी आपको डर लग रहा है नहीं यार थोड़ा धक धक करेला है कि नन ऑफ दिस हो सकता है, तो एक काम करो, अगर तुम्हारा बी 28 साल का है तो 28 प्लस 5 33, 11 पार्ट अगर 33 तो एक पार्ट 3 के साथ ये वाला 15, ए प्लस 5 अगर 15 तो ए का एज कितना होना चाहिए? <clears throat> सर ए का एज जो है वो आपका 10 साल होना चाहिए। क्या यहां तक बात साफ है? हाँ सर लग तो रहा है। अब ए का एज 10 है, अगर बी मैंने तुम्हें 28 लिया है तो 28 माइनस 8 तुम कितने हो? सर 28 माइनस 8 मैं 20 हूं। अगर 4 पार्ट तुम 20 हो तो तुम जो 5 पार्ट हो तुम्हें 25 होना होगा। मैंने कहा हाँ। सी अगर तुम 8 साल पहले 25 साल के हो तो सी तुम आज कितने के हो? तो 25 प्लस 8 आज मैं 33 का हूं। <clears throat> भाई कुछ गड़बड़ कर दिए क्या? हम्म, हम्म, हम्म। <clears throat> ऐसा मत करो, ऐसा बिल्कुल भी ना करो मेरे साथ। 4 पार्ट 5 पार्ट 25 33, तो ए प्लस सी का <clears throat> जो सम है वो तो 52 है। एक बार और इसको करेंगे, हाँ सर एक बार और ही करना पड़ेगा। बी अगर तुम 5 साल बाद, मतलब आज तुम अगर 28 साल के हो तो आज से 5 साल बाद तुम्हारा कितना एज है? तो सर आज से 5 साल बाद हमारा जो एज है वो 28 प्लस 5 33 है। अगर ये हो जाएगा आपके पास 11, ओके, ये रेशियो आठ अनुपात ग्यारह है और मैंने यहाँ पे पांच अनुपात ग्यारह लिख दिया है। वही मैं सोचूं मेरा हालत इतने खराब क्यों हो गए। सर अगर ये आठ हो गया तो क्या सब कुछ बैलेंस हो जाएगा? हो जाएगा, रुक जाओ थोड़ा। सर कैसे? अगर ग्यारह पार्ट तैंतीस तो आठ पार्ट कितना हो जाएगा? आठ दिया चौबीस। अगर ए प्लस पांच, तुम पांच साल बाद चौबीस के हो तो आज कितने हो? चौबीस माइनस पांच, आज मैं उन्नीस साल का हूं। क्या उन्नीस और तैंतीस का सम फिफ्टी टू हो रहा है? बिल्कुल हो रहा है। तो ये बस मैंने आपको एक मेथड दिखाया कि ऐसे मेथड्स में आप सारे क्वेश्चंस के आंसर दे सकते हो सर, सारे, अगर आप चाहो तो। सर कैसे? क्या मैं आज के दिन के शुरुआत का सबसे पहला सवाल आप सभी के साथ, ये पहला सवाल बिल्कुल भी नहीं था। क्या आज के दिन के शुरुआत का सबसे पहला सवाल मैं आपके लिए लेके आ सकता हूं? हाँ sir. Find the present age of B. मेरे दोस्त अगर बी का आज का एज बारह साल का है तो उसने कहा कि बारह साल अगो, आपका बारह साल अगो, ये अगर बी आज बारह साल का है तो बारह साल अगो तो जीरो हो जाएगा, होगा ही नहीं। अगर बी आज बीस साल का है तो बारह साल अगो बी आठ साल का होगा, और बारह साल पहले वो एक चार का मल्टीपल है। हाँ सर हो रहा है। मैंने कहा रुक जाओ ना भाई मेरे। अगर बी आज बीस साल का है तो आज से पंद्रह साल बाद वो पैंतीस साल का होगा। हाँ सर। क्या बी को एक तेरह का मल्टीपल होना चाहिए था? क्या ये तेरह का मल्टीपल है? नो सर, मतलब बीस नहीं होगा। सर ये वाला मैंने कहा करके देखते हैं, ये तो सटीक आंसर भी है। सर अगर ये चौबीस है, मैंने कहा हाँ हाँ, तो सर बारह साल पहले वो बारह साल का होगा, मैंने कहा हाँ, तो मतलब ये आपका एक चार का मल्टीपल हो रहा है, मैंने कहा हो रहा है। सर आज से पंद्रह साल बाद जो अगर आज चौबीस का है वो पंद्रह साल के बाद थर्टी नाइन का होगा, तो क्या वो एक तेरह का मल्टीपल होना चाहिए? मैंने कहा होना चाहिए और है भी, तो आंसर आपका चौबीस है। अरे जो भी सवाल हाथ लगाओगे होगा यार, ऐसे क्या देख रहे हो मुझे। एक वो वाला जो बैलेंस वाला ले लेते हैं, जैसे कि आपको थोड़ा <clears throat> ये वाला नहीं, कौन सा वाला है वो जो बैलेंस वाला जहां पे हमने बैलेंस किया था, हम्म, हम्म, इसको लेके खुश हो जाओ। जहां पे आपको दो दो मेथड्स लगाने पड़े थे ना, डिफरेंस को सेम करना पड़ा था, वैसे वाला एक क्वेश्चन। ठीक है सर करो, हम हैं आपके साथ। ए का प्रेजेंटेज चाहिए, चाहिए। अगर ए तुम 54 इयर्स के हो, पहले तो ये वाला हटाओ, अगर ये तुम 54 इयर्स के हो तो आपका 16 साल पहले एज कितना होगा? मैंने कहा 54 माइनस सिक्स होगा 48, 38 होगा। सर ए जो है वो 9 का मल्टीपल होना चाहिए। खत्म हो गया कहानी? हाँ सर खत्म तो हो गया। अगर 60 साल का है तो 16 साल पहले कितने का होना चाहिए? मैंने कहा 60 साल है तो 16 साल पहले कितने का होगा? सर 44 का होगा। क्या ये 9 का मल्टीपल है? नो। 70। क्या ये 16 साल पहले अगर आगे मतलब प्रेजेंट में अगर वो 70 का है तो 16 साल पहले उसको 54 का होना चाहिए? हाँ। क्या ये 9 का मल्टीपल है? हाँ सर। सर वैसे तो अगर मैं एक नंबर रख दूं तो भी हो जाएगा। मैंने कहा क्या है वो नंबर जरा बताना। सर मैं एक नंबर आपको बताना चाहता हूं, वो नंबर है 9 का मल्टीपल करना चाहते हो ना, हम्म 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 छत्तीस छत्तीस से सोलह, मैं फिफ्टी टू इयर्स आपको देना चाहता हूं। मैंने कहा इससे क्या होगा सर, फिफ्टी टू इयर्स अगर आज है तो आज से सोलह साल पहले वो छत्तीस है, छत्तीस भी तो नौ का मल्टीपल है। अरे मेरे भाई ये एक कंडीशन है, दूसरा कंडीशन भी तो देखो सर, क्या आज से दस साल के बाद ए दस का मल्टीपल होना चाहिए। मैंने कहा आज अगर तुम्हें सत्तर साल है तो आज से दस साल बाद तुम्हें अस्सी साल होगा, क्या तुम दस का मल्टीपल हो? मैं हूं। लेकिन तुम आज अगर बावन साल के हो तो आज से दस साल बाद बासठ, क्या तुम दस का मल्टीपल हो? नहीं हो। तो सेवेंटी आपका जो आंसर आ रहा था वो बिल्कुल सत्य है। तो ये जो तरीका है, मैंने आपको कहा कि आप क्या कर सकते हो जब हाई लेवल आपके मेंस लेवल के क्वेश्चंस आ गए, आपको देखने के लिए मिल रहा है कि काफी ज्यादा इक्वेशंस के साथ आपको जाना पड़ रहा है, तो आप ऑप्शन से पिक करके अपने सारे इक्वेशंस को सेटिस्फाई करवा के जा सकते हो। बट अगर आप इसको आइडियली प्रॉपरली इसको प्रैक्टिस नहीं करोगे, you will be ending up with consuming lot of time. So मैं आपको एक रास्ता, भाई मेरा काम है आप तक सारे कॉन्सेप्ट डिलीवर करना, अब आपका काम है कि आप उनके ऊपर कितना प्रैक्टिस करके कितना कमांड हासिल कर रहे हो। उम्मीद करता हूं कि अभी तक का जो हमने सफर तय किया है वो आप सभी का काफी जबरदस्त तरीके से क्लियर होगा। अब मैं आपके सामने लगाने जा रहा हूं अपने नेक्स्ट कैटेगरी का सवाल। अभी अपना जो नेक्स्ट कैटेगरी है वो कैटेगरी क्या है, उस कैटेगरी में मैं आपको एवरेज के कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा कि एवरेज के कॉन्सेप्ट के क्वेश्चंस कैसे बनाते हैं। तो एवरेज के कॉन्सेप्ट के क्वेश्चन में लगाने जा रहा हूं, तो एक बार आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगा कि सेशन को इसी बीच लाइक और शेयर जरूर से कर दें, ठीक है। तो एवरेज का सबसे पहला सवाल आने से पहले एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर दें सभी लोग जल्दी। मैं लगा रहा हूं क्वेश्चन आपके लिए। तो दोस्तों अगला जो हमारा कॉन्सेप्ट है वो है एवरेज के ऊपर बेस्ड, यानी कि आपको बहुत बार ऐसे क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में देखने के लिए मिलते हैं जहां पे प्रॉब्लम्स बेस्ड ऑन एजेस के साथ एवरेज को वो मर्ज करके देता है। तो एवरेज के कौन से कौन से कॉन्सेप्ट्स आपको जानने जरूरी है और उनको कैसे लगाना होता है सवालों में, ये हम बारीकी से सीखेंगे। एवरेज का एक डेमो तौर पे सवाल हमारे सामने आ चुका है जो कि है the average age of husband, wife and their children three years ago was twenty seven years and that of wife and the children five years ago was twenty years. The present age of the husband is कितना। मैं आपको दो बैकग्राउंड कॉन्सेप्ट एवरेज रिलेटेड के लिए बता देना चाहता हूं कि क्या आपको करना है। सबसे पहला चीज कि जो एवरेज में सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है वो सम होता है, और वो सम कैसे निकालते हैं? अगर आपको एवरेज निकालने के लिए कहा जाए तो आपको जिन जिन एवरेज, जिन जिन एंटिटीज का एवरेज निकालना है सबसे पहले उसका सम निकालना है और उसको divided by number of entities में भाग देना है, तब जाके आपको एवरेज मिलेगा। तो जब मुझे सम की रिक्वायरमेंट होगी तो इस नंबर ऑफ एंटिटी को मुझे सिर्फ एवरेज के साथ मल्टीप्लाई करना है, मतलब मुझे देखना है कि जो एवरेज मुझे प्रोवाइड किया गया है वो कितने नंबर ऑफ पर्सन्स के लिए दिया गया है, और अगर मैं एवरेज को नंबर ऑफ पर्सन के साथ मल्टीप्लाई कर दूं तो जो वैल्यू आ जाएगा वो सम का निकल के आएगा। ये पहला पॉइंट हमें जो नोटिस रखना था। अब दूसरा चीज है कि नंबर ऑफ पर्सन मुझे मैटर नहीं करता, नंबर ऑफ पर्सन तीन हो, नंबर ऑफ पर्सन चार हो, नंबर ऑफ पर्सन एन हो, जितने भी पर्सन हो, अगर उनका एक पर्टिकुलर टाइम में, एक पर्टिकुलर टाइम में एवरेज अगर आपके पास ए था तो उस पर्टिकुलर टाइम से अगर मैं आपसे कहूं कि आफ्टर थ्री इयर्स क्या होगा, क्या हो गया इसका, आफ्टर थ्री इयर्स क्या होगा, तो आपके रिप्लाई में बस इतना आना चाहिए कि जो एवरेज आपका ए का चल रहा था तीन साल के बाद वो एवरेज आपका ए प्लस थ्री का हो जाएगा। सर ये पक्का? मैंने कहा हंड्रेड परसेंट। सर एक बार एग्जाम्पल जरूर से, क्या मैं अपने नंबर ऑफ पर्सन को सिक्स ले लूं, क्या मैं उनके एवरेज को नाइन इयर्स ले लूं, एवरेज एज ही चल रहा है, तो अगर मैं आफ्टर फोर इयर्स आपसे एवरेज पूछूं तो नियम क्या कहता है? नियम कहता है कि आज का एवरेज अगर नौ है तो उन्हीं पर्सन का यानी कि छह लोगों का चार साल बाद वाला एवरेज चार साल बढ़ के, मतलब हर साल एवरेज एक एक से बढ़ के तेरह साल का हो जाना चाहिए। नाउ मुझे इस चीज को प्रैक्टिकली प्रूव करना है। अगर नौ साल का एवरेज चल रहा है छह लोगों का तो जो सम होगा वो कितना होगा? सर नौ छह के चौवन। जब मैं चार साल बाद की बात कर रहा हूं आज से, तो जितने लोग हैं वो सारे के सारे लोगों का चार चार साल बढ़ गया होगा, तो छह लोगों का चार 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 साल करके चौबीस साल बढ़ गया होगा। तो आपका जो नया सम है वो कितना हो गया होगा? सर नया सम अठहत्तर हो गया होगा। ये नया सम जो है वो कितने लोगों का है? सर वो छह लोगों का है। तो जब मैं डिवाइडेड बाई सिक्स दूंगा तो ये वैल्यू कितना निकल के आएगा? थर्टीन, जो कि मुझे यहां पे मिल गया था। मतलब अगर मैं नंबर ऑफ पर्सन्स पे कभी चेंज ना रखूं तो एवरेज अगर आपके पास आज नौ साल का है तो आफ्टर फोर इयर्स एवरेज थर्टीन साल का हो जाएगा। अगर मैं कहता कि नहीं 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 आफ्टर फोर इयर्स नहीं, बिफोर थ्री इयर्स का क्या सीन चल रहा होगा, तो आप बड़े सिंपल तरीके से आंसर देना कि हर एक साल एवरेज एक से बढ़ता कम होता है। अगर आपका तीन साल पहले की बात की जा रही है तो एवरेज तीन कम होगा, यानी कि नौ से तीन अगर मैं कम कर दूं तो ये एवरेज को कितना होना चाहिए था? छह साल होना चाहिए था। इसको डेमो दिखाने के लिए भी मैं वही कर सकता हूं। सम आपका नाइन इंटू सिक्स फिफ्टी फोर होना चाहिए। मैंने कहा आज से जब मैं तीन साल पहले की बात कर रहा हूं तो छह लोगों का हर एक आदमी का तीन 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 साल कम होगा, तो सिक्स इंटू थ्री ये सम एटीन से कम हो जाएगा। ये सम जब एटीन से कम हो जाएगा तो आपका जो नया सम है वो कितना हो जाएगा? सर वो जो नया सम है वो थर्टी सिक्स बन जाएगा। और थर्टी सिक्स का जो नया सम है वो अब भी कितने लोगों का है? सर वो अब भी छह लोगों का है, तो डिवाइडेड बाई सिक्स देते ही आपका सिक्स अगेन आ जाएगा। मतलब ये बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, तो मुझे कुछ टेंशन नहीं लेना है कि अभी अगर मेरे पास नंबर ऑफ पर्सन इलेवन है, ठीक है, और अभी अगर उनका एवरेज मेरे पास एटीन है तो आफ्टर सिक्स इयर्स ये एवरेज जो है वो ट्वेंटी फोर हो जाएगा और फाइव इयर्स बिफोर ये एवरेज मेरा थर्टीन का होगा। क्या यहां तक बात साफ है? ये दूसरा पॉइंट था। क्या मैंने दो पॉइंट आपके क्लियर कर दिए एग्जाम्पल के साथ? पहला पॉइंट भी मैंने क्लियर कर दिया और दूसरा पॉइंट भी मैंने क्लियर कर दिया। हाँ सर, दो पॉइंट तो आपने क्लियर कर दिया। अब थर्ड पॉइंट क्या है? आप जो सम निकालोगे या जो एवरेज निकालोगे, ये ज्यादा इंटरेस्ट आप किसमें रखोगे? सर मैं हमेशा अपना इंटरेस्ट जो है थर्ड पॉइंट वो हमेशा प्रेजेंट पे रखूंगा, क्योंकि प्रेजेंट एक ऐसा कंडीशन है जहां से ट्रैवल करना आसान होता है। फॉर एग्जांपल प्रेजेंट से चार साल पहले तो माइनस फोर कर दो, प्रेजेंट से छह साल बाद तो प्लस सिक्स कर दो, प्रेजेंट से नौ साल पहले तो माइनस नाइन, प्रेजेंट से आठ साल बाद प्लस एट। इस तरीके से आप कंडीशन लगा सकते हो। सर ये तीनों चीजें मैं समझ तो गया, लेकिन इनको इंप्लीमेंट कैसे करना? मैं हूं, मैं छोड़ के नहीं गया हूं। सवाल को पढ़ते हैं। The average age of husband, wife and their child three years ago was twenty-seven. पहले मैंने आपको प्रेजेंट को लाने के लिए कहा था, अगर थ्री इयर्स अगो मेरा एवरेज 27 होगा, हालांकि लिखना जरूरी नहीं है, पहला क्वेश्चन इसलिए लिख रहा हूं, तो जो प्रेजेंट में एवरेज होगा वो कितना होगा? सर एवरेज हर साल एक एक से बढ़ गया होगा, तो तीन साल के दौरान तीन से बढ़ के प्रेजेंट का एवरेज थर्टी होगा। मैंने कहा क्या मुझे एवरेज से मतलब है? नहीं सर। मैंने कहा किससे मतलब है? सर सम निकाल के देता हूं। मैंने कहा कैसे? सर ये जो एवरेज है तीस, ये तीन लोगों का है, हस्बैंड वाइफ और उनके बच्चे का। और अगर मैं बात करूं तो तीन लोगों का एवरेज अगर थर्टी है तो सम थर्टी इंटू थ्री यानी कि ये हो जाएगा आपके पास नाइंटी। तो इन तीनों का जो प्रेजेंट में सम है वो नाइंटी इयर्स का होना चाहिए। That of the wife and the child five years ago was twenty, मतलब ये भी एवरेज की ही बात की जा रही है, और वो भी कब? पांच साल पहले। अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, अगर पांच साल पहले एवरेज ट्वेंटी का था तो प्रेजेंट में एवरेज कितने का होगा? सर प्रेजेंट में एवरेज पांच बढ़ के पच्चीस का होगा। पच्चीस का एवरेज कौन कौन लोगों का? सर वाइफ और चिल्ड्रन, दो लोगों का। मतलब अगर मैं दो लोगों का एवरेज देख पा रहा हूं पच्चीस, तो दो लोगों का सम कितना होगा? सर दो लोगों का सम पच्चीस इंटू दो सम, मतलब आपके पास जो वाइफ और सन का एज है वो पच्चीस इंटू दो पचास का बन जाएगा। सर मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। मैंने कहा हाँ पूछो, अच्छे से पूछो। सर ये जो हमने सम निकाला थर्टी इंटू थ्री, ये तीन लोगों में कौन कौन थे? मैंने कहा इन तीन लोगों में ये वाला सम जो है वो हस्बैंड का भी है, वाइफ का भी है और सन का भी है। अगर मुझे वाइफ और सन ऑलरेडी यहां से मालूम हो चुका है कि ये फिफ्टी है, तो वाइफ और सन फिफ्टी होने के साथ साथ टोटल नाइंटी में से फिफ्टी हटा दें तो हस्बैंड का एज चालीस हो गया। अगर हस्बैंड का एज चालीस है तो उसने मुझे पूछा प्रेजेंट एज ऑफ हस्बैंड, तो मुझे और मेहनत भी नहीं करना क्योंकि मेरे जो सारे कंडीशन चल रहे हैं वो प्रेजेंट के हिसाब से ही चल रहे हैं, तो हस्बैंड का एज मेरे पास कितना हो गया फोर्टी। ऐसे लिखते वक्त आपको काफी एग्जैगरेट लगा नहीं होगा कि इतना बड़ा क्या कर रहा है, एक्चुअली में कुछ नहीं है। सत्ताईस तीन साल पहले का एवरेज है तो अभी का एवरेज तीस, कितने लोगों का? तीन लोगों का, नब्बे का सम। बीस एवरेज पांच साल पहले तो अभी का एवरेज पच्चीस, कितने लोगों का? दो लोगों का, तो सम कितना? पचास। नब्बे में कौन एक्स्ट्रा है? हस्बैंड एक्स्ट्रा है जो पचास में नहीं है, तो जितना शॉर्ट पड़ रहा है या फिर नाइंटी में जो एक्स्ट्रा है चालीस, वो कौन होगा? वो हस्बैंड होगा। That's it. Option number B इस सवाल का खूबसूरत उत्तर कर पाओगे। अब मैं आपको लेकर चलता हूं कुछ खूबसूरत और सवालों के पास।
सवाल क्या कह रहा है देखेंगे। The average age of a couple was 27 years at the time of marriage. जब शादी हुआ तो कपल का एवरेज 27 था। After 13 years of marriage the average age of the family with 3 children become 22 years. मैंने कहा सुनो सुनो सुनो, मुझे एक बात बताओ, ये 27 का एवरेज शादी के वक्त था और आफ्टर 13 इयर्स की बात कर रहे हैं तो तब एवरेज कितना होगा सर? 13 साल के बाद एवरेज 13 से बढ़ गया होगा, यानी कि 27 का एवरेज अभी 27 प्लस 13, 27 प्लस 13 40 का बन गया होगा। सर ये जो 40 का एवरेज है ये इस कपल का है, यानी कि हस्बैंड और वाइफ का, तो इनका सम कितना होगा? मैंने कहा हस्बैंड और वाइफ का 40 का एवरेज दो लोगों का, तो 40 इंटू दो अस्सी का। मैंने कहा हाँ बात तो सही है। अब इतना होने के बाद अगर मैं आपसे पूछूं क्या कि उसने कहा after 13 years of marriage the average age of the family with 3 children become 22। Sir आपने तो ये निकाल लिया लेकिन आपने शायद आगे नहीं पढ़ा। मैंने कहा पढ़ा है, तो सर करना क्या है, 13 इयर्स के बाद जो आपका एवरेज फैमिली का, जिस फैमिली में आपके 3 चिल्ड्रन भी है, वो 22 साल का हो जा रहा है। क्या मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हूं कि इस 13 साल के बाद, इस 13 साल के बाद जब हस्बैंड और वाइफ के सम को 80 होना चाहिए, उसी 13 साल के बाद आपके परिवार में हस्बैंड वाइफ और 3 बच्चों का जो एवरेज है वो 22 का निकल के आ रहा है। 22 का एवरेज अगर 5 लोगों का, हस्बैंड वाइफ और 3 बच्चों का है, तो उस टाइम पे सम कितना होगा सर? उस टाइम पे सम 110 का होगा। अगर इस 110 में आपके पास हस्बैंड है, वाइफ है और साथ ही साथ चाइल्ड 1, चाइल्ड 2 और चाइल्ड 3 है, तो हस्बैंड वाइफ तो उसी 13 इयर्स के बाद 80 का होना चाहिए ना। तो अगर हस्बैंड और वाइफ 80 का है तो 110 में 80 जाने के बाद जो बाकी का 30 होगा वो कौन होंगे? Child 1, child 2, child 3। Sir इससे तो पता लगाना मुश्किल है कि कौन कितने का है। मैंने कहा उसने पूछा भी नहीं, तो उसने पूछा क्या, find the average age of the children, इन तीनों का एवरेज एज मुझे बताओ। तो इन तीनों का एवरेज अगर मैं बात करूं तो 30 उनका सम था, तो एवरेज 3 लोगों में जब मैं बांट दूं इस 30 को तो कितने का बन जाएगा, 10 साल का, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का सही उत्तर। मतलब मैंने सबसे पहले देखा कि 27 का एवरेज कपल का था, लेकिन मुझे उस टाइम नहीं, मुझे इस कंडीशन पे आना था 13 साल बाद, तो एवरेज 13 से बढ़ गया होगा, 27 प्लस 13 एवरेज 40 का बन गया होगा। 40 का एवरेज दो ही लोग होते हैं कपल में, तो उनका जो सम है वो 80 का होगा। लेकिन उसी 13 साल के बाद उस हस्बैंड वाइफ के साथ जब 3 बच्चों को इंक्लूड किया जाता है तो टोटल 5 मेंबर का एवरेज 22 निकल के आता है, तो जो सम है वो 22 इंटू पांच एक सौ दस का होगा, जिसमें हस्बैंड और वाइफ तो 80 कंट्रीब्यूट करें, तो जो बाकी का 30 है वो तीनों चाइल्ड की वजह से होगा। 3 चाइल्ड मिला के अगर 30 तो ईच चाइल्ड जो एवरेज है वो 30 बाई 3 कितने का हो जाएगा, 10, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का सही उत्तर। अगला सवाल, the average age of husband and wife is 30 years when they were married 7 years ago. जब 7 साल पहले उन दोनों ने शादी किया था तब का एवरेज 30 था।
But now the average age of the husband, wife and two babies is 20 years. But अब जो आपका एवरेज है वो हस्बैंड, वाइफ और टू बेबीज का 20 इयर्स का है। Assume the babies are twins and was born during the interval. Assume करें वो जो बेबी है वो दोनों ट्विंस हैं, जुड़वे हैं, और जुड़े से यहाँ पे लुक्स का मैटर नहीं होता, यहाँ पे मैटर होता है कि दोनों का एज हमेशा सेम ही रहेगा। तो मुझे पूछा है कि what is the present age of the baby. तो बेबी का प्रेजेंट एज मतलब किसी एक का ही बताना होगा, बात ही एक ही है। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। हाँ सर पूछो, अच्छे से पूछो, बढ़िया से पूछो। अगर मैं आपसे एक सवाल कहूं कि जो आपका हस्बैंड और वाइफ का एवरेज थर्टी था जब उन्होंने सात साल पहले शादी किया था, तो अब का जो एवरेज है वो कितने का होगा? सर अभी सात ये एवरेज बढ़ के सैंतीस का बन गया होगा। मैंने कहा थर्टी सेवन जो एवरेज है वो तो हस्बैंड वाइफ दो लोगों का है, तो इन दोनों का सम कितना होना चाहिए? सर इन दोनों का सम सेवेंटी फोर होना चाहिए। मैंने कहा कब? सर आज। लेकिन मैंने सुना कि आज उनका एवरेज बीस साल का चल रहा है, सर इनका नहीं। मैंने कहा तो सर इन दोनों का और साथ ही साथ दो बेबीज का, मतलब चार लोगों का आज एवरेज बीस चल रहा है। चार लोगों का एवरेज बीस चल रहा है तो इनका सम कितना होगा? सर एटी। अगर 74 सम तो इन दोनों से बन जाता है, तो बाकी के 80 के लिए जो एक्स्ट्रा छह होगा वो बाकी के दो बच्चों के लिए होगा। वहां पे मैं बच्चों को प्रेडिक्ट नहीं कर पा रहा था कि कौन कब पैदा हुआ, मुझे आइडिया नहीं है, लेकिन यहाँ पे दोनों ट्विंस के साथ मैं कंफर्म कह सकता हूं कि दोनों लोग अगर एक साथ पैदा होंगे तो दोनों का एज जिस भी मोमेंट पे देखा जाए बराबर है। अगर दोनों का एज का सम अगर मैं छह साल कहूं तो ईच का एज कितना होगा? सर दो ट्विंस का एज अगर मिला के छह है तो ईच ट्विन का जो एज है वो तीन साल का है। तो जो बच्चा है वो बेबी है वो कितने साल का है? थ्री इयर्स का है। आराम से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो, बस वही एवरेज के कॉन्सेप्ट के साथ। The average age of Mohan and Reena at the time of their marriage was 50 years. Mohan और रीना का जो एवरेज उनके शादी के वक्त था वो 50 था। A son was born to them 4 years after their marriage. जब उनका शादी हुआ उसके चार साल बाद उनका एक बेटा हुआ। The present average age of all the three of them is 48 years. अभी जो उन तीनों का प्रेजेंट एवरेज एज है वो 48 का है। How many years, years is it since the couple got married? अब देखो एवरेज जो आपका मैरिज के टाइम पे वो 50 था, एवरेज जो है वो मैरिज के टाइम पे 50 था। अगर मैं आपसे पूछूं कि मुझे एवरेज से ज्यादा दिलचस्पी सम में है तो आप मुझे क्या कहोगे? सर 50 इंटू दो सम कहूंगा और क्या, 100 है और क्या। मैंने कहा ठीक है। सर उसने मुझे कहा कि एक बच्चा आपका इनके चार साल बाद पैदा हुआ, हालांकि इसको आप 54 इंटू टू करते तो ज्यादा बेहतर होता। चलो मैं आपको सिखा देता हूं। एक बच्चा पैदा हुआ चार साल के बाद उनके शादी का, और अभी जो प्रेजेंट है वो 48 है। मैं आपसे एक चीज कहना चाहता हूं, ये अगर मैं कंसिडर ना करूं क्योंकि वो पॉइंट थोड़ा मेरे दिमाग से पढ़ते वक्त चला गया था, तो अब अगर मैं आपसे कहूं कि अगर आपका मैरिज के टाइम पे एवरेज था 50, तो जब सन बर्न हुआ, तो आज से चार साल के बाद, मतलब शादी से चार साल बाद उनका एवरेज कितना हो गया होगा? 54। तो जब बेटा पैदा हुआ तो इन दोनों का जो सम है वो कितना होना चाहिए? इन दोनों का जो सम है वो 108 का होना चाहिए। बात साफ है? हाँ सर, बात साफ है। मैंने कहा ये तो 108 है, हाँ सर ये तो 108 है, लेकिन आज प्रेजेंट में क्या हो रहा है सर? प्रेजेंट में एवरेज 44 का चल रहा है। मैंने कहा 44 का एवरेज कितने लोग, सॉरी 48 का चल रहा है, हम्म। और ये 48 का एवरेज कितने लोगों का है सर? हस्बैंड वाइफ और उनके बच्चे का, यानी कि तीन लोगों का है। मैंने कहा तो तीनों का सम कितना है? 144। क्या आप मेरे पहले सवाल का उत्तर दे सकते हो सर? क्या 108 के सम को 144 तक लाना मतलब कितना साल का गैप है, मतलब कितना सम में गैप है सर? 36। क्या ये पॉइंट आपने फील किया? मैं इस पॉइंट के ही अलग से क्यों लिया, यहां से क्यों नहीं आया? क्योंकि इस पॉइंट के बाद जब बच्चा पैदा हो चुका है तो अब से हर एक साल पापा का भी एक साल, मम्मी का भी एक साल और बच्चे का भी एक साल, मतलब हर एक साल सम तीन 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 साल से बढ़ेगा। जब हर एक साल में हम तीन तीन से बढ़ेगा तो 36 का सम बढ़ाने के लिए कितने साल लग जाएंगे सर? 36 बटा तीन यानी कि 12 साल लग जाएंगे। यानी कि ये तो बात साफ है कि बेटा पैदा होने के 12 साल के बाद आज प्रेजेंट हो रहा है। और उसने मुझे कहा कि कपल कब शादी किए थे और बेटा पैदा होने के चार, सॉरी, चार साल पहले उन्होंने शादी किया था। तो आज प्रेजेंट से शादी का टाइम कितना गैप है सर? 12 और ये 4, यानी कि कुल मिला के 16 साल पहले उनका शादी हुआ था। यानी कि अगर आप ऑप्शन नंबर सी को अपना आंसर मार्क कर रहे हो तो आप धीरे-धीरे चीजों को समझ रहे हो कि कितने कॉम्प्लिकेटेड चीजें कितने खूबसूरत तरीके से हम करते हैं। हमने हस्बैंड और वाइफ का एवरेज 50 देखा था, बच्चा जब पैदा हुआ तो 4 साल बाद तो एवरेज इन दोनों का 54 होगा, तो इन दोनों का समय 108 था। जब से बच्चा पैदा हुआ उसके आपके बाद मतलब आज तक प्रेजेंट में उनका एवरेज 48 है, तो तीनों का सम 144 है। 108 से 144 आने के लिए सम जो है 36 बढ़ा होगा। 36 इयर्स का सम बढ़ने के लिए कितने साल लग जाते हैं? हर साल पापा मम्मी और बेटा एक एक साल बढ़ते जाएंगे, मतलब सालाना 3 साल का सम इंक्रीमेंट होने वाला है। सालाना 3 साल का इंक्रीमेंट, तो 36 का इंक्रीमेंट पाने के लिए 12 साल, मतलब आज से बच्चा पैदा होने तक का सफर 12 साल का था और बच्चा पैदा होने से शादी का सफर 4 साल का था, तो आज से शादी का सफर कुल मिला के 16 साल का था। बड़े खूबसूरत तरीके से हमने इस क्वेश्चन को डील किया। अब अगले सवाल पे चलते हैं। एक सेकंड, हाँ। 4 years ago, the ratio of the age of A and B was five is to four. This was a question asked you in RRB PO. 2019 या 2020 एग्जैक्ट याद नहीं, या तो 19 या तो 20, किसी एक साल में पूछा गया था, या 18 उस टाइप में कभी ना कभी पूछा गया था। और एक बहुत बढ़िया सवाल है, बहुत बढ़िया सवाल है। 4 साल पहले जो रेशियो ए और बी का था वो फाइव इज टू फोर का था। क्या एवरेज का कॉन्सेप्ट इसमें लगेगा देखना।
यहां तक क्लियर? हाँ sir. After x years average of the ages of A and B will be x plus 22। मैंने आपसे क्या पढ़ाया था, देखो मतलब इस सवाल को जब भी मैं समझाता हूं बच्चों के दिमाग में अलग अलग क्यों होता है, क्या होता है, मतलब मैं समझ नहीं पाता, मतलब क्यों नहीं समझ पा रहे आप लोग। हम लोगों को यह पता है कि आज अगर एवरेज 8 साल है तो आफ्टर 4 इयर्स एवरेज 12 का होगा, मतलब स्ट्रेट 4 बढ़ जाएगा। इसको एक बार पूरा लिख दो, 8 प्लस 4 12 मेरे दोस्त, हाँ या ना। आज अगर एवरेज 15 का है तो आफ्टर 3 इयर्स आपका एवरेज 15 प्लस 3 18 इयर्स का होगा। हाँ सर। आज अगर आपका एवरेज x years का है तो आफ्टर y years जो आपका एवरेज है वो x plus Y का होगा। हाँ सर। आज अगर मेरा एवरेज मुझे नहीं पता कितना है, लेकिन 6 साल बाद मेरा जो एवरेज है वो सपोज 19 साल का हो जा रहा है, तो आज का एवरेज कितना होगा सर? 8 प्लस 4 12, 15 प्लस 3 18, x plus y, x plus y, dash plus 6 19, तो मैंने कहा 13 प्लस 6 19, तो मतलब आज का जो एवरेज है वो 13 है। सर और एक बार, और एक बार, और एक बार, आज का एवरेज पता नहीं, ओके सर। 12 साल बाद जो एवरेज है वो 22 साल का होने वाला है, ओके सर। तो कितने में 12 जोड़ने से 22 सर, 22 माइनस 12 यानी कि 10। आज का एवरेज अगर 10 है तो 12 साल 22 होगा। ये तो मैंने आज प्रूव भी किया है कुछ ही देर पहले, डायरेक्ट जंप कर रहे हो तो कंपनी इज नॉट रिस्पॉन्सिबल। मैं अभी आपसे कुछ पूछना चाहता हूं। हाँ सर, आपको आज का एवरेज ये नहीं पता, लेकिन उसने कहा कि x साल के बाद जो आपका एवरेज है वो x प्लस 22 है सर, मतलब आफ्टर x years आपका जो एवरेज है वो x प्लस 22 है। मैंने कहा सर मैं आपको एक चीज दिखाना चाहता हूं। मैंने कहा क्या, इस x प्लस 22 को अगर मैं 22 प्लस x लिखूं, मैंने कहा ऐसा क्यों? क्योंकि सर 8 प्लस 4, 8 प्लस 4 12, ओके, 15 प्लस 3 यही है, हाँ सर, x प्लस y यही है, हाँ सर, 13 प्लस 6 यही है, हाँ सर। कितने में x जुड़ेगा तो 22 प्लस x होगा सर, 22 22 22। मैंने कहा मतलब, मतलब सर आज का एवरेज 22 है, इसीलिए x years के बाद जो एवरेज है वो 22 प्लस x होगा। काफी कॉमन सा क्वेश्चन है, यही कॉन्सेप्ट को लेके मतलब बहुत पंगे रहते हैं, तो इस चीज को समझने का बहुत खूबसूरत तरीके से कोशिश कीजिएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे कहूं कि प्रेजेंट एवरेज मुझे नहीं पता, लेकिन आफ्टर वाई इयर्स एवरेज अगर 9 प्लस वाई हो जा रहा है तो मुझे पता है कि वाई साल के बाद एवरेज वाई साल बढ़ जाता है, मतलब जो प्रेजेंट एवरेज था वो 9 साल का था। यही मैंने किया कि अगर आपका एक्स ईयर्स के बाद एवरेज 22 प्लस एक्स हो रहा है तो जहां से सफर स्टार्ट हुआ प्रेजेंट वो 22 होगा, तभी तो 22 में एक्स जुड़ के 22 प्लस एक्स होगा। मतलब ये चीज कंफर्म हो चुका है कि आपका इस सवाल में अगर एक्स साल के बाद एवरेज ए और बी का एक्स प्लस 22 होगा तो प्रेजेंट एवरेज, प्रेजेंट, क्योंकि ये कंडीशन तो कुछ भी नहीं बोलता ना, आफ्टर एक्स ईयर्स उसने कहा तो प्रेजेंट से ही एक्स ईयर्स ना, तो प्रेजेंट एवरेज आपका 22 है। फिर मेरा आपसे एक सवाल है, मुझे प्रेजेंट एवरेज में दिलचस्पी है? नो सर। मैंने कहा फिर क्यों? क्योंकि सर मेरा ये रेशियो 4 साल पहले है, तो 4 साल पहले सर जो एवरेज होगा वो 18 का होगा। मैंने कहा बात तो सही है, लेकिन क्या उस 4 साल पहले मुझे एवरेज में दिलचस्पी है? सर इसमें फिर क्या हो गया, मुझे सम में दिलचस्पी है। सर दो ही लोग हैं तो सम 36 होगा। सर इससे क्या होगा, अगर 4 साल पहले इन दोनों का सम 36 होगा, जिसमें से ये 4 पार्ट है और ये 5 पार्ट है, 9 पार्ट 36, तो एक पार्ट आपका 4 के साथ, इसका एज 16 साल और इसका एज 20 साल हो जाएगा। मैंने कहा बात साफ, बात साफ। अगर 4 साल पहले ये 16 और ये 20 था, तो अगर मैं आपको पूछूं कि क्या है, then 2 years ago the age of A was कितना, देन 2 साल पहले एज ए का कितना था। सर मैं इसमें आपको ज्यादा कंफ्यूज कुछ नहीं करना चाहता। जो बंदा 4 साल पहले 16 साल का हुआ करता था तो वो आज कितना होगा? सर 16 प्लस 4 वो आज 20 साल का होगा, लेकिन 20 के साथ मत जाना। सर क्यों? क्वेश्चन ने पूछा है कि अगर, तो उसने मुझे क्या पूछा, 2 years ago the age of A was, सही में यहां पे तो मेरे पास ऑप्शन ही नहीं है 18 का। ओहो गलती कर दिया हमने। सर गलती क्या, मैं वही सोचूं 18 का ऑप्शन नहीं है। ये रेशियो आपके पास क्या है, फाइव इज टू फोर। अभी मौत को छू के टक से वापस आया हूं। क्या फाइव इज टू फोर के बाद मैं कह सकता हूं कि ये वाला चीज आपका 20 और 16 का होगा? हाँ सर। अगर ये 20 साल है, 4 साल पहले किसी को अगर 20 साल हुआ करता था तो आज वो कितने साल का होगा? सर आज वो 24 साल का होगा। आज अगर वो 24 साल का है तो उसने पूछा कि 2 साल पहले वो कितने का था, तो 2 साल पहले वो 2 कम यानी कि 22 साल का था। अगर आप ये सोच रहे हो कि आप ही अकेले स्मार्ट हो और मैं बेवकूफ हूं, तो बिल्कुल नहीं सर, ये आज से 4 साल पहले था, मैंने कहा आपको आज से 2 साल पहले जाना था, मैंने कहा तो उनके बीच में सिर्फ 2 माइनस करके आप 20 से मतलब सिर्फ 2 ऐड करके 20 प्लस 2 22 भी तो आ सकते थे। मैंने कहा क्या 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 सर देखो ना, मैंने कहा हाँ दिखाओ ना।
सर ये मेरा प्रेजेंट है, मुझे यहां तक आने की जरूरत नहीं। मैंने कहा फिर सर मेरा आज से चार साल पहले का उम्र जो है वो बीस साल है। मैंने कहा क्वेश्चन ने मुझे प्रेजेंट नहीं पूछा, क्वेश्चन ने पूछा आज से दो साल पहले का एज कितना है, बताओ, यही वाला। मैंने कहा सर आपको पता है कि यहां से यहां आते आते दो साल बढ़ गए होंगे। मैंने कहा क्योंकि माइनस चार के बाद माइनस तीन आता है और माइनस तीन के बाद माइनस दो, तो मुझे प्रेजेंट तक जाके फिर माइनस टू क्यों आऊं, जो कि आपने किया कि बीस से चार जोड़ के चौबीस और चौबीस से दो कम करके बाईस, ये चार कम दो ज्यादा, उससे अच्छा मैं यहां से यहां दो ज्यादा नहीं चला था। अब देखो तुम स्मार्ट हो इसलिए तुम खूबसूरत तरीके से चीज को समझ गए और मुझसे आर्गुमेंट किए। जो स्मार्ट नहीं है वो तो अभी भी सोच रहा होगा हो क्या रहा है। तो आपका कोई ब्लंडर नहीं है अगर आप ऐसे करते हो कि आप चार साल पहले बीस साल के थे तो आज आप चौबीस के हो गए, चार बढ़ के, और दो साल पहले आप उस हिसाब से बाईस के थे माइनस दो करके, तो कोई ब्लंडर नहीं है, आराम से आप जा सकते हो। काफी एक्सप्लेन कर दिया था उस चीज को मैंने। The family of six members has present average age is thirty five years. एक परिवार में छह सदस्य थे और उनका जो एवरेज है, औसत है, वो पैंतीस साल का था। If the present age of the youngest member in the family is fifteen years, या अगर जो सबसे यंगेस्ट मेंबर है उसका एज अगर फिफ्टीन इयर्स का है, if no death occurred in the family since the birth of the youngest, then what was the average age of the family at the time of the birth of the youngest member? तो देखो ये क्वेश्चन में बहुत से जगह बहुत से कंट्रोवर्सीज होते हैं, मैं उन सारे कंट्रोवर्सीज को दूर करना चाहता हूं, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं कि अगर पैंतीस लोगों का एवरेज यहां पे, सॉरी छह लोगों का एवरेज अगर पैंतीस है तो उनका सम कितना होगा? सर थर्टी फाइव इंटू सिक्स यानी कि टू वन जीरो उनका एज का सम है। इनमें जो यंगेस्ट मेंबर है परिवार का वो पंद्रह साल का है। अगर इसी दौरान कोई डेथ नहीं हुआ तो आपको यह बताना है कि मतलब जब से यंगेस्ट बच्चा पैदा हुआ है ना उसके बाद से अगर कोई डेथ नहीं हुआ तो मुझे एवरेज बताओ age of the family at the time of the birth of the youngest member, at the time of the birth of the youngest member. जब यंगेस्ट मेंबर पैदा हुआ तो उस टाइम का औसत कितना है आपका? ये यंगेस्ट मेंबर फिफ्टीन इयर्स का है। हाँ सर। मेरे दोस्त, जब आप आज से इस बच्चे को पैदा करने की बात कर रहे हो, मतलब ये जब जीरो का होगा, जब इंस्टेंट पैदा होगा तब तो जीरो का ही होगा ना, तो मुझे आज से कितने साल पहले जाने हैं? मुझे आज से पंद्रह साल पहले जाने हैं। लेकिन मेरे भाई आज से जब मैं पंद्रह साल पहले जाऊंगा, मैं इसको दो तरीके से करता हूं, पहले बेसिक से। तो इस परिवार के जितने अभी सदस्य हैं छह, ये सारे सदस्य आपके पंद्रह साल पहले चले जाएंगे, तो सबका पंद्रह पंद्रह साल जब मैं माइनस करूंगा छह लोगों का, तो ये सम से नब्बे चला जाएगा। ये सम से जब आपका नब्बे चला जाएगा तो ये सम कितना हो जाएगा सर? ये सम एक सौ बीस का हो जाएगा। मैंने कहा बात तो बढ़िया कर रहे हो। अगर ये सम एक सौ बीस का है तो मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। इसने मुझे क्या पूछा क्वेश्चन में? इसने मुझे क्वेश्चन में पूछा कि at the time of the birth, मतलब देखो एक कंडीशन आता है जब तक वो यहां पे तीन केसेस बन सकते हैं।
Immediately before, immediate before the birth of the youngest member, at the time of the birth, ये अलग-अलग बुक में भी अलग-अलग दे रहा है, इमीडिएट आफ्टर द बर्थ। मैं आपको एक चीज कहना चाहता हूं, ये जो at the time of birth है ना, उसको हम इमीडिएट बिफोर भी कंसीडर करते हैं। मतलब at the time of birth मतलब बच्चा पैदा हो रहा है, वो कंडीशन हम लेके चलते हैं। It's a present continuous condition, ऐसा नहीं कि वो पैदा हो गया है। At the time of birth जब ये पैदा होगा, हो रहा है, वैसा कंडीशन जाता है। और जब वो हो रहा है मतलब वो एग्जिस्ट नहीं कर रहा। सर क्या कहना क्या चाहते हो? कहना बस ये चाहता हूं कि 15 साल जब मैं पीछे जा रहा हूं, 6-6 लोगों के 15 15 15 करके 90 माइनस कर रहा हूं, तो नया सन जो 120 है उसमें ये मेंबर और नहीं है। और अगर ये मेंबर और नहीं है तो हमारे पास अभी सदस्य कितने हैं? सर 6 में से यंगेस्ट मेंबर चला गया तो 5 मेंबर सदस्य है। 5 सदस्यों का, का अगर सम 120 है तो बटे में जब आप 5 दोगे तो ये कितना हो जाएगा? ये आपके पास 24 हो जाएगा। बट यही क्वेश्चन का आंसर 20 भी हो सकता था। मतलब इस सवाल में 24 इज द राइट आंसर, क्योंकि at the time of the birth मतलब वी हैव टू कंसीडर कि वो अभी पैदा नहीं हुआ, एट द प्रेजेंट कंटिन्यूअस में है। बट एक एक क्वेश्चन में वो ये देता है इमीडिएटली आफ्टर द ये बच्चा, मतलब यंगेस्ट मेंबर गेट बॉर्न, मतलब जब आपका यंगेस्ट मेंबर जस्ट पैदा हो गया तो उसके बाद। तो भाई साहब उसके बाद तो बड़ा सिंपल है कि जब यंगेस्ट मेंबर पैदा हो ही गया तो ये जो 120 है वो भले ही उसका जीरो हो, but it he will be considered as a member, मतलब that sum 120 will be of 6 member, तो 120 बाई 6 ये वाला आपके पास 20 कंसिडर किया जाएगा। ये आज भी बहुत से कंट्रोवर्शियल बुक्स में at the time of birth में भी 20 आंसर दे दिया जाता है, but that's the wrong thing. आप उसके लिए बिल्कुल चिंता ना कीजिएगा, ट्रस्ट योर एजुकेटर। अगर इमीडिएटली बिफोर बोलता है या फिर at the time of birth भी बोलता है तो आप इसको ये कंडीशन कंसिडर कीजिएगा, और इमीडिएटली आफ्टर अगर वो बोलता है तो आप ये कंडीशन कंसिडर कीजिएगा। बस काम खत्म करें इसका। तो इस सवाल के हिसाब से 24, और दैट टू ये वाला स्टेटमेंट कंट्रोवर्शियल है ना, आपको मैं ये गारंटी देता हूं कि जितने कंट्रोवर्शियल चीजें हैं वो आपको पेपर में कभी नहीं पूछा जाएगा। मतलब your paper language will be like this only, immediately before the birth of the youngest member, immediately after the birth. कम से कम इन दोनों लैंग्वेज में बस आपको एक पॉइंट क्लियर करवाना चाहता था। अगर आप अभी भी कंफ्यूज हो तो मैं आपको इतना कहना चाहता हूं, this is a controversial statement, it won't be asked in the examination. तो आप बस इमीडिएट बिफोर और इमीडिएट आफ्टर, इमीडिएट बिफोर में उसको कंसिडर नहीं करना, इमीडिएट आफ्टर में उसको कंसिडर करना है। These are the two possible answers. अगले सवाल के पास चले।
Average age of a family of 5 members is 27 years. 5 सदस्य हैं, एवरेज 27 है। Average age of the family is increased by 6 months when a new female member joins the family due to marriage of a male member in the family. If the ages of the new, मैंने कहा वो सब छोड़ो, अब आगे पढ़ोगे तो उलझ जाओगे। पहले सदस्य कितने? 5, और एवरेज कितना है 27, तो 27 इंटू 5 उनका सम मुझे बताओ सर, मैं बताता हूं 135। बात साहब, यही एवरेज 6 मंथ्स, 6 मंथ्स ईयर के हिसाब से कितना है? आधा साल, यानी कि 0.5 ईयर कंसिडर किया जा सकता है। यही एवरेज परिवार का 0.5 ईयर से बढ़ता है जब एक नया फीमेल मेंबर इस परिवार को ज्वाइन करता है, क्योंकि मैरिज हो जाता है एक मेल मेंबर का इस परिवार में। तो भाई साहब 0.5 से बढ़ना मतलब एवरेज अभी 27.5 चल रहा, क्योंकि 6 महीने मतलब आधा साल और आधा मतलब 0.5। लेकिन अब सदस्य भी एक फीमेल मेंबर इस परिवार का हिस्सा बन चुकी है, तो 6 लोगों का एवरेज है 27.5, तो इनका सम कितना होगा सर? 27 इंटू 6 162 और ये 3 165। क्या इससे मैं एक सवाल आपसे पूछ सकता हूं? पूछो सर, पूछो अच्छे से। यहां कौन नहीं था जो यहां है? सर फीमेल मेंबर क्या सही पकड़े हो, तो वो फीमेल मेंबर का एज कितना है सर? वो फीमेल मेंबर का एज है हमारे पास 30, यानी कि ब्राइड कह सकते हो, जो भी है, daughter in law. If the ages of the new female member and her husband are in the ratio six is to seven, जो फीमेल मेंबर है, जो फीमेल मेंबर है और उसका जो हस्बैंड है, उनके एज का रेशियो सिक्स इज टू सेवन का है। अब फीमेल तो मैंने निकाल रखा है 30, 6 बराबर 30 तो 1 बराबर 5 तो 7 बराबर 7 पंजे 35। अगर आपका मेल मेंबर 35 का हो चुका है, then find the present average age of the 4 family members excluding the new female member and her husband. ये सब आगे नहीं गए, ये सब प्रेजेंट में चल रहा है कंडीशन, स्टार्टिंग से अभी तक क्वेश्चन प्रेजेंट में ही है। बस अभी बोला है कि 4 सदस्यों का एवरेज बताओ। अब देखो परिवार में 5 हिस्से थे पहले, अब बस आपको एक्सक्लूड करना है किसको, आपको एक्सक्लूड करना है हस्बैंड को। तो मतलब आपका जो इनिशियल सम था 135, उसमें हस्बैंड ऐड था, बट जब मैं उस हस्बैंड को हटा दूंगा जो कि 35 साल का उम्र है रखता है, तो आपका ये जो सम है वो 100 का बन जाएगा। और ये 100 में हस्बैंड हटते ही टोटल और 5 लोग नहीं बल्कि 5 से एक कम 4 लोग हो जाएंगे। तो इन लोगों का जो एवरेज है वो काट पीट के 25 साल का बन जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का सही उत्तर। अगले सवाल, the average age of the members of a joint family of 8 people is 58 years. Pause करके कर रहे हो तो, और साथ ही साथ सेशन को लाइक और शेयर कर रहे हो तो इतना रिक्वेस्ट है, कर रहे हो या नहीं कर देना यार, अच्छा लगता है। The average age of the members of a joint family of 8 people is 58 years. 8 लोगों का एक जॉइंट फैमिली है जिनका एवरेज है 58। 3 years later one member died at the age of 120 years and a child was born at the same time. When person was died after, ऐसे करके आगे पढ़ते जाओगे तो गलत हो ही जाएगा। तो आपको ना जो चेंजेस करने, इस जो 120 आदमी जो चला जा रहा है, या 58 और कोई है, कोई आ रहा है, 120 का एक और मर जा रहा है, ऐसे एक चाइल्ड पैदा हो जा रहा है, ये सब जो हो रहे हैं ना, उनका इंपैक्ट सम पे आता है। तो हम सम पे कैसा इंपैक्ट रखेंगे? सबसे पहले एवरेज जो है जॉइंट फैमिली के 8 सदस्यों का 58 था, तो 58 का एवरेज अगर 8 लोगों का था तो 400 और ये आपके पास चौसठ, 464 जो है वो सम था। 3 साल बाद एक सदस्य चल बसा 120 का। क्या मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हूं कि 464 तो सम था, 3 साल बाद 8 लोगों का तीन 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 साल बढ़ के 24 सम में बढ़ गया होगा। इतना सम बन गया था, कितना खूबसूरत सब कुछ चल रहा था, बट एक 120 उम्र के बुजुर्ग आदमी चल बसे, जिसके वजह से सम जो है वो 120 कम हो गया। लेकिन मेक श्योर, लेकिन मेक श्योर कि एक आदमी जाते ही एक आपका नंबर ऑफ पर्सन कम हो गया। And child was born at the same time, no, मौका ही नहीं दिया, बुजुर्ग आदमी गए कि बच्चा पैदा हो गया। अब बोलेंगे कोई लोग कि ये उनका रूप है, उन्हीं का स्वरूप है, ऐसे करके। और एक चाइल्ड जो है वो सेम टाइम पे बर्न हो गया। व्हेन पर्सन वाज डाइड, जब वो मरा तो एक नया बच्चा पैदा हो गया। आफ्टर अनदर 3 इयर्स, जब मैं और 3 साल बाद की बात करता हूं तो उस बंदे का जो नया बच्चा पैदा हुआ वो भी 3 साल बढ़ेंगे, बाकी सारे लोग 3 साल बढ़ेंगे, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं। टोटल ग्रुप में 8 लोग होंगे, आठों के आठों तीन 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 साल बढ़ के अब ये सम फिर से 24 बढ़ गया होगा। अब ये सम 24 बढ़ने के बाद, लेकिन 3 साल के बाद क्या हो गया, एक और पर्सन चल बसा 120 के उम्र में और एक बच्चा फिर से पैदा हो गया जब ये आपका मरा। The average of the current, the current average of this 8 member joint family is nearest to कितना? अब ये सम आपका बन चुका था आफ्टर अनदर 3 इयर्स, बट अभी 120 वाला एक आदमी जाने वाला है। अब जानते हो यहाँ पे उसने ये बच्चा पैदा करके उसको सम में कोई चेंजेस नहीं दिया। क्यों? क्योंकि बच्चा अगर पैदा होगा और अगर 1 साल, 2 साल, 3 साल तक बात चलता आगे तो हर साल 8-8 का सम बढ़ के मैं आगे चलाता, लेकिन अभी सम में कोई चेंज नहीं क्योंकि यहीं पे फुल स्टॉप है, ये आज का सम है और उसने आज ही का मुझे एवरेज पूछा है। बस वो नया बच्चा पैदा करते ही उसने कहा कि ये जो अभी का सम नहीं है, जो कि कितना आ रहा है जरा देखना सर, 24 और 24 48 और 120 120 240, 464 में से 240 जाएगा तो ये 24 और ये 224, 224 में जब 48 जुड़ेगा तो ये हो जाएगा आपके पास 272, और यही 272 का जो सम है वो अभी भी कितने लोगों का है, ये आखिरी बच्चा पैदा होते ही 8 7 8 7 8 ऐसा चलेगा, यानी कि 8 लोगों का है तो डिवाइडेड बाई 8। 8 में जब मैंने काटा 3 बार तो ये 24 और ये 24 के बाद 32, 32 यानी कि ये 4, तो अभी का जो आपका एवरेज है वो 34 साल है, ऑप्शन नंबर सी। समझे? स्टार्टिंग में कितने लोग थे, 3 साल बाद क्या हुआ, एक गया एक आया, अगेन कितना हो गया 8, और 3 साल बाद एक गया और एक आया, अगेन हो गया 8। तो दस लास्ट वन जो ऐड हुआ वो इस 8 को इंडिकेट करेगा कि नंबर ऑफ पर्सन 8 है, नहीं तो मैं 7 से भाग देता। अगर वो आदमी चल बसता है 120 और यहां पे बच्चा ऐड नहीं होता तो बटे में कितना आता 7, बट इस बच्चे के साथ कंफर्मेशन है कि अपन उनको बटे में 8 ही देना है।
The average age of a husband wife and their son was 41 years, ठीक है। The son got married and exactly one year after one year a child was born to them. When the child became 6 years old, the average age of the family became 37 years. What was the age of bride at the time of marriage? काफी खूबसूरत, धीरे धीरे देखो, मतलब ऐसा नहीं कि मेंस बन जा रहा है, बट लॉजिक के साथ वो खेल रहा है। 41 का जो एवरेज है वो तीन लोगों का है, हस्बैंड वाइफ और चाइल्ड सन। तो सम कितना होगा? 41 इंटू 3 यानी कि 123। मैं बिल्कुल रिस्क नहीं लूंगा, मैं आराम से एक ही बार में इसको कर लूंगा। The son got married, जो बच्चा है वो शादी कर लिया, exactly after 1 year a child was born to them. इसके एग्जैक्टली एक साल के बाद उनका एक बच्चा हो गया। जब चाइल्ड को 6 साल हुआ तो एवरेज परिवार का 37 का हो गया। मैंने कहा सब कुछ छोड़ दो, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। इस परिवार में अभी 3 लोग थे, एक शादी करने के बाद एक वाइफ आ गई, उस वाइफ को थोड़ा इग्नोर मारो, ignore the wife, okay sir. ये सम जो 123 का था ये आपके हस्बैंड वाइफ और सन का था। इसी पर्टिकुलर टाइम में शादी होने के बाद एक साल बाद इस सन का एक बच्चा था, मेरे वाइफ को कंप्लीट इग्नोर मारा है। और जब बच्चे को 6 साल हुआ तो क्या सिनेरियो होगा? सर बच्चा अगर आज से एक साल बाद हुआ और उसको 6 साल कंप्लीट हो चुके हैं तो आज से एक साल प्लस 6 साल, मैं आज से 7 साल बाद जा चुका हूं। मैंने कहा बात बहुत बढ़िया कर रहे हो सर। आज से 7 साल बाद हस्बैंड 7 साल बढ़ जाएगा, वाइफ 7 साल बढ़ जाएगी, मैं 7 साल, ये मैं हूं, 7 साल बढ़ जाऊंगा, लेकिन जो बच्चा है वो सिर्फ और सिर्फ 6 साल बढ़ेगा क्योंकि वो इस टाइम पे नहीं था, वो एक साल बाद आया। तो हमारा जो सम है वो 7 या 21 और ये 6, 27 के एडिशन के साथ 160, हम्म, 150 का होना चाहिए। मैंने कहा ये कितने लोगों का होना चाहिए? ये हस्बैंड वाइफ मतलब मेरे पापा मम्मी, सन और मेरा बच्चा, इन सब का सम है। लेकिन उसने कहा कि आज जब बच्चे को 6 साल है तो परिवार का एवरेज 37 है। लेकिन मेरे दोस्त ये जो 37 का एवरेज है, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। हाँ सर पूछो। ये 37 का एवरेज किसका है? सर ये 37 का एवरेज ना सर 5 लोगों का है। मैंने कहा ये 5 कैसे आए? सर आज हस्बैंड वाइफ पापा मम्मी आप, मैंने कहा मैं, मेरा बेटा और मेरे बीबी, पांचों लोग हैं। तो 37 इंटू पांच से 150 और 35 185 का सम निकल के आया। फिर मुझे एक चीज पता चला, सर क्या, अगर इन चारों का सम 150 है और इसमें पांचवा जो पर्सन है उसी के कारण ही जो एक्स्ट्रा 35 है वही आ रहा होगा, तो क्या वही वाइफ होगी? हाँ सर। और वाइफ जो 35 है वो कब 35 है सर? जब शादी हुआ उसके 7 साल बाद वाला सिनेरियो चल रहा है ना, तो शादी के 7 साल बाद बीबी को 35। तो उसने मुझे पूछा कि what was the age of bride at the time of marriage, तो इससे 7 साल अगर मैं माइनस कर दूं, क्योंकि ये सारे कंडीशन बच्चे को 6 साल और बच्चा अगर 1 साल बाद हुआ तो 7 साल बाद चल रहे, तो शादी जब हुआ तो 35 से 7 माइनस कर दूंगा तो 28 साल की बीबी थी, जिसका मतलब ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का सही उत्तर है। तो काफी है लॉजिकल सवाल, आपको एजेस में एवरेज को मिक्स करके वो ऐसे घुमा फिरा के दे सकता है, बट आपको स्टिक करके रहना है, टोटली ज्यादा नहीं सोचना और ज्यादा शॉर्टकट के पीछे नहीं भागना है। काफी खूबसूरत तरीके से आप सम का मेथड लगा के आराम से कर सकते हो। The average age of a couple was 24 years. After their first and second children, twins, were born, the average age of the family became 35.13.5. The average age of the family just after third child was born was 13.2. ऐसे पढ़ते जाओगे तो बहुत लेट हो जाएगा। मैं आपसे सबसे पहला एक सवाल पूछना चाहता हूं, एवरेज एज एक कपल का 24 साल का था, तो उन कपल का सम कितना होगा? सर 24 कपल में दो होंगे तो उन कपल का सम जो है वो 48 इयर्स का है। After their first and second children twins were born, the average age of the family become 13.5. Sir मैं आपसे कुछ पूछूं? मैंने कहा हाँ पूछो। सर ये 13.5 का एवरेज कितने लोगों का है? मैंने कहा कितने लोगों का है तुम बताओ। सर ये 4 लोगों का है। मैंने कहा 4 कहां से आए? सर हस्बैंड वाइफ और उनके ट्विंस बच्चे, यानी कि 2 बच्चे, 4 लोगों का। मैंने कहा उस हिसाब से ये सम कितना आ रहा है? सर ये सम आ रहा है 13 चौके ओनली 13.5। चलो सर 13 चौके 52 और 52 और ये आपके पास अगर मैं 2 कर दूं तो 54। The average age of a couple was 24 years. After their first and second children twins were born, the average age of the family became 13.5 years. तो ये कब हुआ? ट्विंस पैदा हुए एक साल बाद, 2 साल बाद, कुछ नहीं, ये कंडीशन मुझे नहीं पता। तो इसमें क्या है, इसमें क्या क्या है, मैं बस आपको ये बता देना चाहता हूं कि इसमें मेरे हस्बैंड है, वाइफ है और 2 ट्विंस है, बस इतना मुझे पता है। The average age of the family just after third child was born was 13.2 years. अगर मैं आपसे कहूं कि आपका जो एवरेज जब आपका तीसरा बच्चा पैदा हुआ तब 13.2 का था, 13.2 तीसरा बच्चा मतलब मैं, मेरी बीबी, 3 बच्चे, 5 लोगों का, तो एवरेज 65, 66 का है। सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं। मैंने कहा सर ये तो जो एक कंडीशन था जिसमें आपके पास 2 बच्चे हुआ करते थे, मैंने कहा पैदा हो गए।
यहां से यहां सम में कितना चेंज आ रहा है, उसी टाइप का सवाल जो हमने छत्तीस बटा तीन करके बारह लिया था ना, उसी टाइप का। सर यहां पे हमारे पास सम जो है वो बारह साल बढ़ रहा है। मैंने कहा सुनो, ये जो पांचवा मेंबर है वो तो आज पैदा हुआ है, लेकिन हम चार तो पैदा हो चुके हैं, तो हम तो एक एक साल हर साल बढ़ जाएंगे, तो एक साल में हम चार लोग चार साल का सम बढ़ा रहे होंगे, तो बारह साल का सम बढ़ाने के लिए बारह अपॉन चार हमें कितना साल लग गया होगा, तीन साल। मतलब ये जो सिचुएशन है वो आज से, मतलब इस कंडीशन से तीन साल बाद वाला कंडीशन है। ठीक है सर, आप कह रहे हो तो होगा, मैंने कहा है ही। The average age of the family after fourth child was born was sixteen. Sir ये जो सोलह का एवरेज है ना, मैंने कहा सोलह का जो एवरेज है सर, फोर्थ चाइल्ड मतलब आप दोनों और आपके चार बच्चे यानी कि छह लोगों का, तो ये सम आ रहा है सर हमारे पास छियानवे। मैंने कहा एक बात बताओगे? हाँ सर पूछो, बताऊंगा। यहां से यहां सम कितना बढ़ा? सर यहां से यहां सम तीस बढ़ा। छठा बच्चा तो इस साल पैदा हुआ इसी टाइम पे, उससे पहले तो ये जो पांच लोग थे सब एक एक साल में एक एक साल बढ़ रहे होंगे, मतलब हर साल पांच का सम बढ़ रहा होगा, तो तीस का सम बढ़ने के लिए कितने साल लग गए होंगे? सर छह साल लग गए होंगे। मतलब ये चीज यहां से छह साल बाद की बात चल रहा है। The current average age of the family is nineteen years. अभी जो करंट एवरेज है वो नाइनटीन इयर्स है। अब बच्चा कुछ बोला नहीं तो बच्चा हुआ नहीं। उन्नीस एवरेज अगर हम छह लोगों का है तो अभी का जो सम है वो एक सौ चौदह है। अभी का सम अगर एक सौ चौदह है तो क्या मैं आपसे पूछ सकता हूं कि यहां से यहां कितना एक्स्ट्रा है? सर चौदह और चार अट्ठारह। ये जो अट्ठारह एक्स्ट्रा है इस साल तो कोई पैदा नहीं हुआ, आखिरी में जो छह लोग थे सबका हर साल एक एक करके छह छह साल का सम बढ़ रहा होगा। छह छह साल के हिसाब से अट्ठारह बढ़ने के लिए तीन साल लग गए होंगे, तो यहां पे इस कंडीशन आने के लिए तीन साल लग गया होगा। तो उसने मुझे क्या पूछा, what is the current age of the twin children. अभी जो करंट एज है ट्विन चिल्ड्रन का वो कितना है? काफी खूबसूरत तरीके से आप इस सवाल का उत्तर दे सकते हो। सर कैसे? क्या मैं आपसे पूछूं कि ट्विन इसी साल पैदा हुआ था? हाँ सर इसी साल पैदा हुआ था। वो कौन सा साल, मुझे उसमें ज्यादा दिलचस्पी नहीं। जब पैदा हुआ यहां तक पहुंचते पहुंचते कितने साल हो चुके हैं? सर ये तीन साल, ये छह साल और ये तीन साल, तो तीन प्लस छह नौ प्लस तीन बारह, तो बारह साल हो चुके हैं। तो जब ट्विन पैदा हुए उससे बारह साल हो चुके हैं आज तक, तो ट्विंस को बारह साल हुए होंगे। What is the current age of the twin children? तो ये हो जाएगा बारह। अगर दो ट्विन चिल्ड्रन का सम पूछता तो चौबीस आता, लेकिन उसने ट्विन चिल्ड्रन का सम मतलब एज पूछा है जो कि बारह साल हो जाएगा। उम्मीद करता हूं कि ये दो चीजें, दो तीन चीजें जो आपको ध्यान रखने कि ये वाला जो चीज है इतने का सम इंक्रीमेंट एक साल में एक्चुअली में सम इंक्रीमेंट कितना होना चाहिए, बटे में दोगे तो नंबर ऑफ ईयर्स कितना इसी ड्यूरेशन में स्पैन में हुआ है, वो कॉन्सेप्ट भी मैंने आपको सिखाया है। तो छोटे छोटे कॉन्सेप्ट जितने हो सके मैंने इसको अलग से पहले बताया है। बाकी जब मैं हाई लेवल के क्वेश्चंस करवाऊंगा तो वहां पे एवरेज के क्वेश्चंस तो रहेंगे ही रहेंगे, हाई लेवल वाले वो कैसे सॉल्व करते हैं वो दिखाऊंगा। लेकिन उसके बाद अभी तक अगर आपने सेशन को लाइक नहीं किया तो एक बार लाइक कर दीजिए। अब मैं आपको पढ़ाना चाहता हूं एक जीरो वाला कॉन्सेप्ट। जैसे कि आप सभी ने देखा होगा कि जब मैं पैदा हुआ तो पापा को इतना था, जब मेरा भाई पैदा हुआ तो मम्मी को इतना था, जब मेरे दीदी पैदा हुई तो मैं इतने का था। तो ऐसा वाले क्वेश्चंस को कैसे टैकल करने होते हैं उससे दो तीन एग्जाम्पल मैं ले लेता हूं ताकि वो कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाए। तो चलिए, सेशन अगर मजेदार लग रहा होगा एक बार लाइक कीजिए, मैं उस टाइप के क्वेश्चंस को आपके सामने रख रहा हूं।
तो दोस्तों अब बारी है इस टाइप के सवालों को सॉल्व करने का, जहां पे आपको दिया जाता है कि जब मुझे, जब मैं पैदा हुआ तो पापा को इतने साल थे, जब भाई पैदा हुआ तो मम्मी को इतना था, जब बहन पैदा हुई तो मैं इतने का था। वैसा टाइप के सवालों में या तो आप उलझ जाते हो नॉर्मली क्वेश्चन के लैंग्वेजेस में, या फिर unknown variable x, x plus twenty, x plus thirty ऐसे कंसिडर डिफरेंस को लेकर आप फंस जाते हो। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का जो सबसे बेहतर, सबसे यूनिक, सबसे खासम खास अंदाज है वो मैं एक बार आपको सिखा देता हूँ। इसके जितने भी लैंग्वेज के प्रॉब्लम्स हैं उस बेसिस पे सॉल्व हो जाएगा, बस थोड़ा पेशेंटली उसको टैकल कीजिएगा। खूबसूरत सवाल का खूबसूरत अंदाज देखने के लिए अगर आप रेडी हैं तो सेशन को एक बार लाइक जरूर से कर दीजिएगा। Ayesha's father was 38 years of age when she was born. तो आपको यहां पे बस एक कॉन्सेप्ट रखना है, जीरो कॉन्सेप्ट। इसको जीरो कॉन्सेप्ट कहता हूं मैं। ये जीरो कॉन्सेप्ट क्या होता है? जीरो कॉन्सेप्ट बस ये होता है जब कोई भी person instant born, instant born मतलब जब at the time of birth, तो उसके एज को जीरो कंसिडर किया जाता है। ठीक है, उसके एज को जीरो कंसिडर किया जाता है। अगर बॉर्न के टाइम उसके एज को जीरो कंसिडर किया जाता है तो उसने कहा कि आयशा के पापा को 38 इयर्स था जब she was born, मतलब जब आयशा पैदा हुई थी तो पापा को 38 इयर्स, मतलब आयशा पैदा हुई थी तो जीरो, तो उस टाइम पे पापा को 38 आप एक ऐसा साइड करके कॉलम लिख दीजिएगा। इतना आप कर सकते हो मेरे लिए? हाँ sir. When she was born, while her mother was 36 years old when her brother 4 years young. ये 4 years younger को अभी लाओगे तो गलत कर दोगे। तो तुम बस इतना सुनो कि मम्मी जो है वो 36 साल का उम्र है जब भाई पैदा हुआ, मदर है और ब्रदर है, और कॉन्सेप्ट कह रहा है कि जब भाई पैदा हुआ तो भाई का जीरो के टाइम पे आपके मम्मी को उस टाइम पे 36 इयर्स का एज था। ये मैंने अलग लाइन क्यों लिखा? क्योंकि ये पूरा लाइन जो है उस पूरे लाइन के हिसाब से ही मैं ये क्वेश्चन को सॉल्व करूंगा कि ये एक पर्टिकुलर लाइन में अगर मैं यहां पे एक वैल्यू और यहां पे एक वैल्यू डाल दूं ना, तो मतलब भाई जब पैदा हुआ तो मम्मी 36, पापा कितने, आयशा कितने, वो इस लाइन में आ जाएगा। लेकिन जब मिसिंग है तो मिसिंग है, मैं और क्या कर सकता हूं। अब जब मैं आगे पढ़ा तो उसने क्या कहा, 36 years old when her brother 4 years younger to her was born. मतलब जो उसका भाई है वो उससे, मतलब आयशा से 4 साल छोटा है। अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, अगर भाई 4 साल छोटा आयशा से, तो आयशा 4 साल बड़ी भाई से, भाई जब 0 तो उससे 4 साल बड़ी, मतलब आयशा को उस टाइम पे 4 साल हुआ होगा। और मेरे दोस्त जब आयशा 0 से 4 आ रही है, मतलब 4 साल का स्पैन गुजरा है, तो पापा भी तो 38 पे नहीं बैठे होंगे ना, पापा भी 4 साल बढ़ के पापा कितने के बन गए होंगे सर? पापा 42 के बन गए होंगे। और अगर पापा 42 के बन गए हैं तो what is the difference between the ages of our parents? तो इन दोनों पेरेंट्स के बीच का डिफरेंस यहां पे कितने का है सर? ये आ जाएगा आपके पास 6 साल।
इस क्वेश्चन के सॉल्यूशन देख के बहुत से लोग तो बोल रहे होंगे सर मेरे पास इससे बेहतर तरीका है, ये कर दो, देखो सर इन दोनों के बीच का गैप, इन दोनों के बीच का गैप देखो, ये 38 और ये 36, 2, 2 और 4, 2 और 4 6, कोई ना कोई तो आएगा कि सर देखो 38 और 36 2, 2 और यहां पे 4 6। अरे भाई साहब तुम दो तीन क्वेश्चंस करो पहले, तुम दो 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 चार तुम छह छोड़ो थोड़ा। Ravi brother is 3 years elder to him. Ravi का जो भाई है वो रवि से 3 साल बड़ा है। अगर मैं आपसे कहूं कि his father was 28 years of age when his sister was born, ये कुछ अच्छा पॉइंट है, 28 शून्य कुछ गैप लग रहा है। तो पापा को सिस्टर जब पैदा हुई तो कितने एज था? 28। यहां तक बात साफ है। While his mother was 26 years of age when he was born, mummy 26 when he, he मतलब मैं रवि ही हूं। अरे मेरे भाई रवि आजा। जब रवि पैदा हुआ, मतलब ये दूसरे लाइन पे लिख लिया कि मम्मी 26 साल की थी जब रवि पैदा हुआ। अब उसने क्या कहा, sum of the ages of Ravi's father, वो सब छोड़ दो, Ravi's brother is 3 years elder to him. Ravi का जो भाई है, मतलब अगर मैं भाई की बात करूं, वो 3 साल बड़ा है किससे? रवि से। तो इससे क्या होगा, His father was 28 years of age when his sister was born, while mother was 26 years of age. If his, अच्छा ये लाइन मैंने छोड़ दिया है। तो सर रवि का भाई तो रवि से 3 साल बड़ा है, मैंने कहा तो रवि जब पैदा हुआ होगा तो रवि के भाई को तो उस टाइम पे 3 साल हो गया होगा, वो 3 साल बड़ा है, मैंने कहा। सर अब ये वाला पॉइंट देखो, इफ हिज सिस्टर, उसकी बहन 4 साल की थी जब उसका भाई पैदा हुआ, मतलब जब उसका भाई पैदा हुआ 0, तो उस टाइम पे बहन अगर 4 साल की थी तो उसने मुझे क्या कहा कि मुझे रवि के पापा और मम्मी का एज बताओ जब उसका भाई पैदा हुआ। तो मैं आपसे एक सवाल पूछूं, हाँ सर, जब बहन को 4 साल हो गई तो बहन 4 साल में 4 साल हो गई, तो पापा जब 28 के थे तो इसी 4 साल के दौरान 32 के हो गए होंगे। अब आपने इस पॉइंट को फील किया कि ब्रदर 3 से 0 हो रहा है, मतलब वो 3 साल पहले की बात कर रहा है। ब्रदर आज तो 3 साल का हो गया लेकिन 3 साल पहले की बात कर रहा है। अब रवि तो नहीं होगा इस दुनिया में, मुझे तो पता है कि रवि तो वो वाला 0 कैंसिल करना अच्छा नहीं है, रवि तो होगा नहीं, लेकिन इतना तो कंफर्म है कि रवि के भाई को जब 3 साल था तो मम्मी 26 साल थी, तो 3 साल पहले जब रवि का भाई पैदा हुआ होगा 0, तो 3 साल पहले मम्मी कितने की होगी? मम्मी होंगी 23 की। और उसने सवाल में यही पूछा कि जब उसका भाई पैदा हुआ, रवि का ब्रदर पैदा हुआ, तो फादर और मदर का सम बताओ। सर फादर और मदर का अगर मैं सम कहूं तो 32 और 23 का जो सम है वो 55 इयर्स का आ जाएगा। और आप में से अगर किसी ने आंसर निकाला option number A, hats off, keep it up, गजब, जबरदस्त चल रही है आपकी तैयारी। आप समझ गए इसको जीरो कॉन्सेप्ट में क्यों कहता हूं? अगर नहीं समझे तो इसी डिट्टो टाइप का एक और क्वेश्चन थोड़ा फास्ट करके दिखाने की कोशिश करता हूं। मेरे पापा 30 साल के उम्र के थे जब मेरी बहन पैदा हुई। फादर सिस्टर 30 साल का उम्र जीरो, यहां तक clear. My mother was 38 years of age when I was born. Mother I 38 when I was born, मतलब मैं जीरो था। My sister was 6 years of age when my brother was born. जब मेरा भाई पैदा हुआ तो मेरा सिस्टर 6 साल की थी। क्या सिस्टर 6 साल के साथ आपको एक और आइडिया भी मिल चुका है सर? क्या उस टाइम पे पापा भी 6 साल बढ़ के 36 साल के हो गए होंगे, तो यही रिलेशन मुझ तक मिला है अभी तक। हाँ सर। अब उसने क्या कहा, what was the sum of the age of my father, नहीं माय ब्रदर वाज बॉर्न। अब ये वाला पॉइंट मैं बार बार एक छोटा पॉइंट छोड़ देता हूं। दीदी को 6 साल था जब मेरा भाई पैदा हुआ था, who is 3 years elder to me, जो मेरा भाई है ना वो मुझसे 3 साल बड़ा है। तो मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, पूछो सर पूछो, अच्छे से पूछो। जो मेरा भाई है वो अगर मुझसे 3 साल बड़ा है तो मैं जब पैदा हुआ था वो 3 साल का हुआ करता होगा। अगर मैं अपने भाई को 3 साल बढ़ा दूं तो उस टाइम पे बहन जो होगी वो भी 3 साल बढ़ के 9 साल हो गई होगी, और जो आपके पापा होंगे वो भी 3 साल बढ़ के 39 हो गए होंगे। और यही कंडीशन पे मुझे सब कुछ अगर मिल गया तो उसने मुझे क्वेश्चन में क्या पूछा, sum of the age of मेरे फादर और मदर बताओ जब मैं भाई, जब मेरा भाई पैदा हुआ, मतलब ये वाले केस में। अब ये वाले केस को जाने के लिए आपको अपने मम्मी को 3 साल पहले लेना होगा, हालांकि मैं पैदा नहीं हुआ तो मम्मी को 3 साल पहले ले जाएंगे, 3 साल पहले ले जाएंगे तो ये कितना हो जाएगा 35। तो अगर उसने मुझे क्वेश्चन में पूछा कि फादर और mother during the birth of my brother, तो फादर और मदर का जो सम है वो हमारे पास कितने का आ जाएगा, वो हमारे पास 71 इयर्स का आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सवाल। मतलब सिर्फ 0 डालते रहो, 2-3 प्लस माइनस करते रहो, कुछ एक्स वेक्स नहीं, आराम से निकालो। When Ram was born, born, his father was 32 years older than his brother. कुछ अच्छा है सर, लग तो रहा है, मैंने कहा खूबसूरत, डरना नहीं रहे बिल्कुल भी। सर जब राम पैदा हुआ, मैंने राम को सबसे पहले तो पैदा किया, मैंने नहीं मतलब क्वेश्चन में 0, उसका पापा 32 साल बड़े हैं उसके भाई से, फादर ब्रदर 32 साल बड़े, मेरे रिप्रेजेंटेशन हाँ। And his mother was 25 years older than her sister. और उसी टाइम पे, उसी टाइम एंड कंजक्शन के साथ ना, मम्मी जो है वो सिस्टर से 25 साल बड़ी थी। मतलब देखो, जब मैं पैदा हुआ पापा 32 साल बड़े थे मेरे भाई से और मम्मी जो है वो 25 साल बड़ी थी सिस्टर से, तो इनके बीच का ये गैप जो है ना वो हमेशा सेम ही रहेगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं। If Ram's brother is 6 years older than Ram, अगर राम का जो भाई है वो अगर 6 साल बड़ा है राम से, तो राम का भाई जब राम पैदा हुआ होगा तो 6 साल का होगा, और राम तुम अगर, राम का भाई तुम अगर 6 हो तो तुमसे 32 साल बड़े तुम्हारे पापा तो 38 के होंगे। हाँ sir. And his mother is 3 years younger than his father, और उसकी मम्मी अगर 3 साल छोटी है उनके पापा से तो 38 पापा, तो 3 साल छोटी मम्मी 35, और मम्मी तुम अगर 35 और तुम 25 साल बड़ी बहन से तो बहन 10। तो उसने मुझे कहा how old was Ram sister when Ram was born होगा और क्या, जब राम पैदा हुआ तो उस टाइम पे सिस्टर को कितना था, तो मैंने देखा कि सिस्टर को 10 इयर्स था, ऑप्शन नंबर बी। मजा तो तब आता जब वो क्वेश्चन में क्या पूछता कि जब ब्रदर पैदा हुआ, मेरा राम का भाई पैदा हुआ, तब सिस्टर को कितना था। सर ब्रदर जो है वो पैदा होने के लिए आज जो 6 साल का है ना, वो पैदा होने के लिए 6 साल पहले जाना होगा, और ये अगर मैं 6 साल पहले ले लूं तो बहन जो आज 10 साल की है वो भी 6 साल पहले 4 साल की होगी, तो उस हिसाब से आंसर 4 होता। जिसका भी पूछता आप निकाल लेते आगे से, भाई पैदा वक्त पापा कितने के थे, बहन पैदा वक्त पापा कितने थे, सब आप निकाल सकते हो। मम्मी नहीं, मम्मी पैदा वक्त पापा कितने थे, अगर ना वो भी निकाल सकते हो, 3 साल के थे मम्मी पैदा वक्त, पापा 3 साल है, क्योंकि गैप इनके बीच का 3 साल रहेगा। तो जो भी वो क्वेश्चन पूछेगा आप इसको निकाल लोगे। क्या ये कॉन्सेप्ट क्लियर है, क्या मैं आगे बढ़ सकता हूं? अब मैं आपको ये सारे कॉन्सेप्ट्स अलग-अलग से बता दिया। फॉर एग्जांपल सबसे पहले हमने रेशियो के इंप्लीमेंटेशन सीखे, क्रॉस प्रोडक्ट मेथड सीखे, रेशियो के भरपूर टेक्निक्स वगैरह सीखे, ऑप्शन का इस्तेमाल सीखा, फिर हमने सीखा ए एवरेज का कॉन्सेप्ट क्या रहता है एजेस प्रॉब्लम में, फिर हमने ये जीरो वाला कॉन्सेप्ट सीखा। अब मैं आपको थोड़ा Equation Making के ऊपर लेके चलता हूं कि कुछ क्वेश्चन जहां पे और कोई रास्ते जाने के बाकी नहीं रहते, हम उनको इक्वेशंस में कैसे सॉल्व करेंगे और इक्वेशन को फास्ट कैसे बनाया जाता है, इक्वेशन के भी क्या कुछ शॉर्टकट्स होते हैं वो भी मैं आपको सिखाऊंगा। ऐसा नहीं कि खाली एक रैंडम इक्वेशन बनाना सिखा दूंगा, इक्वेशन को भी खूबसूरत तरीके से कैसे बनाया जा सकता है वो भी हम डिस्कस करेंगे अभी। तो सेशन को एक बार लाइक कर दीजिए, मैं लगाने जा रहा हूं आप लोगों के लिए इक्वेशन बेस्ड सवाल। रेडी? पहले सवाल के लिए। तो दोस्तों अब वक्त आ चुका है कि प्रॉब्लम्स बेस्ड ऑन एजेस का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट डिस्कस करने का, वो है Equation Making. जी बिल्कुल, जब बात आती है इक्वेशन की तो हम सभी लोग डर जाते हैं क्योंकि हम सब इसके साथ थोड़े कंफर्टेबल नहीं बन पाते हैं। एक्चुअली में ये इक्वेशन क्या है, ये जो आपका एक लैंग्वेज के फॉर्म में दिया गया है, उस लैंग्वेज के फॉर्म को जब मैं मैथमेटिक्स के फॉर्म में रिप्रेजेंट करूंगा उसी चीज को इक्वेशन कहा जाता है। मतलब मैं बस उसके दिए गए सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन को प्रॉपरली पढ़ूंगा, जैसे कि वो कह रहा है the present age of Sanjay है वो ट्वाइस है, यानी कि डबल है किसका, सिटी के एज 4 साल बाद। अगर सिटी आज तुम एस हो तो 4 साल बाद तुम सिटी एस प्लस फोर हो, और तुम एस प्लस फोर जो 4 साल बाद होगे तुम्हारा डबल अगर मैं कर दूं तो मैं संजय संजय का एज तक पहुंच जाऊंगा। तो ऐसे टाइप के जो लैंग्वेज, वर्बल लैंग्वेज आपको दिया गया है, उसी को जब आप मैथमेटिकल फॉर्म में, इक्वेशन के फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हो, यही होता है Equation Making. और ये सिर्फ एजेस के चैप्टर में नहीं बल्कि आपको सारे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के टॉपिक्स में इंपॉर्टेंट होंगे, लेकिन यहां से आप इस चीज को बहुत अच्छे से सीख सकते हो क्योंकि एजेस में लैंग्वेज बहुत वैरायटी फॉर्म ले सकता है। कोई ऐसा टॉपिक नहीं है जिसमें लैंग्वेज इतने और ज्यादा वैरायटी के फॉर्म में ले सकता है, क्योंकि यहां पे वो नंबर ऑफ पर्सन अनलिमिटेड ले सकता है, उनके एजेस के बीच में सात साल, दस साल, पंद्रह साल बार बार खेल सकता है। कोई ऐसा दूसरा टॉपिक नहीं जहां पे इतना लैंग्वेज के साथ वो खेल सकता है। इसीलिए यहां से ही हम इस चीज को सबसे बेहतर तरीके से सीखेंगे। सीखते वक्त मैं आपको पहले कुछ चीजें बता देना चाहता हूं। इक्वेशन का कुछ ऐसा बिल्कुल भी नियम नहीं है कि आपको इसी सवाल में ऐसे काइंड का ही इक्वेशन बनाना है। नो, आप बस उस लैंग्वेज को अपने हिसाब से आप कैसे लिखते हो बस रिप्रेजेंट करते चलो। हो सकता है मेरा इक्वेशन और आपका इक्वेशन अलग-अलग हो, लेकिन फाइनल जो आंसर है वो सबका सेम होगा। तो ऐसा बिल्कुल भी टेंशन ना लीजिएगा कि इक्वेशन सर जैसे बना रहे डिट्टो वैसे बनाना। मैं आपको कंफर्टेबल बनाऊंगा कि इन लैंग्वेजेस को इक्वेशन का फॉर्म कैसे दिया जाता है, और यह भी पूरी कोशिश करूंगा कि सबसे बेहतर इक्वेशन आपको दूं। ऐसा तो आपके एक क्वेश्चन में हजारों, मतलब हजार बहुत ज्यादा हो गया, सैकड़ों इक्वेशंस बन सकते हैं, लेकिन जब बात आती है खूबसूरत इक्वेशंस की, उन्हीं को सॉल्व करने का मन करता है। आपने ये कभी नहीं देखा कि आप इक्वेशन के इक्वेशंस तो बना लेते हो लेकिन उनको सॉल्व करने का मन नहीं होता। अरे यार इतने तीन तीन वेरिएबल इतने बड़े बड़े कौन लेगा कौन करेगा, छोड़ने तो रहने दो। तो वही चीज है, हम थोड़ा कोशिश करेंगे इक्वेशन को खूबसूरत बनाने की, जैसे कि हमें मन करे इस क्वेश्चन को आगे लेके सॉल्व करने का। और मैं पूरी कोशिश करूंगा सारे टेक्निक्स जो है इसके अंदर भी, इक्वेशन के अंदर भी ट्रिक्स एंड टेक्निक्स है, उन ट्रिक्स एंड टेक्निक्स जो शॉर्टकट होते हैं उनको भी बताऊंगा। जैसे कि पहले सवाल में मैं क्या सिखाऊंगा आप समझ जाओगे अभी। The present age of Sanjay is twice the age of Shetty's age after four years. तो सबसे पहले मैं आपसे एक चीज कहना चाहता हूं, तो संजय और शेट्टी दोनों एस से हैं तो मैं रिस्क नहीं लूंगा, तो मैंने लिख लिया यहां पे संजय। ये संजय का एज जो है वो ट्वाइस है, यानी कि डबल है। किसका? सेठी का एज आफ्टर फोर इयर्स। तो सेठी का जो एज है आज, चार साल बाद वो प्लस फोर हो जाएगा, और संजय जो है वो सेठी के एज के चार साल बाद वाले एज का डबल होगा, तो इनके बीच का जो रेशियो है वो टू इस टू वन होगा कि तुम अगर एक पार्ट हो तो तुम्हारा डबल संजय दो पार्ट का होगा। हाँ सर, बादशाह बादशाह। Seven years hence Shetty's age will be thrice the present age of Rohit. आज से सात साल बाद सेठी का एज, तो सेठी का आज से सात साल बाद वाला एज कितना हो जाएगा? सेठी प्लस सेवन। ये जो है वो थ्राइस हो जाएगा, तीन गुना। किसका? प्रेजेंट एज रोहित का। तो जो रोहित का प्रेजेंट एज है उसका तीन गुना, मतलब रोहित तुम अगर एक पार्ट के हो तो सेठी तुम सात साल के बाद उसका तीन गुना, यानी कि तीन पार्ट हो गए। ये दो इक्वेशन मैंने लिख लिया। हाँ sir. If Anurag is four years older to Rohit and one year younger to Sethi, एक ही अनुराग को उसने रोहित और सेठी दोनों के फॉर्म में लिख दिया, तो अभी इस टाइप का इक्वेशन क्या आपके दिमाग में आएगा? सर रोहित और सेठी इस वाले इक्वेशन में दिख रहे हैं, दो अलग-अलग वेरिएबल्स में है, लेकिन इस पॉइंट में उसने अनुराग का लिंक रोहित के साथ भी दिया, सेठी के साथ दिया। मतलब अनुराग चार साल बड़ा है रोहित से और एक साल छोटा है सेठी से। अगर मैं ये रोहित और सेठी को अनुराग के फॉर्म में लिख दूं, यानी कि एक सिंगल वेरिएबल के फॉर्म में लिख दूं, तो ये इक्वेशन सॉल्व हो जाएगा। सर बोले तो बढ़िया, लेकिन समझ में नहीं आया, मैं समझाता हूं आपको, ध्यान से देखिएगा। उसने कहा है ना कि अनुराग जो है वो चार साल बड़ा है रोहित से। अगर अनुराग चार साल बड़ा है रोहित से तो Anurag is equal to Rohit के एज प्लस चार के बराबर होगा। हाँ sir. And one year younger to Shetty, मतलब वही अनुराग जो है वो सेठी से एक साल छोटा है, मतलब सेठी से एक साल छोटा है। मैं क्या कहना चाहता हूं सुनो, अगर मैं यहां से आर यानी कि रोहित का वैल्यू पूछूं तो आप मुझे क्या कहोगे, सर ये चार जाके माइनस हो जाएगा तो वो अनुराग माइनस फोर कहलाएगा। और यहां से सेठी को भी अगर मैं अनुराग के फॉर्म में लिख लूं तो ये क्या हो जाएगा, ए प्लस वन। तो इससे क्या होगा, जो आपके सेकंड वाले इक्वेशन में रोहित और सेठी जो अलग अलग, भाई रोहित सेठी अभी अभी मैं मतलब रियलाइज किया हूं, रोहित सेठी, रोहित और सेठी जो है वो एक ही वेरिएबल के फॉर्म में लिखे जा सकते हैं। जैसे कि रोहित के जगह अगर मैंने ए माइनस फोर डाल दिया तो रोहित के जगह नीचे मैंने ए माइनस फोर डाल दिया, हाँ सर सीधा। सेठी के जगह मैंने कितना डाला, ए प्लस वन, लेकिन सेठी ए प्लस वन के साथ एक और साथ रख रहा है तो ए प्लस वन प्लस एक जब आप करोगे तो ए प्लस एट हो जाएगा is equal to three by one. हालांकि ये इतना छोटा चीज है कि आप इसको आराम से कैसे कर सकते हो, a plus eight, three a minus twelve, two a is equal to आपके पास twenty, a is equal to ten, आप क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर सकते हो, a is equal to ten. लेकिन यहां पे मैं इक्वेशन का एक टेक्निक आपको बताता हूं। अगर आपको ऐसे फॉर्म में अपॉन अपॉन फॉर्म में एलएचएस आरएचएस दिखे और न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में जो वेरिएबल है उनका कोई कोएफिशिएंट नहीं है या फिर कोएफिशिएंट बराबर है, यानी कि यहां पे भी ए है तो यहां पे भी ए है, यहां टू ए होता यहां भी टू ए होता, यहां थ्री ए होता यहां थ्री ए होता, तो वहां पे हम इसको बैलेंसिंग से कर सकते हैं। बैलेंसिंग से मेरा मतलब क्या है, आपको बस ये बताना है कि आपका न्यूमरेटर आपके डिनोमिनेटर से कितना ज्यादा है। सर पहले तो राइट साइड वाला बहुत इजी है, मैंने कहा मतलब सर न्यूमरेटर तीन पार्ट डिनोमिनेटर एक पार्ट, तो न्यूमरेटर जो है वो डिनोमिनेटर से दो पार्ट ज्यादा है। मैं अभी आपसे पूछना चाहता हूं, ये जो न्यूमरेटर दो पार्ट ज्यादा है वो कितना नंबर न्यूमेरिकल में कितना ज्यादा है? सर देखो ये वाला ए से चार कम, ए यहां पे है तो उससे चार कम, ये वाला ए से आठ ऊपर, तो इन दोनों के बीच का जो गैप है वो आठ और चार बारह का होगा, क्योंकि एक माइनस में एक प्लस है तो इनके बीच का डिफरेंस ऐड हो जाएगा, यानी कि आठ चार बारह जो आज हमने एजेस में भी पढ़ा है। तो ये जो ऊपर वाला दो पार्ट ज्यादा है वो ऊपर वाला बारह ज्यादा है। अगर दो पार्ट बारह है तो एक पार्ट छह का चल रहा है। इस एक पार्ट छह को जब आप यहां पे रख दोगे इस तीन के जगह, तो तीन पार्ट जो अट्ठारह हो जाएगा वो क्या हो जाएगा पता है, वो साक्षात आपका न्यूमरेटर हो जाएगा। मतलब यही आपका न्यूमरेटर का वैल्यू है। सर न्यूमरेटर तो ए प्लस एट है, मैंने कहा सही पकड़े हो। अगर a plus eighteen, a plus eight eighteen है तो ए का वैल्यू कितना हो जाएगा सर, एटीन माइनस एट यानी कि ten. Sir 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 repeat repeat repeat, अरे एक तो आप रिकॉर्ड रिपीट करके देख सकते हो। तो इसको बताने के अलावा अगर मैं कुछ नया पढ़ाऊं तो सर नया क्या, अगर दो पार्ट जो न्यूमरेटर ऊपर हो रहा है वो अगर 12 है, एक पार्ट अगर आपका 6 है, तो ये नीचे वाला एक पार्ट 6 हो जाएगा, नीचे वाला एक पार्ट जो है वो डिनोमिनेटर कहलाता है। हाँ सर, मतलब डिनोमिनेटर का साक्षात वैल्यू 6, डिनोमिनेटर 6 और यहां पे डिनोमिनेटर कितना दिख रहा है ए माइनस फोर। अगर ए माइनस फोर सिक्स है तो ए का वैल्यू कितना होगा सिक्स प्लस फोर यानी कि टेन। ये छोटा इक्वेशन था इसीलिए आपको यहां पे इसका बेनिफिट नहीं पता चला, लेकिन अगर आप बड़े बड़े इक्वेशन देखोगे, जैसे कि कल अगर आपसे कोई बोले कि two A plus forty eight, two A minus suppose मैं कह रहा हूं सिक्सटीन इज इक्वल टू, अगर आपका वो कहे कि seventeen upon fifteen, seventeen upon fifteen, तो ऐसे कंडीशन में ये क्या होगा सर? मैंने देखा कि यहां पे देखो 17 16 48 15 17 12, इन सबको मल्टीप्लाई करना नहीं करेंगे। हम क्या करेंगे सर, ये जो ऊपर वाला दो पार्ट ज्यादा है वो 16 कम 48 ऊपर वही 64 है। मैंने कहा तो सर एक पार्ट जो है वो हमारा 32 का चल रहा है। सर डिनोमिनेटर निकालना आसान है, 15 पार्ट, एक पार्ट 32 तो 15 पार्ट कितना हो जाएगा 480, और यही जो 480 का डिनोमिनेटर है ये कितना है सर, ये टू ए माइनस सिक्सटीन है, पूरा डिनोमिनेटर का value two A minus sixteen अगर 480 है तो टू ए बराबर कितना हो गया 496, और ए का वैल्यू कितना हो जाएगा चौबीस आठ यानी कि 248। आप करके भी देख सकते हो, आपको वही मिल जाएगा। 248 प्लस 48 करके देख लेना, ये 296 आ जाएगा, नहीं 248 का डबल है ना, तो ये 496 प्लस 48 करके देख लेना, ये कितना आ रहा है आपके पास आठ छह चौदह एक दस चार चौदह एक पांच सौ चौवालीस, और 248 का डबल 496 से आप एक बार 16 माइनस करके देख लेना, ये 480 है। अब इसको 15 में बनाने के लिए 32 में काटना होगा, 32 में ना काटो 16 में काटो ना, रेंज के अंदर 16 तिया 48 और ये 64 यानी कि 4, 16 में काटोगे 30, 2 में काटोगे 17, 2 में काटोगे 15। क्या यही रेशियो है? मतलब आपको कुछ मल्टीप्लाई वगैरह नहीं करना पड़ा, इसी प्रोटोकॉल से आप कर सकते हो। तो ये इक्वेशन का सबसे पहला टेक्निक मैंने आपको शॉर्टकट प्रोवाइड किया। अगर मजेदार लगा होगा तो सेशन को एक बार लाइक और शेयर भी कर दो। सर ए का वैल्यू 10 आ गया, मैंने कहा सर अब उसने क्या क्वेश्चन में पूछा है पता है? मैंने कहा क्या सर? उसने पूछा है कि find the ratio of Sanjay's age 2 years ago. Sir Sanjay का एज कितना है? संजय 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 ऊपर है, उसका 2 साल पहले का एज। सर संजय का एज निकालने के लिए मुझे क्या करना होगा? मैंने कहा संजय का एज निकालने के लिए तुम्हें सेटी का इस्तेमाल करना होगा। सर सेटी का इस्तेमाल मतलब मैं समझा नहीं। सबसे पहले मुझे सेटी का वैल्यू बताओ। सर अगर ए 10 है तो जो सेटी है वो ए प्लस एक यानी कि वो 11 है। अगर सेटी ये वाला 11 है तो 11 प्लस 4 ये जो आपका डिनोमिनेटर है सेटी का एज वो 15 है।
अगर एक पार्ट पंद्रह है तो संजय का एज जो है वो तीस है, लेकिन कब सर? ये तो प्रेजेंट का संजय तीस है, लेकिन आपको संजय का दो साल पहले का एज चाहिए, जो आज तीस है वो दो साल पहले कितने का होगा? जगह तो मेरे पास नहीं है, यहीं लिख देता हूं, ट्वेंटी एट का होगा। अनुराग एज आफ्टर थ्री इयर्स, भाई अनुराग तो तुमने साफ साफ निकाला दस है, जो बंदा आज दस का हो रहा है वो तीन साल बाद कितने का होगा? सर वो तेरह का होगा। और अट्ठाईस और तेरह का रेशियो कहां है सर? अट्ठाईस और तेरह का रेशियो ऑप्शन नंबर सी है, वही इस सवाल का सही उत्तर। उम्मीद करता हूं मैं काफी आराम से आपको पहला क्वेश्चन खूबसूरत तरीके से समझाया हूं। अब थोड़ा आगे लेके मैं कॉन्सेप्ट को बढ़ता हूं इस सवाल के पास, ध्यान से देखेंगे। हाँ sir, ratio of the present age of Mihir to that age of Manisha after three years is three is to four. उसने कहा कि जो प्रेजेंट एज मिहिर का है और मनीषा का जो तीन साल बाद एज है वो आपस में तीन चार का रेशियो रख रहे हैं। तो मैंने एक मिहिर लिखा और मनीषा का एज तीन साल बाद मैंने लिखा, और इनके बीच का जो रेशियो है प्रीवियस सवाल की तरह ही है, वो आपस में तीन चार का रेशियो रख रहे हैं। यहां तक बात साफ है। जो एवरेज है प्रेजेंट एज मिहिर और मनीषा का वो बराबर है एज मनोज आफ्टर तीन साल। सर मिहिर और मनीषा, मिहिर और मनीषा का जो एवरेज है, मैंने कहा मिहिर और मनीषा का एवरेज कैसे आता है sir? Mihir plus Manisha by two करके उनका एवरेज आता है। और यही जो मिहिर मनीषा का एवरेज है वो बराबर है किसके साथ? मनोज का एज तीन साल बाद, यही है मनोज का एज तीन साल बाद, यानी कि मनोज प्लस थ्री। अगर मिहिर जो है वो डेढ़ साल बड़ा है मनोज से, देन फाइंड द डिफरेंस. मैंने कहा फाइंड तो वो बाद की बात है, मतलब यहां तक मुझे इंस्ट्रक्शन गिवन है। अब उसने मुझे लास्ट इंस्ट्रक्शन जो दिया है वो कहा है कि मिहिर जो है वो डेढ़ साल बड़ा है मनोज से। अगर मैं आपसे एक सवाल कहूं तो सर क्या ये वाला इक्वेशन मिहिर और मनीषा के फॉर्म में है, अगर मैं इस वाले चीज को भी मिहिर और मनीषा के ही फॉर्म में रख दूं तो दो linear equation in two variables, मतलब एक रास्ता बस बता रहा हूं, तो क्वेश्चन सॉल्व तो हो जाएगा। हाँ, तो इसको रखने के लिए क्या मैं एक सवाल आपसे पूछ सकता हूं? हाँ सर पूछो। अगर मिहिर जो है वो वन एंड हाफ ईयर्स बड़ा है मनोज से, तो मनोज जो है वो मिहिर से डेढ़ साल छोटा होगा, मतलब मनोज के जगह मैं इसको लिख सकता हूं कि तुम मिहिर से डेढ़ साल कम हो, मतलब मिहिर माइनस वन एंड हाफ। अगर मैंने मिहिर माइनस वन एंड हाफ कर दिया और इस वन एंड हाफ में जब मैं थ्री को जोड़ रहा हूं तो थ्री माइनस वन पॉइंट फाइव ये वैल्यू कितना हो रहा है? ये वैल्यू हो रहा है प्लस वन पॉइंट फाइव का इस वाले इक्वेशन में। और इस डबल को जब मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो मुझे क्या दिखा सर? मुझे दिखा Mihir plus Manisha is equal to two Mihir और ये हो जाएगा प्लस का थ्री। मैंने कहा बात तो सही है सर, दो मिहिर से एक मिहिर जाएगा तो मिहिर बच जाएगा, मतलब मनीषा जो है वो ये मिहिर माइनस होने के बाद मिहिर प्लस थ्री के बराबर है। मैंने कहा हाँ ये तो आ गया। सर अगर मनीषा मिहिर प्लस थ्री है तो इस मनीषा के जगह मैं मिहिर प्लस थ्री रख सकता हूं। मैंने कहा बात तो तुम सही कह रहे हो सर। मिहिर प्लस थ्री और प्लस थ्री मतलब ये टोटल वाला चीज मिहिर प्लस सिक्स बन जाएगा। सर बात तो बढ़िया कर रहे हो सर। मैंने कहा हाँ अभी आपने सिखाया मैं उसको लगा दूं। मैंने कहा मैंने क्या सिखाया सर? आपने कहा था ना कि अगर यहाँ पे भी मिहिर है यहाँ पे भी मिहिर है तो आपको सिर्फ देखना है डिनोमिनेटर कितना ज्यादा है। सर डिनोमिनेटर वाला चीज एक पार्ट ज्यादा है और मिहिर यहाँ पे है, यहाँ पे मिहिर में छह ज्यादा है क्योंकि तीन प्लस तीन, तो एक पार्ट जो है वो ज्यादा, वो छह के बराबर है। सर एक पार्ट छह, तो अगर मैं ऊपर का तीन पार्ट निकाल दूं यानी कि अट्ठारह, वो साक्षात न्यूमरेटर हो जाएगा आपके कहने के मुताबिक, मतलब वो मिहिर अट्ठारह साल का हो जाएगा। सर अगर मिहिर अट्ठारह साल का है तो आपका ये अट्ठारह मिहिर डालते ही अट्ठारह प्लस तीन आपका जो मनीषा है वो कितने की हो जाएगी? मैंने कहा वो इक्कीस की हो जाएगी। अब सवाल क्या पूछ रहा है? सवाल पूछ रहा है कि डिफरेंस बताओ जो एज मनीषा का था तीन साल पहले। मनीषा अगर आज इक्कीस साल की है तो तीन साल पहले मनीषा कितने साल की थी? अट्ठारह। And the present age of Mihir, Mihir का प्रेजेंट एज कितना है? सर मिहिर का प्रेजेंट एज तो अट्ठारह है, तो इन्हीं दोनों के बीच का जो डिफरेंस है वो जीरो है और जीरो यहां पे ऑप्शन नंबर ए में है। यही सवाल का सही उत्तर। मतलब इस इक्वेशन सॉल्विंग का जो मेथड है ये कितना आपको हेल्पफुल होगा ना सिर्फ एजेस में बल्कि सारे टॉपिक्स में, ये आप जब एक बार डालोगे तो आपको आइडिया लग जाएगा। अगला सवाल हमारे सामने है, काफी खूबसूरत तरीके से हम इसका आंसर निकालेंगे। The sum of the age of Saurabh and Darshan is four years more than Harish. उसने कहा एक सौरभ है, हाँ सर, एक दर्शन है, हाँ सर, इन दोनों का सम जो है वो हरीश से चार साल ज्यादा है, मतलब इनका सम हरीश से चार साल ज्यादा है। पहला चीज क्लियर है, हाँ sir. Darshan is three years younger than Harish. Darshan जो है वो हरीश से तीन साल छोटा है। सर मैंने कुछ देखा, आपने देखा कि नहीं? मैंने कहा तुमने क्या देख लिया? सर अगर दर्शन हरीश माइनस थ्री है, मैंने कहा हाँ हाँ, तो सर उसी चीज को दर्शन को अगर मैं यहां पे हरीश माइनस थ्री करके डाल दूं तो मैंने कहा मजा आ जाएगा। सर कैसे? एक तो हरीश और हरीश दोनों साइड है, कैंसिल हो जाएंगे, इंटू नहीं है, ये प्लस है, इधर लेके जाओ तो माइनस हो जाएगा, कट जाएगा। और ये माइनस थ्री को जब मैं इस चार के साथ ऐड करूंगा तो एस जो सौरभ है वो चार प्लस तीन सात का आ जाएगा, और कुछ नहीं आएगा, सिर्फ सौरभ ही आएगा, क्योंकि डी और एच के बीच का अभी इक्वेशन ही बचा हुआ है। हालांकि आप निकाल सकते हो अगर आप चाहो तो, इसको डाल के डी और एच का इक्वेशन निकाल के, लेकिन अब मैं आगे थोड़ा पढ़ता हूं। If the sum of the age of Saurabh, Darshan and Harish is 70 years, उसने कहा सौरभ, दर्शन और हरीश का जो सम है वो 70 साल है। सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं। मैंने कहा क्या? सर ये जो सौरभ है ये तो सात साल है। मैंने कहा सर इस सात साल को अगर मैं इधर सत्तर से लेके माइनस कर दूं तो इन दोनों का सम 63 है। मैंने कहा बात तो सही, ऐसे ही सॉल्व करना, अलग अलग लाइन मत लिखना, आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे हो, ऑब्जेक्टिव टाइप, आपका ये सब रफशीट कोई नहीं चेक करेगा, आप इन चीजों को ऐसे ही लिखिएगा, हैबिट बना रहा हूं मैं आपका।
अगर d प्लस एच 63 है, और सर मैं आपसे अगर एक दूसरा चीज कहूं क्या, मैंने कहा क्या सर, अगर मैं इस 3 को उधर ले आऊं और d को इधर ले आऊं तो h माइनस डी जो है वो 3 आ गया। तो उस हिसाब से जब मैं इन दोनों इक्वेशन को ऐड करता हूं, मैंने कहा तो d माइनस डी कट जाएगा तो h प्लस h 2h बन जाएगा और 63 प्लस 6 66 बन जाएगा। अगर 2h 66 है तो h का वैल्यू 33। अगर h का वैल्यू 33 आ चुका है तो 33 से कितना माइनस करूं 3 बच जाएगा। सर 33 से 30 माइनस करें तो d का एज कितना हो गया, सर d का एज हमारे पास हो गया 30 और s का एज कितना था, s का एज हमारे पास था 7। अब जो पूछेगा हम निकाल लेंगे what is the age of Harish, यानी कि h पूछा है तो h यहां पे कितना है हमारे पास 33, 33 कहां है, ऑप्शन नंबर सी। तो इस तरीके से आप इस इक्वेशन को सॉल्व कर सकते थे। आगे बढ़े, हम अभी इजी इक्वेशंस में ही खेल रहे हैं, थोड़े जब आप कंफर्टेबल बन जाओगे तभी हाई लेवल क्वेश्चंस के पास जाएंगे, टेंशन ना लीजिएगा। Difference between the ages of Akanksha and Ramesh is same as the difference between the ages of Ramesh and Karan. उसने सिर्फ डिफरेंस कहा, उसने ये नहीं कहा कि कौन बड़ा कौन छोटा। अगर जो difference between the ages of Akanksha and Karan है वो भी 8 साल है, अब वो भी खाली डिफरेंस ही दे रहा है, कौन बड़ा कौन छोटा नहीं दे रहा। If all three sum of age 24, मतलब तीनों का सम, मतलब ये मैं एक चीज कह सकता हूं, आकांक्षा, रमेश एंड करण, आकांक्षा, रमेश प्लस करण, इन सब का जो सम है, ये सम कितना है हमारे पास, ये सम है आपके पास 24। Then what are the ratio of the ages of Akanksha, Karan and Ramesh, तीनों का respectively, if Akash is older than Ramesh and Karan is younger than Ramesh. तो आकाश जो है वो बड़ा है किससे, रमेश से, और Karan is younger than Ramesh, मतलब रमेश बड़ा है और करण यंगर है, छोटा है। उसने जब मुझे आकांक्षा और रमेश के बीच में डिफरेंस कहा और यहां पे उसने आकांक्षा को बड़ा कहा रमेश से, तो वो डिफरेंस को मैं कैसे लिख सकता हूं, आकांक्षा माइनस रमेश। और जब उसने सेकंड पॉइंट पे मुझे रमेश और करण के बीच का डिफरेंस निकालने के लिए कहा, अगर रमेश करण से बड़ा है तो यहां का डिफरेंस रमेश माइनस करण है, और ये दोनों डिफरेंस जो है वो बराबर होने के साथ सर मैं आर को एक साइड और इनको एक साइड ले आता हूं, तो a plus K is equal to two R हमारे पास है। सर मेरे को एक और चीज दिख गया, आपको दिख रहा है या नहीं? मैंने कहा क्या सर, अगर ए आर के का सम 24 है, मैंने कहा सर ए प्लस के तो टू आर है, मैंने कहा इससे क्या करोगे सर, ए और के को अगर मैं टू आर रख दूं और इस आर के साथ जोड़ दूं तो ये जो सम थ्री आर है यही 24 हो जाएगा। मैंने कहा बात तो सही है, अगर थ्री आर चौबीस है तो सर आर का वैल्यू तो 8 आ जाएगा। मैंने कहा हाँ ये तो सही है। अगर आर का वैल्यू 8 आ गया तो ए प्लस के जो है इन दोनों का सम ये 16 बन जाएगा। इधर जाओ या इधर से आर माइनस करो, बात एक ही है, 16 तक तो तुम पहुंच ही जाओगे। ये वाला पॉइंट का ऐसा कोई रिक्वायरमेंट नहीं था। और साथ ही साथ उसने मुझे और कुछ पॉइंट कहा था, उसने एक और पॉइंट कहा था, if the difference between the ages of Akanksha and Karan is 8 years, Akanksha और करण में कौन बड़ा होगा?
सर अगर मैं आपसे कहूं आकांक्षा रमन से रमन नहीं, रमेश से बड़ा और रमेश करण से बड़ा, तो आकांक्षा करण से बड़ी हो जाएगी, मैंने कहा। और आकांक्षा और करण के बीच का अंतर अगर आठ है तो ए माइनस के अगर आपके पास आठ है तो ऐड करने से ये दो ए बराबर जो आपके पास चौबीस आ रहा है उससे ए का वैल्यू बारह आ जा रहा है। अगर ए बारह है तो के कितना होगा सर? के चार होगा, जैसे कि ऐड करने पे ये सारा सेटिंग बैठ जाए। के आ गया आपके पास, आर भी है, आर कितना है आपके पास? तो आर है हमारे पास आठ। तो अब जब मुझे रेशियो पूछ रहा है कि आकांक्षा, करण और रमेश का कितना, आकांक्षा, करण और रमेश का कितना, मतलब बारह, चार और आठ का कितना, बारह, चार और आठ का कितना, चार में तीन बार, चार में एक बार और चार में दो बार, तीन एक दो जहां पे मिल रहा है ऑप्शन नंबर ए, यही हमारा सटीक उत्तर। काफी खूबसूरत सवाल था, उम्मीद करता हूं जितने बढ़िया तरीके से क्वेश्चन दिया गया था उतने ही बढ़िया तरीके से मैंने आपको सॉल्व करवा दिया है। आराम से आप इसको कर सकते हो। मैं सारे कैटेगरीज कवर अप करने की पूरी कोशिश कर रहा हूं। एक परिवार में जो कपल है उनका एक बेटा है और एक बेटी है। The age of the father is three times that of his daughter. जो फादर है वो डॉटर की थ्री टाइम्स है, मतलब ये आपके पास रेशियो आ गया, डॉटर एक पार्ट तो फादर तीन पार्ट। यहां तक क्लियर है? पूरा क्रिस्टल क्लियर दिख रहा है? हाँ सर दिख तो रहा है। And the age of the son is half of his mother. Mother कहाँ है? ओह, एक कपल है ना, कपल में हस्बैंड और वाइफ दोनों फादर मदर है और सन डॉटर उनके हैं। और उसने कहा कि जो आपका सन है वो आधा है मम्मी का, तो अभी तक उनका कोई रिलेशन नहीं, तो मम्मी को मैंने यहां बना दिया। सन अगर आधा है मम्मी का तो इन दोनों के बीच का टू वन, मतलब ये एक अलग रेशियो, ये एक अलग रेशियो, मतलब ये अगर थ्री एक्स एक्स है तो ये टू वाई वाई है, इनका अलग रिलेशन, इनका अलग relation. The wife is nine years younger to her husband. Wife मतलब आपकी मम्मी, वो नौ साल छोटी है फादर से, मतलब उनके हस्बैंड से, मतलब फादर से। और जो ब्रदर है वो सात साल एल्डर है सिस्टर से। जो ब्रदर है वो सिस्टर मतलब इस डॉट, भाई पूरा ब्लड रिलेशन है ये। जो इस परिवार की बेटी है वो इस बेटे का बहन ही तो होगा, तो जो आपका सिस्टर से ये ब्रदर सात साल बड़ा है। तो sir what is the age of the mother, तो मदर का एज कितना है? मैंने कहा तुम, तुम्हारी मर्जी, तुम कहां से करते हो करो, मुझे कुछ मतलब नहीं। आप दो दो वेरिएबल ले सकते हो, थ्री एक्स और यहाँ पे एक्स, टू वाई और वाई, लेकिन इतना लेने की जरूरत ही क्या है सर? क्यों? अगर मैं सिर्फ इसको थ्री एक्स और इसको मैं इतना ले लेता हूं तो फादर का एज जितना, मदर का एज उससे नौ साल छोटी, तो मदर का एज आपके पास एक्स के टर्म में कितना हो जाएगा? थ्री एक्स माइनस नाइन। सर बात तो सही है। डॉटर का एज अगर एक्स है तो सन का एज उससे सात साल ज्यादा, तो सन का एज एक्स प्लस सेवन है। सर करना क्या चाहते हो? बस सिंपल सा चीज करना चाहता हूं कि मदर और सन निकल गए और मदर और सन के बीच का जो रेशियो है वो कितना होना चाहिए? टू इस टू वन। तो हर बार दो दो वेरिएबल चाहिए ही नहीं।
Three x minus nine, two x, fourteen, x is equal to twenty three. आप सभी को दिखा x is equal to twenty three? हाँ सर, हम सभी को दिख गया। अगर x is equal to twenty three, what is the age of mother? Mother पूछा है, हालांकि आपको जब मदर पूछा तो आप इसमें भी वेरिएबल एसोसिएट कर सकते थे कि सुनो मैं मम्मी टू एक्स हूं और वो भी छोटी नौ साल हस्बैंड से, तो husband two x plus nine. मैं भाई एक्स, अगर मैं सात साल बड़ा बहन से तो बहन एक्स माइनस सेवन, और इनके बीच का रेशियो अगर आप तीन एक्स से एक्स निकालते तो डायरेक्टली टू एक्स के साथ आंसर आ जाता, बट हम स्टार्ट यहां से कर दें तो कोई ब्लंडर नहीं। अगर एक्स का मान ट्वेंटी थ्री है तो मम्मी का मान कितना होगा थ्री एक्स, यानी कि twenty three into three sixty nine, और उसमें से नौ कम, यानी कि ये पापा के एज से नौ कम, मम्मी का एज सिक्सटी इयर्स का होगा। तो आराम से आप कर सकते हो इक्वेशन जिधर से, मतलब एक तो आप इस डायरेक्शन में जा सकते थे वेरिएबल्स अज्यूम करके, उस डायरेक्शन से वेरिएबल अज्यूम करके एक बार ट्राई करना रे, नहीं तो खाली ऊपर से ऊपर से चला जाएगा। दूसरा चीज क्या है, three x minus two y, इन दोनों में वेरिएबल लगा दिया, is equal to nine, x x नहीं वाई माइनस एक्स, क्योंकि ये बड़ा है ना, इज इक्वल टू सेवन। ये आपका दो linear equation in two variables, तो रास्ते अनेक है, वही मैंने कहा था कि मल्टीपल इक्वेशंस आप बना सकते हो, जो जिसको दिखा और क्या बात वही है बस। Mohini is x years older to Anusha. अगर मोहिनी एक्स साल ओल्डर मतलब बड़ी है अनुषा से, तो मोहिनी से अगर मैं अनुषा को माइनस करूंगा तो एक्स आएगा। And x years younger to Sumit, Mohini जो है वो सुमित से एक्स इयर्स छोटी है। अगर वो मोहिनी एक्स इयर्स छोटी है सुमित से, तो सुमित माइनस मोहिनी करूंगा तो एक्स इयर्स का गैप आ जाएगा। Seven years ago the sum of the ages of Anusha and Sumit was thirty years. उसने कहा आज से सात साल पहले जो सम अनुषा और सुमित का था वो तीस साल का था। तो मेरा तो हर एक कंडीशन मैंने आपको एवरेज बेस्ड सवाल में कहा था कि प्रेजेंट को ले आओ, बहुत मजा आ जाएगा। सर सात साल पहले अगर थर्टी का सम हुआ करता था तो इसी सात साल के दौरान अनुषा सात साल बढ़ गई होगी, सुमित सात साल बढ़ गया होगा, सात सात चौदह साल सम बढ़ के आपका जो सम है वो फोर्टी फोर हो गया होगा। मैंने कहा बात तो सही है, इसका भी सात साल, इसका भी सात साल, चौदह बढ़ गया होगा। ये सम किसका है, अनुषा और सुमित का। तो अनुषा और सुमित का जो सम है वो कितना है हमारे पास, फोर्टी फोर। तो उसने कहा at present Mohini is eight years younger to Rajat, then find the Rajat five years. मतलब यहीं से आपका रजत का एज निकल रहा होगा, इसीलिए उसने इतना न, न यहीं से आपका मोहिनी का एज निकल रहा होगा, इसी कॉन्फिडेंस से उसने रजत के एज को मोहिनी के साथ लिंक किया। अब क्या कैसे जा सकता है सर, मेरे दिमाग में एक खुराफात आ रहा है। मैंने कहा क्या सर, अगर m माइनस ए एक्स है और s माइनस एम भी एक्स है, तो सर क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि m माइनस ए और s माइनस एम बराबर होंगे? मैंने कहा लग तो रहा है।
सर उस हिसाब से जब मैं यहाँ पे जाऊँगा तो ये ए का वैल्यू इधर आ जाएगा तो ये ए प्लस एस हो जाएगा और एम का वैल्यू इधर आ जाएगा तो ये टू एम हो जाएगा। मैंने कहा हाँ ये हो गया, लेकिन फायदा क्या मिला सर? अगर a plus S two M है तो इस a plus S के जगह अगर मैं टू एम डालूँगा फोर्टी फोर तो m का वैल्यू हो जाएगा ट्वेंटी टू। मैंने कहा बात तो सही है। अगर m 22 है मतलब मोहिनी अगर आपके 22 साल उम्र रखती है तो मोहिनी 8 साल छोटी है रजत से, तो रजत का एज कितना होगा? सर मैं अगर किसी से 8 साल छोटी हूं तो जिसकी बात चल रही है वो मुझसे 8 साल बड़ा, यानी कि रजत 30 साल का होगा। लेकिन रजत तो 30 साल का है, उसने पूछा find the age of Rajat 5 साल पहले, जो आज 30 साल का है वो 5 साल पहले 25 साल का हुआ करता होगा। 30 माइनस पांच मतलब कितना खूबसूरत है। आप अगर यहां से कुछ पकड़ के बैठ जाते तो खत्म। आपको सिर्फ ये दोनों x को इक्वेट करना था, m minus a s minus m। जैसे इस प्रीवियस सवाल में मैंने m को एक साइड, क्योंकि वो ऐड हो सकते हैं ना, और बाकी सारे वेरिएबल्स को एक साइड लिया तो s इधर आते ही a plus s और m इधर जाते ही m plus m two m बन गया। और a plus s जो इन दोनों का सम था वही अगर मैं टू एम सब्सटीट्यूट कर दूं तो टू एम अगर 44 हो गया तो m का वैल्यू 22 और m के वैल्यू 22 के साथ अगर आपको जाना है तो आप जा सकते हो। अगला सवाल, पानी पी लेता हूं, तब तक सेशन को लाइक और शेयर कर दो यार, मजा नहीं आ रहा, आप लोग सेशन को लाइक नहीं शेयर कर रहे हैं। आपके लिए पानी का बॉटल मैं ऊपर नहीं रख रहा, झुक झुक के पानी पी रहा हूं मैं। ये सवाल करके करते हैं। क्वेश्चन कह रहा है अगर हम 12 साल सब्ट्रैक्ट कर दें प्रेजेंट एज ऑफ ए से, प्रेजेंट एज ए का ए है, उससे अगर हम 12 साल सब्ट्रैक्ट कर दें तो इतना हो जाएगा, and the remainder is divided by 8। Sir remainder, मैंने कहा रिमाइंडर यही है ना, ना ना सर रिमाइंडर तो वही होता है ना जो डिवाइड के बाद नीचे आता है। मैंने कहा वो ही नहीं, जो भी चीज बच जाता है उसको रिमाइंडर कहा जाता है। तो प्रेजेंट एज ऑफ ए से 12 निकालने के बाद यही पूरा चीज बचा है ए माइनस बारह। इसी रिमाइंडर बचे हुए चीज को अगर मैं डिवाइड करूँगा 8 के साथ, इसी चीज को अगर मैं डिवाइड करूँगा 8 के साथ तो प्रेजेंट एज बी का आ जाएगा, प्रेजेंट एज बी का आ जाएगा। अगर जो बी है वो 8 साल यंगर है सी से, मतलब वो 8 साल छोटा है सी से, हुज एज इज 12, ये हुज किसको रेफर करेगा? ये इमीडिएट जो क्लोज बैठा है सी को रेफर करेगा, जिसका एज 12 साल है। सुनो सुनो सुनो, सी का एज 12 है, बी 8 साल छोटा है सी से, तो मैं 12 साल, मुझसे जो 8 साल छोटा होगा वो कितने साल का? 4 साल, मतलब बी का एज 4 साल आ चुका है। तो अगर बी का एज 4 साल है तो मुझे ए का प्रेजेंट एज बताओ। सर बी का एज अगर 4 साल है तो यहाँ पे 4 डाल दो ना। मैंने कहा बात तो सही है। तो सर ए का एज क्या ही और, मैंने कहा क्या ही है, मतलब आठ चौके बत्तीस, ए माइनस बारह आपके पास, अगर आपके पास 32 आ रहा है तो ए का वैल्यू कितना हो गया, 32 और 12 जोड़ दो 44, बना दो भाई साहब, सब तो बढ़िया हुआ, लेकिन ऑप्शन जो नहीं मैच किया अगर 12 सब्ट्रैक्ट किया जाएगा प्रेजेंट एज ए से, ए माइनस बारह, और जो बचा हुआ है उसको अगर डिवाइड किया जाएगा 8 से, तो प्रेजेंट एज बी का आ जाएगा। मैंने कहा हाँ, जो बी है वो 8 साल छोटा है सी से, जिसका एज 12 साल है। सी तुम अगर आज 12 साल के हो तो तुमसे 8 साल छोटा बी आज 4 साल का है। अगर 4 साल का है तो 8 चौके 32 और 32 में 12 जुड़ेगा 44। बिल्कुल सही है यार, बिल्कुल सही है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। Then what is age present age, मेरे ख्याल से 44 होना चाहिए, नन ऑफ दिस। अगर कोई प्रॉब्लम आपको है तो आप मुझे कमेंट करके बता भी सकते हैं, ठीक है, मुझे नहीं लग रहा। The ratio of the present ages of Anup and Aniket is seven is to nine. Sir Anup है, मैंने कहा हाँ है, अनिकेत है, मैंने कहा हाँ है, उनके प्रेजेंट एजेस के बीच का जो रेशियो है वो सेवन इज टू नाइन है। तो मैंने लिख लिया Anup Aniket present seven is to nine. यहां तक बात साफ, बात साफ। The present age of Anmol is equal to the average ages of Aniket, Anup and Aniket after 2 years. अच्छा, जो प्रेजेंट एज अनमोल का है ना, काफी खूबसूरत कॉन्सेप्ट है। वो प्रेजेंट में कितना है पता है सर कितना है? जो अनूप और अनिकेत का एवरेज 2 साल बाद चल रहा होगा उतना। मैंने कहा सुनो सुनो सुनो, आज अनूप और अनिकेत का एवरेज जो चल रहा होगा 2 साल बाद एवरेज प्लस 2 हो गया होगा। सर कैसे? तुम वीडियो स्किप करके आए हो ना, मैं गारंटी देके कह सकता हूं, क्योंकि वो मैंने एवरेज के कॉन्सेप्ट में डिटेल धागा खोल के पढ़ा है आज ही के सेशन में। यार ऐसा करोगे तो कैसे चलेगा? आज मेरा और तुम्हारा एवरेज जो है अगले साल एक बढ़ जाएगा, उसके अगले साल एक और बढ़ जाएगा, उसके अगले साल एक और बढ़ जाएगा। तो जो आज अनूप और अनिकेत का एवरेज है वो 2 साल बाद 2 बढ़ जाएगा। सर इससे आपको क्या फायदा मिल रहा है? मैंने कहा अगर अनूप 7 पार्ट का है और अनिकेत 9 पार्ट का है, यानी कि इसमें अगर मैं वेरिएबल इंसर्ट कर दूं सेवन एक्स और नाइन एक्स, तो इनका एवरेज कितना होगा? सर ऐड किया सिक्सटीन एक्स बाई टू यानी कि एट एक्स, या फिर इनका एग्जैक्टली मिडिल में होगा एट एक्स। ये तो इनका आज का एवरेज है। अनि-, अनमोल का एज कितना है? जो इनका एवरेज आफ्टर 2 इयर्स होने वाला है उतने। आज अगर इनका एवरेज इतना है तो 2 साल बाद उनका एवरेज प्लस टू होके एट एक्स प्लस टू हो जाएगा और वही अनमोल का प्रेजेंट एज होगा। क्या ये क्लियर है? तो हम सब कर दो। अगर जो रेशियो प्रेजेंट एज अनमोल और जो एज अनिकेत का है आफ्टर 4 इयर्स वो सिक्स इज टू सेवन का है। उसने कहा अनमोल और अनिकेत नहीं, present age of Anmol. Sir present age of Anmol तो एट एक्स प्लस टू है। मैंने कहा और सर अनिकेत चार साल के बाद अगर मैं बात करूं तो अनिकेत आज अगर नाइन एक्स है तो चार साल बाद नाइन एक्स प्लस फोर है। इन्हीं के एज का रेशियो अगर हमारे पास छह सात का है, भाई ये चीज देखिएगा, कभी किसी का चार साल कभी किसी का प्रेजेंट देखे वो आपके साथ बहुत लफड़ा करेगा, उस चीज को बस प्रॉपरली देखिएगा। देन व्हाट विल बी, मैंने कहा व्हाट विल बी छोड़ो, यहां से तो मैं एक्स निकाल सकता हूं। सर कैसे? Sir fifty six x, fourteen, fifty four x, twenty four, two x, ten, x, five. अगर एक्स फाइव हो गया तो उसने मुझे क्या पूछा, what will be the ratio of the age of Anup after four year. सबसे पहले अनूप की बात करो, अनूप आज कितने का है? सर सात पंजे पैंतीस का है। आज अगर वो सात पंजे पैंतीस का है तो चार साल बाद कितना होगा? सर पैंतीस प्लस चार, आज वो चार साल बाद थर्टी नाइन का होगा। To that of present age of Anmol, Anmol का प्रेजेंट एज कितना है? सर एक्स अगर पांच है तो आठ पंजे चालीस, चालीस प्लस दो बयालीस। सर थर्टी नाइन और फोर्टी टू का रेशियो कितना होता है? मैंने कहा एक बार उसको तीन से कट करोगे तो तेरह, तीन से कट करोगे तो चौदह, तो ये रेशियो थर्टीन इज टू फोर्टीन का आएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का खूबसूरत सही उत्तर। काफी खूबसूरत, ये सारे प्रीलिम्स लेवल के ही हैं अभी तक। मे-, मेंस इनको सोचना भी पाप है यार, जो सोच भी रहा होगा वो बहुत पीछे है इस तैयारी में मेरे भाई। कितना पीछे? बहुत पीछे। बहुत से आपका क्या मतलब? बहुत। Meenakshi and Naman got married sixty years ago. Meenakshi और नमन जो है वो साठ साल पहले शादी किए थे। भाई साहब शादी को साठ साल हो गए। Meenakshi is eight years younger than Naman. Sir मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं। मैंने कहा कहो। सर नमन अगर ये एक्स है तो मीनाक्षी, मैंने कहा हाँ हाँ, ये उससे आठ साल छोटी है यानी कि एक्स माइनस एट। मैंने कहा बात तो सही है। When they got married four times the age of Meenakshi's age is, आ, ये है इक्वेशन का सबसे खूबसूरत चीज, ये लैंग्वेज को बस कन्वर्ट कर देना मैथमेटिकल इक्वेशन में, मजा आ जाएगा। सर कैसे? सबसे पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं। बात चल रही है व्हेन दे गॉट मैरिड, भाई साहब उन्होंने पहले ही लाइन में कहा था they got married sixty years ago, तो आज अगर मैं प्रेजेंट एज इसका एक्स ले रहा हूं तो साठ साल पहले इसका एज कितना होगा? एक्स माइनस सिक्सटी। और आज अगर मैं इसका एज एक्स माइनस एट ले रहा हूं तो at the time of marriage जब शादी हुआ साठ साल पहले कितना होगा? X minus eight minus sixty, यानी कि एक्स माइनस सिक्सटी एट। और उसने कहा कि जब शादी हुआ four times the age of Meenakshi age, शादी के वक्त मीनाक्षी का एज एक्स माइनस सिक्सटी है, इसका फोर टाइम्स, ओके सर।
Is 10 years more than, यही 10 साल ज्यादा है। भाई साहब किससे 10 साल ज्यादा है? 3 times of the Naman's age. शादी के वक्त, भाई गलत कर दिया है, अभी फंसता मैं। मीनाक्षी का एज कितना है सर? मीनाक्षी का एज x माइनस सिक्सटी एट है। मैंने कहा बात तो सही है। और शादी के वक्त मीनाक्षी का जो एज है उसका 4 गुना, यानी कि 4 इंटू, ये किसके साथ बराबर है? नमन का उस टाइम पे जो एज था उसके 3 गुना का। नमन का तो एज x माइनस सिक्सटी है, उसका 3 गुना ये होगा। लेकिन ये जो मीनाक्षी का 4 गुना एज है वो नमन के 3 गुना एज से ज्यादा है या कम है? ज्यादा है। दैट टू कितना ज्यादा? 10 साल ज्यादा। यानी कि मीनाक्षी का एज इस वाले एज से अगर 10 ज्यादा है तो इसमें अगर मैं 10 जोड़ दूं तब मीनाक्षी का ये चार, 4 गुना का एज निकल के आएगा। Let us solve this equation. 240, 32, 272. X minus 170 plus 272. अगर x का वैल्यू 102 आ गया है तो अब उसने मुझे क्वेश्चन में क्या पूछा? Find the present age of Meenakshi and Naman. अब भाई साहब x के साथ नमन का तो प्रेजेंट एज आ ही गया 102, और मीनाक्षी अगर उससे 8 साल छोटी है तो इससे 8 साल कम कर दो 94। तो जहां पे 94 और 102 दिखे यही आपका आंसर है। सर ऐसा भी तो हो सकता है एक ऑप्शन 102 और कॉमा 94 हो सकता था। मैंने कहा हो सकता था सर, उसमें भी आंसर कौन होता? तो आप चेक करते मीनाक्षी पहले फिर नमन बाद में। मीनाक्षी पहले नहीं है, मीनाक्षी 94 है और ये, तो उस हिसाब से सीक्वेंस मैटर करता है। लेकिन जब सीक्वेंस नहीं है सिर्फ मैं 9402 ऑप्शन नंबर डी के साथ जा सकता हूं। अगला सवाल, if the ages of A and C are added to twice the age of B, उसने कहा कि अगर हम A और C के एज को twice the age of B के साथ ऐड कर देंगे तो 118 होगा। ये एक इक्वेशन वो खुद दे रहा है। अगर B और C के एज को मैं ऐड कर दूं थ्राइस ऑफ A के साथ, ऐसा करके वो दे रहा है, मतलब तीनों A B C रह रहे हैं। और अगर मैं A को ऐड कर दूं B और के और थ्राइस B का और थ्राइस C का, मतलब तीनों के तीनों इक्वेशन जो वो दे रहा है खुद, उसमें A B C है। बस आपको यहां पे मैं एक चीज सिखाना चाहता हूं, ऐसा कोई नहीं है जो इक्वेशन सॉल्व नहीं कर पाएगा, बट सबसे पहला चीज जो आपको ध्यान रखना है sequence. You need to follow a particular sequence and the best sequence is A followed by B followed by C. मैं A और C को B के 3 गुना के साथ ऐड करना चाहता हूं। A और C को B के 3 गुना के साथ ऐड करना चाहता हूं, और किया भी, और नतीजा क्या निकला? क्या ये पॉइंट क्लियर है? ओके सर। अगर एज B और C का मैं ऐड कर दूं A के 3 गुना के साथ, B और C का एज अगर A के 3 गुना के साथ मैं ऐड कर दूं तो सम कितना आएगा?
और अगर मैं ए को ऐड कर दूं बी के तीन गुना और सी के तीन गुना, ए को ऐड कर दूं बी के तीन गुना और सी के तीन गुना, तो ये सम कितना बन जाएगा सर? ये सम बन जाएगा 54। तो what is the age of A? आपको बस एक चीज ध्यान रखना है कि मेरा फोकस ए पे होना चाहिए। ए को रखो, बाकी सब एलिमिनेट करने की कोशिश करो। सबसे पहले अगर मैं देखूं तो यहां पे एक थ्री बी है, यहां पे एक सी है, बहुत रास्ते निकल जाएंगे यार। इन दोनों को एलिमिनेट कर दोगे तो ए और बी के हिसाब से एक इक्वेशन आ जाएगा, यहां पे डाल दोगे तो सी का वैल्यू आ जाएगा और सी के वैल्यू के बाद, लेकिन मुझे इतना नहीं घूमना, मुझे ए निकालना है। ए निकालने के लिए क्या आपने ये रास्ता देखा बहुत खूबसूरत वाला सर, क्या कि तुम थ्री बी हो, तुम थ्री सी हो, तुम बी और सी को अगर मैं इस इक्वेशन में तीन का गुणा कर दूं तो तुम भी तीन बी और तुम भी तीन सी हो जाओगे। तुम में तुम तीन बी तीन सी, तुम में तीन बी तीन सी, तो तुमसे तुमको अगर मैं माइनस या बड़े से छोटा जो भी होगा जिससे माइनस कर दूं तो बी और सी पूरा का पूरा एलिमिनेट हो जाएगा और रहेगा पूरा इक्वेशन ए के टर्म में। सर बात तो सही है। तो सर इसको तीन बी और तीन सी करने के लिए इस पूरे इक्वेशन एल एच एस और आर एच एस में मैंने तीन का मल्टीप्लाई किया। तीन के मल्टीप्लाई के बाद क्या ये आपको nine A plus three B plus three C is equal to नब्बे और बारह एक सौ दो दिखा। हाँ सर। सर अगर मैं यहां पे इससे इसको माइनस कर रहा हूं, ये वाला भी माइनस होगा और ये वाला भी माइनस होगा, तो थ्री बी थ्री सी कट जाएंगे, नाइन ए से ए जाएगा eight A, forty six to forty eight, A का वैल्यू सिक्स मुझे तो मिला। और अगर ए का वैल्यू सिक्स मिल गया तो जाओ सिक्स कहाँ है, ऑप्शन नंबर बी है, मार दो उसको सिक्स, खत्म कहानी। तो यही है यार, कुछ ज्यादा दिमाग नहीं लगाने का। When Ram was asked his age, then he being good in reasoning said that my age before five years was one twentieth of my father's present age. क्यों हिसाब करते हैं बच्चे इतना? मतलब आपसे नहीं बोल रहा, यही ये जो राम है उसको पूछ रहा हूँ। वो रीजनिंग में अच्छा है, मतलब ये टॉपिक को उन्होंने रीजनिंग में ले लिया है। एक्चुअली में रीजनिंग के टीचर्स भी आपको एजेस पढ़ाते हैं, ये एक लॉजिकल टॉपिक है, पढ़ा पढ़ाते हैं। When Ram was asked his age, then he being good in reasoning said that my age before five years was one twentieth of my father's present age. मेरा एज राम पांच साल पहले minus five, one twentieth father के प्रेजेंट, फादर का प्रेजेंट एफ, तो मेरा पांच साल पहले का एज पापा के एज का वन ट्वेंटियथ, मतलब पापा बीस पार्ट तो मैं एक पार्ट। ये एक रिलेशन आया मेरे साथ। हाँ, पहले इनको रिलेशन को रखो फिर बाद में देखते हैं।
12 years hence I will get married and my wife's age will be 3 times of my present age. आज से 12 साल के बाद मैं शादी करूंगा। जब मैं शादी करूंगा तो मैरिज के टाइम पे मेरा एज कितना होगा? सर मेरा अगर प्रेजेंट एज आर है तो 12 साल के बाद मेरा एज आर प्लस 12 हो जाएगा। मैंने कहा बात तो तुम बिल्कुल सही कह रहे हो। और शादी के वक्त मेरी बीवी की एज कितनी होगी? My wife's age will be 3 times of my present age. ये मेरे प्रेजेंट एज को बात कर रहा है जो कि हमने ऑलरेडी आर लिया है, तो आर का 3 गुना यानी कि कितना हो जाएगा? Three are. अगर बोलता कि my wife's age will be 3 times of my age at the time of marriage, जो कि काफी बड़ा हो जा रहा है यार, मैं ये मत करना यार, ठीक है, तो वो अलग होता, लेकिन ऐसे वहां पे बोला नहीं गया, प्रेजेंट बोला गया, तो मेरा प्रेजेंट तो आर है, उसका 3 गुना three R. After 2 years of marriage I will get a baby. आज से 2 साल के बाद मेरा एक बेबी होगा और जो average age of my family will become 18.5 years. यही पे गड़बड़ करते हैं, ये आप ही लोगों के वजह से ये बागबान मूवी निकला है। इस 18.5 में कितने लोग हैं बताओ? सर 3 लोग, 3 लोग। मैंने कहा कौन? सर मैं, बीबी, बच्चा। यही तुम्हारे लिए बागबान मूवी निकला है। अरे पापा को कौन भूल जाएगा, पापा को क्या ऐसे ही लाया था? पापा दिया है मतलब पापा है परिवार में। अब ज्यादा भावुक, अब मैंने थोड़ा क्या रास्ता दिया, आप थोड़े ज्यादा ही भावुक हो गए। सर मम्मी कहाँ है? मम्मी की याद आ रही है। जो नहीं है तो नहीं है परिवार में आपके पास। हालांकि ये जो क्वेश्चन है कंट्रोवर्शियल भी हो जाएगा, जब आपका रियल एग्जामिनेशन होगा वो आपको if there are 4 members in the family करके देगा, बट स्टिल आप अपने कॉमन सेंस से दो कि पापा का जिक्र किया गया है तो पापा should be a part of the family, right? तो this 18.5 average is of 4 family members, पापा, राम, बीबी, बच्चा। What will be the Ram's father age when Ram gets a baby? जब राम को बच्चा हुआ तो राम के पापा को कितना एज था? काफी खूबसूरत सवाल है, ऐसा अगर देखोगे तो उलझ जाओगे। तो मैं आपको एक चीज कहना चाहता हूं। मैंने कहा सर देखो ऑलरेडी राम आर के फॉर्म में है, बीबी भी आर के फॉर्म में है। सर अगर मैं पापा को भी आर के फॉर्म में ले आऊं, मैंने कहा कैसे? सर फादर इधर क्रॉस मल्टीप्लाई होके आएंगे, 20 का क्रॉस मल्टीप्लीकेशन होते ही वो ट्वेंटी आर माइनस फाइव बन जाएंगे, सॉरी 100 बन जाएंगे। यहां तक बात साफ है, ट्वेंटी आर माइनस हंड्रेड। तो पापा को भी मैंने आर के फॉर्म में लिख लिया। अब बस मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं कि 18.5 का एवरेज अगर सच में 4 लोगों का है तो जो सम होगा वो कितना होगा? सर 72 टू 74 का सम होगा। मैंने कहा 4 लोगों में जो 74 का सम है ये कब है? सर आज से 2 साल बाद, मतलब शादी से 2 साल बाद जब मेरा एक बच्चा होगा तब का परिवार में एवरेज एज 18.5। और हां, गेट ए बेबी मतलब बेबी हो चुका है, बेबी हो चुका है, इसीलिए मैंने 18 मतलब लोगों 18.5 का एवरेज 4 लोगों में बांटा। तो ये जो बेबी हुआ वो शादी के 2 साल बाद हुआ। अब देखो शादी के 2 साल बाद मेरा एज कितना होगा? सर मैं अगर शादी के वक्त इतना था तो शादी के 2 साल बाद मैं और 2 बढ़ के इतना। बीबी भी खूबसूरत, मतलब खूबसूरत बीबी मतलब नंबर नंबर नंबर, Three are plus two, दो साल बढ़ के शादी के बाद। सर पापा इतना प्रेजेंट में है, शादी बारह साल बाद हुआ है और बच्चा और दो साल, मतलब पापा प्रेजेंट से चौदह साल आगे आएंगे। इसमें जब आप चौदह का एडिशन करोगे चौदह साल आगे लेने के लिए, minus hundred plus fourteen minus eighty six, मतलब पापा का age twenty R minus eighty six हो जाएगा। और अगर मैं आपसे कहूं पापा का एज, मेरा एज, बीवी का एज, इनको अगर मैं जोड़ूं तो ये कितना आएगा सर? ये सम है सेवेंटी फोर। कोई अभी निकल के आएगा कि सर बच्चा का है, आपने तो बच्चा हिसाब किया इसीलिए चार किया, बच्चा का है, ठीक है तुम्हारे लिए बच्चा भी ले लेते हैं। क्या आज ही तुम जीरो कॉन्सेप्ट पढ़े हो? आज ही? सर मैं तो डायरेक्ट इस क्वेश्चन पे जंप करके आया हूं, मैंने कहा आ जाना, ऐसे ही चले आना बस मुंह उठा के। आज ही जीरो कॉन्सेप्ट में हम पढ़े कि कोई बच्चा जब इंस्टेंट पैदा होता, इंस्टेंट पैदा नहीं होता, जब पैदा होता है तो उसका एज जीरो है, मतलब उसका सम में कोई इंपैक्ट नहीं है, बस नंबर ऑफ एंटिटीज में उसका इंपैक्ट रहेगा। एवरेज और जीरो कॉन्सेप्ट दोनों जगह मैंने पढ़ाया था। Sir twenty R plus R plus three R, sir twenty four R minus eighty six plus fourteen plus two मतलब प्लस सिक्सटीन, प्लस सिक्सटीन इससे होगा तो minus seventy, minus seventy R H S को जाएगा तो प्लस सेवेंटी, वन फोर्टी फोर। चौबीस में काटूंगा तो आर का वैल्यू कितना हो जाएगा मेरे पास छह। अगर आर छह है तो उसने पापा का एज, सबसे पहले तो पापा का प्रेजेंट एज निकालो। सर पापा का प्रेजेंट एज बड़ा सिंपल है, ट्वेंटी आर माइनस हंड्रेड। पापा बीस साल के, भाई एक सौ बीस माइनस सौ, पापा बीस साल का, अच्छा ठीक है भाई, इस पापा का बीस साल था, लेकिन पूछा है कि जब राम को बच्चा होगा तो पापा को कितना होगा, तो राम को जब बच्चा होगा तो आ, मतलब प्रेजेंट से चौदह साल बाद, भाई साहब चौंतीस के उम्र में ग्रैंडफादर बनना, हम चौंतीस के उम्र में शादी नहीं कर पा रहे, हम चौंतीस के उम्र में शादी नहीं कर पा रहे, और नसीब राम के पापा को देखो पोता खिला रहा है। चलो क्या क्या ही और कर सकते हैं मेरे दोस्त, क्या ही और कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी थर्टी फोर अगर आपका आंसर आता है, हैट्स ऑफ कीप इट अप, गजब जबरदस्त चल रही है आपकी तैयारी। अगला सवाल आप सभी के सामने खूबसूरत तरीके से, एक बार सेशन को लाइक और शेयर जरूर से कर दे। कर रहे हो पक्का? पानी पी लूं? Sir ratio of the present ages of P and Q is three to five. थोड़ा ऊपर लिखते हैं, P और Q का प्रेजेंट एज का जो रेशियो है वो थ्री इज टू फाइव है। बादशाह बादशाह। R is two years older than P. R जो है वो दो साल बड़ा है P से, तो इसमें एक वेरिएबल लगा दे, तुम थ्री एक्स हो, तुम फाइव एक्स हो, तो थ्री एक्स प्लस टू हो, Present age of S is equal to the age of Q three years ago. S का जो एज है वो Q का एज तीन साल पहले जो था उतने के बराबर है। आज अगर 5x है तो तीन साल पहले 5x minus three का हुआ करता होगा। The ratio of the age of P after two years and age of Q before three years. P after two years and Q before, भाई साहब मजाक हो गया, हम सबके साथ प्रैंक हो गया। लास्ट में दे रहा है कि अगर P का एज दो साल बाद और Q का एज तीन साल पहले का रेशियो चौदह सत्रह का है, तो मैं आपसे कहना चाहता हूं एक अगर आप लिख लियो तो लिख लियो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। दो साल बाद क्या ये प्लस टू हो जाएगा, तीन साल बाद क्या ये माइनस थ्री हो जाएगा? और इस रेशियो को आप चौदह सत्रह देख पा रहे हो? हाँ सर, सर कहीं आप वो तो नहीं कह रहे हो? मैंने कहा क्या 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 सर क्रॉस, बिल्कुल प्लस का टू माइनस का three, seventeen into three fifty one, fourteen into five seventy, seventy और फिफ्टी वन के बीच का डिफरेंस nineteen part, forty two thirty four, forty two thirty four seventy six. Add क्यों किया? अपोजिट सिंबल है तो ऐड हो जाएगा। वन पार्ट कितना हो गया? फोर। थ्री पार्ट इसका एज कितना हो जाएगा? ट्वेल्व। फाइव पार्ट इसका एज कितना हो जाएगा? ट्वेंटी। जो इसका एज था उससे दो साल ज्यादा फोर्टीन, जो इसका एज था ट्वेंटी उससे तीन साल छोटा सेवनटीन। अब क्या पूछा है? Find the sum of the present ages of P Q R S. ये कब का होना चाहिए था? स्टार्टिंग वाले क्वेश्चंस में हो जाना चाहिए था, गंदा जगह पे अटक गया आके। सबका सम अगर मैं पूछूं तो twenty plus twelve thirty two plus four thirty six forty six fifty three sixty three. Option number B sixty three सवाल का सही उत्तर। मतलब अभी इसका जगह नहीं था, हम कितने अच्छे अच्छे क्वेश्चन के पास जा रहे थे, अचानक ये क्वेश्चन ने मूड ऑफ कर दिया। इससे पहले कि हमारा मूड ऑफ हो, मैं एक बार क्वेश्चन पढ़ लेना चाहता हूं। 15 years ago Chavan's age was 4 times, ऐसा नाम है चवन ववन या वो कुछ भी दे रहा है पवन को राइम करने के लिए, चवन प्लस का आधा निकाल के दे रहा है, फिर कोई बीच में देखेगा प्रश्न भी लिखा हुआ है। 15 years ago Chavan's age was 4 times of Pawan's age. Okay, Pawan's present age is 1/3 of Sunil's, Chavan's present है, गंदा लिख लो सर, चवन लिखो, मैंने कहा चवन लिखा। सर पवन लिख लो, मैंने कहा लिखा। 15 साल पहले लिख लो, मैंने कहा लिख लिया। सर जो रेशियो है चवन जो है वो पवन का 4 गुना है, ये भी लिख लो, मैंने कहा ये भी लिख लिया। फिर आगे सर पवन का प्रेजेंट एज जो है वो 1/3 है सुनील का एज 2 साल पहले का। जो पवन का प्रेजेंट एज है, मैंने कहा हाँ, जो पवन का प्रेजेंट एज है वो सुनील का 2 साल पहले के एज का क्या है, 1/3 है। मतलब इन दोनों के बीच का एक रिलेशन 1/3 आ चुका है। ठीक है, While Chavan's present age is 3/5 of Sunil's present age. Chavan का जो प्रेजेंट एज है वो सुनील के प्रेजेंट एज का 3/5 है। यही है सारे रिलेशन, सारे संबंध। आपको what is the sum of the present ages of all the पूछा है, ठीक है। कहां से स्टार्ट करोगे आपकी मर्जी यार, मुझे उससे कोई मतलब नहीं। जबकि चवन का प्रेजेंट एज जो है वो 3/5 है, सुनील का प्रेजेंट एज, सुनील एक ही बार है ना, सुनील दो बार है। आप कहां से जाना चाहते हो सर? मैं आपको जो जाना चाहता हूं आप देखना चाहोगे? मैंने कहा बताओ। मतलब इतने सारे रास्ते अच्छे हैं कि मैं सोच रहा हूं कि कौन सा रास्ता लूं, इस फोर एक्स एक्स से स्टार्ट करूं या थ्री एक्स फाइव एक्स से स्टार्ट करूं। चलो हाथ लगा लो इसके साथ। इसका एज अगर थ्री एक्स है तो इसका एज फाइव एक्स हो जाएगा मेरे दोस्त। हाँ सर। अगर इसका एज फाइव एक्स हो गया तो यहाँ पे मैंने फाइव एक्स माइनस टू डाल दिया सर। हाँ सर। बस अगर मैं पी को एक्स के फॉर्म में लिख दूं तो क्वेश्चन का आंसर खत्म हो जाएगा। हाँ सर। अगर मैं पी की बात करूं तो सर मैंने एक चीज फील किया, मैंने कहा बताओ सर, अगर सी आज थ्री एक्स का है, मैंने कहा हाँ हाँ, तो वो पंद्रह साल पहले कितने का होगा? मैंने कहा three x plus fifteen minus fifteen. Sir पंद्रह साल पहले अगर ये चार पार्ट का वैल्यू थ्री एक्स माइनस फिफ्टीन है तो ये एक पार्ट का वैल्यू जो पवन का एज होगा वो कितना होगा? चार पार्ट जितना एक पार्ट उसका बटे का चार, मतलब three x minus fifteen by चार। सर कहीं आप इस एक्स का वैल्यू यहां पे तो नहीं रखना चाहते कि पवन तुम three x minus fifteen by चार हो? हाँ सर मैं यही रखना चाहता हूं। और इन दोनों के बीच का जब रेशियो वन थर्ड है तो उस इक्वेशन को मैं थोड़ा दूर लाके यहां सॉल्व कर रहा हूं। अगर ये रास्ता अच्छा नहीं लगेगा तो कोई दूसरा रास्ता भी लेंगे, आप चिंता मत करो, आप पहले सॉल्व करो ना पहले। सर अगर ये तीन का गुणा मैं इधर कर दूं, कर रहे हो मेरे साथ, ये चार नीचे आ जाएगा, बीस एक्स माइनस आठ, भाई नेगेटिव में आ गया, कुछ कुछ तो लोचा कर दिया हमने, नाइन एक्स ग्यारह एक्स, कुछ तो लोचा हो गया। पंद्रह साल पहले चवन्स का एज जो है वो चार गुना है, four times of Pawan's age. पंद्रह साल पहले चार टाइम्स है पवन्स के एज का। ओके, पवन का प्रेजेंट एज जो है वो वन थर्ड है, सुनील का एज दो साल पहले। ओके, वाइल चवन का प्रेजेंट एज जो है वो थ्री फिफ्थ है, सुनील का प्रेजेंट एज, मैंने कहा वेरी ओके। तो सर अगर आप सुनील के एज को फाइव एक्स लेना चाहते हो तो दो साल पहले फाइव एक्स माइनस टू लो, मैंने कहा वेरी ओके। अगर आप चवन का आज का एक्स थ्री एक्स लेना चाहते हो तो पंद्रह साल पहले चवन का एज को थ्री एक्स माइनस फिफ्टीन लो, मैंने कहा वेरी ओके। सर अगर पंद्रह ओके के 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 रखे रखे रख सर, मैंने कहा ये जो आपने पवन का एज निकाला three x minus fifteen by four, मैंने कहा वो कब का है? मैंने कहा ये तो पंद्रह साल पहले का है, दैट्स इट। तो प्रेजेंट में कितना होगा? मैंने कहा प्लस पंद्रह। ओके सर, तो इसमें एक और पंद्रह आपका ऐड होगा।
तो एक और पंद्रह के साथ अब ये वाला चीज को जब मैं होल बाई फोर में लूंगा तो आप में से कितने लोगों ने देखा कि ये प्लस का सिक्सटी, पंद्रह इंटू चार हो जाएगा और नीचे आ जाएगा। और इसी के साथ, अरे यार ये लाइन क्यों हटाया, इसी के साथ आपके पास नौ एक्स माइनस पैंतालीस और पैंतालीस क्यों रे भाई, ये साठ और पंद्रह इधर से अगर आप माइनस करोगे तो प्लस पैंतालीस, पैंतालीस इंटू तीन कितना हो जाएगा एक सौ पैंतीस। और यहां पे आपके पास कितना होगा चार इंटू पांच बीस एक्स माइनस चार इंटू दो हो जाएगा आठ। हम सर ये हो जाएगा हमारे पास ग्यारह एक्स और ये हो जाएगा आठ के एडिशन के साथ एक सौ तिरालीस। तो x का वैल्यू कितना हो गया, एक छोटा सा देखो एरर और कितना खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। सर x तेरह है, मैंने कहा चलो x तेरह है, अब क्या क्या कर सकते हो सर। अगर x तेरह है तो सबसे पहले चमन का एज थ्री एक्स यानी कि तेरह इंटू तीन थर्टी नाइन का है। सर सुमित का एज फाइव एक्स यानी कि सिक्सटी फाइव का है। और सर पवन का age three x minus fifteen plus sixty by four करो, या इसको अगर आप प्लस फोर्टी फाइव डील कर रहे हो करो, three x plus forty five by four. Sir x हमारे पास तेरह है कि नहीं, मैंने कहा सर तेरह इंटू तीन थर्टी नाइन, भाई थर्टी नाइन, हाँ thirty nine, thirty nine plus forty five seventy और एटी फोर बाई फोर, मैंने कहा eighty four by four twenty one है कि नहीं, मैंने कहा आप जिस भी तरीके से निकालो आप सभी को यही एज मिलेगा। और इन सबका अगर मैं सम देखूं तो कितना होगा, thirty nine plus twenty one fifty, sixty, sixty plus sixty five one hundred and twenty five, option number A. Clear आया था? अगर मैंने आपको उलझा दिया बहुत ज्यादा तो एक दूसरे जगह से स्टार्ट करके दिखाता हूं, बात एक ही आएगा मेरे दोस्त। अगर मैं पंद्रह साल पहले चवन और पवन को स्टार्ट करता, आप सभी लोग वहीं पे फंसे हो ना, तो उनका जो है वो चार टाइम्स था, तो ये वाला एज को मैं फोर एक्स ले रहा हूं, इस वाले एज को मैं एक्स ले रहा हूं। पवन का प्रेजेंट एज और एस माइनस टू के बीच का जो रेशियो था वो वन थर्ड था, और चवन का प्रेजेंट एज और सुनील का प्रेजेंट एज के बीच का जो रेशियो है वो थ्री फिफ्थ का हुआ करता था, यही ना, यही है ना। तो सर करना क्या चाहते हो? करना मैं जो चाहता हूं बड़े खूबसूरत तरीके से देखो, ये शायद ज्यादा बेहतर होगा। सर आपने चवन को पंद्रह साल पहले फोर एक्स अज्यूम किया, तो चवन का जो आज का प्रेजेंट है क्या वो फोर एक्स प्लस फिफ्टीन होगा? मैंने कहा बात तो तुम सही कह रहे हो। सर अगर मैं s को x के फॉर्म में लिख लूं तो x linear equation in two variable आ जाएगा। मैंने कहा बात तो तुम सही कह रहे हो। सर उसके लिए क्या मैं इस इक्वेशन का सहारा लूं? मैंने कहा ले लो। सर पंद्रह साल पहले अगर पवन x का था, मैंने कहा हाँ हाँ, तो आज पवन कहीं x प्लस फिफ्टीन का तो नहीं? मैंने कहा हाँ। सर s माइनस टू उधर चला जाएगा, इंटू इधर अगर मैं तीन गुना कर दूंगा कि थ्री एक्स प्लस फोर्टी फाइव और इस माइनस टू को अगर मैं ऐड कर दूं तो क्या ये आपका जो s है वो three x plus forty seven हो जाएगा प्रेजेंट में? हाँ sir, three x plus forty seven.
और इन्हीं दोनों के बीच का अगर रेशियो हमारे पास तेरह तीन पांच का है, यकीन कर लो मुझे मोह वन ट्वेंटी ट्वेंटी वन है तुमसे। भाई इस बार कुछ अलग ही आ रहा है भाई, हर बार मैं जा रहा हूं तो कुछ ना कुछ अलग आ रहा है। 75 में 6 ऐड किया तो 81, 66, ओहो हमने अलग चीज अज्यूम किया था ना सर। x का वैल्यू 6, x के वैल्यू 6 के साथ क्या इसका एज 15 साल पहले 24 और 6 आ गया। आज इसका एज 24 प्लस 15 होके 39 हो गया होगा, यही आया था। 6 15 साल पहले था तो आज 21 आया होगा। कम से कम ये थोड़ा कॉम्प्लिकेशंस कम था ना, फील नहीं हुआ? मुझे भी फील हुआ। प्रीवियस वाला थोड़ा ज्यादा कॉन्फ्लिक्टिंग हो गया, इसीलिए मैंने चेंज ही कर दिया। सर अगर मैं s को लिखूं तो वो आप ही बोल रहे हो कि three x plus forty seven, x अगर 6 तो छह तिया अट्ठारह, अट्ठारह और सैंतालीस अगर मैं ऐड करूं तो पैंसठ, पांच एक छह, छह नौ पंद्रह, एक सात नौ बारह, और सेम यही भी मिला था आपको 125। मतलब सम नहीं, ये नंबर्स भी एक ही मिले थे। तो इसी तरीके से आप इस क्वेश्चन को tackle deal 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 कर सकते हो। The sum of the present ages of Tony and Jack is 17 years. Sir Tony है, मैंने कहा हाँ है। जैक है, मैंने कहा हाँ है। सर इन दोनों का सम है, मैंने कहा कितना है? सर एक सत्रह है। बहुत छोटे नहीं है, बहुत छोटे हैं। 4 इयर्स हेंस फ्रॉम नाउ, आज से 4 साल बाद जो रेशियो होगा टोनी और किट्टी का वो 14 और 9 का होगा। टोनी किट्टी आज से 4 साल बाद 14 और 9 का होगा मेरे दोस्त। हाँ, the ratio of Jack and Kitty was three is to one. ये कब है? 4 इयर्स अगो फ्रॉम नाउ। आज से 4 साल पहले जैक एंड किट्टी, एक जैक लिखो और किट्टी, 3 1 का रेशियो, जैक 3 तो किट्टी 1। Find the present age of Tony. हाँ, ये एक बहुत, ये मतलब स्टार मार्क करके रख दो। ये तरीका ना, ये तरीका मैंने प्रीवियस में भी लगाया था कि जो 4 पार्ट है एक पार्ट है, हालांकि वहां पे एक पार्ट था तो बटे 4 में काम बन गया, लेकिन कभी कभार ऐसे गंदे गंदे चीजें दे सकता है, इसको स्टार मार्क करके रख लो, ये बहुत ज्यादा जरूरी होने वाला है कॉन्सेप्ट। किसी एक जगह से स्टार्ट कर लो। 4 साल पहले किट्टी के एज को x ले लो और इसके एज को 3x ले लो। बस ध्यान से सुनना और एक ही बार में समझना। मेरे दोस्त, आपको ऑलरेडी जे x के फॉर्म में मिल चुका है। अगर आप t को x के फॉर्म में ले आओगे तो इस सम को 17 करके मैं x का वैल्यू निकाल लूंगा। मोटो साफ है, बस मेहनत क्या करना है सर। अगर ये x का एज किट्टी का 4 साल पहले है तो किट्टी का आज का एज कितना होगा? मैंने कहा आज का एज x प्लस 4 है, क्योंकि 4 साल पहले x था तो आज 4 है। मैंने कहा आज से दिलचस्पी नहीं है सर, आज से दिलचस्पी नहीं। मैंने कहा तो मुझे किट्टी को और 4 साल आगे लेके जाना है। मैंने कहा तो और 4 जोड़ दो, तो सर कहीं आप x प्लस आठ की तो बात नहीं कह रहे। मैंने कहा हाँ बिल्कुल मैं यही कह रहा हूं। तो मतलब आपका मतलब है कि किट्टी आज से चार साल बाद x प्लस एट का होगा। मैंने कहा सर वो तो नौ पार्ट है। मैंने कहा सर नौ पार्ट अगर x प्लस एट है तो एक पार्ट कितना? मैंने कहा x plus eight by nine. Sir इसलिए एक पार्ट क्यों निकाले? क्योंकि अगर ये एक पार्ट हो गया तो जो T T T T T Tony है वो चौदह पार्ट के साथ इंटू फोर्टीन बन जाएगा। लेकिन एक सिली मिस्टेक मत करना मेरे दोस्त, क्या ये जो इंटू फोर्टीन है टोनी, ये कब है? ये आज से चार साल बाद है। तो टोनी का ये जो समय है तो प्रेजेंट का है ना, तो टोनी का प्रेजेंट कितना होगा? इससे माइनस चार कर दो। सर टोनी का प्रेजेंट तो आ ही गया सर, बहुत सही, बस जैक का प्रेजेंट ले आओ। मैंने कहा है सर कैसे? जैक का थ्री एक्स का एज आज से चार साल पहले था, तो आज जैक कितना होगा? थ्री एक्स प्लस चार। तो इसमें अगर मैं थ्री एक्स प्लस चार जैक को ऐड कर दो तो ये सम को कितना होना चाहिए सर? इस सम को सेवनटीन होना चाहिए। सर कलर चेंज करके जरा इक्वेशन सॉल्व करो। मैंने कहा थोड़ा मेहनत है बट कर सकते हो। कटा कटा, अगर मैं fourteen x, fourteen into eight, eighty, thirty two, hundred twelve by nine, और बाई नाइन में ये इंटू तीन कर दूं तो ट्वेंटी सेवन एक्स, और यहां पे बटे ना ना लगा के इंटू का सत्रह आर एच एस को ले लूं, नब्बे तिरसठ एक सौ तिरपन, fourteen twenty seven forty one x, one fifty three minus hundred and twelve forty one, x का वैल्यू वन और एक्स का वैल्यू वन, तो find the present age of Tony. गलती मत कीजिएगा, टोनी कौन है? पहला वाला, और टोनी का प्रेजेंट एज कौन है? सिर्फ इतना अगर बोलोगे तो पाप। ये चार साल बाद का एज और ये माइनस चार के साथ प्रेजेंट, मतलब टोनी का जो प्रेजेंट एज है वो ये है। सर अगर सच में x का मान एक आया है तो एक प्लस आठ नौ, नौ बटा नौ एक, एक इंटू चौदह चार, चौदह में से चार गया दस। ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का सही उत्तर। कर पाओगे? ये चीज सीखना बहुत जरूरी है। This is one of the most frequently asked questions in your examination as well as in mock test. ये कॉन्सेप्ट आपको लगाना ही लगाना है कि तीन पार्ट इतना, एक पार्ट इतना, नौ पार्ट इतना, ये लैंग्वेज को आपको वर्बली डिकोड डील करना ही करना होगा। इतने तक बढ़ गए तो चार चांद लगाने के लिए एक और सवाल क्यों ना लाया जाए। बिल्कुल सर, बिल्कुल सर। जो एवरेज है प्रेजेंट एजेस क्यू और आर का वो दस साल है। मैंने कहा सुनो, क्यू और आर के एवरेज से मुझे कोई मतलब नहीं है, उनका सम कितना हो जाएगा सर? सम जो है वो ट्वेंटी हो जाएगा क्योंकि दो लोगों का एवरेज टेन है। सर जो रेशियो है एज क्यू का चार साल पहले to the age of P चार साल बाद, वो आपका ग्यारह चौबीस का है। क्यू का एज चार साल पहले और आर का एज, सॉरी पी का एज चार साल बाद, इन दोनों के बीच का जो रेशियो है वो ग्यारह अनुपात चौबीस का है। The ratio of the age of P two years hence from now to the present age of R is twenty two is to five. P का एज आज से दो साल बाद, धीरे धीरे देख रहे हो प्रीलिम्स के सबसे बेहतर सवाल, प्रीलिम्स नो मेंस, प्रीलिम्स के सबसे हाई लेवल के सवाल अगर जा सकते हैं तो यही है वो। पी के दो साल बाद और आर का प्रेजेंट एज बाईस अनुपात पांच, तो आपको बताना है find the difference between the present ages of Q and R. तो क्यू और आर के प्रेजेंट एजेस के बीच का डिफरेंस बताना है। मैंने कहा वो सब छोड़ो, पहले आप मेरे लिए काम कर सकते हो? हाँ सर। ये पी क्यू आर, ये क्यू प्लस आर ट्वेंटी है, इन सबको अगर मैं एक ही वेरिएबल में लिख दूं तो सर इतने सारे इक्वेशन है तो एक वेरिएबल में लिख सकते हैं। मैंने कहा कैसे सर? सबसे खूबसूरत मुझे ये आर पांच पार्ट का दिख रहा है, मैं आर के एज को फाइव एक्स ले रहा हूं और ये प्रेजेंट है तो इससे खूबसूरत और कुछ हो नहीं सकता। आर का एज फाइव एक्स होते ही पी का दो साल बाद वाला एज बाईस एक्स बन जाएगा। अगर दो साल बाद किसी को बाईस एक्स हो रहा है तो पी का आज प्रेजेंट में कितना है बाईस एक्स माइनस, तो अरे अगर ये पांच को पांच एक्स लिख लिया, आर पांच एक्स है तो p plus two twenty two x है, तो p is equal to twenty two x minus two. Sir मैं आपसे एक और चीज कहना चाहता हूं। मैंने कहा कहो। सर क्यू भी एक्स के फॉर्म में आ चुका है। मैंने कहा कैसे जरा बताना। सर ये सिंपल है सर, क्यू प्लस आर अगर ट्वेंटी है तो Q is equal to twenty minus R, और आर तो आपने यहां पे फाइव एक्स लिखा है, तो मैंने कहा ये तो शाबाश है, बहुत बढ़िया। और अगर यहां तक आप पहुंच चुके हो तो सर अब आपको सिर्फ क्या करना है पता है? मैंने कहा क्या सर? इस इक्वेशन में क्यू और पी को एक्स के फॉर्म में लिखना है। कैसे सर? क्यू है ट्वेंटी माइनस फाइव एक्स, उसमें से जब मैं चार माइनस करूंगा तो ट्वेंटी माइनस चार सोलह होगा, माइनस का यहां पे फाइव एक्स रहेगा। मैंने कहा बात सही है। पी प्लस चार, ओहो पी है आर नहीं है पी, तो twenty two x minus two है और प्लस फोर हो जाएगा, तो twenty two x minus two plus four plus two हो जाएगा और ये eleven is to twenty four हो जाएगा। मैंने कहा उसी को यहां नीचे लाके सॉल्व कर दो। हाँ सर कर दो। सिक्सटीन इंटू ट्वेंटी फोर कितना हो जाएगा? ट्वेंटी का स्क्वायर माइनस सिक्सटीन यानी कि थ्री हंड्रेड एंड एट्टी फोर माइनस का एक सौ बीस आ जाएगा, इज इक्वल टू ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस का डबल दो सौ बयालीस एक्स, भाई बहुत गंदा है, प्लस का बाईस हो जाएगा। ये इधर आएगा तो माइनस, ओ थ्री एटी फोर नहीं है, ये इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा, 242x में 120 जुड़ जाएगा तो 362x हो जाएगा। ये 22 इधर आके माइनस हो जाएगा तो 22 इसमें से जाएगा तो ये भी 362 बन जाएगा, और ये कट के x का वैल्यू 1 आ गया। सर x के वैल्यू 1 के साथ r, p, q सबके प्रेजेंट एज सॉर्टेड सॉर्टेड। मुझे डिफरेंस पूछा गया है प्रेजेंट एजेस Q और R का। सर मैं बता, मुझे सत्तू सुपारी को एक चांस दो। मैंने कहा हाँ बताओ। सर Q का जो एज है वो 20 माइनस फाइव फिफ्टीन का है, मैंने कहा हाँ। और सर R का जो एज है वो 5 है, मैंने कहा हाँ। और सर 15 और 5 के बीच का अगर मैं अंतर आपसे पूछूं तो आप मुझे क्या कहोगे? मैंने कहा ये भी लिखने का कोई सेंस उठता है, ऑप्शन नंबर सी 10। तो इक्वेशन में कैसे डील किया जा रहा है मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं आप लोगों तक प्रॉपरली डिलीवर कर पाऊं। एक और सवाल करते हैं, फिर हम थोड़े मेंस लेवल के क्वेश्चन के पास चलते हैं। ये लेवल काफी डिस्कस कर लिए, इसके बाद एक मेंस लेवल क्वेश्चन को चलते हैं, मजा आ जाएगा। The ratio of A's age 2 years ago is 1/4 of B's age after 2 years. उसने कहा जो रेशियो है A का एज 2 साल पहले, A का एज 2 साल पहले और is 1/4 of B's age after 2 years. B का एज आफ्टर 2 इयर्स के साथ ये 1/4 का रेशियो रख रहा है। And the sum of A's age after 6 years, A का age after 6 years sum and C's age after 4 years, C का age after 4 years is 3/4 of B's age after 4 years. ये 3/4 है B's age after 4 years का, मतलब ये वाला जो सम है वो B के 4 साल बाद के सम का 3/4 है, मतलब इनके बीच का रेशियो 3/4 है। क्या आपने एक चीज फील किया? अगर आप मुझसे चीजें सीख रहे हो, मैं इसको रेशियो के फॉर्म में रख रहा हूं, उसके बाद ही मुझे आइडिया लगता है कि किस इक्वेशन को कैसे डील करना आसान होगा। अगर आप दोनों को एलएचएस आरएचएस करके सजा दोगे ना तो पता नहीं चलेगा बहुत से चीज। अब यहां पे ऊपर नीचे करके आप बहुत से चीजें सॉर्टेड कर सकते हो, सॉर्ट कर सकते हो। What is the sum of the present ages of A, B and C if C is 2 years older than A? C जो है वो 2 साल बड़ा है A से। C तुम अगर 2 साल बड़े हो A से, तो A तुम अगर x साल के हो तो C तुम x प्लस 2 साल के हो। और इसी x प्लस 2 के साथ क्या मैं b को x के फॉर्म में लिख सकता हूं? हाँ सर, मैं b को x के फॉर्म में लिख सकता हूं। मैंने कहा लिख के दिखाओ। सर ये x प्लस x ये 2x हो जाएगा, 4 6 10 2 12 हो जाएगा, और इसका जब मैं 4 गुना करूंगा तो आठ एक्स प्लस अड़तालीस हो जाएगा, और आरएचएस में थ्री बी प्लस बारह हो जाएगा। और b को अगर मैं x के फॉर्म में लिखूं, गंदा है बट क्या करेंगे, धंधा है, 12 इधर जाएगा 36, तो आठ एक्स प्लस छत्तीस, और अगर आपको खाली b ही चाहिए तो ये थ्री को डिवाइड कर दो। सर इससे क्या होगा, ये बी का एज है, बी के एज को यहाँ पे डालोगे एक्स के फॉर्म में, ए ऑलरेडी एक्स के फॉर्म में है और वन बाई फोर से एक्स निकल जाएगा तो क्वेश्चन खत्म। जैसे कि ए के जगह मैंने एक्स रखा तो ये एक्स माइनस टू है, बी के जगह मैंने ये eight x plus thirty six by three रखा, eight x plus thirty six by three रखा और उसमें प्लस का दो जोड़ा तो ये वन अपॉन फोर आया है। सर तीन और ये आपके पास छह हो जाएगा एक कैटेगरी के अंदर और ये तीन जाएगा ऊपर, तीन और चार सर ये बारह एक्स माइनस बारह दूनी चौबीस इज इक्वल टू आठ एक्स और ये छत्तीस और छह यानी कि बयालीस। सर चार x is equal to sixty six, भाई ऐसा मत करो यार, चार एक्स सिक्सटी सिक्स आ गया। अब मैं क्या करूं, what is the sum of the present ages of A B and C. Sir मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं, मैंने कहा कहो। चार एक्स सिक्सटी सिक्स से एक्स का वैल्यू गंदा आ रहा है लेकिन टू एक्स कितना आ रहा है सर, सिक्सटी सिक्स का आधा यानी कि टू एक्स थर्टी थ्री पे अटक रहा है। मैंने कहा चलो ए बी सी का सम बताओ जरा। सर ए है एक्स, बी है हमारे पास eight x plus thirty six by three है, <coughs> अलग अलग मत करो, इसको रखेंगे। और सी कहा है, सी है एक्स प्लस टू। सर मैं आपसे कुछ कहूं, मैंने कहा कहो। सर बी को अलग से कैलकुलेट कर लेते हैं, मैंने कहा कैसे सर, अगर दो एक्स थर्टी थ्री है तो आठ एक्स उसका चार गुना होगा यानी कि थर्टी थ्री का फोर टाइम्स होगा, one twenty twelve, one hundred and thirty two. One thirty two plus thirty six जब मैं ऐड करूंगा सर ये हो जाता है वन हंड्रेड एंड सिक्सटी एट, और इसका जब मैं बटे में तीन करता हूं तो ये हो जाता है पांच और छह छप्पन। सो सर बी छप्पन है सॉर्टेड। मैंने कहा बहुत सही। सर रही बात ए और सी की, इन दोनों को ऐड करूंगा तो ये टू एक्स प्लस टू है। मैंने कहा सर टू एक्स तो आप खुद बोल रहे हो थर्टी थ्री है। मैंने कहा सर थर्टी थ्री प्लस टू इन दोनों का सम आ गया थर्टी फाइव। मैंने कहा सर वो फिफ्टी सिक्स ये थर्टी फाइव, फिफ्टी सिक्स और थर्टी फाइव का सम कितना हो जाएगा एटी इलेवन, नाइनटी वन के साथ ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का सही उत्तर देगा। मतलब ऐसा नहीं कि आप जो रास्ते गए हो वो सबसे खूबसूरत ही हो, बदसूरत होने के बाद भी आप आंसर निकाल सकते हो अगर आप चाहो तो। अगर आप ये रास्ता नहीं लेना चाहते, अगर आप मान लो ये रास्ता नहीं लेना चाहते, सर ये गंदा है, तो सर और कुछ कहा जा सकता है? मैंने कहा एक तरीका तो मैंने आपको बता दिया, आंसर हमारे पास है। रबर वो रुक गया।
तो सर ये x ये x plus two आपने ले लिया, मैंने कहा हाँ ठीक है। सर आप b को x के फॉर्म में लिख दो ना, मैंने कहा हाँ बात तो सही है। सर कैसे? सर ये चार दूनी चार और a मल्टीप्लाई हो जाएगा, माइनस फोर इंटू टू ये एट हो जाएगा, ये b प्लस टू हो जाएगा, मैंने कहा ये दो जाके उधर माइनस हो जाएगा, मतलब हाँ तो b का वैल्यू क्या मैं कह सकता हूं कि आप सभी को four a minus four a नहीं, a का वैल्यू को मैंने x डाला ना, सॉरी a को मैंने x डाला है ना यहाँ पे, a x है, c उससे दो साल बड़ा है, तो ये x का चार गुना यानी कि ये फोर एक्स हो जाएगा, फोर एक्स माइनस एट और ये b प्लस टू, तो b का वैल्यू हो जाएगा आपके पास कितना, फोर एक्स माइनस टेन। अगर b का value four x minus ten है तो फोर एक्स माइनस टेन डालने के बाद ये इक्वेशन कैसा दिखेगा? सर मैं दिखाऊं आपको, मैंने कहा दिखाओ। Sir x plus x two x, दो चार छह छह बारह, फोर एक्स माइनस चार और दस माइनस छह इज इक्वल टू तीन बटा चार। सर अगर मैं कहूं आठ एक्स प्लस अड़तालीस इज इक्वल टू बारह एक्स माइनस अट्ठारह, चार x is equal to sixty six, done है मेरे दोस्त। और अगर टू एक्स थर्टी थ्री आ गया तो बी का एज कितना हो जाएगा, फोर एक्स मतलब थर्टी थ्री का double sixty six minus ten fifty six. ये ऑलरेडी एक्स और एक्स टू एक्स बना देंगे थर्टी थ्री, और ये एक दो आपके पास हो जाएगा। ऐसे भी आप जाओगे तो भी आपको 91 मिल जाएगा। अब देखो मुझे कैसे पता चलेगा कि x को यहां रखने से छोटा इक्वेशन आ रहा है या यहां रखने से, instant hit of the moment जो गया। अगर आप कॉन्फिडेंट इनफ है और आप कॉन्सेप्चुअली स्ट्रांग है, आप रास्ता थोड़ा लंबा होना क्यों, आप आंसर निकाल लोगे। उम्मीद करता हूं मेरे तरफ से जितने हो सके मैंने आपको इक्वेशन फ्रेम करना, उनके साथ डील करना, कितने वैरायटी के सवाल मैंने आपके साथ डिस्कस किया, हाँ या ना, कितने वैरायटी के काइंड, बहुत सवाल तो आप पहली बार भी देख रहे होंगे ऐसे काइंड, ऐसे लैंग्वेज के सवाल। तो अब इसको थोड़ा रोकते रहें, हम इतना दूर तक आ चुके हैं तो अब थोड़े हाई लेवल मेंस के थोड़ा लॉजिकल थिंकिंग के साथ इक्वेशन को जब मर्ज अप करेंगे तब और मजा आएगा। अभी तक अगर आपने सेशन को लाइक और शेयर नहीं किया तो किस बात का इंतजार कर रहे हो, एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर दो। और मैं आप सभी के सामने अभी लगाने वाला हूं high level word problems for mains, और वो भी लॉजिकल और इक्वेशन के तड़के के साथ, और उनको सॉल्व करने का बेहतर अप्रोच मैं Kaushik मोहंती आपको अभी सिखाने वाला हूं। तो दिल थाम के बैठ जाइए, सिट बैक, रिलैक्स, एंजॉय कीजिए। तब तक सेशन को लाइक और शेयर कीजिए। मैं लगा रहा हूं आपके लिए अगला सवाल Mains लेवल का।
तो दोस्तों अब हम आ चुके हैं आज के सबसे लास्ट पार्ट पे, यानी कि प्रॉब्लम्स बेस्ड ऑन एजेस के हाई लेवल प्रॉब्लम्स जो आपको मेंस एग्जामिनेशन में देखने के लिए मिलते हैं वो अक्सर कैसे देखने के लिए मिलते हैं। आप सभी को पता है कि आपको मेंस एग्जामिनेशन में मिसलेनियस अरिथमेटिक वर्ड प्रॉब्लम्स, मतलब ऐसे करके क्वेश्चंस देखने के लिए मिल सकते हैं डायरेक्ट, जो कि थोड़े बड़े होंगे लेंथ में। साथ ही साथ आपको मिल सकते हैं फिलर्स वाले सवाल, साथ ही साथ आपको मिल सकते हैं कि मल्टीपल आंसर्स वाले सवाल, साथ ही साथ आपको और भी वैरायटी काइंड्स के सवाल मिल सकते हैं जो कि थोड़े पुराने काइंड के भी आपको क्वांटिटी कंपैरिजन और डेटा सफिशिएंसी भी मिल सकते हैं। हम सारे टाइप्स के क्वेश्चंस यहाँ पे इस मेंस लेवल में कवर अप करने वाले हैं जो आपको एग्जामिनेशन में देखने के लिए मिलते हैं, और उनको टैकल करने का सबसे जो बेहतरीन टेक्निक है, जो सबसे बेहतरीन अप्रोच है, जो सबसे बेहतरीन तरीका है, वो भी मैं आपको सिखाने वाला हूं। तो एक बार अभी तक अगर आपने सेशन को लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा ताकि आज के इस लास्ट पार्ट में हम बढ़ सके। हिंदी वाला क्वेश्चन और इंग्लिश वाला क्वेश्चन एक साथ एक ही स्लाइड में एकोमोडेट नहीं कर पाया गया, इसीलिए आपको सबसे पहले हिंदी वाला क्वेश्चन में दिखा रहा हूं। आप एक बार उसका स्क्रीनशॉट लेके खुद ट्राई करें, फिर इंग्लिश वाला भी एक बार खुद प्लीज बनाएं, क्योंकि जब आप खुद नहीं बनाओगे और खुद नहीं फंसोगे तब तक मैं आपको निकाल नहीं सकता। तो ये छोटा सा रिक्वेस्ट है, एक बार खुद ट्राई करने के बाद ही सॉल्यूशन देखें, तभी जाके आप चीजों को बेहतर तरीके से समझोगे। स्टार्ट करते हैं सवाल को। सवाल क्या है, बड़ा खूबसूरत है। ये आपको मिसलेनियस वर्ड प्रॉब्लम की तरह काउंट किया जाएगा। ये कोई क्वांटिटी कंपैरिजन नहीं, फिलर नहीं, कोई मल्टीपल ऑप्शन नहीं, कुछ नहीं। आपका एक डायरेक्ट जैसे प्री लेवल में क्वेश्चन पूछा जाता है उसका थोड़ा एक लेंदी वर्जन आपके सामने है। क्वेश्चन कह रहा है the respective ratio of the age of Vinod after X years and the age of Ekta after 4 years is six is to seven. तो सर विनोद है जिसको मैंने बी से रिप्रेजेंट किया और उसका एज आफ्टर एक्स ईयर्स है, मतलब उसका एज बी प्लस एक्स होगा, और एकता है जिसका एज 4 साल के बाद है, तो एकता है जिसका एज 4 साल के बाद है, इन दोनों के एज के बीच का जो रेशियो है वो सिक्स इज टू सेवन का है। पहला पॉइंट क्लियर है। And the sum of their ages before 10 years is was होगा 74। अब 10 साल पहले अगर उनका सम 74 था तो आज विनोद भी 10 साल बढ़ गया होगा, एकता भी 10 साल बढ़ गया होगा, यानी कि सम जो है वो 10 10 20 बढ़ के 94 का हो गया होगा। मतलब जो विनोद और एकता का सम है आज वो आपका 94 होना चाहिए। वो सेकंड पॉइंट से हमने एक्सट्रैक्ट कर लिया। Dilawar is presently 16 years older than Ankit. Dilawar जो है वो अंकित से 16 साल बड़ा है, मतलब दिलावर माइनस अंकित, क्योंकि दिलावर बड़ा है ना, वो आपके पास कितना आ जाएगा 16। और फिर आपको बोला गया है कि the sum of the present ages of Vinod and Dilawar is 34 years more than the present age of Ekta, यानी कि विनोद और दिलावर का जो सम है, बी और डी का जो सम है, ये सम 34 ज्यादा है किससे, एकता के एज से, यानी कि एकता से अगर मैं 34 जोड़ूं तब जाके मैं विनोद और दिलावर के सम तक पहुंचूंगा।
और लास्ट में आपको बोला गया है कि Chirag is five years elder to Vinod. Chirag जो है वो पांच साल बड़ा है आपके विनोद से, तो मतलब चिराग से अगर मैं विनोद को माइनस करूंगा तो पांच आना चाहिए। और साथ ही साथ the sum of the age, भाई और भी है, the sum of the age of Vinod after y years and age of Chirag after x years is hundred. तो बिना विनोद का एज वाई ईयर्स के बाद कितना हो जाएगा सर, वो तो बी प्लस वाई हो जाएगा। और चिराग का एज एक्स ईयर्स के बाद कितना हो जाएगा सर, वो तो सी प्लस एक्स हो जाएगा। और इन दोनों का जो सम है वाई ईयर्स और एक्स ईयर्स के बाद, ये सम आपके पास हंड्रेड हो जाएगा। उसने कहा कि ages of Ankit and Dilawar after four years are in the ratio two is to three. मेरे पास और जगह नहीं है तो मैं इस जगह का इस्तेमाल करता हूं। अंकित का चार साल बाद का एज और दिलावर का चार साल बाद का एज जो है वो आपस में दो और तीन के रेशियो में है, वो आपस में दो और तीन के रेशियो में है। तो उसने मुझे पूछा what is the age of Chirag after x plus two y. तो यहीं से आपको एक्स वाई इन सबके वैल्यूज निकालने, तो बहुत से इक्वेशंस दिए हैं, इनको हमें खूबसूरत तरीके से बस सॉल्व करना है, ठीक है। तो ये डब्ल्यू नहीं है, ये चार है, चार साल बाद और इसका चार साल बाद टू बाई थ्री। अब मैं क्वेश्चन को कहां से स्टार्ट करूंगा, मैं आपको एक खूबसूरत पॉइंट दिखाना चाहता हूं। वो एक रेशियो है, ये एक रेशियो है। इस रेशियो में ये एक्स गंदा है लेकिन उस रेशियो में कोई गंदे नहीं है। तो ए और डी का एक रिलेशन यहां से आया, और अगर आप ध्यान से देखोगे तो ए और डी का एक रिलेशन आपको यहां से मिल रहा है कि डी और ए के बीच का गैप सोलह है। क्या आपको पता है कि अगर डी और ए का एज का गैप अगर सोलह साल है वो तो हमेशा ही सोलह साल रहेगा, मतलब आज से चार साल बाद भी ए और डी के बीच का गैप सोलह साल रहेगा। आज से चार साल के बाद इनके बीच का जो गैप है वो एक पार्ट दिख रहा है, क्योंकि ये दो पार्ट ये तीन पार्ट, तो यही एक पार्ट का गैप यही सोलह है। हाँ सर, एक पार्ट अगर सोलह है तो ये जो दो पार्ट होगा वो कितना हो जाएगा बत्तीस, और ये तीन पार्ट जो होगा वो कितना होगा अड़तालीस। लेकिन ये जो बत्तीस साल आया, क्या वो ए का एज आया? नो, वो ए का चार साल बाद वाला एज। तो ए का जो एज है वो कितना होगा चार साल बाद अगर कोई बत्तीस तो आज उसको अट्ठाईस साल। सिमिलरली डी का एज अड़तालीस नहीं आया, उसने कहा कि डी का एज चार साल बाद अड़तालीस होगा, तो डी का आज का एज हमारे पास कितना हो गया चौवालीस, चार कम। ए और डी के वैल्यूज निकलने के बाद आपको और कहां कहां क्या कुछ सुटेबिलिटी होगा जरा एक बार देख लीजिएगा। सर अगर हम देखें <clears throat> तो ए और डी के सुटेबिलिटी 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 और तो मुझे कुछ दिख ही नहीं रहा ए और डी का निकलने के बाद। एक चीज हालांकि मुझे आया कि सर अगर डी का वैल्यू मैंने 44 रख दिया तो यहां से मैं अगर मैं डी को 44 रखूंगा तो एक कुछ कंडीशन आएगा। मैंने कहा क्या सर, यहां अगर मैं 44 रख दूंगा तो b plus forty four is equal to E plus thirty four, ये 34 इधर लाके अगर मैं 44 से माइनस कर दूं तो 10 बच जाएगा और b उधर जाके माइनस हो जाएगा, मतलब E minus B is equal to ten. यहां से एक इक्वेशन मुझे दिखा, E minus B is equal to ten मुझे एक इक्वेशन दिखा। क्या आपको भी दिखा? हाँ सर दिखा। अगर E minus B ten यहां से मुझे मिल गया D के जगह 44 सब्सटीट्यूट करके, और यहां पे आपके पास E plus B का वैल्यू 94 है, तो क्या इन दोनों से कुछ हो सकता है? हाँ सर बिल्कुल। सर अगर मैं E अगर मैं E माइनस बी 10 इयर्स जानता हूं तो इन दोनों इक्वेशंस को अगर मैं ऐड कर दूंगा तो b से b कट जाएगा, e प्लस ई कितना हो जाएगा sir, e plus E two E हो जाएगा और ऐड होने के बाद ये 104 हो जाएगा और e का वैल्यू सर मेरे पास 52 निकल के आएगा। मैंने कहा सुनो, सिर्फ e नहीं b भी निकल जाएगा। सर कैसे? E से b को माइनस करूं तो 10, मतलब E और b के बीच में 10 का गैप है और b 10 साल छोटा है, तो इससे मुझे b का एज जो है इससे 10 यानी कि 42 का मालूम हो गया। इतना मालूम होने के बाद आगे मैं अभी चलूंगा तो मेरे पास अभी A आ गया, D आ गया, B आ गया, E आ गया। अब मेरे पास और क्या आ जाएगा सर? ऑब्वियस बात है मेरे पास C आ जाएगा। मैंने कहा कैसे सर? अगर B 42 साल का है, मैंने कहा हाँ हाँ, और वो भी C से 5 साल छोटा, तो C को कितना होगा? मैंने कहा C को तो फिर 47 होना चाहिए, 47 से 42 जाएगा तभी आपका 5 आएगा, तो C का एज भी हमारे पास 47 आ चुका है। सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं, मैंने कहा कहो। सर मुझे X और Y का सम मिल गया। मैंने कहा कैसे? सर देखो B के जगह मैं डाल दूंगा 42 और C के जगह मैं डाल दूंगा 47, 42 प्लस 47 हो जाएगा मेरे पास 89, और वो 89 जब उधर मैं 100 से माइनस कर दूं तो x प्लस वाई जो है वो हो जाएगा 100 से 89 जाने के बाद 11। अगर x प्लस वाई मेरे पास 11 है तो क्या मैं इस पहले रेशियो का इस्तेमाल अब कर सकता हूं? हाँ सर कर सकते हो। मैंने कहा कैसे? ध्यान से, पूरा इक्वेशन सॉल्व नहीं करना, ध्यान से करना। कैसे सर? अगर मैं आपसे कहूं कि E का एज आ चुका है दैट टू 52 और B का एज आ चुका है दैट टू 42, तो सर E प्रेजेंट में 52 है तो 4 साल बाद कितना होगा? मैंने कहा 52 प्लस 4 56, तो ये जो 7 पार्ट है ये 56 को रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर ये 7 पार्ट 56 है तो एक पार्ट 8 के साथ ये जो 6 पार्ट होगा वो कितना होगा सर? 6 इंटू एट यानी कि 48। मतलब आपका जो ऊपर वाला चीज है वो 48 का होना चाहिए, लेकिन ऊपर में है क्या? वो B का x साल के बाद का एज है 48। अब B तो आज 42 का है, तो आज से कितने साल के बाद 48 का होगा? तो 6 साल के बाद, तो मतलब x का वैल्यू कुछ और नहीं बल्कि 6 है। अगर x आपके पास 6 आ गया तो x प्लस वाई अगर 11 था जिसमें से x 6 आ चुका है तो y कितना आ जाएगा सर? यहां से हमारे पास y का वैल्यू आ जाएगा 5, और अगर y का वैल्यू 5 आ गया तो मेरे पास सारे वैल्यूज आ चुके हैं, x का वैल्यू 6, y का वैल्यू 5। तो मुझे उसने पूछा कि बताओ जो एज है आपके चिराग का, मैंने कहा चिराग का आफ्टर x प्लस टू वाई ईयर्स वो कितना होगा? सर चिराग का जो आज का एज है सी, सर वो मैंने देखा वो 47 इयर्स का है। मैंने कहा वो 47 इयर्स का है, और उसमें जब मैं उसका एज x प्लस टू वाई ईयर्स के बाद की बात कर रहा हूं तो x का वैल्यू 6, y का वैल्यू 5, टू वाई का वैल्यू 10, तो 10 प्लस 6 इसका एज 16 साल के बाद कितना होगा? मैंने कहा 47 आज है तो 16 साल बाद 53 10 63 हो जाएगा, और 63 अगर ऑप्शन नंबर बी में है तो यही हमारा सही उत्तर है। अगर आपने से किसी ने भी खुद से ट्राई करके इस क्वेश्चन का आंसर 63 निकाला है, हैट्स ऑफ के बड़ा गजब, जबरदस्त चल रही है आपकी तैयारी, मजेदार तरीके से आप इस क्वेश्चन को डील कर सकते हो। अगला सवाल मैं आप सभी के सामने ला रहा हूं, ये रहा। हिंदी वाले लोग उम्मीद करता हूं अपना स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे और पॉज करके इसको ट्राई किए होंगे। इंग्लिश वाला सवाल मैं आप सभी के सामने ला रहा हूं, मैं स्क्रीन के सामने से थोड़ा चला जा रहा हूं ताकि आप एक बार इसको पढ़ के खुद ट्राई कर सको।
उम्मीद करता हूं कि आपने अपना क्वेश्चन पढ़ के ट्राई कर लिया होगा। इसी दौरान ratio of the ages of Rohit and Raja is nine is to eight. भाई साहब सारे नाम यहाँ पे आर में है तो आर से रिप्रेजेंट तो नहीं किया जा सकता, पूरा लिखना होगा। तो मैंने लिखा रोहित और राजा का जो एज है वो आपस में क्या रेशियो रख रहा है सर, वो आपस में नाइन इज टू एट का रेशियो रख रहा है। मैंने कहा यहां तक बात साफ है, हाँ sir. The sum of the ages of Raman and Rahul after five years is एक सौ दो। मैंने कहा सुनो अभी तो नहीं है ना, पांच साल बाद है। ये पांच साल बाद का सिनेरियो क्या हुआ होगा, रमन का जो आज है वो पांच बढ़ गया होगा, राहुल का जो आज है वो पांच बढ़ गया होगा, मतलब सम पांच पांच दस बढ़ के एक सौ दो हुआ होगा। तो आज का सम दस कम यानी कि नाइनटी टू होगा, मतलब रमन और राहुल का सम नाइनटी टू, तो रमन और राहुल का सम नाइनटी टू। जो रेशियो है एजेस रमन का और रोहन का वो टू इज टू थ्री है, तो सर रमन का और रोहन का टू इज टू थ्री। मैं बस डेटा एक्सट्रैक्ट कर रहा हूं। Ratio of the ages of Rahul and Rohan after six years thirty one thirty. Rahul और रोहन छह साल बाद, तो राहुल छह साल बाद, रोहन छह साल बाद thirty is to thirty one, sorry अभी गड़बड़ हो जाता पूरा, थर्टी वन इज टू थर्टी। चार साल पहले राजा का जो एज है वो इक्वल था प्रेजेंट एज रमन के साथ। तो चार साल पहले राजा का एज मैं क्या कह सकता हूं, चार साल पहले मैं राजा का एज ले सकता हूं राजा माइनस फोर, और यही बराबर होगा प्रेजेंट एज रमन के साथ, मतलब यही होगा रमन के बराबर। मैंने कहा व्हाट इज द रेशियो, आगे और एक्सट्रैक्ट करने के लिए नहीं है, अभी आगे आपके पास क्वेश्चन है। तो अब इसको कैसे क्या टैकल करना होता है जरा शांति से हम लोग देखेंगे। सबसे पहले कहीं से भी आप स्टार्ट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल या तो मैं रोहित राजा का इस रेशियो से स्टार्ट करूंगा, नहीं तो रमन रोहन का इस रेशियो से स्टार्ट करूंगा। देखो ज्यादा चीजें कहां पे आपके लिए आसान हो रहा है। अब देखो ये जो रोहित और राजा है इनके बारे में जिक्र आगे अगर मैं देखूं, रोहित के बारे में जिक्र कहीं नहीं है। आपने ये देखा रोहित का जिक्र यहां कहीं आगे नहीं है, तो मैं इस रेशियो को अवॉइड करूंगा। रमन और रोहन बहुत जगह है, यहां पे भी रमन है, यहां पे भी रोहन है, यहां पे भी रमन है, तो इस रेशियो का इस्तेमाल करना वाइज होगा। इस रेशियो का इस्तेमाल कैसे करूंगा कि मैं आज रमन के एज को अगर मैं टू एक्स लूंगा तो रोहन के एज को मैं थ्री एक्स लूंगा मेरे दोस्त। क्या यहां तक बात साफ है? हाँ सर। अगर रमन का एज आज टू एक्स है तो रमन अगर यहां पे टू एक्स है तो रमन और राहुल का सम 92 होना चाहिए। तो अगर मैंने रमन को 2x लिया तो पूरे 92 में से 2x हटाने के बाद जो आएगा वो राहुल का एज है, मतलब राहुल का एज 92 माइनस 2x का बन जाएगा। अब राहुल का और रमन का और रोहन के एज मेरे पास x के टर्म में है, और यहाँ पे राहुल और रोहन का जो है वो मेरे पास रेशियो है 31:30। क्या मैं इस पॉइंट का इस्तेमाल कर सकता हूं सर? कैसे? राहुल को क्या मैं लिख सकता हूं 92 माइनस 2x? Yes sir, Rahul को लिखा जा सकता है 92 माइनस 2x। और राहुल के 6 साल बाद एज को क्या मैं और प्लस 6 लिख दूं? हाँ सर। रोहन को x के टर्म पे क्या 3x लिखा जा सकता है? हाँ सर। और उसके 6 साल बाद के एज को प्लस 6 लिखा जा सकता है? हाँ सर। और इन्हीं दोनों के बीच का जो रेशियो है वो 31:30 है। हाँ सर। हालांकि देखने के लिए डरावना है, लेकिन डरावना बिल्कुल भी नहीं है। अब अगर इसको आप खूबसूरत तरीके से सॉल्व करोगे तो सबसे पहले 92 प्लस 6 क्या ये 98 बन जाएगा? हाँ सर, 92 प्लस 6 98 बन जाएगा। 3 से काटोगे तो ये कट जाएगा, 3 से काटोगे तो ये 2 बन जाएगा, और 3 से काटोगे तो क्या ये 10 बन जाएगा? हाँ सर। क्रॉस मल्टीप्लाई अगर मैं करूं, 10 का मल्टीप्लाई 98 के साथ क्या ये 980 दे देगा? हाँ सर। 10 का मल्टीप्लाई माइनस टू एक्स के साथ तो माइनस ट्वेंटी एक्स दे देगा। एक्स क्योंकि 3 कट चुका है ना, का मल्टीप्लाई 31 के साथ 31x, और 2 का मल्टीप्लीकेशन 31 के साथ 62। हाँ सर। अगर मैं इस 20x को उधर ले जाऊं तो क्या ये आप सभी को 51x ऐड होके दिखा? हाँ सर। और 62 को अगर इधर लेके माइनस कर दूं तो क्या ये आप सभी को 918 दिखा? बस x का वैल्यू निकालो सर। अगर मैं 17 में काटूं तो 17 5 जा 85, क्योंकि ये 17 से जा रहा है ना, और ये 68, 68 यानी कि 4, और यहाँ पे 17 से 3 टाइम्स, 3 से कट करोगे तो ये 18 टाइम्स कैंसिल करेगा। और इसी के साथ मुझे x का वैल्यू जो है वो 8 मिल चुका है मेरे दोस्त। हाँ या ना? X के वैल्यू के साथ आपके आधे क्वेश्चन तो सॉल्व हो चुके हैं, और मेरे ख्याल से सब कुछ सॉल्व है। सर ये आपने कैसे इतना फास्ट बता दिया कि सब कुछ सॉल्व है? जरा ध्यान से देखना। हाँ सर देखूंगा। क्या x के 8 होने के साथ रमन का एज 16 और रोहन का एज 24 आ चुका है मेरे दोस्त? हाँ सर। सर ये दोनों आने के साथ क्या होगा? सर रमन का एज अगर ये आ गया तो राहुल का भी एज आ जाएगा। मैंने कहा कैसे? Sir 92 minus two x, sir x हमारे पास है 8 तो 2x हो जाएगा आपके पास 16, तो 92 से 16 जाएगा। सर 6 अगर मैं माइनस करता तो 86 और 10 के साथ ये हो जाएगा आपके पास 76। कौन? राहुल। क्या मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हूं कि हमारे पास ये तीनों तो आ गए हैं, राहुल, रमन, रोहन, ये आ गए हैं। अब मैं रमन का इस्तेमाल करूंगा, रमन जो कि 16 साल है, अगर वो 16 यहां पे डाल दूंगा तो राजा से 4 माइनस करूंगा तो 16 आना चाहिए। किससे 4 माइनस करोगे तो 16 आएगा? 16 प्लस 4 20, तो राजा का एज यहां पे आ गया है आपके पास 20। अगर राजा 20 है, भाई राजा तुम तो कुछ गलत कर दिए हो राजा, क्योंकि राजा अगर यहां पे 20 आएगा तब तो गड़बड़ हो जाएगा।
कुछ होगा। ओ तेरी, x का वैल्यू 18 आया है, वही तो मैं बोलूं वो कट क्यों नहीं रहा है कि आठ पार्ट ये जा क्यों नहीं रहा है। तो x का वैल्यू मेरे दोस्त 18 है, x का वैल्यू मेरे दोस्त 18 है, और 18 के साथ अभी सब कुछ जो मैजेंटा या वायलेट कलर, जिसको आप जो भी कलर बोल रहे हो, इन सबको हम हटा देंगे, साफ कर देंगे एरिया, और फिर से एक बार उसी पार्ट से स्टार्ट करेंगे। ध्यान से, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं, कुछ गड़बड़ नहीं हुआ। X के वैल्यू 18 के साथ मैं ग्रीन कलर ही रख रहा हूं, तो ये 18 इंटू टू कितना हो जाएगा 36, 18 इंटू थ्री ये कितना हो जाएगा 54। 2x अगर 36 में हटा दो 92 से तो कितना हो जाएगा सर, 92 से 6 जाएगा तो सर बचेगा 86, और 86 से 30 जाएगा तो बचेगा मेरे पास 56, तो राहुल का एज जो है वो 56 हो जाएगा। मैंने कहा अगर राहुल 56 हो गया और सब कुछ हो गया तो रमन का एज सर 36 है। मैंने कहा सर रमन अगर 36 आना है और वो भी राजा से 4 माइनस करके, तो राजा को 36 से 4 ज्यादा यानी कि 40 होना होगा। और राजा अगर तुम 40 हो और तुम 8 पार्ट हो, 8 पार्ट 40 तो 1 पार्ट 5 के साथ रोहित तुम्हें 9 पंजे 45 साल का होना चाहिए। सारे एजेस निकालने के बाद उसने जो क्वेश्चन में पूछा क्या मैं वो भी निकाल सकता हूं? What is the ratio of the sum of the present ages of Rohan and Rohit together? Rohan and Rohit together. Sir Rohan का एज अगर मैं बात करूं तो वो 54 है, रोहित की अगर मैं बात करूं तो रोहित का 45 है। 54 और 45 अगर एक दूसरे से ऐड होंगे तो ये कितना बनाएगा सर, ये बना लेगा हमारे पास 99। और इसका रेशियो मुझे किसके साथ चाहिए? Average of the present ages of Raja, Rahul and Ram together. Raja, Rahul, गलती मत कीजिएगा बस भाई, सारे एक जैसे नाम, राहुल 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 कहां है भाई साहब, Rahul and Raman, Raman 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 together. तो राजा, राहुल और रमन का एवरेज कितना होगा सर, 56। सबसे पहले तो रमन और राहुल का सम ही 92 ले सकते हो इन दोनों को, और उसमें जब मैं राजा को ऐड करूंगा तो 92 प्लस 40 सर ये हो जाएगा 132। तीन लोगों का एवरेज के लिए 132 को बाई थ्री करेंगे, 132 को बाई थ्री करेंगे। अब बाई थ्री करो ना करो चलेगा, क्योंकि रेशियो पूछा है तो 11 में कैंसिल करोगे 9 टाइम्स, 11 में कैंसिल करोगे 2 टाइम्स, 3 में कैंसिल करोगे 3 टाइम्स, 3 में कैंसिल करोगे 4 टाइम्स, 3 इंटू थ्री नाइन टाइम्स, and ये नाइन इज टू फोर आपका रेशियो कौन से ऑप्शन में है सर? ये तो ऑप्शन नंबर बी है। यही इस सवाल का सही उत्तर होना चाहिए। उम्मीद करता हूं कि ऐसे काइंड के इतने बड़े-बड़े सवाल भी आप आराम से सॉल्व कर सकते हो अगर आप पेशेंटली इन सवालों को टैकल कीजिएगा। सीखने के बाद तुरंत आपके दिमाग में एक चीज आता है, सर इस क्वेश्चन को बनाने का आइडियल टाइम कितना होता है? भाई साहब देखो, क्वेश्चन को बनाने का आइडियल टाइम कभी स्टार्टिंग से फिक्स नहीं होता, वो आपके प्रैक्टिस के साथ एक मिनिमम पॉसिबल वैल्यू पे आके अटक जाता है। वो पॉसिबल एग्जैक्ट नंबर आप बता नहीं सकते क्योंकि यही एग्जैक्ट सवाल आपको पेपर में मिले इसका कोई गारंटी नहीं है। तो क्वेश्चन बदलते रहते हैं, तो उस हिसाब से आपके जो तरीके हैं वो भी बदलेंगे और समय भी बदलता रहेगा, तो इनका कोई फिक्स टाइम नहीं होता। अगला सवाल बहुत खूबसूरत आप सभी के सामने है। हिंदी वाले उम्मीद करता हूं एक बार स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे, अंग्रेजी वालों के लिए भी मैं एक बार साइड हो जा रहा हूं स्क्रीन के ऊपर से ताकि एक बार आप खुद ट्राई कर सके।
मैं ये उम्मीद करता हूं कि आपने क्वेश्चन को एक बार प्यार से पढ़ लिया होगा। अब हम चलते हैं क्वेश्चन के पास। क्वेश्चन क्लियरली विजिबल है? हाँ, दिख तो रहा है। Nikhil is a years elder to Manoj. Nikhil जो है वो ए साल बड़ा है, एल्डर है मनोज से। तो निखिल माइनस मनोज जब मैं करूंगा तो ए साल का गैप आएगा। हुज प्रेजेंट एज, हुज मतलब मैं मनोज की बात कर रहा हूं, is a prime number more than 45। तो मनोज जो है वो मोर देन 45 एक प्राइम नंबर है। ऐसे कंडीशंस आते ही आपको पता चल जाना चाहिए कि ये जो कंडीशंस है ना, इस हिसाब से आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिलेंगे और इकलौता मल्टीपल आंसर्स मिलेंगे और इकलौता आंसर जो ये सारे कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा वही हमारा आंसर होगा। ये आइडिया लग जाना चाहिए, जब आप प्रैक्टिस करोगे तो आपको और अच्छे से आइडिया लग जाएगा कि कैसे सॉल्व करना होता है। Manoj is B years younger to Hari. Manoj अगर बी इयर्स यंगर है हरी से तो बी माइनस मनोज अगर मैं कर दूंगा तो कितना year? Manoj is B years younger to Hari. अच्छा, हम्म, अरे मेरे दोस्त मिट जा। तो अगर मैं हरी से मनोज को माइनस करूंगा तो ये कितने का आ जाएगा सर? ये आ जाएगा आपके पास बी इयर्स का। मैंने कहा ठीक है सर। जो रेशियो है एज निखिल का after B years and the age of Manoj after A minus two years, तो निखिल का आफ्टर बी इयर्स एज कितना होगा? एन प्लस बी। और age of Manoj after A minus two, Manoj का एज ए माइनस टू इयर्स के बाद कितना होगा? प्लस कर दो ए माइनस टू, ब्रैकेट्स भी देने की जरूरत नहीं, माइनस ही है। और इन दोनों का जो रेशियो है वो कितना हो जाएगा सर? इन दोनों का जो रेशियो है वो सेवन इज टू सिक्स हो जाएगा। Nikhil is two years elder to Hari. Nikhil जो है वो दो साल बड़ा है हरी से, यानी कि Nikhil minus Hari is equal to two. If Mukund is five years elder to Manoj, Mukund जो है वो मनोज से पांच साल बड़ा है, तो मुकुंद से जब मैं मनोज को माइनस करता हूं तो ये पांच आता है। तो आपको बताना है कि what was the age of Mukund A plus B, मतलब ए प्लस बी तो निकालना है, जैसे चिराग वाला सवाल था और क्या। बस देखो नोट में आ आपको क्या है कि present age of each person is an integer. अगर प्रेजेंट में इंटीजर है तो इस पूरे सिचुएशन में इंटीजर ही रहेगा और ए का वैल्यू दो से लेकर दस के बीच में रहेगा और बी का वैल्यू चार से लेकर आठ के बीच में रहेगा। अगर मैं आपसे कहूं कि इंटीग्रल वैल्यूज ए और बी के लिए मैं ले लूं, क्योंकि इंटीजर से लेना होगा, क्योंकि यहां पे बी साल ट्रैवल करवा रहे हो, ए साल ट्रैवल करवा रहे हो, तो ये होल नंबर से आने चाहिए, तो ए और बी दोनों को इंटीजर नो। इंटीजर लेने से पहले इसका कुछ कर सकते हो सर? मैंने एक चीज फील किया, मैंने कहा बताओ क्या फील किया कि सर क्या मैं एम को कह सकता हूं कि तुम एन माइनस ए हो?
मैंने कहा कह तो सकते हो कि m को इधर लेके a को, लेकिन कह क्यों रहे हो? क्योंकि सर मैं यहां से भी m को निकाल लूंगा उधर और b को इधर ले आऊंगा, यानी कि m को अगेन मैं h माइनस बी से रिप्रेजेंट कर सकता हूं, और जब ये भी m है और ये भी m है तो इन दोनों को बराबर कर सकता हूं। मैंने कहा बराबर करके तुम्हें बेनिफिट क्या मिला? सर बराबर करके एक बेनिफिट मुझे मिला है। मैंने कहा क्या? सर n माइनस एच जो है वो टू होना चाहिए, यहां पे मैं देख पा रहा हूं। मैंने कहा तो सर इस इक्वेशन से अगर मैं h को इधर ले आऊं, मैंने कहा हाँ हाँ बात तो सही है, और ये a को अगर मैं उधर ले जाऊं तो a पॉजिटिव में हो जाएगा, तो a माइनस बी, और n माइनस एच का वैल्यू अगर दो है तो साथ ही साथ उसका वैल्यू अगर a माइनस बी के साथ बराबर है तो ये वाला वैल्यू भी दो बन जाएगा। क्या यहां तक बात साफ है? हाँ सर यहां तक बात साफ है, ये वाला वैल्यू दो बन जाएगा। मैंने कहा a माइनस बी आपके पास दो है, लेकिन इसका कुछ और रास्ता और कुछ कर सकते हो? सर अभी के लिए तो बस इतना ही कर सकते हैं जो लग रहा है। सर और कोई रास्ता? मैंने कहा और कोई रास्ता तो दिख नहीं रहा, यहीं पे है, क्योंकि और देखो सब कुछ में मतलब पूरा बंद गया है सब, एन एम ए बी सब वेरिएबल्स में बंद गए हैं अब। अब लेकिन मेरे पास एक रास्ता है यहीं से स्टार्ट करने का। सर ये क्या स्टार्ट करोगे कैसे, इसको बताओ हमें भी। उसने कहा कि ए जो है वो दो से बड़ा और दस से छोटा, इसके बहुत से पॉसिबल वैल्यू आ सकते हैं, तीन चार पांच छह सात आठ नौ तक। लेकिन बी जो चार से बड़ा और आठ से छोटा है, बी के सिर्फ और सिर्फ तीन वैल्यूज आ सकते हैं, चार से बड़ा पांच छह और सात, और ये इक्वल टू नहीं लगा तो आठ और चार नहीं हो सकते। सर मैं आपसे कुछ कहूं? मैंने कहा सर अगर a माइनस बी दो है, मतलब a b से दो बड़ा है, मैंने कहा तो उस हिसाब से a के भी तो तीन ही वैल्यू एग्जिस्ट करेंगे ना, अगर ये पांच छह सात है। मैंने कहा बात तो सही है, सात आठ और नौ, हाँ या ना? तो a और b के यही सारे वैल्यूज एग्जिस्ट करेंगे। अब मैं एक एक करके चेक करूंगा कि कहां पे इंटीग्रल वैल्यूज मिल रहा है, और साथ ही साथ m जो है वो 45 से बड़ा एक प्राइम नंबर हो रहा है। सर डालना है तो कहां डालेंगे? मैंने कहा एक जगह मुझे जो दिख रहा है। सर कौन सा जगह आपको दिख रहा है? क्या आप मेरे लिए एक काम कर सकते हो? सर क्या बताओ। यहां पे आपके पास एक वेरिएबल m दिख रहा है, हाँ सर। A और b तो मैं सब्स्टिट्यूट कर दूंगा यहां से, सात पांच आठ छह नौ सात, बस हटाना है तो इस n को हटा देने से काम बन जाएगा, पूरा इक्वेशन एक ही वेरिएबल में आ जाएगा, और n को अगर मैं m के फॉर्म में लिख दूं तो मजा ही आ जाएगा। मैंने कहा सर अगर मैं n को m के फॉर्म में लिखना चाहता हूं तो इस वाले इक्वेशन से मैं n को लिखना चाहता हूं कि m उधर जाएगा तो वो a प्लस एम हो जाएगा। क्या यहां तक बात साफ है? अगर n तुम a प्लस एम हो जाओगे, अगर n तुम a प्लस एम हो जाओगे तो a प्लस एम प्लस बी, इसको थोड़ा a प्लस एम ना लिख के मेरे लिए काम कर सकते हो सर? क्या इसको m प्लस ए लिखोगे? सर इससे कोई बेनिफिट होगा? मैंने कहा एक बेनिफिट होगा। सर क्या?
अगर मैं इसको m प्लस ए लिखूं और साथ ही साथ ये b है तो a प्लस बी जो है वो वैल्यू में सब्सटीट्यूट कर सकता हूं। कितना सर? A प्लस बी, अगर मैं पहला केस ले रहा हूं सात और पांच, तो a प्लस बी का जो सम होगा वो बारह का हो जाएगा। मैंने कहा बात तो सही है सर। अगर मैं नीचे की बात करूं तो नीचे ये m जो है ये यहां पे भी है, a माइनस टू का वैल्यू कितना है सर? मैंने कहा a, मैंने पहला केस लिया है जहां a सात है, सात माइनस दो यहां पे कितना हो जाएगा? पांच। क्या इक्वेशन सॉल्विंग का अगर आपने पहला क्वेश्चन देखा होगा, जो बेसिक लेवल Equation Making का पहला सवाल, तो क्या मैंने इस वाले चीज का इस्तेमाल किया था सर? कैसे? ऊपर भी m नीचे भी m, नीचे पांच ऊपर बारह, ऊपर वाला बारह नीचे के पांच से कितना ज्यादा? सात, ऊपर वाला सात पार्ट नीचे छह पार्ट से कितना ज्यादा? एक पार्ट। तो एक पार्ट अगर आपका सात है तो ऊपर वाला जो सात पार्ट है वो कितने का होगा सर? वो तो उनचास का होना चाहिए। अगर ये सात पार्ट उनचास है तो सर वो m का बारह साल बाद वाला एज है। मैंने कहा बात तो सही है। तो उस हिसाब से m का एज जो है वो थर्ट, और हाँ हमारे लिए लकी भी क्या हो गया, हम सीधा m तक पहुंच रहे हैं जो कि हमें चेक भी करना था। और अगर इस कंडीशन के हिसाब से m को सैंतीस आ रहा है तो m should be greater than forty five मेरे दोस्त, m को पैंतालीस से बड़ा एक प्राइम नंबर होना चाहिए। तो ऐसे कंडीशन में जब मैंने पहला सात और पांच रखा तो ये एलिमिनेट हो गया क्योंकि उससे m का वैल्यू सैंतीस आ रहा है। अब मैं क्या करूंगा, अब मैं इन वैल्यूज को चेंज करूंगा। सर कैसे चेंज करोगे? मैं आपको दिखा रहा हूं कैसे चेंज करना है। यहां तक तो हम पहुंच गए हैं। हाँ सर, जब मैं अपना सेकंड कंडीशन लूंगा तो सेकंड कंडीशन में आठ प्लस छह ए प्लस बी कितना हो जाएगा सर? ये फोर्टीन हो जाएगा। मैंने कहा और सर नीचे a माइनस टू, ए अगर आठ है तो आठ माइनस दो ये कितना हो जाएगा सर? आठ माइनस दो ये छह हो जाएगा। सर आपने देखा, मैंने कहा क्या ऊपर वाला जो है वो एट पार्ट ज्यादा, एट ज्यादा है और एक पार्ट ज्यादा है, तो सर एक पार्ट आठ के साथ जो सात पार्ट होगा वो सेवन इंटू एट सर ये फिफ्टी सिक्स का होगा। मैंने कहा ये एम का ही एज है ना? हाँ सर। आज का ना? नहीं सर। मैंने कहा तो फोर्टीन इयर्स के बाद, फोर्टीन इयर्स के बाद वो फिफ्टी सिक्स होने वाला है, तो आज वो कितना है सर? फिफ्टी सिक्स से फोर्टीन कम यानी कि फोर्टी टू। कोशिश तो बहुत की उसने फोर्टी फाइव का आंकड़ा पार करने का, लेकिन कर नहीं पाया। तो थर्ड वाला कंडीशन हंड्रेड परसेंट शत प्रतिशत सही होगा। अगर मैं थर्ड वाला कंडीशन जाऊं तो थर्ड वाला कंडीशन मुझे कहां पे लेके एंड करेगा, जरा शांति से हम इस चीज को देखेंगे। सर मैंने कहा अगर मैं थर्ड वाले कंडीशन नौ और सात का लूं तो नौ प्लस सात यहां पे ए प्लस बी का जो सम है वो सिक्सटीन का होगा और ए माइनस टू, नौ माइनस दो ये वाला कंडीशन सात का होगा। सोलह जो है वो सात से कितना ज्यादा है सर? सोलह जो है वो सात से नौ ज्यादा है और एक पार्ट अगर नौ है तो सात पार्ट यहाँ पे सिक्सटी थ्री होगा। सर कुछ कहूं? मैंने कहा कहो। सिक्सटी थ्री जो है वो एम का एज सोलह साल बाद है, तो आज उसका एज सिक्सटी थ्री माइनस सिक्सटीन अगर मैं कर दूं तो फिफ्टी सेवन, फोर्टी सेवन आ जा रहा है। क्या ये फोर्टी फाइव से ऊपर है सर? फोर्टी फाइव से ऊपर छोड़ो, ये फोर्टी फाइव से ऊपर एक प्राइम नंबर है, तो क्या ये कंडीशन को फिट एंड फाइन सेटिस्फाई कर रहा है सारे क्वेश्चंस के हिसाब से? हाँ सर, अगर सारे क्वेश्चंस के हिसाब से, क्योंकि और कोई पॉसिबिलिटी मेरे पास बचा भी नहीं है, तो सारे पॉइंट्स इनको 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 इन सबको ध्यान में रख के एक ही चीज आया कि यही आपका परफेक्ट कंडीशन है। अगर मेरे दोस्त यही मेरा परफेक्ट कंडीशन है तो आगे कैसे जाना है? तो सर एम तो हमारे पास फोर्टी सेवन आ गया।
ये एम कौन है सर? ये जो एम है वो हमारा पहला वाला एम है, यानी कि मनोज। सर अब ये आपको ये बोला गया है कि जो मुकुंद नहीं है वो मुकुंद हमारा पांच साल बड़ा है मनोज से। तो मनोज तुम अगर 47 हो तो मुकुंद तुम अगर उससे पांच साल बड़े हो तो मुकुंद का एज कितना हो जाएगा? सर मुकुंद का एज जो हो जाएगा वो 52 का हो जाएगा, 47 से पांच ज्यादा। और अगर मुकुंद आज 52 का है तो वो A plus B minus two years ago कितना होगा? सर ए प्लस बी नौ प्लस सात सोलह, सोलह माइनस दो यानी कि चौदह। तुम चौदह साल पहले कितने के हो गए? सर मैं चौदह साल पहले अड़तीस साल का हूंगा और अड़तीस मुझे कहां पे दिख रहा है? सर अड़तीस मुझे ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है, वही इस सवाल का सही उत्तर है। कितना मजेदार सवाल था। ऐसे ही सवाल आपको मेंस में आते हैं और आपको काफी ज्यादा तंग कर लेते हैं, लेकिन अगर आप एक बार इनको सीख जाओ ना कैसे बनाया जाता है तो आप एंजॉय करोगे इस प्रोसेस को, एंजॉय करोगे इस जर्नी को। अगला सवाल आप सभी के सामने, मैं गुंड पानी जरूर से पीना पसंद करूंगा। अब तो आपके सामने भी पिया जा सकता है क्योंकि क्वेश्चन साइड में है, तो आराम से ट्राई कीजिए। लाइक नहीं किया तो एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, इतना तो रिक्वेस्ट कर ही सकता हूं ना मेरे भाई। Vishnu, ratio of the ages of Renu, ये हमने प्लस, प्लस क्लास में हाल ही में डिस्कस किया था। ये क्वेश्चन मुझे काफी मजेदार लगा था, इसीलिए मैंने इसको पिक किया यहां। Ratio of the ages of Renu to Manu is three to A. Renu है, मनु है, इन दोनों का जो एज का रेशियो है वो three to A. And after P years Renu is six years younger than Manu. उसने कहा कि आज से पी साल बाद रेनू जो है वो छह साल छोटी होगी मनु से। अब आप लोग इस पी के पीछे पागल हो जाओगे, लेकिन इस पी का कोई जरूरत है ही नहीं भाई साहब। वो सिर्फ आपको डिफरेंस रिप्रेजेंट कर रहा है कि आज से पी साल बाद अगर रेनू छह साल छोटी है मनु से, तो आज भी रेनू छह साल छोटी होगी मनु से। तो अगर रेनू छह साल छोटी है मनु से, तो मैंने अपने हिसाब से एक इंडिकेशन लिख दिया कि रेनू मनु से छह साल छोटी। बात साफ, बात साफ। उसने कहा कि if the average of the ages of Renu, Manu and Tinu is 28, मैंने कहा वो सब मत कहो, रेनू, मनु और टीनू का एवरेज 28 से ज्यादा मैं इंटरेस्ट रखता हूं कि तीन लोगों का एवरेज 28 तो सम 84 होगा। बात साफ, बात साफ। Banu's present age is 75% of Tinu's age after 6 years. मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं, एक बनु है और एक टीनू है। बनु का एज 75% है टीनू के एज का, बनु का प्रेजेंट एज, बनु का प्रेजेंट एज टीनू के 6 साल बाद वाले एज का 75% है, यानी कि इन दोनों के बीच का ये रिलेशन है। 75% मतलब 3/4। तो टीनू तुम्हारा 6 साल बाद का एज अगर 4 पार्ट, तो बनु तुम्हारा आज प्रेजेंट का एज 3 पार्ट। यही है वो कंडीशन। हाँ सर यही है वो कंडीशन।
Manu's present age is 9a, उसने खुद दिया भाई 9a, और इसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। सर इसका रीजन, इसका रीजन यह है कि इसी 9a का जो ए है वो मुझे पहले भी मनु के रेशियो में जिक्र किया गया था, मतलब इसमें मैं हाथ फेर नहीं सकता। वो जो दिया है 9a दिया है तो मुझे 9a के अकॉर्डिंग लेना, बी सी डी नहीं करना, क्योंकि यही ए ये वाले ए के साथ बराबर होगा। सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं, मैंने कहा कहो। सर अगर ये तीन पार्ट नौ है तो ये जो चार पार्ट है तो सर ये बारह ए हो जाएगा, हालांकि तीनों का ए छह साल बाद बारह है बट निकल जाएगा। मैंने कहा सर अब करना क्या है, मैंने कहा इस वाले का इक्वेशन का तो इस्तेमाल करना ही है, लेकिन कैसे इस्तेमाल करना है वो मैं आपको एक बार बता देना चाहता हूं। बिल्कुल भी मत डरिएगा, आपको रेनू का एक एज चाहिए, मैं देता हूं। कैसे? इन दोनों का जो रेशियो है वो थ्री टू ए का था ना, अगर इन दोनों का रेशियो थ्री टू ए का था तो क्या मैं कह सकता हूं कि तुम अगर थ्री एक्स हो तो तुम ए एक्स हो? सर ये कैसे हुआ? अरे मेरे भाई रेशियो थ्री टू का होता तो ये थ्री एक्स से टू एक्स होता, थ्री फाइव का होता तो थ्री एक्स फाइव एक्स होता, तो थ्री ए में तुम क्यों डर जाते हो? ये थ्री एक्स का है तो ये ए एक्स का है। ठीक है सर आप कहते हो तो हो ही रहा होगा। अब मैंने रेनू के एज को यहां पे सब्स्टिट्यूट किया थ्री एक्स और मनु के एज को सर एक्स। अरे नहीं, इतना खूबसूरत तो वैल्यू दिया है सर। क्या रेनू छह साल छोटी है मनु से, तो मनु का एज एक्स के टर्म पे ही तो चाहिए, तो मैं निकाल सकता हूं एक न्यूमेरिकल फिगर में। कैसे? जितना रेनू होगी उससे छह साल ज्यादा, यानी कि थ्री एक्स प्लस सिक्स। सर बात तो बढ़िया है। आगे अब बस अगर मैं इस टी के एज को एक्स के फॉर्म में लिख दूं तो मजा आ जाएगा, लेकिन टी जो है वो अकड़ के बैठा है कि मैं तो एक्स के फॉर्म में नहीं, उसका एक्स के साथ दूर दूर तक रिलेशन भी नहीं है। वो आज से छह साल बाद ए के टर्म्स में बारह ए का होगा, तो आज प्रेजेंट में वो बारह ए से छह कम, यानी कि बारह ए माइनस छह का होगी। अब मुझे तो पता है कि इन सब का जो एडिशन है, इन सब का एडिशन 84 होगा। और अगर सर मैं इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करूं तो ये प्लस सिक्स और ये माइनस सिक्स कट गए, थ्री एक्स थ्री एक्स ये सिक्स एक्स बन गया, प्लस ये ट्वेल्व ए बन गया और इज इक्वल टू एटी फोर बन गया। छह में काटोगे तो ये एक्स टाइम्स, छह में काटोगे तो ये दो ए और छह में काटोगे तो ये आपके पास फोर्टीन हो गया। तो x plus two a is equal to fourteen मेरे पास एक इक्वेशन है। मैं आपको दूसरा इक्वेशन भी दे सकता हूं एक्स और ए के फॉर्म में, या तो सब्सटीट्यूट भी करवा सकता हूं। सर सब्सटीट्यूट कैसे? क्या आपके पास एक इक्वेशन है? सर क्या अगर रेनू छह साल छोटी है मनु से तो मनु के एज माइनस रेनू का एज छह आएगा। हाँ सर। मनु के एज को ए एक्स लिखा जा सकता है। हाँ सर। रेनू के एज को थ्री एक्स लिखा जा सकता है, तो उनके बीच का गैप छह साल का है। हाँ सर। इससे अगर मैं एक्स कॉमन ले लूं तो ये a माइनस थ्री अगर मेरे पास सिक्स है, तो इसको सिंप्लीफाई करके अगर मैं x का वैल्यू चाहता हूं तो x के वैल्यू को a माइनस थ्री को उधर लेके क्या बन जाएगा, six by a minus three. और ये वाला x is equal to six by six by a minus three आते ही मैं इस x के जगह उस a के फॉर्म वाला चीज सब्सटीट्यूट कर सकता हूं। और मैं इसके पीछे इसलिए इंटरेस्टेड हूं बिकॉज मुझे what will be the value of a ही पूछा और a का इक्वल्स लेस देन छह दिया है। अब ये छह लेस देन वो आपको क्लियर इंडिकेट करेगा कि वो जब मैं यहां डालूंगा तो a इस a के साथ मल्टीप्लाई होकर क्वाड्रेटिक इक्वेशन देगा, क्वाड्रेटिक इक्वेशन के दो रूट्स आएंगे, मुझे सिर्फ उसी रूट के साथ इंटरेस्ट रखना है जो छह से छोटा हो।
तो सर अब इस इक्वेशन पे कैसे डालें? मैंने कहा ये आपके पास x है, x के जगह लिख सकता हूं मैं छह बाई ए माइनस तीन। हाँ सर छह बाई ए माइनस तीन लिख सकते हो। इसमें मैंने ऐड क्या किया था सर? इसमें हमने टू ए ऐड किया था और तब जाके ये वैल्यू 14 का बना था। मैंने कहा हालांकि आप एक काम और कर सकते हो सर, क्या दो से कट कर सकते हो, लेकिन आप अगर इतना नहीं करना चाहते तो आराम से चलो ना, कोई प्रॉब्लम नहीं। Six plus two a into a कितना हो जाएगा? Two a square. Two a into three कितना हो जाएगा? माइनस सिक्स ए, बटे में कितना आ जाएगा? A minus three is equal to fourteen. जब ये फोर्टीन ए माइनस थ्री को उधर लेके मल्टीप्लाई करूंगा तो ए माइनस थ्री उधर जाते ही fourteen a minus fourteen into three यानी कि चौदह तिया बयालीस हो जाएगा। अब यहां से अगर आप इस इक्वेशन को थोड़ा सुधारोगे तो कैसा दिखेगा सर? टू ए स्क्वायर को two a square as it is रख दो। सर ये फोर्टीन है इधर आके माइनस हो जाएगा, माइनस सिक्स है और माइनस फोर्टीन है माइनस ट्वेंटी ए बना देगा। माइनस फोर्टी एट इधर आके फोर्टी टू जब ऐड हो जाएगा सिक्स के साथ तो प्लस का फोर्टी एट बना देगा और इक्वल्स टू जीरो के बाद इस इक्वेशन को टू से कट वहां कर सकते थे, वही मैं बोल रहा था, नहीं तो यहां कट करना पड़ेगा। सर कहीं आप ये तो नहीं कहना चाहते, मैंने कहा क्या कि माइनस प्लस के दो रूट्स जो ए के वैल्यू होंगे वो प्लस प्लस होंगे, मैंने कहा कहना तो वही चाहता हूं। चौबीस के दो फैक्टर्स जिनको ऐड करने पे दस, तो कहीं सर आप ये तो नहीं कहना चाहते छह और चार, और दोनों पॉजिटिव हैं तो दोनों ही ए का मान हो सकते हैं, इसीलिए तो कहीं उसने ये नहीं कहा कि ए का वैल्यू छह से कम होना चाहिए और छह के कम होने के साथ छह और नहीं हो सकता, तो आंसर ए का कितना आ जाएगा? चार, और ए का आंसर चार आते ही मैं कह सकता हूं ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का सटीक उत्तर है। मैं आपको एक हिंट दे रहा हूं, अगर आप इतना बड़ा बड़ा स्टेप्स प्रोटोकॉल फॉलो नहीं करना चाहते तो आप एक और खूबसूरत रास्ता भी अपना सकते हो। मैं बस आपको हिंट दे रहा हूं, बहुत जल्दी आएगा, बट वो पहले गो में बताना शोभा नहीं देता। अब मेरे दोस्त ए का वैल्यू लेस देन छह है, पांच चार तीन दो यही सब वैल्यूज रहेंगे, एक भी चलो आपके लिए पांच चार तीन दो एक, पांच चार तीन दो सर सभी ऑप्शन में, रुको जरा, तुम तीन पार्ट के हो, रेशियो में ये थ्री टू ए है, और अगर रेनू छह साल छोटी है मनु से तो इसको तीन से ज्यादा होना होगा, मतलब m का जो a का वैल्यू है वो दो ही पॉसिबल एग्जिस्ट करेगा कि तीन से ऊपर और छह से नीचे, चार नहीं तो पांच। आप एक बार इस रेशियो को अगर थ्री टू फोर से स्टार्ट करते तो छह साल के गैप में इसका एज अट्ठारह और चौबीस लेके ये पूरा का पूरा क्वेश्चन सॉल्व करते, अगर सेटिस्फाई कर देता तो बढ़िया, वही आपका आंसर हो जाता जो कि चार है। नहीं तो आप अगर इसको पांच में डाल के इसमें पांच पार्ट अगर मैं डाल दूंगा ए के जगह, तो तीन और पांच के बीच में दो पार्ट का गैप अगर छह है तो एक पार्ट तीन के साथ ये नौ साल, ये पंद्रह साल, नौ पंद्रह लेके भी इस क्वेश्चन के एक वैल्यू निकाल के सब कुछ सेटिस्फाई करवा सकते हो। लेकिन वो भाई साहब वो आपका काम है, मेरा काम है आपको प्रॉपर मेथड्स पढ़ाना। सवाल इंटरेस्टिंग और मजेदार लगा और एक्सप्लेनेशन जबरदस्त लगा तो एक बार सेशन को लाइक और शेयर तो बनता ही है, बहुत कम बार कह रहा हूं लेकिन कर दीजिएगा। एक बार मैं स्क्रीन के सामने से जा रहा हूं ताकि आप एक बार क्वेश्चन को पढ़ सको प्रॉपरली।
पढ़ लिए सर, इतना जल्दी करना पड़ेगा यार, क्या करें, हम भी तो मेहनत कर रहे हैं आपके लिए, आप भी खुद के लिए कर लो थोड़ा। At present the ratio of the ages of Sushila and her brother is seven is to eight. उसने कहा प्रेजेंट में जो रेशियो है एजेस सुशीला और उसके भाई का वो सेवन इज टू एट का है। सर सुशीला है भाई, सुशीला पूरा मस्त है भाई, उसका डॉट ग्रीन में मतलब वो पूरा अलग लेवल पे चल रही है सुशीला, और उसका भाई जो है उनके एजेस के बीच का रेशियो सात आठ का दिया है। The ratio of the ages of Sushila's father and mother at the time of birth of Sushila's brother was six is to five. थोड़ा जगह चाहिए मुझे, इतने जगह में नहीं होगा, तो मैं यहां पे सुशीला को S, भाई को B, फादर को F और मदर को M ले सकता हूं। हाँ सर, तो सबसे पहले सुशीला और उसके भाई का जो एज का रेशियो था वो कितना था सर, वो था हमारे पास सात आठ, ये मैंने लिख लिया। हाँ सर, उसने कहा कि जब जो रेशियो था सुशीला का पापा का और मम्मी का, कब, at the time of birth of Sushila's brother, जब सुशीला का भाई पैदा हुआ था तो सुशीला के पापा और मम्मी को छह पांच का रेशियो था। तो at the time of birth मतलब क्या मैं कह सकता हूं कि जब आपका ब्रदर जीरो होगा तब, हाँ सर, तो उस टाइम पे आपके पापा और मम्मी का जो रेशियो होगा वो कितना होगा सर, वो तो छह पांच का होगा। यहां तक बात साफ है। Find the present age of Sushila's mother, Sushila के मदर का प्रेजेंट एज बताना है आपको। अगर जो sum of the present ages of Sushila, her brother and her father is 70, यानी कि उसने कह दिया क्वेश्चन में क्लियरली कि सुशीला, ब्रदर और फादर तुम सबका सम अगर मैं जोड़ दूं तो 70 आ रहा है, और जो रेशियो है प्रेजेंट एजेस सुशीला के पापा और मम्मी का वो टेन इज टू नाइन है प्रेजेंट में। तो प्रेजेंट में देखो यहां पे एक रेशियो था और प्रेजेंट में पापा और मम्मी का भी एक रेशियो हमारे पास आ चुका है, बट फर्क इतना है कि अगर ये सेवन एक्स या एट एक्स है तो ये टेन एक्स और नाइन एक्स नहीं बल्कि टेन वाई और नाइन वाई होगा, क्योंकि ये रेशियो अलग और ये रेशियो अलग इंडिपेंडेंट चल रहे हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है, बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन वाला क्वेश्चन है, ध्यान से समझिएगा। अगर इनका एज मुझे डायरेक्टली ये आठ साल देता कि प्रेजेंट में आठ साल है, तो पैदा जब हुआ आठ साल कम, आठ साल कम, जैसे हम जीरो लेवल कॉन्सेप्ट पढ़ रहे थे, चार पांच क्वेश्चंस मैंने उस कैटेगरी के करवाए, लेकिन प्रॉब्लम यहां पे क्या है समझ रहे हो, ये आठ नहीं है, ये आपका आठ पार्ट है। तो सबसे पहले तो इसको सटीक करो कि क्या तुम अगर सेवन एक्स हो तो तुम एट एक्स हो, ठीक है सर। अगर प्रेजेंट में सुशीला के भाई को एट एक्स है तो वो पैदा कब हुआ था, एट एक्स साल पहले। सर ये कैसे हुआ? अरे आज अगर तुम्हें बाईस साल है तो तुम पैदा कब हुए थे, बाईस साल पहले। आज अगर मुझे सत्ताईस साल है तो मैं पैदा कब हुआ था, सत्ताईस साल पहले। तो आज अगर सुशीला के भाई को एट एक्स साल है तो सुशीला का भाई पैदा कब हुआ था, आज से एट एक्स साल पहले। क्या मैं आपसे एक सवाल पूछ सकता हूं? हाँ सर।
कि आज से अगर नहीं, नहीं मतलब ये जो बर्न वाला कंडीशन है, ठीक है, तो सर आज अगर मैं पापा के एज को टेन वाई और मम्मी के एज को नाइन वाई ले लूं, मैंने कहा हाँ हाँ टेन वाई और नाइन वाई करो, क्या कुछ इंटरेस्टिंग तो लग रहा है। तो सर जब सुशीला का भाई पैदा हुआ आज से आठ एक साल पहले, तो पापा का एज कितना होगा? मैंने कहा पापा का एज आठ एक्स कम होगा। अगर सुशीला का भाई आठ एक साल पहले पैदा हुआ तो मम्मी का एज उस टाइम पे जब भाई पैदा हुआ तो कितना होगा? आठ एक साल कम होगा। और जानते हो at the time of birth of Sushila's brother, जो पापा का एज और मम्मी का एज का रेशियो है ना, वो छह पांच का दिया है। ओके सर, और जानते हो इससे कितना खूबसूरत चीज आएगा, यहां पे कोई कांस्टेंट टर्म नहीं है, ये सारे के सारे एक्स और वाई वेरिएबल एसोसिएटेड टर्म्स हैं। कोई खाली कांस्टेंट वाला टर्म जिसमें वेरिएबल्स नहीं है ऐसा बिल्कुल नहीं है सर। उससे क्या होगा, इससे आपको एक्स और वाई का रेशियो मिल जाएगा मेरे दोस्त। सर कैसे? हम्म, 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 हम्म। क्या आप सभी ने फोर वाई और एट एक्स देखा? हाँ sir, eight x is equal to four y और eight x is equal to four y के साथ क्या आप सभी ने x by y four by eight यानी कि वन बाई टू देखा? हाँ सर। इस वन बाई टू के बाद आपका काम कितना सिंपल हो गया मैं आपको बता रहा हूं। जो प्रेजेंट में ये बैलेंस नहीं था ना, अलग-अलग इंडिपेंडेंट चल रहा था, अब डिपेंडेंट भी हो चुके हैं। सर कैसे? अगर मैं x को एक डाल दूंगा तो ये अगर सात पार्ट है तो ये एक डालने के बाद ये आठ पार्ट है, और y को दो डालने के बाद ये उसी टाइम पे बीस पार्ट का है और ये उसी टाइम पे नौ पार्ट का है। अब मेरे दोस्त आपको प्रेजेंट में इन सभी का सम जो है वो सेवेंटी इयर्स दिया था इन तीनों का। हाँ सर, तीनों का मतलब एस बी एफ यानी कि एस बी एफ, इन तीनों का सम कितना है? Seven plus eight fifteen plus twenty, thirty five parts का सम अगर सेवेंटी है तो एक पार्ट दो का चल रहा है। अगर एक पार्ट दो का चल रहा है तो मम्मी का प्रेजेंट एज कितना होगा सर? नौ इंटू दो अट्ठारह। अब ये मत बोलना कि मम्मी का एज इतना कम क्यों है, उसके लिए मैं रिस्पॉन्सिबल हो, मैं रिस्पॉन्सिबल हूं, कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हुआ है। हाँ हुआ है। कहा सर अगर नाइन वाई है तो वाई को दो डालने के बाद, हाँ मम्मी का एज सही भी आ गया, थोड़ा अच्छा भी लगा, नहीं तो सवाल अच्छा नहीं लग रहा था मुझे, ठीक है, ये यूथ को एक गलत मैसेज जाता। तो सर ये अट्ठारह हो गया, मैंने कहा हाँ। तो सर अगर पैंतीस पार्ट सत्तर है तो अट्ठारह पार्ट कितना होगा? मैंने कहा अट्ठारह दूनी छत्तीस का होगा। अच्छा हुआ, अगर अट्ठारह होता तो मैं तो मार के चला जाता, गलत हो जाता, फिर आप कमेंट का आभार लगा देते सर वो जो है ना आप गलती से ये कर दिए। अरे हो गया एक आध गलती को अफोर्ड कर दो ना यार, क्या करते हैं, इतने बड़े बड़े सेशन से एक साथ में ले रहे हैं, दिमाग पे थोड़ा तो लोड पड़ ही जाएगा ना, तो थोड़े सिली मिस्टेक्स तो हो ही जाएंगे ना मेरे दोस्त। अगला सवाल हिंदी में आपके सामने है, मैं एक बार आपके सामने से जा रहा हूं, नहीं अभी क्यों सामने से जाऊं, हिंदी वाले तो स्क्रीनशॉट ले ही लिए होंगे, अंग्रेजी वाला एक बार आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, खुद एक बार ट्राई कीजिए। अगर आपने खुद एक बार ट्राई कर लिया तो अब हम इस क्वेश्चन के एक्सप्लेनेशन के पास आते हैं। पढ़ लियो एक बार क्वेश्चन, Present ages of Ankit and Sumit are in the ratio four is to five. Ankit है, सुमित है, सुमन है, पुनीत है, सुमित और सुमन, बस मुझे एस वाले चीजों को पूरा नाम लिखना होगा। नहीं भाई, भाई सुनीत, सुमित, सुमन, अंकित, सुमित, प्रेजेंट में उनका एज का रेशियो फोर फाइव। पहला step clear, clear. The age of Ankit is 33.33% more than Suneet. Ankit का एज सुनीत के एज से, सुनीत 33.33% ज्यादा। सर 33.33% वन थर्ड होता है, तीन पार्ट से एक पार्ट ज्यादा मतलब उसको चार पार्ट होना है, वो चार पार्ट ही है, तो जिससे एक पार्ट ज्यादा है वो तीन पार्ट सुनीत डायरेक्ट बैठा है। मैंने कहा sir whose present age is 3x by 2 times of the present age of Puneet, जिसका प्रेजेंट एज जो है ना पुनीत के प्रेजेंट एज का 3x by 2 times है। मैं आपसे कुछ पूछना चाहता हूं। मैंने कहा अगर मैं पुनीत के एज का 3x by 2 times करूं तो ही मुझे सुनीत का एज मिलना चाहिए। वही वो बोल रहा है कि Suneet whose present age is three by three x by two times of that of present age of Puneet. तो यही जो पुनीत के एज का three x by two times है वो अगर सुनीत का एज है तो क्या हमारे रेशियो के हिसाब से वही तीन है? सर हाँ वही तीन है। और उस हिसाब से हमारे हिसाब से तीन तीन कटने के बाद ये जब क्रॉस मल्टीप्लाई होगा तो हमारे हिसाब से पुनीत का जो एज है वो पार्ट्स में टू बाई एक्स पार्ट्स का दिख रहा है, मतलब ये अगर चार पार्ट, ये पांच पार्ट, ये तीन पार्ट, तो उसको टू बाई एक्स पार्ट्स का होना है। हाँ सर बात तो सही कह रहे हो। मैंने कहा आगे सर अब एक सुमित आ रहा है। मैंने कहा सुमित आ नहीं रहा, सुमित ऑलरेडी है, जिसका प्रेजेंट एज वाई टाइम्स है प्रेजेंट एज ऑफ सुमन से। सर मैं कुछ कहना चाहता हूं। मैंने कहा कहो, अच्छे से कहो। सर अगर मैंने कहा सुमन के एज का वाई टाइम्स अगर मैं कर दूं तो मुझे अगर सुमित का एज मिल रहा है और सुमित का एज अगर ये वाला आपके पास पांच का है तो आपको ऐसा नहीं लग रहा कि सुमन का जो एज है वो हमारे पार्ट्स के हिसाब से वो वाई डिवाइड होके फाइव बाई वाई का है? मैंने कहा लग तो रहा है। तो सर तो उस हिसाब से लिख लो। मैंने कहा क्या सर, इस साइड में एक सुमन के लिए जगह निकालो और सुमन को उस हिसाब से फाइव बाई वाई सेटिंग कर दो। सर सेटिंग कर दिया। अब सर ये सब आने के बाद अब बोल रहा है कि सुमन, यहां तक तो हमने निकाल लिया, whose present age is thrice the present age of Puneet. जिस सुमन की बात हम कर रहे हैं ना उसका एज पुनीत के एज का तीन गुना है। अगर मेरे दोस्त सुमन का एज पुनीत के एज का तीन गुना है तो सुमन का एज कितना है? सर सुमन का एज हमारे पास फाइव बाई वाई है, और वही अगर पुनीत का, पुनीत का एज कितना है सर वो टू बाई एक्स है, उसी का अगर तीन गुना है तो क्या आप मुझे एक्स और वाई का रेशियो दे सकते हो? सर बिल्कुल। मैंने कहा कैसे? सर एक्स को इस ऊपर ले आओ, वाई उसके नीचे है, दो इंटू तीन छह बन जाएगा और ये पांच नीचे चला जाएगा। सर ये सब बढ़िया बढ़िया आप मजेदार कर रहे हो, आप तो ये सब चीजें बढ़िया खूबसूरत करते भी हो, लेकिन सर मुझे ये जमा नहीं सर, आप इसको डायरेक्ट कैसे, ये तो पार्ट्स थे ना। मैंने कहा मेरे दोस्त अगर आप इसमें एक ए ए ए ए लगाना चाहते हो लगा लो, उस हिसाब से जो सुमन का एज है वो ये बन जाएगा और जो पुनीत का एज है वो ये बन जाएगा और उसके तीन गुना में एक कट जाएगा। Okay sir, got you sir, got you sir, got you. तो मुझे सिर्फ एक्स और वाई का रेशियो ही मिलेगा, उससे ज्यादा मैं कुछ भी नहीं निकाल सकता मेरे दोस्त, कुछ भी नहीं निकाल सकता। और अब उसने कहा कि नोट एक्स वाई, और हाँ उसने पूरे के पूरे प्रोसेस में कैपिटल एक्स और स्मॉल वाई, कैपिटल वाई जिसको लिया मैंने उसको स्मॉल एक्स स्मॉल वाई में लिया, तो उसमें कंफ्यूज मत होना। एक्स और वाई जो है वो इंटीजर्स हैं और वो रूट्स हैं इनमें से फॉलोइंग इक्वेशंस का। Roots of which of the following equation satisfies the x and y in the question. इनमें से कौन से इक्वेशन का रूट्स एक्स और वाई को सेटिस्फाई करेगा? अरे मेरे दोस्त ये ऑप्शन में मल्टीपल दिख रहा है। अब देखो मैं आपको एक चीज जानता हूं कि ग्यारह और तीस इनका फैक्टर्स जो है तैंतीस दो सौ सत्तर इनका फैक्टर कभी वो नहीं होगा, पी और मतलब एक और तीस उनका फैक्टर कभी वो नहीं होगा, ये और ये कभी उनका फैक्टर, मतलब इन चारों के चारों का फैक्टर्स कभी समान नहीं होगा। अगर अलग-अलग फैक्टर्स होने के बाद भी वो इसको सेटिस्फाई कर रहे हैं तो मुझे एग्जैक्ट नंबर्स के पीछे नहीं जाना है, मुझे सिर्फ उन रूट्स के रेशियो ही मिले ना, मुझे तो एग्जैक्ट वैल्यू नहीं मिला। मैं कंफर्म हूं क्या कि x is equal to छह और y is equal to पांच? नो, मुझे पता है कि हमारे इस क्वेश्चन को सेटिस्फाई करने के लिए x और y का रेशियो छह पांच का होना चाहिए। तो जिस जिस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का रूट आपस में छह और पांच का रेशियो रखते होंगे मैं उसी से खुश। सर पहला इक्वेशन उसने दिया p square minus eleven p plus thirty, p square minus eleven p plus thirty, minus plus के दो रूट्स प्लस प्लस थर्टी के दो फैक्टर्स ऐड करने पे ग्यारह, छह और पांच, क्या ये छह पांच का रेशियो रख रहे हैं? यस, डन, पहला वाला गया। थर्टी थ्री पी माइनस में टू सेवेंटी प्लस में, पी ही है, सब पी में दिया है। P square minus thirty three p plus two seventy is equal to zero, minus plus के दो रूट्स प्लस प्लस दो सौ सत्तर के दो फैक्टर्स ऐड करने पे थर्टी थ्री, एटीन और फिफ्टीन, क्या आपस में छह पांच, ये रूट छह पांच नहीं है, क्या आपस में रेशियो छह पांच है जो मुझे चाहिए? यस, तो ये भी सेटिस्फाई कर रहा है, मतलब पहला वाला भी सेटिस्फाई कर रहा है और दूसरा वाला भी सेटिस्फाई कर रहा है। P square minus p minus thirty, sir ये भी कर रहा है। अरे रुक जाओ, माइनस माइनस के दो रूट्स कितने होंगे? Plus minus. 30 के दो फैक्टर्स जिनको माइनस करने पे 1 आना चाहिए, तो सर 6 और 5। सर है ना 6 5 रेशियो? मैंने कहा नहीं है। सर कैसे? ये ratio minus six is to five है, क्योंकि एक फैक्टर माइनस होने के साथ ये रेशियो नॉर्मल 6 पॉजिटिव 6 पॉजिटिव 5 का नहीं बना, तो ये ना बनने के कारण मैं इस कंडीशन को हिसाब में नहीं ला सकता। और इसके लिए एक और रीजन भी मैं देना चाहता हूं, अगर तुम इसको नेगेटिव वाला कंसिडर करना चाहते हो तो आपके एजेस नेगेटिव में चलने चालू हो जाएंगे मेरे दोस्त, और एजेस कभी नेगेटिव नहीं हो सकता, वो हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए। तो जस्ट because ये माइनस पांच हो गया, इसको मुझे डिस्कार्ड करना ही होगा, you are eliminated. And similarly क्या आपने एक चीज समझा, माइनस माइनस के दो रूट्स प्लस माइनस होंगे, वो भले जितने भी हो, मुझे उससे मतलब नहीं। अगर एक रेशियो, अगर एक चीज नेगेटिव हो गया तो उनके बीच का जो रेशियो है वो पॉजिटिव नहीं हो सकता, तो ये भी हमारा डिस्कार्ड हो गया। तो इसी डिस्कार्ड करते ही 1 और 2 जहां पे है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी, वही इस सवाल का खूबसूरत सही उत्तर बन गया। अगर आप में से किसी ने 1 और 2 को आंसर अपना मार्क किया option number C, hats off, keep it up, गजब, जबरदस्त चल रही है आपकी तैयारी। क्या मैं अगले सवाल के पास बढ़ जाऊं? हाँ सर बढ़ जाओ। स्क्रीन के सामने से हट जाओ? हाँ सर हट जाओ। स्क्रीनशॉट ले लिए? नहीं लिए। हट जाओ, सब कर दो, लेकिन हम सर स्क्रीनशॉट नहीं लेंगे। अंग्रेजी वाला स्क्रीनशॉट लो, मैं स्क्रीन के बाहर हूं, एक बार ट्राई करो। अब स्टार्ट करें। Every question is followed by a set of 4 statements out of which one or more could be true. इनमें से एक या फिर एक से ज्यादा <coughs> ट्रू हो सकते हैं, मल्टीपल वाले answers. Choose the option which contains all true statements, जिसमें सारे के सारे ट्रू स्टेटमेंट्स हो। उसने एक यूनिवर्सल डेटा दिया जो कि सारे पॉइंट्स के लिए इस्तेमाल होगा। वो यूनिवर्सल डेटा क्या है सर? सोनू जो है वो 12.5% ज्यादा है किससे? Present age, sorry the present, मैंने यहां से पढ़ना चालू कर दिया। The present age of Monu is 44.44%। सबसे पहले 44.44% को क्लियर करो। सर ये 4/9 है, 4/9 लेस है, मतलब 9 से 4 कम, यानी कि 5 पार्ट है। कौन? मोनू। किससे? सोनू से। तो सर ये यूनिवर्सल डेटा है ना कि मोनू और सोनू के बीच का जो एज का रेशियो वो 9 से 4 कम यानी कि 5। मैंने कहा बात तो सही है। सर जो प्रेजेंट एज है सोनू का वो 12.5% ज्यादा है। मैंने कहा किससे? टोनू से। तो अगर मैं बात करूं 12.5%, वो अगर 1/8 होता है तो 8 में से एक ज्यादा मतलब सोनू को 9 होना होगा, सोनू 9 है, तो मैं डायरेक्टली इसको बैलेंस करके टोनू के साथ लिख सकता हूं कि टोनू का एज जो है वो 8 होगा, तभी उससे एक ज्यादा 9, ये 12.5% का कंडीशन सेटिस्फाई करेगा। If the sum of the present ages of Monu, Tonu and Sonu, Monu, Tonu और सोनू का sum of the present age, sir मेरे हिसाब से तो 9 5 14, 14 प्लस 8 22 पार्ट का होना चाहिए सम ऑफ प्रेजेंट एज। उसके ये पॉइंट वन स्टार्ट हो चुका है, ठीक है।
वही सम अगर 110 है तो एक पार्ट सर 5 हो जाएगा। तो सर अगर ये कंडीशन है तो the age of Tonu 8 years before was 32। Sir अगर एक पार्ट 5 है तो टोनू का एज आठ पंजे चालीस है, और अगर आज 40 है तो उसने कहा कि 8 साल पहले 32 का होना चाहिए। सर ऐसे सवाल लाओ। अभी एक सवाल मुझसे हिला, यही पहला सवाल है आज के इस मेंस के सेशन, मतलब पार्ट में जो मुझसे हिला। अरे ये हिल तो जाएगा सबसे, लेकिन टाइम कितना निकल लेगा पता समझ रहे हो ना। तो इसमें जब ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आते हैं वहां पे गियर अप करना होता है, स्पीड को थोड़ा बूस्ट करना, ठीक है। ये नहीं कि बन रहा है उसी से खुशी, वो बिल्कुल गलत है। तो पहला वाला कंडीशन हमारा सेटिस्फाई कर गया। तो अब अपन चलते हैं, हमारा यहां तक का आंकड़ा तो हमें उस यूनिवर्सल डेटा में गिवन था। अब हम स्टेटमेंट 2 से क्या डेटा एक्सट्रैक्ट करके लेके आएंगे। अगर आफ्टर 24 ईयर जो एज सोनू का है, मतलब सोनू का एज अगर मैं कहूं तो ये 9 पार्ट्स है, यानी कि 9x, तो 24 साल के बाद उसका एज कितना होगा सर, 9x प्लस 24। वही अगर ट्रिपल होगा प्रेजेंट एज मोनू का, सर मोनू का एज अगर 5 पार्ट है तो 3 गुना उसका, मतलब यही आपका 15x का वैल्यू होगा। तो उस हिसाब से 6x का वैल्यू 24 और x का वैल्यू 4। देन जो एज है मोनू का 5 साल पहले, सर मोनू का x अगर मैं 4 डालूं तो ये अभी का 20 है, तो 4 साल पहले मोनू का एज 16 था। और जो प्रेजेंट एज मोनू है, है क्या है, the, the age of Monu 5 years before the present age of Monu was 15 years. Oh, 5 years है वही, ये प्रेजेंट एज ऑफ मोनू की क्या जरूरत था, ये दिखने की जरूरत नहीं। Then the age of Monu 5 years before, फिर द एज ऑफ मोनू में डर गया यहाँ पे। तो सबसे पहले देखो क्या हो गया, उसने कहा सोनू का एज को 9x लिख दो, सोनू के एज 24 साल बाद जो है वो अगर मोनू के एज 5x का 3 गुना 15x है तो x का वैल्यू 4 के साथ। अब आपको उसने कहा कि अब आपका जो मोनू का एज 5 साल पहले होगा वो 15 साल है, अगर x 4 है तो 5 चौके मोनू का एज आज कितना है 20, तो 5 साल पहले कितना होगा सर 20 माइनस 5 यानी कि 15, यानी कि ये वाला कंडीशन भी आपका सेटिस्फाई कर रहा है। दूसरा वाला कंडीशन सेटिस्फाई करने के साथ अब मैं तीसरे पॉइंट के पास चला। अब ये सारे के सारे चीजें तो दिया था, बस यही आपको हटाना है। मैंने कहा the ratio of the present ages of Monu, Sonu and Tonu 598। बस नाम का सीक्वेंस देखना, बहुत से लोग जोश में होश खो बैठते हैं, सही है। अगर 12 साल पहले सोनू का age as old as Tonu is now, 12 साल पहले सोनू कितने का होगा सर 9x माइनस 12, और यही अगर प्रेजेंट होगा टोनू के एज के साथ यानी कि 8x के साथ, तो सर x का वैल्यू आ गया हमारे पास 12, और सर x का वैल्यू 12 के साथ उसने कहा जो एज सोनू का 30 साल पहले था ना फ्रॉम नाउ वो 78 का था। सबसे पहले तो मुझे सोनू का एज दो सर, अगर x 12 है तो 9x 12 इंटू नौ एक सौ आज का एज है। आज का एज अगर 108 है तो 30 साल पहले का एज कितना होगा सर? 30 साल पहले का एज 78 होगा। उसने क्या कहा, 30 साल पहले कितना होना चाहिए सर? उसने भी उसने वही कहा। तो 1 2 3 4 अगर सारे सेटिस्फाई करें तो option number D, option number D, all 1 2 3 4 इस सवाल का सही उत्तर sir. Thank you sir, I love you. मैंने कहा लव यू टू, पर क्यों सर? एक क्वेश्चन हुआ। मैंने कहा खुश मत होना यार, बीच बीच में एक क्वेश्चन अगर ऐसा नहीं करवाऊंगा तो आप डिमोटिवेट हो जाओगे, ठीक है। तो ये this was a trick question, ठीक है। चलो हिंदी वाले एक बार पढ़ लिए, एक घूंट पानी पी के आ रहा हूं जल्दी से, तब तक इस क्वेश्चन को उड़ाइए। सर मैंने क्वेश्चन पढ़ा, ये भी मुझे लग रहा है हो जाएगा। मैंने कहा कैसे? प्रीवियस वाला बना दिया ना, ये भी तो उसी टाइप का ही है। मुझे टाइप से मतलब है सर, क्वेश्चन का लैंग्वेज वह सब जाए, मैं टाइप से ही सब समझ जाता हूं। 8 साल पहले जो रेशियो है एज राम का और अजय का, वो फाइव इज टू सिक्स का था। राम का एज आज से 8 साल पहले और अजय का एज आज से 8 साल पहले, यूनिवर्सल डेटा है, सबके लिए काम आएगा। वो 5-6 का था। 5 साल अभी से एजेस अंकित का और रितु का 10 और 13 का। Which of the following can be determined? इनमें से मैं कौन सा चीज डिटरमाइन कर सकता हूं? ये जो पूछ रहा है मैं क्या क्या निकाल सकता हूं। कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट उसने पॉइंट 1 में भी दिया है, जैसे कि if the average of the present ages of Ajay and Ritu is 58 years, then what is the sum of 6 times the present age of Ram and 5 times the present age of Ritu? मेरे दोस्त, वो सीधा भी तो पूछ सकता था कि सम बताओ राम का और रितु का कितना है या डिफरेंस बताओ ना। उसने गंदा करके पूछा इसका 6 गुना और इसका 5 गुना। ऐसे क्वेश्चंस का मैं एक हिंट अभी से दे रहा हूं, जब वो इंटेंशनली क्वेश्चन ऐसा देगा तो इसका मतलब कुछ निकले ना निकले, इंडिविजुअल भी निकले ना निकले, हो सकता है आपको जो इक्वेशंस वो प्रोवाइड कर रहा है वो उस वैल्यू तक तो पहुंचा ही देगा। दिखाओ, हाँ सर दिखाओ। उसने मुझे जो एक्स्ट्रा आंकड़ा दिया स्टेटमेंट 1 में, उसने मुझे क्या दिया कि sir if the average of the present ages of Ajay and Ritu is 58, Ajay और रितु का अगर एवरेज 58 है तो अजय और रितु का सम कितना होगा सर? अजय और रितु का जो सम है, दो लोगों का एवरेज 58 है तो सम 116 हो जाएगा। मैंने कहा तो सर उसने मुझे पूछा what is the sum of 6 times of the present age of Ram, यानी कि 6 times the present age of Ram आपको ये चाहिए sum, 5 times the present age of Ritu, 5 times the present age of Ritu. ज्यादा ध्यान से देखना, मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बताने जा रहा हूं, ठीक है सर। अब देखो आपको जो चाहिए, एक राम चाहिए, एक रितु चाहिए। हाँ सर, रितु ऑलरेडी है तो रितु में मुझे हाथ लगाने की कोई जरूरत नहीं। अजय चाहिए क्या? नहीं। अजय के जगह कौन चाहिए? राम। तो मुझे पूरी कोशिश करना है इस वाले इक्वेशन से अजय को राम के फॉर्म में अगर मैं लिख दूं तो क्वेश्चन खत्म हो जाएगा। क्या अजय को राम के फॉर्म में लिखा जा सकता है? यस सर। मैंने कहा कैसे सर? सिक्स अगर मैं इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूं तो six Ram minus forty eight, six Ram minus forty eight is equal to five Ajay minus forty, five Ajay minus forty. Sir ये माइनस फोर्टी इधर चला जाएगा तो सर ये माइनस फोर्टी आके ऐड हो जाएगा, तो ये अभी भी माइनस एट ही रखेगा। एंड सर मुझे अजय नहीं चाहिए, मुझे सॉरी फाइव अजय नहीं चाहिए, मुझे अजय ही चाहिए। तो ये फाइव को लेके उधर डिवाइड कर दूं तो how many of you can see that Ajay is nothing other than six Ram minus eight by five. अगर अजय इतना है तो ये वाला जो हमारे पास इक्वेशन है अजय प्लस रितु 116, तो Ajay plus Ritu is equal to 116 में अजय के जगह मैंने ये डाल दिया और नहीं लिख सकता, प्लस रितु जो है इसका सम हमारे पास 116 है। इससे आगे क्या जा सकते हो sir? Six Ram minus eight five Ritu, देख रहे हो जो वो पूछ रहा था, बटे में पांच आता, हाँ सर बटे में पांच आता। इस बटे के पांच को मैं उधर 116 में जाके मल्टीप्लाई कर दूंगा तो 580, तो ये कितना हो जाएगा आपके पास 580। और अगर ये आपके पास 580 हो जाएगा, एक सेकंड सब कुछ सही किए हो तो हम्म, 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 हम्म। जो भी, अरे मुझे तो सिर्फ निकल रहा है कि नहीं मुझे उससे मतलब ना, मैं एग्जैक्ट के नंबर्स के पास क्यों जा रहा हूं। तो सिक्स राम प्लस फाइव रितु, ये अगर नंबर्स कुछ गलत थे तो चेक कर लीजिएगा और कमेंट कर लीजिएगा। 588, क्या ये point each and every individual clear? I am not interested in 588। क्या मैं एक न्यूमेरिकल वैल्यू तक पहुंच सकता हूं सिक्स राम और फाइव अजय रितु को लेके, सिक्स राम और फाइव रितु को लेके? Yes, this can be determined. आप सोच रहे होगे सर चार वेरिएबल्स, इक्वेशन सिर्फ तीन, कहां राम आएगा, कहां रितु आएगा, कहां मैं उसका छह गुना करूंगा, कहां मैं उसका पांच गुना करूंगा। सर कभी भी नहीं निकल सकता, लेकिन आपके सामने ही निकल गया है। अब मैं चल रहा हूं आपको सेकंड कंडीशन के पास लेके। अगर छह साल पहले जो रेशियो एजेस राम का और अंकित का था वो चौदह तेरह का था, क्या यही एडजस्ट कर ले थोड़ा? पहला वाला तो हो ही चुका है सर। उसने कहा कि जो आपका छह साल पहले राम का और अंकित का एज था, राम माइनस सिक्स, अंकित, अंकित इसी में है, हाँ अंकित इसी में है, इन दोनों का रेशियो अगर फोर्टीन थर्टीन का था, then what is the difference between भाई 140 टाइम्स रितु 169 टाइम्स राम। उसने डिफरेंस बोला, मुझे अभी तक पता नहीं कि कौन बड़ा कौन छोटा, तो मैंने एक मॉड्यूलस फंक्शन दे दिया, मुझे भाई ये निकालना है, मुझे बस उसको यही निकाल के देना है, हाँ या ना। ये निकालते वक्त मेरे दिमाग में एक चीज आया, हमें जो राम चाहिए वो राम ऑलरेडी हमारे पास इस स्टेटमेंट में है, हमें दूसरा कंडीशन रितु चाहिए और अंकित नहीं चाहिए, तो क्यों ना हम अंकित के जगह रितु को इस वाले इक्वेशन से ले आए। सबसे पहले तो मैं आपको कहना चाहता हूं कि अंकित को अगर मैं रितु के फॉर्म में लिखूं तो क्या आएगा सर, अंकित प्लस फाइव, अगर मैं तेरह के साथ मल्टीप्लाई करूं तो तेरह अंकित ए लिख दे रहा हूं, थर्टीन है plus sixty five, ten R plus fifty, sixty five उधर जाएगा माइनस फिफ्टीन, थोड़ा नजर यहां पे दुर्घटना घट जाएगा, तो A is equal to ten R minus fifteen by thirteen है। यहां तक डन करूं? हाँ सर यहां तक डन करो। अगर यहां तक डन है तो मैं आपसे अभी क्या पूछना चाहता हूं sir, Ram minus six Ankit minus six is equal to, इसको थोड़ा क्रॉस मल्टीप्लाई, क्योंकि इसके जगह अगर मैं सब्सटीट्यूट करूंगा तो काफी कॉम्प्लेक्स कोजी हो जाएगा। तो राम माइनस सिक्स को अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो थर्टीन राम सेवेंटी एट, राम लिख रहा हूं इसको, तेरह छह अठहत्तर, चौदह अंकित माइनस चौरासी, चौदह अंकित माइनस एटी फोर। सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं, मैंने कहा कहो। सर ये 84 माइनस का जो है वो इधर ले आते हैं, मैंने कहा सर ये इधर आके क्या बन जाएगा, मैंने कहा क्या सर ये प्लस का सिक्स बना देगा, मैंने कहा ठीक है। सर एक बात आपसे कहना था, मैंने कहा सर 14 अंकित को अगर मैं लिख लूं तो सर इस 14 अंकित को अगर मैं लिख लूं तो ये अंकित है तो 14 टाइम्स इसका हो जाएगा 140 आर और 14 टाइम्स 15 का हो जाएगा 210 और बटे में 13 को सर क्रॉस मल्टीप्लाई, एक ही स्टेप में समझ पाओगे? चलो आपके लिए क्या ही और कर सकते हैं यार, बटे में 13 आ जाएगा। अब सर जब मैं इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो 169, मुझे तो फील आ रहा है कि 169 तो मुझे देखेला देखेला लग रहा था। 78 is equal to 140 R minus two hundred and ten. अगर मैं आपसे कहूं कि 210 को इधर ले आओ और 169 को उधर ले आओ तो आपको क्या दिखा सर, 140 आर माइनस 160 आया भाई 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 ये आर है आपके कौन, ये है Ritu, minus six one sixty nine राम, और ये जो 210 इधर आके ऐड हो गया तो ये बन जाएगा आपके पास 288। वो जो हो, मुझे उस नंबर से मतलब नहीं, नंबर गलत हो लेकिन प्लीज ये जो न्यूमेरिकल पार्ट है, कोएफिशिएंट पार्ट है, वो मैच कर जाए। 140 रितु, 169 राम, 149 रितु, 169 राम, क्या मैं निकाल सकता हूं? देखा, तो मतलब बस इक्वेशन सब्स्टिट्यूट करो, जो चीज आपको चाहिए वो बस निकालो और मजे करो। दूसरा आ गया सर, और भी ये देखते हैं, मैंने कहा इसको देख लेते हैं, थर्ड वाला point. If six years from now, आज से छह साल के बाद जो एज रितु का होगा वो 37.5% ज्यादा होगा प्रेजेंट एज राम से, तो रितु का जो आपका छह साल बाद वाला एज होगा वो 37.5% ज्यादा होगा राम के प्रेजेंट से, तो राम के प्रेजेंट से 37.5% यानी कि थ्री बाई एट, तो आठ में से तीन पार्ट ज्यादा, तो ये अगर आठ पार्ट तो ये तीन पार्ट ज्यादा ग्यारह पार्ट का हो जाएगा। हाँ सर, तो अभी उसने पूछा what will be the ratio of the ages of Ritu and Ajay four years from now. भाई साहब ये जो है ना, ये उसने गड़बड़ कर दिया, ये उसने गड़बड़ कर दिया सर। ये उसने गड़बड़ क्यों किया? उसने यहां पे सम मांगा था, यहां सम मांगा था, मैंने दे दिया। तुम रेशियो मांग रहे हो, मतलब तुम्हारे इस पूरे इक्वेशन में कोई कांस्टेंट टर्म नहीं होना चाहिए, मतलब विदाउट वेरिएबल वाला। मुझे यहां पे भी वेरिएबल दिख रहा है, यहां पे भी वेरिएबल दिख रहा है, यहां पे भी वेरिएबल दिख रहा है, ये वेरिएबल रहे ही जाएंगे, वो कभी कटेंगे नहीं, क्योंकि ये भी मल्टीप्लाई होगा, आगे फ्यूचर वेरिएबल बढ़ता ही जाएगा। तो जैसे कि मैं बात कर रहा हूं इन वेरिएबल्स की, ये जो 288 आया या जो इस वेरिएबल की 588 आया, तो ये वेरिएबल्स तो आपके मिलते ही रहेंगे। तो बिना वेरिएबल्स के मैं इसके बीच का रेशियो नहीं निकाल सकता, मुझे तो लग नहीं रहा, और मैं इसमें टाइम वेस्ट करना नहीं चाहता। अगर आप में से किसी में टैलेंट है जिसने कर दिया तो मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं अपॉलोजीज भी मांग लूंगा। बट मेरा गणित कहता है कि जितना भी कोशिश करें इतना कोइंसिडेंस नहीं हो सकता कि सब एलिमिनेट हो जाएंगे, वेरिएबल तो रह जाएगा, कांस्टेंट सॉरी कांस्टेंट तो रह ही जाएगा, विदाउट वेरिएबल वाला टर्म आएगा ही नहीं। अब थोड़ा दिमाग लगा लिया जाए। हाँ सर, वन सेटिस्फाई कर रहा है, टू सेटिस्फाई कर रहा है, यहां पे टू नहीं है, वन टू थ्री फोर में थ्री नहीं, मतलब थ्री सेटिस्फाई मुझसे तो नहीं करेगा, one two three three satisfy नहीं करेगा, तो बोथ वन एंड टू, फोर को चेक मत करो, आप घर पे बैठ के चेक भी कर सकते हो कि आ रहा है या नहीं, बट मेरा दिमाग कह रहा है कि वन और टू के साथ आंसर, क्योंकि अब मेरा पेशेंस भी थोड़ा लॉस्ट है। तो अगर इस क्वेश्चन को आप एक बार प्लीज घर पे ट्राई करके और मुझे रेक्टिफाई करोगे तो मुझे और अच्छा लगेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, हमने सीखने का प्रोसेस तो काफी खूबसूरत तरीके से एंजॉय किया है। अगला सवाल आप सभी के सामने खूबसूरत सा ये रहा, थोड़ा पानी पी लिया जाए। अंग्रेजी वाला सवाल लाके आपके यहीं पे जगह है ना। हम्म, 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 हम्म।
फिलर्स वाले क्वेश्चन मैं दो फिलर्स से स्टार्ट करूंगा, दो दो फिलर्स वाले करवाऊंगा, फिर एक तीन फिलर्स, फिर एक चार फिलर्स करवा दूंगा। फिलर वाला कॉन्सेप्ट खत्म करेंगे और एजेस को कंप्लीट। वाह बाय, टाटा, अलविदा। Ratio of the ages of Naveen after 12 years and the present age of Harish is four is to five. Naveen after 12 years, Naveen भाई हट, नवीन आफ्टर 12 इयर्स और हरीश फोर इज टू फाइव। पहला point clear? Yes sir. Ratio of the बस फिलर्स में डेटा एक्सट्रैक्ट करके खूबसूरत सजा के रखो, कैसे मजा आएगा देखो। Ratio of the present age of Harish and the age of Monty after 36 years. Present age Harish, Monty 36 years के बाद 13-16 का हो रहा है। Naveen's age after 5 years is 90% of Sudha after 15 years. नवीन का एज 5 साल के बाद, सुधा के एज 15 साल के बाद का 90%, 90% मतलब 9/10। If the average present age of Naveen, Harish and Monty and Sudha is इतना, ये चार लोगों का एवरेज आपके पास है, then the present age of Sudha is कितना। भाई साहब जब वो ये दो फिलर्स दे दिया, मैं इसमें से इतने सारे वेरिएबल्स निकालूंगा कहां से? एन है, एच है, एम है, एस है, और वो आगे कुछ भी नहीं दे रहा, उल्टा दो दो चीजें मुझे पूछ रहा है। तो वैसे कंडीशन में आपको एक वैल्यू इधर से लेना है और दूसरा वैल्यू आपको सेटिस्फाई करना है। अब आपको ये चुनना है कि कौन सा लेना आपके लिए बेहतर होगा। मैं इस एवरेज को पहला वाला फिलर को 62 कंसिडर करके जाऊं, दूसरा वाला सेटिस्फाई करवाऊं, या दूसरा वाला? भाई साहब दूसरा वाला एक साक्षात प्रेजेंट एज तुम्हें दे रहा है सुधा का, वो ना लेके तुम सम के पास एवरेज के पास कहां भटक रहे हो? सर अगर सुधा का एज सच में 55 है, मैंने कहा अगर सुधा का एज सच में 55 है तो सर सुधा तो ये रही, तो सर 55 प्लस 15 सर ये हो जाएगा 70। सर अगर 10 पार्ट 70 है तो 9 पार्ट होना चाहिए 63। अगर एन 5 साल के बाद 63 है तो एन को आज होना चाहिए 58। अगर एन तुम आज 58 के हो तो एन तुम 12 साल के बाद 58 प्लस 12 तुम 70 के होगे, और 70 4 में नहीं कट रहा और 5 में ये नहीं जा रहा, तो आगे ये आपका खूबसूरत नहीं रहेगा। और अगर, और हाँ एक और चीज उसने भी कहा, ऑल एजेस आर इंटीजर्स, ये पॉइंट भी काफी है, नहीं तो क्या होता कोई ना कोई डेसिमल में आ जाता और सम अल्टीमेटली ये वाला एवरेज को बना देते खूबसूरत। लेकिन इस ऑल एजेस आर इंटीजर्स ने यहां पे हाथ छोड़ दिया, क्योंकि 4 पार्ट अगर 70 होगा तो 5 पार्ट को कितना गंदा होना पड़ेगा। सर एक बार मैं बता देता हूं आप लोगों को, 17.5 हो जाएगा आपका एक पार्ट, और 17.5 इंटू 5 जिस हिसाब से 87.5 शायद होगा, एक बार चेक कर लेना। तो ये तो कंडीशन सेटिस्फाई नहीं किया, बहुत से लोगों को समझ में नहीं आया होगा मैंने क्या किया, तो मैं एक बार उनके लिए बता देना चाहता हूं, खूबसूरत तरीके से देखिएगा। <clears throat> मैं, अरे मिट भाई भाई मिट, भाई मिट, थैंक यू। मेरा ये आदत नहीं है <clears throat> मिटाना ऐसा, मैं तो बैक कर देता हूं। सर अगर सुधा का एज 45, क्योंकि सेकंड फीलर सुधा का एज है, अगर सुधा का एज 45 तो 45 प्लस 15 60, 10 पार्ट 60 तो एक पार्ट 6 तो 9 पार्ट 9 इंटू 6 54। एन 5 साल बाद 54 तो एन आज प्रेजेंट में कितना, 54 से 5 कम यानी कि 49। अगर एन तुम आज 49 तो 12 साल बाद तुम 51 61। क्या तुम 4 के मल्टीपल्स में जा रहे हो कि मैं 5 का मल्टीपल खूबसूरत निकालूं? नो। इसी के साथ ये वाला कंडीशन भी आपका डिस्कार्ड हो गया। ये दोनों जा चुके हैं, एक लौता ऑप्शन बचा 35 का, नहीं तो नन ऑफ दीज हो जाएगा। अगर सुधा तुम्हारा एज 35 है तो 35 प्लस 15 तुम्हारा एज 50 होगा 15 साल बाद। 10 पार्ट 50 तो एक पार्ट 5 के साथ 9 पार्ट कितना हो जाएगा 45। एन 5 साल के बाद 45 हो रहा है तो आज एन कितने का है 40। एन तुम आज अगर 40 हो तो 12 साल बाद तुम हो जाओगे 52 के। अगर 4 पार्ट 52 है तो एक पार्ट 13 के साथ जो 5 पार्ट का ये हो जाएगा वो 65। हरीश तुम 65 के हो, हरीश तुम 65 के हो, 13 पार्ट के हो। 13 पार्ट अगर तुम 65 हो तो एक पार्ट 5 के साथ जो ये 16 पार्ट है वो 16 इंटू 5 80 का होना चाहिए। एम तुम 36 साल के बाद 80 के होने वाले हो, पता है? तो आज तुम कितने हो, 80 से 36 कम, यानी कि एम आज 44 का है। तो सारे वैल्यूज खूबसूरत निकल तो आए। अब मुझे क्या चाहिए, मुझे नवीन, हरीश, मोंटी और सुधा का एवरेज 46 चाहिए। अरे एवरेज कौन चाहिए, चार लोगों का एवरेज अगर 46 है तो सम कितना होना चाहिए 160 और 24, सर सम 184 होना चाहिए। मैंने कहा जरा सम के पास लेके चलो मुझे। सर सम किसका किसका, आपके तो चार ही पर्सन है, एन एच एम एस और क्या एस एन एम एच, इन चारों को ऐड करो जरा। सर 35 प्लस 40 75 79 119 124 60 184, ditto done copy paste. Satisfy कर रहा है? हाँ। तीसरा वाला सेटिस्फाई कर रहा है अकेला? हाँ। तो आंसर क्या होगा, ओनली 3, ऑप्शन नंबर सी। बस आपको सजा के लिखना है, बस एक वैल्यू वहां से लेके पुट करना है और दूसरे वैल्यू तक पहुंचना है। सर पूरा समझ में नहीं आया 100%, थोड़ा अगर डिटेल में बता देते तो मजा आ जाता है। एक और सवाल आपके साथ में है, थोड़ा लेवल को थोड़ा अ बिट अप किया गया है, जैसे कि प्रीवियस वाला बहुत डायरेक्ट था, ये थोड़ा छुपाया गया है और इस थोड़े छुपाने वाले चीज को मैं कैसे सॉल्व करूंगा देखना।
चार पर्सन है एक परिवार में ए बी सी डी, जो रेशियो है एज ए का छह साल के बाद और एज बी का चार साल के बाद पांच छह का। ए का छह साल के बाद और बी का चार साल के बाद जो रेशियो है वो कितने का है, A after six years and B after four years is five is to six. यहां तक बात साफ है? हाँ सर, यहां तक बात साफ है। मैंने कहा आगे आपको और क्या दिया है सर, जो प्रेजेंट एज है ना सी का वो 75% है किसका, बी का एज आफ्टर एट इयर्स। तो सी का प्रेजेंट रखना मेरे दोस्त, गलती मत करना, और बी का आठ साल बाद वाला एज रखना मेरे दोस्त, गलती मत करना। और ये अगर 75% है तो 75% का मतलब थ्री फोर्थ है, गलती मत करना। प्रेजेंट एज डी का जो है वो sixteen six point six six percent है, सी का एज छह साल बाद। डी का प्रेजेंट है लेकिन सी का छह साल बाद है sixty six point six six percent, two by three है। अगर आपको बोला गया है कि and all the ages are integers, अगर सारे एजेस इंटीजर हैं तो देखो यहां पे किसी का एक डायरेक्ट वैल्यू नहीं दिया, उसने कहा A is dash more than ages में एज ऑफ डी। ए का एज पहला फिलर क्या है, डी से जो ज्यादा है, मतलब पहला वाला फिलर जो है वो ए माइनस डी है, यही आपका फर्स्ट फिलर है। ये आप एक बार अगर नोट कर दोगे तो आपके सहूलियत के लिए बेटर होगा। Then the age of B after nine years is question mark. भाई साहब दे दिया उसने एक का डायरेक्ट एज, तो मैं क्या करूंगा सर, अगर बी का नौ साल बाद एज 41 है, नौ साल बाद 41 है ना, तो अभी कितना होगा 41 माइनस नाइन, मतलब अभी वो 32 होगा। और अभी अगर बी 32 है तो मुझे ए और डी का डिफरेंस बस जीरो करना है। बी तुम अगर 32 हो तो तुम्हें कहां से स्टार्ट करूंगा, कहीं से भी स्टार्ट कर दो चल जाएगा। बी अगर 32 है तो चार साल बाद 36 हो जाएगी, छह पार्ट छत्तीस तो एक पार्ट छह के साथ पांच पार्ट कितना हो जाएगा तीस, छह साल बाद तीस है तो अभी कितना है चौबीस। बी तुम 32 हो तो आठ साल बाद तुम हो जाओगे चालीस, चार पार्ट चालीस तो तीन पार्ट यहां पे हो जाएगा तीस, तो सी तुम हो तीस। अब आपके पास यहां पे जो है मैं सी का इस्तेमाल कर सकता हूं, ध्यान से देखिएगा। सी अगर 30 निकला है तो छह साल बाद छत्तीस, तीन पार्ट छत्तीस तो एक पार्ट बारह के साथ जो दो पार्ट हो जाएगा वो चौबीस। अब उसने कहा था कि ए और डी के बीच का अंतर मुझे जीरो मिलना चाहिए। ए मुझे कितना मिला है चौबीस और डी मुझे कितना मिला है चौबीस, तो चौबीस और चौबीस के बीच का अंतर जीरो। आराम से आराम से पहला वाला तो सेटिस्फाई कर रहा है। पहला वाला अगर सेटिस्फाई कर लिया, अब मैं दूसरे वाले के पास चलूंगा। हाँ सर दूसरे वाले के पास चलो। अगर बी नौ साल के बाद 57 है तो आज 57 से 9 कम यानी कि वो 48 का है। अगर आज वो 48 का है तो मुझे बताओ कि बी तुम आज 48 के हो।
कहीं पे भी डाल दो। तो 48 प्लस 8 तुम 56 हो, चार पार्ट अगर छप्पन हो तो एक पार्ट 14 हो तो तीन पार्ट तुम 42 हो। तो सी का एज हमारे पास कितना आ चुका है? 42। बी तुम अगर 48 हो तो 48 प्लस 4 52 तुम नहीं हो। क्यों? क्योंकि अगर तुम 6 पार्ट 52 हो तो एक पार्ट गंदा और ये पांच पार्ट और गंदा, तो ए का एज डेसिमल में आ जाएगा, जो कि ये क्वेश्चन बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। ऑल एजेस आर इंटीजर्स नहीं होगा, नहीं होगा। लेकिन उससे पहले लास्ट वाला ऑप्शन, अरे क्या हो गया तुम्हें, ओहो। अब लास्ट वाला कि बी तुम अगर 9 साल बाद 65 के हो तो आज तुम कितना हो? सर 65 से 9 कम। मैंने कहा कितना? सर मैं आज 56 का हूं। अगर तुम बी आज 56 के हो तो 56 प्लस 8 तुम कितने के होंगे? 64। 4 बराबर 64, 1 बराबर 16, 3 बराबर 48। बी तुम 56 हो तो 4 साल बाद तुम 60 हो गए, 6 बराबर 60 तो 5 बराबर 50, 6 साल बाद 50 होने वाले हो तो आज तुम्हें कितना है? सर आज हमें 44 है। सर मैंने कहा सी हमारा 48 है, मैंने कहा तो 6 साल बाद सी 54 हो जाएगी, मैंने कहा 3 बराबर 54, 1 बराबर 18 तो 2 बराबर 36। सर सब कुछ होल नंबर में आ चुके हैं, बस अभी मुझे ए और डी का एज गैप चेक करना है। सर ए 44, डी 36, 44 और 36 का बीच का एज गैप 8, क्या उसने 8 दिया है? यस उसने 8 दिया है। तो 1 और 3 दोनों सेटिस्फाई करने के साथ मैं कह सकता हूं ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का खूबसूरत सही उत्तर। मतलब एक ऑप्शन सब्सटीट्यूट करो और दूसरे वाले को प्रूफ करो, बस काम इतना है। थोड़ा इसको लेवल ऑफ डिफिकल्टी बढ़ाते हुए हम इस क्वेश्चन को एक तीन फिलर्स के साथ देखेंगे। कुछ नहीं है, वही सेम कॉन्सेप्ट है। कितना समय हमारे पास है? हाँ है, आराम से हम दो क्वेश्चन कर सकते हैं। वाह, ये फिलर्स वाले सवाल इस एजेस के बड़े मजे आते हैं यार सॉल्व करने के लिए, और ये एक बहुत ही फेवरेट है, इसीलिए मैं फिलर्स के ऊपर ज्यादा फोकस कर रहा हूं, क्योंकि हर टॉपिक का एक फेवरेट जोन होता है। जैसे कि टाइम स्पीड डिस्टेंस का फेवरेट जोन है वो कैसलेट के फॉर्म में आएगा, टाइम एंड वर्क का फेवरेट फॉर्म होता है वो मैन डेज का कैसलेट आएगा, टाइम स्पीड डिस्टेंस का वो रिलेटिव स्पीड वाला कैसलेट आएगा। एजेस का एक फंडा होता है वो आपको फिलर्स वाले क्वेश्चंस देते हैं और बड़े-बड़े, ये टेक्निक है, इसीलिए मैं इसके ऊपर ज्यादा फोकस कर रहा हूं। The ratio between the age of Vanshika 8 years ago from now and the age of Nima 4 years hence from now will be 1:2. ज्यादा मत सोचो, वंशिका 8 साल पहले, वंशिका 8 साल पहले और नीमा 4 साल बाद, नीमा 4 साल बाद जो एज का रेशियो है वो कितने का हो जाएगा? सर वो रेशियो जो है वो 1:2 का हो जाएगा। मैंने कहा एक चीज क्लियर, हाँ सर, आगे बढ़े, आगे बढ़े। सर उसने कहा the age of Pinky 8 years hence from now will be dash. तो सर ये जो है वो पिंकी का आ-, मतलब आप ये पॉइंट नोट करना कि पिंकी के 8 साल बाद वाला जो एज है वो आपका पहला फिलर है, ये आप अपना नोट कर दीजिएगा। नहीं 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 नहीं, 8 साल के बाद विल बी डैश, मुझे लगा यह आसान है लेकिन थोड़ा कठिनाई बढ़ रहा है। पिंकी का आज से आठ साल के बाद जो एज है वो डैश ज्यादा है किससे, एज ऑफ वंशिका से, और वो भी कब, dash years hence from now. वाह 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 वाह, मजा आ गया। पिंकी का आठ साल वाला एज से अगर मैं वंशिका का एक सर्टन साल के बाद वाले एज को माइनस करूं तो जो आपका डिफरेंस, जो पिंकी का आठ साल वाला ज्यादा होगा वही आपका, ये माइनस है, हाँ, ये वाला माइनस है, लिख देता हूं आपको, वही आपका फर्स्ट फिलर है और ये आपका सेकंड फिलर। सर समझ नहीं आया, मैंने कहा मुझे भी पता है। पिंकी के आठ साल बाद का एज, मैंने कहा वंशिका के सर्टन ईयर, कितना साल मुझे नहीं पता, कुछ पर्टिकुलर साल बाद वाले एज जो है पिंकी वाला एज उससे उतना ज्यादा है पहला फिलर, मतलब इन दोनों के बीच का डिफरेंस ये रहा आपका पहला फिलर विल मोर। बहुत बढ़िया sir. Present age of Pinky is बत्तीस, इतना ज्यादा सोचने का जरूरत नहीं है। अब प्रेजेंट एज उसने पिंकी मतलब इतना कठिन कर रहा था, फिर उसको लगा कि अरे यार इतना बड़ा दूंगा तो क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा, तो उसने पिंकी का अभी का एज बत्तीस दे दिया। अरे मेरे दोस्त, अगर पिंकी का एज आज बत्तीस है तो पिंकी का आठ साल बाद वाला एज कितना हो जाएगा, ये वाला सर पिंकी का आठ साल बाद एज चालीस हो जाएगा, और चालीस साल का जो उम्र है वो वंशिका के कुछ सर्टेन साल के बाद के उम्र से कितना ज्यादा होगा, पहला फिलर जो है उतना ज्यादा होगा। ठीक है sir. And the present average age of Nima and Pinky is dash years. भाई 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 भाई, तीसरा डैश कौन है, वो बोल रहा है कि present average of Nima and Pinky वो डैश ईयर्स है, तो नीमा और पिंकी का एवरेज जो है वो आपका थर्ड। ये बस नाम के लिए लिखना है तो लिखो, नहीं तो नहीं। Ages of all the given persons having integral values, the values given in the following जो आपका मैच करेगा। भाई कौन सा लोगे सर, एक तो उसने सवाल ही सवाल में पिंकी का एज बत्तीस साल दे दिया। अब मेरे भाई अगर तुम्हें इस एवरेज को इस्तेमाल करना है तो इसका बड़े खूबसूरत तरीके से इस्तेमाल कर सकते हो। सर कैसे, दो लोगों का एवरेज अगर तीस है तो दो लोगों का सम आप निकाल सकते हो, कितना होगा सर, दो लोगों का सम हमारे पास उस एवरेज का डबल, मतलब पहला मैं कंडीशन ले रहा हूं पहले वाले इस थर्टी को, अगर इस एन और पी, एन कौन है, नीमा, नीमा और पिंकी का अगर आपका एवरेज थर्टी है तो सम कितना हो जाएगा सिक्सटी। सर इससे मैं तो एक और पॉइंट भी जानता हूं, मैंने कहा क्या सर, ये जो पिंकी है ना वो बत्तीस साल की है, मैंने कहा और तो सर ये नीमा जो है वो अट्ठाईस साल की होगी तो कि सम साठ बने, मैंने कहा बात तो सही है। सर अगर नीमा अट्ठाईस की है तो यहाँ आ जाओ, मैंने कहा यहाँ आके आपको क्या मिलेगा सर, यहाँ पे आपका जो अगर नीमा अट्ठाईस है तो चार साल बाद नीमा बत्तीस की बन जाएगी। सर अगर दो बराबर बत्तीस तो एक बराबर सोलह हो जाएगा, मैंने कहा हाँ, लेकिन वो जो है वो वंशिका एज अभी का नहीं है, वो आठ साल पहले का एज है सोलह, तो वंशिका का अभी का एज सोलह से आठ ज्यादा, चौबीस हो जाएगा। और सर अब उसने मुझे जो पहला फिलर और दूसरा फिलर दिया था उनको मैं एक बार सब्स्टिट्यूट कर देता हूं। मैंने कहा कैसे सर? अगर मैं अपना सेकंड फिलर ले लूं, सेकंड फिलर मतलब ये वाला वंशिका का एज डैश ईयर्स हेंस, अगर मैं उसको आठ ले लूं तो वंशिका आज अगर चौबीस साल की है तो वंशिका आठ साल बाद कितने की हो जाएगी सर? आठ साल के बाद चौबीस प्लस आठ वंशिका बत्तीस साल की हो जाएगी। तो सर मेरा जो पहला फिगर है, पहला फिलर है वो क्या है पता है? मैंने कहा क्या? ये जो पिंकी आठ साल बाद है ना, वो वंशिका के आठ साल बाद से कितना ज्यादा है सर? मेरे हिसाब से तो आठ ज्यादा है। क्या यहाँ पे आठ है? हाँ सर यहाँ पे आठ है, सेटिस्फाइड। सर ऊपर से चला गया, मैंने कहा ले आते नीचे सर, हाँ लेकिन मैं भाई लाना अगर नीचे है तो मैं इस वाले को नहीं समझाऊंगा, मैं दूसरा वाला ऑप्शन लेके जाऊंगा, ठीक है, ध्यान से देखिएगा सर। मैंने कहा हाँ, दूसरा वाला ऑप्शन हमारे पास क्या है? मैंने कहा दूसरा वाला ऑप्शन ध्यान से देखिएगा, सारे सफेद वाले चीजों को हटा दो सर। दूसरे वाले में हमारे पास जो एवरेज नहीं है, मैंने कहा हाँ हाँ सर वो दोनों लोगों का थर्टी नाइन है। मैंने कहा थर्टी नाइन एवरेज है तो सम कितना सर? थर्टी नाइन का डबल सेवेंटी एट। पिंकी यूनिवर्सल डेटा है भाई बत्तीस, अगर ये बत्तीस है तो ये कितना हो जाएगा सर? ये हो जाएगा आपके पास फोर्टी सिक्स, ताकि सम सेवेंटी एट बना सके। अगर नीमा फोर्टी सिक्स हो गई तो चार साल बाद नीमा फोर्टी सिक्स प्लस फोर फिफ्टी की हो जाएगी। अगर दो पार्ट पचास तो एक पार्ट पच्चीस के साथ वंशिका का आठ साल पहले का एज पच्चीस आ जाएगा। आठ साल पहले का एज अगर पच्चीस है तो आज का एज कितना है सर? आठ ज्यादा, यानी कि आज का एज तैंतीस है। अगर आज का एज थर्टी थ्री है तो सेकंड फिलर वंशिका के कितने साल बाद की बात की जा रही है? सेकंड फिलर तीन साल बाद की बात की जा रही है। अगर आज वंशिका को थर्टी थ्री है तो आज से सेकंड फिलर अगर मैं तीन रख दूं, तीन साल बाद वंशिका को कितना हो जाएगा? थर्टी सिक्स। और पिंकी के आठ साल बाद के उम्र चालीस से जो छत्तीस कितना ज्यादा रहेगा सर? चार। और यही पहले फिलर की जगह आना चाहिए। क्या यहाँ पे चार है? ओके सर मैं समझ रहा हूं, सर मैं समझ रहा हूं। मैंने कहा दैट्स इट. तो इसी तरीके से इसको कर सकते हो? हाँ सर इस तरीके से इसको कर सकते हैं। मैंने कहा लास्ट वाला चीज और एक बार बता दूं ध्यान से, तो ये दोनों आपके सेटिस्फाई हो चुके हैं। हाँ सर अब लास्ट वाला मैं सेटिस्फाई करवा रहा हूं, ध्यान से देखिएगा, ठीक है सर। थर्ड वाला पॉइंट, अगर एवरेज फोर्टी टू है तो फोर्टी टू इंटू टू इनका सम एटी फोर है, पिंकी बत्तीस ऑलरेडी है तो ये वाला हो जाएगा फिफ्टी टू। नीमा तुम फिफ्टी टू हो तो नीमा तुम चार साल बाद कितने की होगी सर? फिफ्टी टू प्लस फोर मैं फिफ्टी सिक्स का हूंगा। दो पार्ट फिफ्टी सिक्स तो एक पार्ट अट्ठाईस हो जाएगा आपका। हाँ सर ये वंशिका का आठ साल पहले वाला एज है अट्ठाईस, तो वंशिका का आज का एज अट्ठाईस से आठ ज्यादा यानी कि छत्तीस साल का है। वंशिका तुम अगर आज छत्तीस साल की हो तो सेकंड फिलर तुम्हारा कितने साल बाद का डिमांड कर रहा है वंशिका? वन ईयर्स हेंस, एक साल बाद। तो एक साल बाद वंशिका कितने की होगी? थर्टी सेवन। और नियम अनुसार अगर एक साल बाद वंशिका थर्टी सेवन की होगी तो पिंकी जो आज बत्तीस साल की है उसके आठ साल बाद उम्र जो चालीस है वो वंशिका के एक साल के उम्र से कितना ज्यादा है सर? मेरे हिसाब से तो तीन ज्यादा। और तीन कहां पे है सर? तीन यहां पे है पहले फिलर की जगह। ऑप्शन नंबर थ्री इस सवाल का सही उत्तर। तो किसी एक True and exact value उसको लेके आप डालते डालते चलना और सब कुछ सेटिस्फाई करवाना, जहां सेटिस्फाई हो जाएगा वो आपके होंगे। वन टू थ्री तीनों के तीनों, तो all one two three all of this, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इस सवाल का सही उत्तर। और इसी के साथ मैं आप सभी के सामने डिस्प्ले कर रहा हूं आपका आज का आखिरी सवाल, जहां पे हमारे पास चार फिलर्स होंगे और मैं फिलर्स वाले क्वेश्चंस को अगर अच्छे से क्लियर करवा दूं तो मुझे लगेगा कि मैंने आपको पेपर के लिए अच्छे से तैयार कर रखा है। ये वाला सवाल एक बार, आप लोगों से भी अभी बनने चालू हो गए होंगे, इतना गारंटी है मेरा। समय है हमारे पास बहुत कम। Sum of the present ages of Anil and Akhil is dash years. Dash years मतलब पहला वाला आपको फिलर दिया है। अनिल, नाम सही से लिखिएगा, ए में खेल रहा है। अखिल फर्स्ट फिलर है। And the respective ratio of the age of Akhil after six years and age of Amrit before dash years. Akhil after six years and Amrit before dash, यानी कि ये सेकंड फिलर है। ये कितने का रेशियो है? वो तीन एक का रेशियो है। क्या इस पॉइंट को आप समझे कि अमृत का कितने साल पहले वो नहीं दिया था, वो सेकंड फिलर ही है। Amrit is seven years younger to Ajit, who is dash years younger to Anil. काफी खूबसूरत। सर अमृत जो है वो सात साल छोटा है अजीत से, तो Ajit minus Amit is equal to seven. Amit नहीं रे, Amrit is seven years younger to Ajit. भाई कितना गंदा गंदा नाम दे रहा है, मतलब ना, नाम अच्छा है, नो ऑफेंस, मतलब सिमिलर काइंड को मैं गंदा बोला। Amrit is seven years younger to Ajit, तो अजीत से अमृत माइनस क्या seven. Who is dash years younger to Anil, जो आपका हु इज किसको रेफर करेगा सर? वो तो अजीत को ही रेफर करेगा। तो ये जो अजीत है ना सर, वो भी छोटा है किसके साथ, किसके सर? वो भी आपका छोटा है अनिल से। मैंने कहा अनिल से छोटा तो है, कितना साल सर? डैश साल। मैंने कहा डैश साल मतलब सर यही डैश हमें निकालना है और यही आपका थर्ड फिलर है सर। मैं आपके काइंड इंफॉर्मेशन के लिए आपको बता दूं, तो यहाँ पे ये वाला आपका फर्स्ट फिलर थोड़ा ऐसे ऐसे करके लिख देते हैं, ग्रीन कलर कर दें क्या, मजा आ जाएगा, ज्यादा अच्छा रहेगा। अब आपके पास क्या है sir? Sum of the present ages of Anil, Akhil and Anirudh is 134. Anil, Akhil Anirudh is 134। ठीक है भाई। Respective ratio of the present ages of Amrit and Aniruddha is dash. तो उसने कहा कि फाइनली अमृत और अनिरुद्ध के एज का रेशियो जो है वो हमारा, ये जो रेशियो है ये हमारा फोर्थ फिलर है। क्या ये बात साफ है सभी को? हाँ सर बात तो साफ है। अब कैसे करेंगे ध्यान से देखिएगा। किसी एक एग्जैक्ट वैल्यू को लीजिए सबसे पहले। सर सबसे पहले तो सर ये सम ही ले लेते हैं। मैंने कहा बात तो सही है सर। अनिल और अखिल का सम हमारे पास 96। मैंने कहा सिर्फ लेके डाल देना नहीं, थोड़ा देखना कि आपको कुछ और मिला। हाँ सर मुझे मिला। मैंने कहा कहाँ सर? अनिल अखिल अगर 96 है तो यहाँ के अनिल अखिल 96 बन चुके हैं। मैंने कहा सर अगर ये दोनों 96 है टोटल 134 में से तो अनिरुद्ध 38 का बन गया। मैंने कहा सर अनिरुद्ध के पास लेके जाओ। मैंने कहा कहाँ है वो? सर वहां। मैंने कहा ओके यही है, तो मुझे लगा कहीं लेके जाओगे। सर आपके पास ये पहला डेटा इस्तेमाल होने के बाद अगर अनिरुद्ध का मैं रेशियो इस्तेमाल कर लूं, मैंने कहा क्या कि सर अगर इनका रेशियो सच में 14 19 का है तो अनिरुद्ध का एज 38 मैंने निकाला है, उस हिसाब से अमृत का एज कितना हो जाएगा सर? नौ उन्नीस पार्ट अगर 38, एक पार्ट दो तो 14 पार्ट कितना हो जाएगा सर? 14 पार्ट हमारा 28 हो जाएगा। तो उस हिसाब से अमृत 28 है। अब अमृत से मैं क्या क्या निकाल सकता हूं सर? अमृत से हम अभी तक कुछ भी नहीं निकाल सकते। अब आप क्या करोगे सर? अब अपन कुछ करते हैं। मैंने कहा हाँ क्या करना है, इतने में रह गए हम लोग। अब हम इस्तेमाल कर सकते हैं 8 और 7 का। 8 मतलब इसके कितने साल पहले, ये मुझे कुछ नहीं देगा, और थर्ड पिलर ये वाला गैप, थर्ड वाला गैप को मैं इस्तेमाल कर सकता हूं अगर आप चाहो तो। सर कैसे? अगर सर अनिल और अभिजीत के बीच में 7 साल का गैप है तो सर आपने कुछ देखा? मैंने कहा क्या? अनिल अजीत से 7 साल बड़ा, अजीत अमृत से 7 साल बड़ा, तो अनिल अमृत से कितना बड़ा? मैंने कहा तुम मुझसे 7 साल बड़ा और तुम मुझसे 7 साल बड़े और मैं मेरे छोटे भाई से 7 साल बड़ा, तो तुम मेरे छोटे भाई से 14 साल बड़े हुए। मतलब मैं ये कह सकता हूं कि अनिल जो है वो अमृत से 7 7 14 साल ज्यादा रहेगा। अगर अनिल जो है वो अमृत से 14 साल बड़ा रहेगा तो उस पॉइंट को कैसे इन, अ, डाल सकते हैं सर? ये देखो अमृत का एज हमने 28 निकाला था, ध्यान दीजिएगा। अगर अमृत का एज 28 है तो अनिल का एज उससे 7 7 14 ज्यादा, तो थर्टी, ट्वेंटी एट प्लस 14 अनिल का एज 42 हो जाएगा। और सर मैं आपसे कुछ कहूं, मैंने कहा अगर अनिल 42 है तो अखिल को 96 का सम बनाने के लिए 54 का होना होगा, और अगर अखिल 54 है तो 6 साल के बाद 54 प्लस 6 वो 60 का हो जाएगा। अगर 3 पार्ट वो 60 का है तो ये एक पार्ट जो है वो हमारे पास कितने का होना चाहिए सर? एक पार्ट जो है वो 20 का होना चाहिए। अमृत सर हमने ऑलरेडी निकाला है 28, तो 28 वाला बंदा 20 साल का कब होता है? मैंने कहा वो तो 8 साल पहले होता है। तो क्या लास्ट वाला कंडीशन सेटिस्फाई किया 8 साल पहले, क्योंकि यही आपका सेकंड फिलर था? हाँ सर सेटिस्फाई किया। सर मजा तो आया, लेकिन थोड़ा रिपीट मांगता है जनता। मैंने कहा जनता को देता है रिपीट, अब भी करके देता है, बस घूमो फिरो आंसर निकालो। <clears throat> खत्म खत्म। पहला वाला सेटिस्फाई कर चुका है, हाँ सर। अब अगर मैं इस सम को 98 लूं, ठीक है सर, इस सम को 98 ले लो सर, ये सम 98 है तो अनिल और अखिल का यहाँ पे सम, और एक बार आप सॉल्व कर दिया ना तो दूसरे बार तीसरे बार बहुत जल्दी होगा, देखोगे सर ये अगर 98 है तो अ-, अनिरुद्ध को 36 साल है सर। अनिरुद्ध का ये रेशियो बोरो कर लेते हैं 3 4 का। अगर 4 पार्ट अनिरुद्ध 36 तो 3 पार्ट जो अमृत है सर वो हो जाएगा हमारे पास कितने का? मैंने कहा कितने का सर? वो हो जाएगा आपके पास, हम्म, 4 पार्ट 36 तो 9 27 का। सर मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं, मैंने कहा हाँ कहो। कि सर अब मैं इस वाले पार्ट को इस्तेमाल करता हूं जो थर्ड फिलर है। मैंने कहा थर्ड फिलर मतलब 29, मतलब क्या कि अनिल अजीत से 29 साल बड़ा। सर अम्मी-, अनिल अजीत से 29 बड़ा, अजीत अमृत से 7 बड़ा, तो अनिल अमृत से 29 प्लस 7 36 बढ़ा। अमृत का एज हमने निकाल रखा है 27, तो उससे अगर कोई 36 बड़ा है तो जो अनिल है वो 63 का आ जाएगा। और अगर अनिल 63 का आ जाएगा तो अनिल प्लस अखिल को 98 बनाने के लिए अखिल को 35 होना होगा। और अखिल अगर तुम 35 हो तो 6 साल बाद तुम्हें 41 का होना होगा। 3 पार्ट 41 नहीं होगा, जिसके से एक पार्ट आपका नहीं होगा, तो ये वैल्यू और आपका क्वेश्चन को सेटिस्फाई नहीं करेगा, क्योंकि अमृत का जो, चलो आपको वो, आप अभी बोलोगे ना सर यहां पे कहीं नहीं लिखा गया है कि इंटीजर्स होगा, मैंने कहा सुनो तो ये वाला डेसिमल हो जाएगा। अरे अगर 3 पार्ट 41 है तो ये वाला डेसिमल हो जाएगा। अमृत का एज ऑलरेडी आपने निकाल रखा है 27, 27 से एक डेसिमल तक पहुंचने के लिए आपको जो माइनस करना होगा, पीछे जाना होगा, वो एक डेसिमल में जाना होगा। और ये जो है ये आपका क्या है, ये आपका सेकंड फिलर, क्या ये डेसिमल में दिख रहा है? ओहो नहीं सर, ये सेटिस्फाई नहीं करेगा, मतलब ये वाला पॉइंट आपका सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। प्लीज थर्ड वाला अगर सेटिस्फाई कर जाएगा तो ही जाके आप अच्छे से समझोगे, नहीं तो आपको रिपीट देखना पड़ेगा। जहां पे सेटिस्फाई होगा वही आपको बहुत कुछ सिखाएगा, जो सेटिस्फाई नहीं होगा वो सिखाएगा नहीं। तो सर मैं कुछ कहना चाहता हूं, मैंने कहा हाँ कहो। सर सेकंड वाला तो सेटिस्फाई नहीं किया, थर्ड वाला करते हैं। मैंने कहा कोशिश करने में क्या है सर। 102 अनिल और अखिल का सम, सर अगर ये 102 है तो ये 32 है। सर अगर मैं इस रेशियो को इस्तेमाल करूं 19 16 का, तो 16 पार्ट अनिरुद्ध अगर 32 का है तो एक पार्ट 2 के साथ अमृत 38 का है। सर थर्ड फिलर को इस्तेमाल करना चाहता हूं, मैंने कहा कौन सा? अनिल अजीत से थर्ड फिलर 9 साल अगर ज्यादा है तो अनिल अजीत से 9 साल बढ़ा, अजीत अमृत से 7 साल बढ़ा, तो अनिल अमृत से 7 प्लस 9 16 साल बढ़ा।
अमृत का एज मैंने ऑलरेडी 38 निकाल रखा है, तो उससे 16 साल ज्यादा 54 का अनिल निकल गया है। अनिल तुम अगर 54 हो तो अखिल को 48 होना होगा इस सम को बरकरार रखने के लिए। अगर तुम 48 हो तो 48 अगर अखिल है तो 6 साल बाद अखिल को 54 हो जाएगा। तीन पार्ट 54 तो एक पार्ट 18 होगा। अमृत का एज हमने ऑलरेडी निकाल रखा है कितना, 38। तो अमृत तुम 38 से 18 आने के लिए कितने साल पहले को जा रहे हो? सर 38 से 18 होने के लिए मैं 20 साल पहले जा रहा हूं, तो सेकंड फिलर जो है वो 20 का आना चाहिए। क्या सेकंड फिलर 20 का है? Condition satisfy. और इसी के साथ आप इस क्वेश्चन को आंसर दे दिए और आपका ये खूबसूरत सा फोर फिलर्स वाला क्वेश्चन मैंने सॉल्व करवा दिया है। उम्मीद करता हूं कि आज का ये सेशन आपको काफी ज्यादा पसंद आया होगा। अपना पूरा का पूरा बेस्ट देके मैंने आपको सारे चीजें बारीकी से बताने की पूरी कोशिश की, स्टार्टिंग से लेके रेशियो के कॉन्सेप्ट हो या फिर आपके एवरेज का कॉन्सेप्ट हो या फिर आपके जीरो का कॉन्सेप्ट हो या फिर Equation Making का कॉन्सेप्ट हो या फिर हाई लेवल के क्वेश्चन हो, हाई लेवल के जहां पे बीच में हमें जो डेडिकेटेड पार्ट था वही मिल रहा था, जो आप इमीडिएटली कैनॉट डिटरमाइन बोल देते ना, वैसे सवाल भी हमने देखा था, ये वाला वैसे सवाल भी हमने देखा था। तो मेरी तरफ से पूरी कोशिश थी equation, quant, numbers, figures, math सबके साथ आपको थोड़ा थोड़ा बहुत कंफर्टेबल बना दूं। अब आपको बस प्रैक्टिस करने हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चन ज्यादा से ज्यादा सॉल्व करने हैं। सेशन अगर पसंद आया होगा तो एक बार जम के लाइक और शेयर कर दीजिएगा। मैं आपको कोई क्वेश्चन नहीं दे रहा हूं कि ये क्वेश्चन सॉल्व करके मुझे आंसर बताना, बस एक छोटा सा रिक्वेस्ट कर रहा हूं मेरे भाई, क्या कि सेशन के एंड होते ही एक लाइव चैट नहीं, एक कमेंट ड्रॉप कर दीजिएगा रिगार्डिंग द फीडबैक। ये छोटा सा रिक्वेस्ट है कि how was the session, how was the level of question, how was the level of explanation, how was the syllabus coverage, how was the exam relevancy, everything you feel about the session, do write me in the comment section. आपके फीडबैक से मुझे भी एक पॉजिटिव जेस्चर मिलता है ताकि आने वाले वीडियोस पे मैं अपना एफर्ट और दे सकूं, और भी पार्टनरशिप वगैरह का वीडियोस मैं आपके लिए लेके आऊंगा। और साथ ही साथ जो न्यू कमर्स होते हैं, जो नए फ्रेशर्स आपके इन वीडियोस को विजिट करते हैं, तो वो पहले कमेंट पढ़ते हैं क्योंकि उनको नहीं पता कि कौन सा एजुकेटर कैसा पढ़ाता है, तो वो पहले कमेंट बॉक्स देखते हैं कि हाँ बच्चे के बारे में क्या फीडबैक, मतलब सर के बारे में क्या बच्चों ने फीडबैक दिया है, क्या ये सही बंदा है, इसको ट्रस्ट किया जा सकता है या नहीं। तो इस कंप्लीट प्रोसेस के लिए ही मैं आपसे बस एक रिक्वेस्ट करूंगा, सेशन को जितना हो सके कमेंट कीजिएगा, इससे वीडियो को भी थोड़ा पुश मिल जाता है, थोड़ा रीच मिल जाता है। तो दैट्स इट फॉर टुडे, यही कहना चाहता था। लाइक तो आपने कर ही लिया होगा, अगर नहीं तो एक बार लाइक भी कर दीजिएगा, दिल से अच्छा लगता है। तो thank you so much guys, ऐसे ही और सेशन में लेके आपके लिए Career Definer यूट्यूब चैनल पे आऊंगा। सारे कंप्लीट चैप्टर यहीं पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएंगे, टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं। अगर आप मुझसे प्लस पे भी पढ़ना चाहते हो तो प्लस पे भी आप मुझे unacademy प्लस पे भी फॉलो कर सकते हो। लिंक आपको टे, टेलीग्राम पे और डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, वहां मुझे फॉलो कर लीजिएगा। अभी जो आपके दो रनिंग कोर्सेस हैं उनके बारे में डिटेल्स भी मेरे प्रोफाइल पे जाके आपको मिल जाएगा और वहां पे भी आपके फ्री क्लासेस चल रहे हैं। और अगर आप प्लस का सब्सक्रिप्शन लेके पढ़ना चाहते हो तो प्लस के सब्सक्रिप्शन में अभी आपका फ्लैट 20% का ऑफ देखने के लिए मिल रहा है और इस ऑफ को अवेल करने के लिए जो कोड, रेफरल कोड आपको लगाना है वो है सी डी लाइव। इस कोड से आपको आपका मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट, जिस टाइम भी आप वीडियो देख रहे हो उस टाइम पे जो मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट चला होगा मिल जाएगा। C D stands for Career Definer followed by life. तो इस कोड के इस्तेमाल करके आप प्लस का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए। तो that's it for today. Thank you so much guys for being with me for such a long time. Love you all, bye, take care, God bless you all. Thank you so much, have a nice day.